हेलो बच्चों, क्या हाल है आप लोगों के, कैसे हो आप सब लोग? मेरी तरफ से आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हरे हरे ओम, या फिर जो भी आप करते हैं, <clears throat> जय हिंद सभी बच्चों को। कैसे हैं सब लोग, जल्दी से बताइए, क्या हाल चाल है आप लोगों के? क्या मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही है? <clears throat> कैसी है सर आपकी हेल्थ? हेल्थ तो यार ठीक है, थोड़ा सा बेटर है पहले से, बट ये है कि काम चल रहा है, काम चल जाएगा, इतना हम करेंगे आज। देखो एफर्ट तो करना ही है यार, अब manzil series है, कोई छोटी मोटी सीरीज तो है नहीं आप लोगों के लिए। जब बोला है कि भाई manzil तक पहुंचाना है तो ठान लिया है तो बेटा करके दिखाना है। सेम वे आप जैसे इतनी मेहनत कर रहे हैं तो हम लोगों का भी कुछ फर्ज बनता है, है ना। तो इसलिए कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत तबीयत खराब है बट इट्स फाइन। थोड़ा सा आज मैं लाउड उतना तेज नहीं बोलूंगा, ठीक है, ज़्यादा तेज नहीं बोलूंगा, नहीं तो ऐसा ना हो कि दो तीन घंटे बाद आवाज़ बंद हो जाए। <clears throat> हाँ चलिए, तो कैसे हैं सब लोग? लक्ष्य, सॉरी लक्ष्य कह रहा हूं, manzil बैच में कैसे हैं सब लोग, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। हाँ good evening sir, good evening. आ गए ड्यूरेशन वाले, आ गए सबसे पहले। <laughs> ड्यूरेशन सर, ड्यूरेशन तो बता दो सबसे पहले। बताऊंगा बेटा, सब बताऊंगा, सब बताऊंगा, सारी बातें करेंगे। जल्दी पहले तो ये बताओ कि कैसी चल रही है पढ़ाई manzil series में। मैं देख रहा हूं काफी सारे बच्चे लगे हुए हैं, पूरे जोरों शोरों से मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं, उन्हें पता समझ आ गया है उन्हें कि भाई कितना क्रूशियल टाइम है ये, है ना। jee main आने वाला है और ये उन सभी बच्चों के लिए एक तरह से बूस्ट है जो कहीं ना कहीं फंस गए थे बीच में और कुछ चैप्टर्स उनके छूट गए थे या फिर उनकी तैयारी बिल्कुल नहीं हो पा रही थी, या जो बच्चे रिवीजन करना चाहते हैं उनके लिए भी। तो I am sure आप लोग मेहनत कर रहे हैं बेटा, <clears throat> मेहनत कर रहे हैं। हाँ शाबाश शाबाश, बहुत सही, मस्त हैं सर, हम बढ़िया हैं, वेरी गुड वेरी गुड। बस ऐसा ही लगे रहो बेटा, मेहनत करते रहो इसी तरह से और manzil तुम्हें जरूर मिलेगी। एफर्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है देखो, ठीक है। काफी सारे बच्चे, हाँ और एक और बात बोलूंगा, हो सकता है अभी काफी बच्चे बीच में manzil series उन्होंने शुरू तो करी बट बीच में कहीं ना कहीं उन्होंने उन्हें लगा कि सर शायद हो नहीं पाएगा, मुश्किल लग रहा है, बहुत ज्यादा हो रहा है, इतना कैसे मैनेज करूंगा, रोज रोज एक एक चैप्टर, फिर डीपीपी भी लगाऊं, कितना करूंगा। तो बच्चों देखो, अगर आप उस स्टेट में हैं कि अगर आपने स्टार्ट किया और आप मुझे सुन पा रहे हैं, स्टार्टिंग में आ गए देखने, फिर डीमोटिवेटेड सा फील कर रहे हैं कि सर नहीं हो पाएगा manzil series से, मैं नहीं कर पाऊंगा, पहले भी नहीं कर पाया और अभी भी नहीं कर पा रहे हो, तो एक बात मैं तुम्हें बहुत सिंपल सी बताऊंगा। देखो, अगर तुम हंड्रेड परसेंट नहीं कर पा रहे ना, तब भी तुम सिक्सटी सेवेंटी जितना परसेंट कर पा रहे हो एक चीज को, उतना करके आगे बढ़ते जाओ। सही बात ये, ये नहीं होगी कि आप उसको छोड़ के बैठ जाएं, ठीक है। ये तो सबसे आसान चीज है कि आप छोड़ के बैठ जाइए, बीच में सीरीज हमने स्टार्ट करी, चार पांच चैप्टर फुल जोश में देखे, फिर हमारे से नहीं हो पा रहा था, इतनी मेहनत नहीं कर पा रहे, तबीयत खराब हो गई, जो भी कुछ भी हो गया, और फिर हमने छोड़ दिया।
उससे बेटर अप्रोच ये है कि मान लीजिए अभी आपने maths में जैसे एग्जांपल देता हूं, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ा या स्ट्रेट लाइंस पढ़ा, तुमसे 60-70% ही समझ आई चीजें, बट आगे बढ़ते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। 60-70% करके भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर तुम लास्ट तक चलते जाओगे, लास्ट तक खींचते जाओगे, पूरी जब सीरीज खत्म करोगे तब तुम्हें रियलाइज हो जाएगा कि तुमने बहुत अच्छा किया कि जो इसको गिव अप नहीं किया, ठीक है। क्योंकि लास्ट 20% रिवीजन के टाइम भी इंप्रूवमेंट कर लोगे और 60% 70% अभी कर लिया, 10-20% रिवीजन में कर लिया, हो गया भाई 70-80% कोई चैप्टर प्रिपेयर हो गया तो बहुत होता है वो जेई के लिए। 100% नहीं प्रिपेयर होता, इवन टॉपर्स का भी 100% प्रिपेयर नहीं होता। ऐसे भी बच्चे मैंने देखे हैं जो अंडर 100 रैंक लाए हैं आईआईटी एडवांस में, उनके काफी सारे चैप्टर वीक थे, 50-60% ही आता था वो चैप्टर, फिर भी अंडर 100 रैंक ला रहे हैं, राइट। हाँ, तो इस बात को सब लोग ध्यान रखेंगे, इस बात को सब लोग याद रखे, ध्यान रखेंगे, स्पेशली वो बच्चे जिन्होंने कहीं ना कहीं गिव अप कर दिया बीच में, और जो ये लग, जिन्हें लगता है कि सर नहीं हो पाएगा मुझसे या नहीं कर पाऊंगा। आज यार एक वादा करो कि सर हम फुल एफर्ट, जिस स्पीड से हमने, जिस जुनून से हमने, जिस मोटिवेशन से हमने शुरू की थी manzil series, उसी को हम कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ेंगे उसी को लेके, और उतना ही एफर्ट, उतना नहीं उससे ज्यादा एफर्ट मार के आगे बढ़ेंगे। जल्दी से एक बार लिख दो, फिर हम स्टार्ट करें आज का लेक्चर। यस सर, हम लोग फुल एफर्ट देने के लिए रेडी हैं, फुल एफर्ट देने के लिए रेडी हैं। क्योंकि तुम्हें क्या लग रहा था कि आसान होने वाला है क्या? आसान कुछ नहीं होता बेटा लाइफ में, आसान सिर्फ वही चीजें होती हैं जो बेकार की होती हैं, ठीक है ना। जो भी काम की इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बढ़िया चीजें हैं, उनके पीछे दुनिया पागल है, उसमें एफर्ट लगता है, ठीक है भाई। जल्दी से दिल बना दीजिए या फिर यस सर लिख दीजिए ताकि मुझे समझ आ जाए। <clears throat> Promise sir, promise, promise, very good, very good. बस यही, यही चाहिए तुम लोगों के, यही एफर्ट अगर तुम लोग करते रहोगे तो यही तो हमें ड्राइव करता है बेटा। जो हम तबीयत खराब में भी क्लासेस ले सकते हैं, हमारी टीम इतनी मेहनत करती है तुम लोगों के लिए, यही एक मोटिवेशन है कि तुम लोग रेडी रहो, तुम लोग बिल्कुल अपना 100% देने के लिए हमेशा रेडी रहो, ठीक है। चलिए, वेरी नाइस, तो स्टार्ट किया जाए भाई आज का सेशन। आज हमारा जो चैप्टर है बहुत interesting, one of my personal favourite chapters in geometry, circles, है ना भाई। तुम्हारी अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री स्टार्ट हो गई है, स्ट्रेट लाइन तुम लोगों ने कर लिया है, अब बारी आ रही है सेकंड चैप्टर की, circles की। अब इसमें एक दो बातें बोलूंगा पहले स्टार्ट करने से पहले। सर स्ट्रेट लाइंस पढ़ लिया है तभी देखें? जी हाँ बिल्कुल, स्ट्रेट लाइंस के बिना अगर आप circles देखेंगे तो आपको नहीं समझ आएगा। Basic NCERT level straight line तो एटलीस्ट आपको आना चाहिए, तभी circles के फंडे क्लियर होंगे आपके 100%। दूसरा सवाल, क्या सर हम बेसिक से करेंगे? क्या अगर मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ा तो फिर मैं कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकता है बेटा, क्योंकि ज्योमेट्री जो है उतनी फाड़ू चीज नहीं है, हाई फाई नहीं है जैसे मान ले पीएनसी था या फिर बाइनोमियल होता है कि कॉन्सेप्ट बहुत सारे हों। ये हल्के फुल्का चैप्टर होता है, इसमें थोड़ा बहुत भी दिमाग लगा लेगा तो तेरे को समझ आ जाएगा, राइट। हर चैप्टर का देखो नेचर होता है अपना अपना। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो है वो आसान कैटेगरी में आती है, बट इसका ये मतलब नहीं है कि बड़ा हलवा होने वाला है।
देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है आसान समझने में और एक होता है आसान एग्जाम में नंबर लाने के लिए। तो एग्जाम में नंबर तब आएंगे जब तुम इसके एक एक कॉन्सेप्ट को लर्न करोगे, नोट्स बनाओगे अच्छी तरह, प्रॉपर तरीके से सारी चीजें लिखोगे। देखो मैंने बाकी चैप्टर्स में नहीं बोला, बट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में तुम्हें नोट्स पे बहुत फोकस करना है। आज जो भी मैं तुम्हें बताने वाला हूं उसको अपने बढ़िया करके, चाहे दो घंटे तुम्हें एक्स्ट्रा लग जाएं, उसको जाके लिखिए, प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाइए, सिर्फ शॉर्ट नोट्स नहीं प्रॉपर नोट्स बनाइए। क्योंकि ज्योमेट्री में होता क्या है बेटा, नोट्स से बाहर चीज नहीं जाने वाली। जो तुम्हें हम लोग करा देंगे नोट्स में, अगर तुमने उतना भी ढंग से करके चले गए, उसको दो बार रिवीजन करके तुम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में चले गए, तुम्हारा काम चल जाएगा jee mains में तो आराम से, और एडवांस में भी समझ ले फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो वैसे ही आने वाले हैं। ठीक है, तो बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो मैंने देखा है, स्पेशली जो ड्रॉपर्स हैं या फिर जो ट्वेल्थ में हैं, उन्हें लगता है अरे ज्योमेट्री छोड़ देता हूं, इतनी बड़ी यूनिट पांच पांच चैप्टर कौन करेगा। तो ये गलती मत करना बेटा, ये one of the most scoring units है, इलेवेंथ की one of the most scoring units है। पांच चैप्टर्स हैं इसके अंदर, और समझ ले पांच छह छह सवाल तो मिनिमम पांच छह सवाल तो आने ही हैं jee main के अंदर ज्योमेट्री के, और स्ट्रेट लाइन circle मिला के दो सवाल तुमने दिखे ही दिखेंगे ही दिखेंगे, राइट। तो इसलिए इसको छोड़ने की गलती मत करना, स्पेशली जो बच्चे जनवरी का jee main दे रहे हैं, जिन्हें भी लग रहा है कि सर मैं इसको छोड़ देता हूं या कोनिक सेक्शन को छोड़ देता हूं, बाकी चैप्टर पे ध्यान लगा लेता हूं, तू मेरे कहने से बेटा सिर्फ इसकी मन, अगर तू छोड़ने वाला है तो, तो तू तेरे पास बिल्कुल समय नहीं है तो तू सिर्फ manzil में उसका लेक्चर देख के चले जा प्रॉपर तरीके से। चांसेस आर वेरी हाई कि तुम्हारा उसी से रिलेटेड सवाल बन जाएगा जेई के अंदर। ठीक है, हाँ चलिए तो इस बात के साथ आप स्टार्ट करेंगे। जो बच्चे रिवीजन करना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं, काफी सारे PYQs करेंगे हम आज एज ऑलवेज। बहुत सारे सवाल तुम्हें करवाऊंगा आज मैं circles के ऊपर। आई थिंक सौ से ऊपर ही सवाल जाने वाले हैं maths में। और कितना ड्यूरेशन होगा सर? ड्यूरेशन होगा, ड्यूरेशन तो देखिए यार छह घंटे तो मिनिमम लगने ही चाहिए circles में, <clears throat> सात भी लग सकते हैं, that depends कि आप लोग कितनी स्पीड से करते हैं सवाल और कितने डाउट्स आते हैं आपके। ठीक है भाई, हाँ सर क्या मैं आपके जैसा बन सकता हूं? तू मेरे से भी बढ़िया बन सकता है यार, तू बिल्कुल, तेरे अंदर बहुत कैपेबिलिटी है, सिर्फ उस कैपेबिलिटी को जगाने की देर है। एफर्ट मार, फुल एफर्ट मार बेटा, तो तू मेरे से क्या बहुत आगे निकल सकता है तू। हर बच, हर इंसान के अंदर कैपेबिलिटी है, सिर्फ फर्क है बेटा मेहनत का। अपने आप को किसी से कभी कमजोर नहीं समझना और कभी ये नहीं समझना कि मैं नहीं कर सकता। मैं भी बहुत एवरेज स्टूडेंट था यार, ट्वेल्थ तक, इलेवन, टेंथ तक बताऊं तो बहुत एवरेज था। इलेवन ट्वेल्थ में मैंने बहुत मेहनत, मतलब एवरेज इन द सेंस जैसे जनरली होते हैं बच्चे या जो अच्छी पढ़ाई करने वाले होते हैं सेवेंटी एटीज परसेंट के आसपास वाले, टॉपर नहीं था मैं। बट उसके बाद जो इलेवन ट्वेल्थ में मैंने एफर्ट किए फुल कॉन्फिडेंस के साथ कि भाई हम भी करेंगे, क्यों नहीं कर सकते जब बाकी लोग कर सकते हैं ना। तो वही तुम्हें लगना है, वही रखना है तुम्हें भी अपने अंदर जोश मेंटेन, सोचना है कि भाई हम भी कर सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करेंगे बच्चों, स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे हम लोग circles का लेक्चर, circles का लेक्चर स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, इक्वेशन ऑफ circles पढ़ेंगे क्या होता है, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, and then intercepts by a circle. देखो ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, इस पर भी जेई सवाल पूछता है, तो मैं दिखा दूंगा मैं। कई बार हम इनको इग्नोर मार देते हैं, अरे ये क्या है, बिल्कुल बेसिक क्यों पढ़ूं मैं, उतना बेसिक तो भी circle पूछा जा रहा है, ठीक है ना। हाँ चलिए, और उसके बाद टेंजेंट नॉर्मल, टेंजेंट नॉर्मल्स पढ़ेंगे, कॉर्ड्स पढ़ेंगे circles की, दो circles के बारे में पढ़ेंगे, nature of two circles, family of circles, radical axis, radical centre, orthogonal circles, और फिर लास्ट में पी। देखो करने को circles में मैं अभी जितना मैंने लिखा है उतना ही तुम्हें और करवा सकता हूं, बट सवाल ये है कि जेई में किस पे क्वेश्चंस आते हैं। जेई में जो क्वेश्चंस आते हैं बेटा वो इन्हीं चीजों पर आते हैं। अगर तुमने ये भी पढ़ लिया तो तुम्हारे सारे जेई के क्वेश्चन, चाहे मेंस हो चाहे एडवांस हो, कवर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो बहुत बड़ा चैप्टर बनाने को इसको पंद्रह घंटे का भी बनाया जा सकता है, बट उसका पर्पस नहीं होगा बेटा, डिफीट हो जाएगा। पर्पस क्या है हमारा manzil series में, तेरा पर्पस क्या है बता। पर्पस ये है कि सर मेरे से क्विक या तो मेरा रिवीजन हो जाए, या फिर मैं बिल्कुल बेसिक से अगर करना चाहता हूं तो पूरा चैप्टर मेरा कवर हो जाए, जेई में जिस तरह के प्रकार के सवाल आने वाले हैं वो कवर हो जाए, तो वो तुम्हारा पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। मैं बहुत सारे बच्चों को देख रहा था, सर आप पंद्रह घंटे का क्लास दस घंटे का क्यों नहीं लेते? बेटा मेरे को लेने में कुछ नहीं है, मैं तो तुम्हें दे दूंगा सवाल और करते रहो करते रहो, बट एफर्ट खुद से, सेल्फ स्टडी भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जेई में सिर्फ ये नहीं है क्लास अटेंड कर ली हमने दस बारह घंटे की तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तुम्हें खुद से भी करनी है बेटा प्रैक्टिस। जब तक तुम खुद अपना दिमाग नहीं लगाओगे पचास साठ सवालों में, क्योंकि यहां पे जब मैं कराऊंगा तो तुम, मैं तो तुम्हें हिंट दे दूंगा, तुम करते जा रहे हो, थोड़ी बहुत हिंट मिल गई, वहीं क्वेश्चन तो वहीं खत्म हो जाता है ना हिंट मिलते ही। तो खुद से बैठ के अगर आज हम छह सात घंटे पढ़ रहे हैं तो खुद से बैठ के जब तक तीन चार घंटे अपने आप नहीं लगाओगे इस चैप्टर में आफ्टर सेल्फ स्टडी के, तो बेटा फायदा नहीं है, तब है आपको असली फायदा, ठीक है। चलिए सर फैमिली तो कट हो गया है, देख बेटा छोटी सी चीज है फैमिली और circle, ऐसा कुछ खास नहीं है, हल्का फुल्का सा है तो पढ़ लेंगे, और एडवांस में से कट हुआ नहीं है तो हम पूरा अपना लेके चलेंगे, ठीक है। तुझे पता है सिलेबस में क्या कट हुआ है वो वाला तू मेंस, अगर तू स्पेसिफिकली मेंस के लिए कर रहे हो तुम तो वाला उड़ा देना, बस सिंपल बात है। बट मैं तुम्हें सारे टॉपिक्स कराऊंगा क्योंकि बच्चे ऐसे भी बैठे हैं जो एडवांस्ड देने वाले हैं इसके बाद, ठीक है ना, उनका नुकसान नहीं होना चाहिए। चलिए चलिए सर टेंजेंट नॉर्मल डिलीटेड, अरे भाई इतना बेसिक टेंजेंट आएगा, देख जेई के ऊपर भरोसा मत कर, इतना ज्यादा मत रट के जा कि ये सिलेबस है यही मैं देखूंगा उससे मैच करूंगा वहां, वो जेई ऐसे नहीं करता बेटा, इतने सालों से तू देख, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। अगर तुम लोगों को लग रहा है ना सिलेबस कट हो गया है सर, ये नहीं पूछेगा वो नहीं पूछेगा, तो आज से पहले का सिलेबस देख दो हज़ार बाईस तक का, और पेपर देख क्या था, तुझे बहुत चीजें ऐसी मिल जाएंगी जो सिलेबस में लिखी नहीं थी, बट फिर भी आ रही हैं बेटा थोड़ा बहुत, वरना जेई नया कुछ कैसे करेगा, तुम्हें चमकाएगा कैसे, चकमा कैसे देगा, ऐसे ही देगा बेटा। वो ये बोल देगा कि भाई देखो मैंने तो इसमें स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट पूछा है, टेंजेंट थोड़ी पूछा है, स्ट्रेट लाइन का पूछा है, ये तो तेरे सिलेबस में है, अब तू रोता रहे, इसके आगे रोएगा। इसलिए बेटर है जो चीजें कराई जा रही हैं कर लो, ज्यादा लंबी जो बिल्कुल ही फालतू की है जी हाँ बिल्कुल एक सेक्शन ही उड़ा दिया है ना भाई, वो पूरा मैंने नहीं ले रहा हूं, बट हाँ जो चीजें एम्बिगुअस हैं कि हाँ भाई पूछ भी सकता है जेई, पता नहीं घुसा दे नहीं घुसाए, वो अपन कर लेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो इसलिए ज्यादा खुश ना हो कि सर ये सिलेबस रिड्यूस हो गया वो हो गया, जेई का कोई भरोसा नहीं है भाई, हाँ पहले ही बता रहा हूं।
हाँ एसओटी को देख लो सर। हाँ बिल्कुल देख, इसकी बात बिल्कुल सही है। एसओटी नाम का एक चैप्टर था जो एडवांस में लास्ट ईयर जेई ने हटाया था, वो उसका पैसेज आया है 2023 में एडवांस में, ठीक है। वो तुम्हें हटाने को बोल देते ताकि तुम्हें चमकमा दे दे, फिर एग्जाम में कुछ तो दिखाएगा कि भैया हमसे नहीं हुआ देखो सवाल, वरना बच्चे का 100% ला देंगे। <laughs> चलिए तो स्टार्ट करेंगे बच्चों, स्टार्ट करेंगे हम लोग जल्दी से अपना सेशन आज का। तो जल्दी सब लोग बिल्कुल रेडी हो जाएं, और जैसा कि मैंने बताया ज्योमेट्री है, मजे मजे से समझेंगे, कॉन्सेप्चुअल तरीके से पढ़ेंगे। मेरा one of the favourite chapters है, आप लोगों को भी फुल एफर्ट लगाना है बेटा। अगले 6-7 घंटे अपनी लाइफ के circles को दे दो, ठीक है, और फिर circle तुम्हें बहुत बहुत प्यार देगा, सवाल तुम्हारे आराम से हो जाएंगे फिर इसके, क्योंकि आसान चैप्टर है बेटा, ठीक है। चल बेटा इधर देखते हैं। हाँ सर class 12th का होगा। अरे मेरे दोस्त circle इलेवेंथ का चैप्टर है, ठीक है। <laughs> चल सर आज क्लास क्यों है? क्योंकि बेटा कल ना हो पाई, कल मैं क्लास नहीं ले पाया, मेरी तबीयत खराब थी, आज भी है वैसे, बट इतनी बेटर हो गई है कि आवाज निकल जाए मेरे गले से। <clears throat> हाँ चल बेटा स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। सब लोग जल्दी से एक बार बताइए कि दिल बना के भेज दो या यस या थम्स अप, जो भी तुम्हें अच्छा लगे बना के भेज दो। पता चला खोल के बैठ जैसा थम्स अप पीने को बोला आपने, वो नहीं, <laughs> वो तो गंदी बात, थम्स अप नहीं पीनी चाहिए बेटा, अच्छी चीजें पियो, हाँ वरना मेरे जैसा गला हो जाएगा। जल्दी से दिल बनाइए या थम्स अप दिखाइए चैट पर। हम्म, हाँ शुरू करो सर। अरे बिल्कुल कर रहे हैं भाई, बिल्कुल, एक बार शुरू होने के बाद फिर रुकेंगे थोड़ी, शताब्दी एक्सप्रेस है हमारी ट्रेन। <laughs> हाँ स्टार्ट कर दो सर। सर क्वेश्चन बहुत सारे कराना। अरे बिल्कुल भाई, तू देख तो सही, तेरे हाथ में दर्द हो जाएगा, इतने क्वेश्चन करेंगे। हाँ तो जो बच्चे रिवीजन कर रहे हैं वो खुद से भी ट्राई करें, ठीक है, क्वेश्चन बीच बीच में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो circle होता क्या है? Circle क्या होता है सर? ये गोला होता है। अरे गोला नहीं भाई, maths में क्या डेफिनेशन होती है? maths में डेफिनेशन होती है एक ऐसा पॉइंट जो मूव कर रहा है, देखो ये वाला पॉइंट का लोकस, लोकस थोड़ा बहुत तुम पढ़ चुके होगे स्ट्रेट लाइन में, locus of a point which move such that, एक ऐसे पॉइंट का लोकस जो इस तरह से मूव करेगा कि उसका फिक्स्ड पॉइंट से डिस्टेंस हमेशा फिक्स्ड होता है, है ना भाई। डेफिनेशन लिखने की कोई जरूरत नहीं है, बस कॉमन सेंस लगाओ कि लोकस ऑफ अ पॉइंट, ये पॉइंट इस तरह से मूव करेगा कि इसका सेंटर से यानी फिक्स्ड पॉइंट से डिस्टेंस हमेशा रेडियस रहेगा। यही तो circle की डेफिनेशन होती है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। हाँ चल अब जल्दी से तो फिर पीसी की वैल्यू हमेशा आर हो जानी चाहिए। डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दे वो बच्चों वाला, क्लास टेंथ वाला, h minus a whole square. अब जो टेंथ के बच्चे होंगे कहेंगे सर आपने हमें बच्चे बोल दिए। अरे भाई चल तू बड़े वाला, h comma k distance formula मैंने लगा दिया एच के और ए कॉमा बी के बीच में डिस्टेंस, और बेटा एच कॉमा के को एक्स कॉमा वाई से रिप्लेस कर दो, तो हमारे पास क्या आ जाएगी, इक्वेशन ऑफ circle हो गई तैयार, x minus a whole square plus y minus b whole square बराबर आर स्क्वायर। इसको हम बोलते हैं circle की इक्वेशन। हाँ <clears throat> circle की इक्वेशन, circle की इक्वेशन बोलते हैं जहाँ सेंटर जो होता है बेटा वो ए कॉमा बी होता है। ये जो ए और बी एक्स माइनस के आगे जो दिख रहा है, वाई माइनस के आगे दिख रहा है, वो सेंटर था। ये देखो ए कॉमा बी सेंटर था और radius of this circle is R, जो राइट साइड में आ रहा है वो आर स्क्वायर है, ठीक है, यानी कि उसका रूट लेना होगा। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको इस तरह की इक्वेशन दे दूँ, x plus three whole square plus y minus two whole square equal to forty nine, तो आप यहाँ से इसको कंपेयर करके बता सकते हैं कि सर इसका जो सेंटर है, सेंटर x के बाद माइनस लगाना होता है सर, यहाँ तो प्लस लगाए तो माइनस ऑफ माइनस थ्री लिख ले प्लस थ्री को, तो x coordinate minus three हो गया a और y b की वैल्यू जो है वो टू हो गई, राइट। तो centre of this circle is minus three comma two. X के बाद जो माइनस हटा के बचता है वो सेंटर का x coordinate और y coordinate बिल्कुल y वाला, और रेडियस जो होता है ये आर स्क्वायर होता है बेटा 49, सो रेडियस हो जाएगा 7। तो इस circle का सेंटर रेडियस हो जाएगा। हाँ <clears throat> ठीक है बेटा, चलिए तो अब इसी तरह से एक और एग्जांपल लिख देता हूँ, एक और एग्जांपल लिख देता हूँ, एग्जांपल नंबर टू। तो अगर कोई भी circle की इक्वेशन होल स्क्वायर फॉर्म में है, इसको हम बोलते हैं centre radius form, centre radius form of circle. तो कभी भी तुम्हें circle इस तरह से दिख जाए, x minus something whole square plus y minus something whole square equal to R square, वहाँ से बेटा सेंटर और रेडियस निकाल लिया जाएगा। ठीक है सर, अब अगर मान लो, अगर मान लो मैं तुम्हें ऐसा दे दूँ, कई बार ऐसा दे देते हैं, three x minus one whole square plus three y minus seven whole square equal to four, इसका सेंटर और रेडियस क्या है? जल्दी सब, जल्दी से बताइए सब लोग <clears throat> जल्दी से बताइए। हाँ जल्दी से बताइए कि इसका सेंटर और रेडियस क्या आएगा। तो सेंटर बेटा ध्यान से देखो, अब कई बार यहाँ जो लोग जल्दबाजी में वन सेवन बोल देते हैं, वन सेवन नहीं होगा बेटा अब सेंटर, क्यों? क्योंकि ये देख यहाँ थ्री और यहाँ जो फॉर्मूला है बेटा इसमें एक्स है, थ्री नहीं है, यहाँ मैंने थ्री दे के दिया है तुम्हें, दोनों में थ्री दे के दिया है, ठीक है, तो इसमें गड़बड़ मत करना, पहले तुम्हें थ्री को जबरदस्ती इस होल स्क्वायर में से कॉमन निकालना होगा, तो थ्री का स्क्वायर नाइन बाहर आएगा, राइट, ऐसे ही इसमें से भी थ्री का स्क्वायर नाइन बाहर आएगा। तो ये जेई इस तरह के खेल कर देता है, हम लोग कैजुअल एटीट्यूड में घबरा जाते हैं और उस समय गलत सेंटर लिखकर आ जाते हैं। तो नौ को अब बेटा वहाँ जाके डिवाइड करो, तो अब सेंटर रेडियस फॉर्म बनेगी, अब सेंटर रेडियस फॉर्म बेटा बन जाएगी अब ये, ठीक है। तो अब आप सेंटर और रेडियस बना सकते हैं। तो एक बहुत ही बढ़िया हमने यहाँ पे मॉरल ऑफ द स्टोरी सीखा कि जब भी सेंटर रेडियस फॉर्म हो, एक्स और वाई के आगे जो है वहाँ वन होना चाहिए होल स्क्वायर्स की टर्म के अंदर। अगर वन नहीं है तो बेटा उसको कॉमन लेके वन बनाया मैंने, देखो पहले थ्री थ्री था, वन बनाया मैंने, और अब तो तुम सेंटर बता सकते हो one by three seven by three.
और R square four by nine यानी रेडियस की वैल्यू टू बाय थ्री हो जाएगी ऐसे। तो ध्यान रखना इस चीज का, जेई ये काम करता है और फिर से कर सकता है बेटा, कहीं तुम घबरा जाओ। अब कुछ लोगों का यहां डाउट आता है कि सर यहां मान लो तीन और यहां चार होता, कुछ और होता तो यहां तो सेम बन गया, तो आपने नौ को बाहर निकाल लिया, what if कुछ और होता तो बेटा वो circle ही नहीं बनता, ठीक है। circle के लिए अभी हम देखेंगे आगे कंडीशन आएगी, ये दोनों टर्म सेम ही होंगी तभी वो circle बनेगा, ठीक है भाई। हाँ इस तरह से तो बेसिक फंडा मैंने आपको सिखा दिया है कैसे कोई भी एक circle लिखा हो हमारे सामने इस फॉर्म में तो उसको बोला जाएगा सेंटर रेडियस फॉर्म, और कैसे उसका सेंटर और रेडियस वहां से निकाला जाएगा। इजी है ना भाई, इजी हो गया। अब इस तरह के भी सवाल अभी देखना ये भी लगेंगे। तो सेंटर रेडियस फॉर्म बता दिया मैंने, x minus a whole square plus y minus b whole square बराबर आर स्क्वायर। ऑल्सो ये हो गई सेंटर रेडियस फॉर्म। अब होता क्या है बेटा, कई बार circle सिंपल फॉर्म में दे देते हैं। सिंपल मतलब सर सेंटर ओरिजिन दे देते हैं। तो if centre is origin, centre is origin तो मतलब ए और बी बराबर जीरो हो गए, क्योंकि यहां ए और बी सेंटर था, तो ए और बी को जरा जीरो जीरो डाल दो, तो x square plus y square बराबर आर स्क्वायर बन जाएगा। तो ये हमारा सबसे प्यारा राज दुलारा circle है, बहुत जगह दिखेगा तुम्हें ये, है ना भाई। X square plus y square equal to r square is the standard form of circle. इसको हम बोलते हैं standard form. Standard form, standard form का क्या मतलब है? मतलब इजी सी फॉर्म है, simple, simplest form of circle इस तरह से दिखती है जहां सेंटर ओरिजिन और रेडियस are हो। So this is going to look like this. इस तरह का फिगर दिखता है कि इसका सेंटर ओरिजिन है और रेडियस बेटा इसका आर है, ऐसा ऐसा कुछ दिखता है ये centre at origin. <clears throat> Sir H N K कहां गए भाई? लगता है स्ट्रेट लाइन नहीं पढ़ के आया तू। लोकस में बताया होगा कि जब भी हम एच के को एक्स वाई से रिप्लेस कर देते हैं तो किसी भी कर्व की इक्वेशन आ जाती है। एच के को मैंने एक्स वाई से रिप्लेस कर दिया, ठीक है। हाँ <clears throat> चल बेटा आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो this is called centre radius form. ध्यान से सुनो भाई, ध्यान से पढ़ो, चैट पे ज्यादा दिमाग ना लगाओ, सिर्फ तभी चैट पे कुछ लिखें जब आपको कोई डाउट आ रहा हो, ठीक है। उधर उधर की बातें और दुनिया भर की बातें मत लिखो, पढ़ने में बेटा ध्यान लगा ले, ठीक है। सेंटर रेडियस फॉर्म ये होता है। चलिए इतनी बात हो गई, तो अब इस पे एक जरा छोटा सा सवाल लगा लेते हैं जो लोग पहली बार पढ़ रहे हैं circle, ताकि उन्हें समझ आ जाए कैसे इस इक्वेशन का इस्तेमाल होगा। Find the equation of circle. एक circle की इक्वेशन बतानी है। अब देखो circle में एक रफ फिगर बनाया करो, ये नहीं एग्जैक्ट बना रहे हो, लाइंस प्लॉट कर रहे हो, नहीं, हल्की फुल्की सी रफ फिगर, ताकि हमें विजुअलाइजेशन बेटा इजी हो जाए। ज्योमेट्री में जितना तू विजुअलाइजेशन कर पाएगा फिगर बना के, उतनी जल्दी सवाल सॉल्व होगा। बिना फिगर बनाए क्वेश्चन सिर्फ तभी सॉल्व करना है जब तुझे डायरेक्ट मेथड समझ आ गया। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है मैंने। ज्योमेट्री में मेरे ख्याल से पांच परसेंट सवाल ऐसे होंगे जहां मुझे बिना फिगर बनाए दिख जाएगा हाँ ये होना है, वहां तो मैं बिना फिगर बनाए चल दूंगा। बाकी पिचानवे प्रतिशत सवालों में तुम्हें फिगर बनानी है पहले, ताकि तुम्हें विजुअलाइजेशन हो। फिर फिगर बनाने को क्यों बोलते हैं? देखो, क्योंकि होता क्या है, जब डेटा इस तरह से फॉर्म में दिया है या फिर वो एक डायग्रामेटिक फॉर्म में हो, तो हमारा दिमाग ज्यादा इजीली उसे मैनिपुलेट कर लेता है, उसको ज्यादा आसानी से समझ पाता है, लॉजिक भिड़ा पाता है, राइट। इसीलिए मूवी देखते हो ना, मूवी देखते हो भूलते नहीं हो, कई बार तो विजुअलाइजेशन हो रहा है, वो सामने देख रहे हो, आपके सामने ऐसा लोग, एक बार मूवी देखी दस साल पहले, स्टोरी अभी भी याद है, समझा? तो इसलिए, इसलिए बेटा फिगर बना के आपको हमेशा ज्योमेट्री के सवाल सॉल्व करने हैं। चलिए, तो फिगर बोलती है equation of circle having line this and this as diameter, तो दो डायमीटर दिए हैं, दो डायमीटर दिए हैं और रेडियस तो पांच दिया ही हुआ है, तो रेडियस पांच और डायमीटर से क्या निकल जाएगा, सेंटर निकल जाएगा सर। हाँ, सेंटर निकल जाएगा, सेंटर निकाल ले बस खत्म, दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन पॉइंट, इन दोनों को बेटा सॉल्व करके सेंटर आ जाएगा, क्योंकि दुनिया जानती है डायमीटर मिलते हैं सेंटर पर जाके, डायमीटर कहाँ मिलते हैं, सेंटर पर जाके मिलते हैं सर। और circle की इक्वेशन के लिए क्या चाहिए होता है, अभी हमने पढ़ा, सिर्फ सेंटर और रेडियस चाहिए होता है। दो चीजें मिल गई तो circle मिल गया, बल्ले बल्ले। जैसे स्ट्रेट लाइन में क्या होता है, एक स्लोप मिल गई, पॉइंट मिल गया, 90% ऑफ द टाइम हम लाइन की इक्वेशन ऐसी लिख ले, लिख लेते हैं स्लोप पॉइंट फॉर्म से। वैसे ही circle में अब तुम सेंटर और रेडियस निकालने की कोशिश करोगे, ठीक है। सेंटर तो निकल ही गया, देख इनको सॉल्व कर ले। अब देख कई बार जो ऐसी लाइन होती है ना उल्टी सीधी अजीबोगरीब, सॉल्व करने से पहले वैसे तो टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर ले हो जाएगा, बट हिट एंड ट्रायल मार के भी देख लिया कर, क्योंकि मुझे क्या दिख रहा है टू तीन दो तीन पांच, हाँ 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 वन कॉमा वन क्या दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है? इसे तो कर रहा है वन कॉमा वन, क्या इसे कर रहा है? जी सर कर गया, मजा आ गया। यानी वन कॉमा वन हमने H N T hit and trial से निकाल दिया, समझा? वन कॉमा वन सेंटर खत्म। ऐसे एग्जाम में बेटा इसको बोलते हैं कि एग्जामिनर पे विश्वास करो कि सवाल आया है तो सॉल्व होगा ही। <laughs> ठीक है भाई, कुछ अच्छा सा तो सेंटर निकल आया, सेंटर निकल आया तो circle की इक्वेशन हो गई x minus a y minus b whole square equal to r square. इस तरह से बेटा, इस तरह से हमें करना है। ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब कुछ लोग पूछते हैं सर इसे ऐसे ही छोड़ दूं या होल स्क्वायर्स खोलूं? डिपेंड्स ऑन ऑप्शन। अगर ऑप्शन में तुम्हारे ऐसे ही छोड़ा हुआ है तो आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, नहीं तो होल स्क्वायर खोल के सिंप्लीफाई करके लिख लीजिए। इस तरह से हमारा सवाल हो गया सॉल्व, ठीक है। हाँ <clears throat> चलिए आगे बढ़ेंगे, इसको ओपन करके लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ऑप्शन मैच करेंगे जब हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आएंगे। तो अब मैं तुम्हें बताने वाला हूं बहुत ही जबरदस्त चीज कि condition for general two degree curve. अब तुमने एक चीज देखी होगी स्ट्रेट लाइन में जिसका नाम होता है जनरल टू डिग्री कर्व। देखा है कि नहीं देखा है भाई? जल्दी बताओ कि जनरल टू डिग्री कर्व होता था a x square plus b y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। याद करो ये जनरल टू डिग्री कर्व होता था। हाँ ये जनरल टू डिग्री का होता था। अगर तुमने पढ़ा हुआ है स्ट्रेट लाइन तो ठीक है, पता होगा, नहीं भी पढ़ा तो कोई दिक्कत नहीं है। बस ये होता है, मान ले जनरल टू डिग्री का क्यों होता है, क्योंकि इसमें two degree x square y square x into y सब टू डिग्री टर्म है, और ये लीनियर टर्म है one degree x y constant term है जीरो डिग्री, तो इन तीनों को हम बोलते हैं टू डिग्री टर्म्स। ठीक है भाई, इन दोनों को बोलते हैं वन डिग्री टर्म्स, क्योंकि इसमें लीनियर एक्स और लीनियर वाई, एक्स और वाई की पावर वन वन आ रही है, और कांस्टेंट टर्म तो भाई तुम्हारी जीरो डिग्री टर्म है, या कांस्टेंट टर्म क्योंकि एक्स और वाई है ही नहीं उसके अंदर, एक्स और वाई उसके अंदर बेटा है ही नहीं, राइट। तो अब जनरल टू डिग्री का तुम्हें एक बात यह भी बताई गई होगी कि ये ही हमेशा पूरी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में तुम्हें बार बार दिखेगा। Straight line pair of lines में दिखता है, उसके बाद circles में दिखता है, पैराबोला में दिखेगा, एलिप्स में, हाइपरबोला में, इन सब में यही तुम्हें दिखेगा बार बार, यही तुम्हें, ये तुम्हें, यही हर, हर चीज रिप्रेजेंट करता है अलग अलग कंडीशंस में। मतलब यही पेयर ऑफ लाइंस रिप्रेजेंट करता था, उसकी कंडीशन कुछ होती थी, यही circle करेगा, यही पैराबोला करेगा, बस कंडीशंस बदल जाएँगी बेटा, ठीक है। हाँ <clears throat> तो इसका मतलब अब circle की कंडीशन क्या होगी, देखो तो circle की कंडीशन देखने के लिए इस इक्वेशन को जरा एक्सपैंड करता हूं। इस इक्वेशन को क्या कर रहा हूं, एक्सपैंड कर रहा हूं बेटा, इधर देखो। तो अगर मैं इसको एक्सपैंड करूं, x square plus a square minus two a x, है ना, और वाई स्क्वायर वाली term y square plus b square minus two b y बराबर आर स्क्वायर, ऐसा कुछ हो गया। तो अब एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में देखूं तो टू डिग्री टर्म ये दोनों हैं, x square plus y square, फिर लीनियर टर्म ये दोनों हैं, minus two a x minus two b y, और a square plus b square minus r square left में ले आइए। ये पूरी मिला के तुम्हारी कांस्टेंट टर्म है बेटा। कई लोग इसको भी टू डिग्री समझ लेते हैं, सर ए स्क्वायर आ रहा है टू डिग्री है, बी स्क्वायर आ रहा है, नहीं, एक्स वाई के टर्म में डिग्री किसके टर्म में देखी जाती है, एक्स वाई में, तो टू डिग्री टर्म बस ये है, ये वन डिग्री टर्म है, ये कांस्टेंट टर्म है क्योंकि एक्स वाई इनके अंदर प्रेजेंट ही नहीं है, राइट। तो अगर अब तुम ध्यान से देखो circle की इक्वेशन में दो बहुत महत्वपूर्ण कंक्लूजन आप ड्रॉ कर सकते हैं। circle की जो इक्वेशन है इसमें पहला कंक्लूजन ये कि x इंटू वाई की टर्म ही नहीं है, ये देख x इंटू वाई की टर्म ही नहीं आई। सर क्यों नहीं आ रहे भाई, circle को हमने एक्सपैंड किया नहीं आई, अब क्या करूं मैं, नहीं आई तो बता। circle की इक्वेशन हमने खोली, x इंटू वाई की कोई टर्म ही नहीं दिख रही, यानी कि पहली कंडीशन ये टर्म तो होनी ही नहीं चाहिए, x इंटू वाई होता ही नहीं है। सो अगर ये general two degree curve circle represent करेगा तो पहली बात तो ये है कोफिशिएंट ऑफ एक्स वाई जीरो होना चाहिए, कोफिशिएंट ऑफ एक्स वाई तुम्हारा जीरो होना चाहिए, राइट। हाँ ठीक है, कब सबसे पहली बात एच तो होगा ही नहीं। दूसरी बात, दूसरी बात कि sir x square plus y square, यानी जो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट है, coefficient of x square and y square, वो वन दिख रहा है। वैसे तो वन दिख रहा है, बट देख मैंने तुझे बताया था पूरी इक्वेशन को टू से भी मल्टीप्लाई कर दूं तब भी circle तो रहेगा ही, थ्री से भी कर दूं तब भी circle रहेगा, कुछ भी रह सकता है, बस ये दोनों के कोफिशिएंट्स इक्वल रहने चाहिए, ठीक है ना, तभी वो circle है। वो तो वन तो हम बना लेंगे, मान ले फाइव दिया है तो फाइव से डिवाइड कर देंगे, राइट। सो सेकेंड कंडीशन बन गई that coefficient of x square, ये जो ए है और ये बी है, इसको वन मत बोलो, ये दोनों बराबर होने चाहिए। वन तो हम बना ही लेंगे यार, पांच है अगर तो हम पांच से डिवाइड कर लेंगे। तो सेकंड कंडीशन है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर बराबर कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर। तो ये दो अगर कंडीशन सेटिस्फाइड हैं, इसका मतलब है एच जीरो होना चाहिए और इसका मतलब है ए बराबर बी होना चाहिए, ऑब्वियसली जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए ए और बी। तो ये दो कंडीशन अगर सेटिस्फाइड है तो आपको circle की इक्वेशन मिल जाएगी हंड्रेड परसेंट। वो क्या देगा? circle देगा बेटा, जनरल टू डिग्री कर्व। बाकी एक्स लीनियर, लीनियर और कांस्टेंट में कोई दिक्कत नहीं है, वो तो सारी टर्म आई रही है, इसमें भी लीनियर आ रही है, लीनियर कांस्टेंट सारी आ रही है, बस दो ही चीजें हैं जो टू डिग्री टर्म है उसमें एक्स इंटू वाई का कोई टर्म नहीं होगा और एक्स वाई का, sorry <clears throat> x square and y square का बराबर होगा कोफिशिएंट, ठीक है। तो एग्जाम्पल दे दो सर कैसे यूज होगा। देख ऐसे छोटा सा सवाल बन जाएगा, five x square plus k y square plus three lambda minus two into x y plus four x minus five y plus seven. What ये circle रिप्रेजेंट करना चाहिए। So what is the value of k and lambda? Represents this, represents circle, कुछ भी लिख दिया मैंने, दिस रिप्रेजेंट्स circle. ऐसा सवाल छोटे छोटे बन सकते हैं। तो बताइए value of k and lambda. तो देखो सबसे पहले तो कंडीशन कहती है एक्स इंटू वाई का टर्म होना ही नहीं चाहिए, यानी ये चीज जीरो होनी चाहिए, coefficient of x into y zero होना चाहिए। So three lambda minus two zero, यानी लैम्डा की वैल्यू टू बाय थ्री। दूसरी बात ये बोल दी जाती है कि ये दोनों बराबर होने चाहिए, तो k बराबर फाइव, खत्म हो गया, इतना सिंपल। तो k बराबर फाइव, लैम्डा बराबर टू बाय थ्री। ऐसे आप इस चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं बेटा क्वेश्चंस में। चलिए तो ये हो गई हमारी सेंटर रेडियस फॉर्म की बात और circle की इक्वेशन की कंडीशन। ठीक है भाई, इतनी बात समझ आ गई सबको कि ये जो अजीबोगरीब सा लंबा चौड़ा सा जनरल कर्व है ये circle कब देगा? circle देगा सर जब एक्स वाई का टर्म जीरो एंड ए और बी की वैल्यू बराबर, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट बराबर होंगे। ठीक है भाई, चलिए तो अब हम देखते हैं, ये तो बात हो गई जनरल टू डिग्री कर्व की। अब हम देखते हैं जनरल, अब हम circle की बात करेंगे, बस इससे आगे अब हमारा कुछ नहीं लगेगा लाइंस का पुराना। तो जनरल फॉर्म ऑफ circle, अब circle की इक्वेशन कैसी दिखेगी?
देखो circle की जो इक्वेशन थी उसमें x square plus y square तो दिखेगा ही सर, सेम वन नहीं दिखा तो वो तो तू बना लेगा ना, फाइव है मान ले, फाइव से डिवाइड कर लियो वन बन ही जाएगा। X square plus y square, और मैंने बताया ये टर्म तो प्रेजेंट रहेगी, ये भी रहेगी और ये भी, तो इन तीनों को उठा के ऐसे ही रख दे बस, इन तीनों को उठा के ऐसे ही रख देंगे तो two g x plus two f y plus c. तो ये अपना होता है जनरल फॉर्म ऑफ circle. एक circle की इक्वेशन देखो, पहले हमने होल स्क्वायर फॉर्म में लिखी थी, वो थी सेंटर रेडियस फॉर्म, राइट। ये वाली क्या थी, सेंटर रेडियस फॉर्म थी बेटा, अगर इस फॉर्म में लिखी है तो। बट अगर इसको खोल के लिख दिया मैंने ऐसे, क्या लिखा है देख, x square plus y square plus something x something y some constant, तो इसको हम बोलते हैं जनरल फॉर्म, जो खोल के एक्सपैंड करके लिखी हो दैट इज जनरल फॉर्म, और जो होल स्क्वायर्स में लिखी है सेंटर रेडियस फॉर्म है। बस इतनी सिंपल सी बात है। तो circle की जो जनरल फॉर्म दिखती है, आज से बिल्कुल याद कर लीजिए, हम्म, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। क्यों सर, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, क्योंकि x square plus y square तो था ही और ये टर्म है नहीं, तो बचा क्या two g x two f y c, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, ये तीनों होनी चाहिए। इन तीनों को मैंने एज इट इज यहां चिपका दिया बेटा, राइट। तो कभी भी इस तरह का कुछ लिखा है तो वो एक circle रिप्रेजेंट करेगा, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c, ठीक है सर। हर जगह यूज होगा जनरल फॉर्म, बिल्कुल, अभी तो देखना कैसे यूज होगा, कैसे यूज होगा। तो अब देखो वही बात है, जैसे जनरल लाइन होती है a x plus b y plus c, तुमने देखा है ना एक लाइन की जनरल फॉर्म ये होती है। तो लाइन के बारे में हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या चाहिए, उसकी स्लोप चाहिए होती है, तो तुम इसकी slope minus a by b कर देते हो, है ना। ऐसे ही circle के बारे में जब भी कोई circle है तेरे दिमाग में दो ही चीजें आएंगी, सर इसका सेंटर और रेडियस क्या है, क्योंकि circle के लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, सेंटर एंड रेडियस। तो अब इसका हम बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं, सेंटर और रेडियस की खोज में निकलेंगे भाई कि जनरल फॉर्म का क्या है, जनरल फॉर्म का सेंटर और रेडियस क्या है, क्योंकि हमें इस वाली फॉर्म का तो सेंटर रेडियस निकालना आता है, देख इसका तो सबने बता दिया बहुत आसानी से कि सर होल स्क्वायर फॉर्म में होगा तो मैं सेंटर बता दूंगा सीधे सीधे कि भाई ये वाला सेंटर होगा और ये वाला रेडियस का स्क्वायर होगा। तो एक काम करते हैं, होल स्क्वायर में ही चेंज कर लेते हैं, क्योंकि होल स्क्वायर में हम बता सकते हैं, है ना। तो मैं क्या कह रहा हूं, इस चीज को जरा होल स्क्वायर फॉर्म में चेंज कर लो तो सेंटर पता लग जाएगा। X square plus two g x, x square plus two g x, completing the square कर रहा हूं भाई, तो एक्स प्लस जी का होल स्क्वायर बनेगा ना, माइनस जी स्क्वायर, सोचो तो खोलूंगा, एक्स स्क्वायर जी स्क्वायर आएगा, इससे कट गया, प्लस टू जी एक्स ये वाला हो गया। ऐसे ही इन दोनों का बना लो बेटा जी, y plus f whole square minus f square plus c, squares वाली टर्म लेफ्ट में, बाकी सब राइट में। मैं बेसिकली क्या कर रहा हूं, इस जनरल को सेंटर रेडियस में चेंज कर रहा हूं।
ऐसे लिख लिया। मैंने क्या किया, इसको कंप्लीट स्क्वायर बना के सेंटर रेडियस फॉर्म में चेंज कर लिया। अब ध्यान से देखो, इसका सेंटर हमें दिख रहा है सर, सेंटर होगा x minus of minus g है, यानी माइनस जी और माइनस एफ, ये इसका सेंटर हो गया। और राइट साइड क्या होती है, आर स्क्वायर होती है, सो रेडियस हो गया root g square plus f square minus c. Radius क्या हो गया, क्योंकि ये आर स्क्वायर बना है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इसको बिल्कुल याद कर लो बेटा कि जो सेंटर और रेडियस होते हैं वो ये होते हैं, जनरल फॉर्म में ये फॉर्मूला होता है। जो एनसीईआरटी लेवल पढ़ना चाह रहा है ग्यारहवीं का, उसमें बस यही सब है। ये फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट है वहां पे कि किसी भी circle का सेंटर होता है माइनस जी माइनस एफ और रेडियस होता है root g square plus f square minus c. अब इसका <clears throat> इस्तेमाल कैसे होगा, जरा एक एग्जाम्पल में देख लेते हैं। मान लीजिए एक circle दे दिया x square plus y square minus six x plus five y minus one बराबर जीरो। कोई भी लिख दिया मैंने यार, जनरल फॉर्म में कुछ भी उठा के लिख दिया, राइट। तो सेंटर जो है माइनस जी माइनस एफ, देखो अब सेंटर जो है उसको याद करने का एक बेटर तरीका बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। मैं कह रहा हूं माइनस जी कैसे मिलेगा सर, ये जो टर्म है एक्स का कोफिशिएंट है, इसका आधा कर दो, इसका आधा कर दो तो जी मिलेगा, उसमें माइनस लगा दो। क्या बोल रहा हूं, तो सेंटर को ऐसे याद रखोगे, minus coefficient of x by two, कि आपने क्या किया, इसका आधा किया coefficient of x, two g था उसका आधा किया जी, और एक माइनस चिपका दिया तो माइनस जी मिल जाएगा ना अपने आप। ऐसे याद रखना, क्यों अभी समझ आएगा। ऐसे ही वाई में minus coefficient of y by two, minus f की जगह ये कोफिशिएंट ऑफ वाई लिया, टू एफ इसका आधा किया और माइनस चिपका दिया तो माइनस एफ मिल जाएगा। इससे सेंटर बड़ी फास्ट निकलेगा, गलती नहीं होगी, ध्यान से। तो इसका सेंटर क्या हो गया, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का आधा करो और एक माइनस चिपका दो, ऐसे याद रखो। तो माइनस सिक्स का आधा करो, माइनस सिक्स का आधा करो और एक माइनस चिपका दो, फाइव का आधा करो और एक माइनस चिपका दो, ऐसे बेटा, ऐसे सेंटर याद रख लो। तो three comma minus five by two, समझ गए खट से ऐसे, तो आपसे एक मिस्टेक होने के चांसेस कम हो जाएंगे। सेंटर अब से कोई भी माइनस जी माइनस एफ करके याद नहीं करेगा, ऐसे याद रखेगा खट से। कोई मर्जी अजीब गरीब circle दे दें, अब तुम जल्दी से मुझे उसका सेंटर बताओगे। चलो जल्दी से बताओ, जल्दी से इसका सेंटर बताइए खट से, पांच सेकंड के अंदर क्या हो जाएगा, जल्दी चैट पे लिख के बताइए। <clears throat> कोफिशिएंट को आधा करके अपनी तरफ से एक माइनस लगा दो ताकि माइनस जी बन जाए। देख टू जी था, टू जी को आधा करा, क्या बना जी, और अपनी तरफ से एक माइनस लगा दिया तो माइनस जी बन गया ना, माइनस जी तो लाना था हमें, ऐसे इस तरह से। हाँ तो अब जल्दी से सेंटर बताएंगे। सेंटर क्या होगा, सेंटर होगा कोफिशिएंट ऑफ एक्स तो है माइनस आठ, उसका आधा करो और एक माइनस अपनी तरफ से लगा लो, और इसका आधा करो वाई का कोफिशिएंट और अपनी तरफ से माइनस, तो फोर कॉमा माइनस टू इसका सेंटर हो गया बेटा। आसान, ठीक है।
कई लोगों को मैंने देखा भी, तुम कहोगे सर इतना बेसिक, ये गलती थोड़ी कोई करता है। बेटा मैंने अच्छे अच्छे बच्चों को देखा हुआ है, एग्जाम में उन्होंने जल्दबाजी में सेंटर गलत निकाल दिया और पूरा सवाल ही गलत हो गया circle का। तो होती है गलतियां, ये सब होता है बेटा, एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, इसीलिए बोल रहा हूं छोटी सी चीज है, अब से सेंटर ऐसे निकाला करो। और रेडियस का फॉर्मूला सर, रेडियस का था, रेडियस का था root g square plus f square minus c. तो इसमें जरा हम बेटा हाईलाइट कर देते हैं ताकि सब लोग इसे याद रखें। सेंटर और रेडियस अब से आपको ऐसे याद रखना है। Coming back to radius now, radius कैसे निकाला जाएगा? Root g square plus f square minus c. अब देख बहुत प्यारी बात बता रहा हूं, जी का करूं ये तो माइनस जी है, कोई बात नहीं, इसका स्क्वायर कर ले, क्योंकि जी का स्क्वायर जो होगा वही माइनस जी का होल स्क्वायर होगा, क्योंकि रेडियस के फॉर्मूले में बेटा जी स्क्वायर आ रहा है। तो रेडियस को मैं कैसे याद रखता हूं, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर, इतना तो कर ही लो, g square plus f square, क्योंकि ये माइनस जी है, माइनस जी का होल स्क्वायर है, जी का होल स्क्वायर सेम होता है, g square plus f square minus c. C क्या है इस बार? माइनस वन है बेटा। ऐसे इस तरह से करना है आपको, ठीक है। ऐसे इधर देख निकालते हैं, खट से रेडियस निकालूंगा, इन दोनों का square minus c, minus c तो टू है, खत्म। ऐसे फास्ट तरीका कैलकुलेट कर लेंगे अब तो जो भी आएगा, ये तो निकल ही गया, सोलह चार बीस में से दो गया, रूट एटीन बन गया, <clears throat> ठीक है। इसको भी निकाल लेना जो भी आएगा, nine plus twenty five by four plus one हो जाएगा और रूट वगैरह ले लेंगे, निकल कर आ जाएगा, करेक्ट। इस तरह से सेंटर रेडियस निकालोगे तुम लोग किसी भी जनरल circle से। क्यों? क्योंकि सर ये सवाल आएगा क्या जेई में? नहीं, ये नहीं आएगा, वो तेरे को circle की क्वेश्चन देगा। सवाल यहां से शुरू होगा कि तुम्हें circle का सेंटर रेडियस खुद से निकालना पड़ेगा, तो तुम्हें जब तक वो आएगा नहीं, तुम जल्दी फास्ट मेथड, नहीं तो क्वेश्चन हमारा लेट हो जाएगा बेटा। चलो एक सवाल ये देता हूं, छोटा सा सवाल है, find centre and radius for this circle. हाँ, हम्म, किसी ने बहुत प्यारी बात बोली कि सर यहां टू जी क्यों लेते हैं हम circle के अंदर, हम जी क्यों नहीं ले लेते? बस मुझे भी लगता था, पता है, पता नहीं यार ये क्या टू लगा रखा है फालतू, जी ले लेते, g x plus f y ले लेते। अब तू समझ पाएगा कि हम क्यों लेते हैं, क्योंकि सेंटर को अच्छा बनाने के लिए, बस, और कोई भी कारण नहीं है। Centre minus g minus f बन जाता, नहीं तो माइनस जी बाई टू आता, माइनस एफ बाई टू, तो वो कर ले, गलत नहीं है, ठीक है ना। साइंटिस्ट मैथमेटिशियन ने ऐसे बनाई हुई है, तू जी एक्स लेके बना ले, कोई दिक्कत थोड़ी है बेटा, कोई मानेगा ही नहीं तेरी बात, इतने सालों से चल रही है ये बातें, इसलिए वो भी गलत नहीं है, वो भी बिल्कुल सही है, ठीक है भाई। चलिए, तो ये है जनरल circle. अब बहुत सारे लोगों का हो गया गलत, सेंटर और रेडियस, जल्दबाजी। देखो भाई जेई में कोई भी सवाल दिखे जल्दबाजी मत करना, बाकी तुम कुछ मर्जी कर देना, बस जल्दबाजी मत करना, समझे। सबके सेंटर गलत आ रहे हैं, 99% लोगों के जो चैट पे लिख रहे हैं। हाँ, क्यों? उन, क्योंकि उन्होंने देखा ही नहीं कि बेटा जेई ने पांच चिपका के दिया हुआ है यहां पे, सर जेई में आया था, अभी ऐसा सही आया था, दिखाऊँगा। आने वाला है अगला क्वेश्चन 2023 का जेई का, देखना। तो पाँच पाँच दिया है, बट हमने जो फॉर्मूले रटे हुए हैं वो किसके लिए रटे हैं? जब सर वन होता है तो जो अपने बेटा तू रटी रटाई चीजें लगा रहा है, पहले उसको बना तो ले, फाइव से डिवाइड करो, तो डिवाइड बाय फाइव, ये इंपॉर्टेंट बात, पहले हमें उसको जनरल फॉर्म में लाएँगे, अब सेंटर रेडियस निकालेंगे बेटा। सेंटर हो जाएगा x का कोफिशिएंट माइनस लगा के आधा और इसका भी आधा माइनस लगा के, so minus one comma one centre हो गया बेटा, minus one comma one centre हो गया, ठीक है, ऐसे minus one comma one correct centre है। और रेडियस का तरीका खट से बताया, इसका स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर करो और माइनस सी करो। सी क्या है? एट बाय फाइव है। मजा आया ना जी? हाँ ऐसे, तो one plus one two, two minus eight by five, ये ध्यान रखना है इस चीज का, एलसीएम पांच दूनी दस, टू बाय फाइव का रूट, ये रेडियस हो जाएगा बेटा, इसका रेडियस हो जाएगा। हाँ मोए मोए हो गया सर। <laughs> हो तो गया बेटा, जेई में ना हो इसलिए अभी मोए मोए कर ले, बेटर है। अब सर जेई में ऐसा पूछते भी हैं, देख ये देख, और मजे की बात दिखा रहा हूं। अच्छा चलो तुम्हें, चलो पहले क्वेश्चन कराता हूं फिर दिखाऊँगा मजे की बात क्या है। जो लोग कहते हैं ना कि सर PYQ क्या करने हैं, जेई में कोई क्वेश्चन रिपीट थोड़ी होते हैं, अभी तू देख, ये 2023 का सवाल है, जरा इसको करेंगे और फिर देखेंगे पिछले साल क्या पूछा था जेई ने, ठीक है। सर रेडियस का तरीका थोड़ा कैजुअल है, तू क्या चाहता है बेटा, रेडियस को क्या सूट पैंट टाई लगवाऊं? <laughs> और कितना बढ़िया, ये बढ़िया तो मेथड है, root g square plus square minus c, खट इन दोनों का स्क्वायर किया, क्योंकि तू हमेशा सेंटर निकालेगा ही, इनका स्क्वायर कर दियो और माइनस सी कर दियो, खत्म, इजी तरीका है। चलो बेटा देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। सवाल कह रहा है consider a circle C one, C one एक circle है जी बिल्कुल, उसके अंदर क्या फंसाया हुआ है, अल्फा फंसाया हुआ है। मैं ऐसे कर पढ़ता हूं questions. Let its mirror image in the line this be another circle. अब देखो सर circle की इमेज कैसे निकलती है? अरे कुछ नहीं, circle की इमेज का मतलब है बेसिकली, circle की इमेज का कुछ भी मतलब नहीं है, बस ये है कि भैया सेम साइज तो सेम रहेगा और सेंटर की इमेज ले लो। समझ गए क्या होगा? बेसिकली जो सेंटर होगा सी, उसकी जो इमेज आ जाएगी इस लाइन में सी डैश बन जाएगी, बाकी रेडियस सेम होगा। इमेज ऑफ circle का इतना सा ही कॉन्सेप्ट है। हाँ ठीक है बेटा जी, चलिए इसका सेंटर तो दिख रहा है सर टू कॉमा, देख इसका सेंटर दिख रहा है भाई, जल्दी बता, माइनस फोर का आधा करूँगा और माइनस लगाऊँगा, फोर का आधा टू, टू कॉमा वन इसका सेंटर हो गया सर, टू कॉमा वन इसका सेंटर हो गया, ठीक है। यानी ये जो सी के कोऑर्डिनेट्स हैं ये टू कॉमा वन हो गए ऐसे फिगर में।
और ये मिरर दिया y equal to two x plus one, y equal to two x plus one दिया है, ठीक है सर। तो अब पहली चीज image of a point in a line तुम्हें पक्का सिखाया गया होगा स्ट्रेट लाइन में, किसी भी पॉइंट की एक लाइन में इमेज लेना, तो सी की इमेज ले लूँगा, सी डैश आ जाएगा। इमेज का फॉर्मूला आता है ना, हाँ ठीक है भाई। <clears throat> सर आप हमारी चैट का तो रिप्लाई नहीं करते। अरे मेरे भाई तू काम की चीज पूछेगा तभी तो रिप्लाई करूँगा। हाँ सर आपके पढ़ाने का तरीका थोड़ा कैजुअल है, तभी तो समझ आएगा बेटा तुझे। हाँ चल इधर देख, ध्यान से सुनेंगे। तो अब सी का इमेज निकालता हूँ जल्दी, इस लाइन के अंदर तुम्हें इमेज का फॉर्मूला लगाना आता है बेटा, x minus x one, x minus x one. तो मेरे को क्या समझ आ रहा है कि भैया सेंटर मिल जाएगा उससे ये वाला, ठीक है। आगे आगे सवाल पढ़ना है तो चल पढ़ ले। Another circle, let R be the radius, तो मतलब अल्फा और आर निकालना है बेसिकली। अल्फा तो यहाँ है और आर रेडियस है, तो साफ समझ आ रहा है अल्फा निकलेगा तो रेडियस भी निकल ही जाएगा। हाँ इधर देखते हैं, तो सबसे पहले तुम्हें पता है इमेज का फॉर्मूला, पहले लाइन को अच्छी तरह लिख लो, two x minus y plus one बराबर जीरो, लाइन ऐसे लिख ली, और x minus x one upon two a equal to y minus y one upon two b is minus of, point को इसमें डालो, ऐसे ही तो निकालते हैं ना भाई image, straight line upon a square plus b square, two square plus one square, ऐसा कुछ। तो x minus two by four y minus one upon minus two is minus of four by five, इस तरह का कुछ हो गया। हाँ <clears throat> ठीक है भाई, अब देख यहाँ से तुझे क्या मिलेगा, जल्दी से सेंटर निकल आएगा, ये दूसरे वाले circle का सी डैश निकल आएगा इमेज से। तो x minus two by four is minus four by five, x minus two equal to minus sixteen by five, तो x two minus sixteen by five हो गया, सही बोल रहा हूँ ना? हाँ, तो x हो गया माइनस सिक्स बाय फाइव। ऐसे ही इन दोनों से y निकाल दो, y minus one equal to eight by five, तो y हो जाएगा one plus eight by five, thirteen by five. हम्म, देख लीजिए जरा, देख लीजिए जरा सर, टू मल्टीप्लाई होगा वो बेटा मैंने इधर कर दिया ना नीचे टू ए टू बी कर दिया, बात एक ही है, तुम उधर टू लिख लो, मैंने नीचे दोनों के टू लिख लिया, एक ही चीज होती है वो तो, एक ही चीज होती है वो। हाँ तुम्हें शायद सर ने इधर वाला फॉर्म बताया होगा कि यहाँ टू लिख लो, बात एक ही है, मैंने इन दोनों के नीचे टू लिख लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, वहाँ चले जाएगा, बात एक ही है बेटा, बात एक ही है। रॉन्ग हो गया सर, क्या रॉन्ग हो गया भाई, देख लेते हैं चल। हम्म <clears throat> करेक्ट तो है। माइनस इन वाई, हम्म, माइनस ही तो लिखा है, माइनस वन था यहां तो माइनस वन लिखा है, सही तो लिखा है यार, कुछ गलत है क्या? जल्दी से बताओ। नथिंग रॉन्ग सर, सही है यार, तू ऐवें ही मजे ले रहा है यार, हैं कैलकुलेशन। चलिए तो ये सेंटर आ गया है हमारा, सेंटर आ गया है बेटा। अब क्या करना है देखो, अब दूसरी चीज ये है कि अगर इसका सेंटर आ गया तो अब इसका तो रेडियस भी निकल जाएगा, सोच, क्योंकि इसका कांस्टेंट दिया है, कांस्टेंट भी दिया हुआ है। अच्छा एक और चीज, बट पांच से मल्टीप्लाई करके दिया है, देख रहा है पांच दिया हुआ है सी टू में, हाँ ठीक है, <clears throat> पांच से मल्टीप्लाई करके दिया है, तो इस वाले सी टू की इक्वेशन को जरा पहले पांच से डिवाइड कर लेता हूं, तो x square plus y square, एक minute, hmm, x square plus y square, एक मिनट भाई गलत पेज लग गया, हम्म, तो मैं बोल रहा था कि बेटा फाइव से पहले डिवाइड कर लेते हैं, x square plus y square minus, इसको फाइव से डिवाइड करो, two f x minus minus two g y, right, और plus thirty six by five हो जाएगा, थर्टी सिक्स बाय फाइव हो जाएगा। जी और एफ भी निकालना चाहो निकाल सकते हो, हम्म ठीक है भाई। अब रेडियस इसका देख निकल जाएगा, क्योंकि मुझे जरूरत ही नहीं है, मुझे पता है सेंटर के एक्स और वाई जो निकाले हैं इसका स्क्वायर कर लो, सिक्स बाय फाइव का स्क्वायर प्लस थर्टीन बाय फाइव का square, g square plus f square minus c thirty six by five. मैं रेडियस क्यों निकाल रहा हूं, क्योंकि बेटा अब रेडियस इसका और इसका बराबर रख दूंगा, क्योंकि इमेज में रेडियस चेंज नहीं होता। हाँ हाँ चल बेटा इधर देख, तो यहां से क्या होगा, अब रेडियस निकल कर आ जाएगा, रेडियस निकल कर आ जाएगा। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये देखिए, तो ये हो जाएगा, देखो thirty six by twenty five plus one sixty nine by twenty five minus इसको भी पांच से मल्टीप्लाई कर दे, एक सौ अस्सी बाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। देखिए जरा कितना हुआ, कितना हुआ सर ये वन सिक्सटी नाइन माइनस ग्यारह, थर्टी सिक्स माइनस ग्यारह अपॉन पच्चीस ये कितना हो गया? 25 फाइव अपॉन ट्वेंटी फाइव। मजा आ गया सर, ये तो वन आ गया। रेडियस की वैल्यू बेटा वन आ गई। मजा आ गया कि नहीं? ऐसे तो देखिए रेडियस तो वन निकल आया, यानी इन दोनों circle के रेडियस अब वन हो गए। आर इतनी वैल्यू तो निकल गई, देख आर, आर तो वन आ गया। अब क्या निकालना है? अल्फा भी निकालना है, तो यहां से भी रेडियस को वन करता हूं, इसके भी रेडियस को बेटा वन कर देता हूं, राइट। तो तेरे पास क्या होगा, इसके भी रेडियस को वन करके अल्फा की वैल्यू भी निकल आएगी। तो सी वन circle को भी पकड़ लेते हैं, ये तो सी टू था, सी वन circle जो है x square plus y square minus four x minus two y, और इसका कांस्टेंट राइट में दिया है, देखो जान के लेफ्ट में लेके आइए, प्लस सी होता है, राइट। तो जब अल्फा माइनस फाइव इधर जाएगा तो फाइव माइनस अल्फा हो जाएगा। तो ये अब तुम्हारा सी हो गया पूरा, ठीक है जी। और इसका रेडियस होगा root g square plus f square minus c. देखो कितना आया, five minus five plus alpha का रूट, मजा आ गया, ये तो रूट अल्फा बन गया। तो रेडियस की वैल्यू रूट अल्फा हो गई, बट रेडियस हम वन निकाल चुके हैं, यानी अल्फा की वैल्यू भी वन हो गई। तो अल्फा भी वन, रेडियस भी वन, हमारा आंसर बेटा आ चुका है वन प्लस वन टू हो गया आंसर, क्योंकि हमें आर प्लस अल्फा निकालना था तो टू हो गया। ठीक है भाई, चेक कर लेते हैं आंसर। इतना बढ़िया वैसे कैलकुलेशन हो रही हो तो सही आया होगा, है ना। तो दोबारा से एक बार समराइज कर देता हूं किया क्या मैंने। देखो मेरे को एक बात समझ आई, ये circle इस लाइन में इमेज है, इमेज का मतलब सीधे सेंटर की इमेज हो जाएगी, रेडियस सेम रहता है। ये कॉन्सेप्ट याद रखिए कि अगर एक circle की इमेज ले रहे हो, रेडियस दोनों का सेम, सेंटर की बस इमेज। तो इसका सेंटर दिया था, इसकी मदद से मैंने इसकी इमेज निकाली, दूसरे का सेंटर आ गया, दूसरे का सेंटर आ गया, और सेंटर आ गया, इसका कांस्टेंट पहले ही दिया था, मैंने देख लिया थर्टी सिक्स बाय फाइव दिया है इसका, तो यहां से रेडियस निकल आया root g square plus f square minus c करके। ठीक है भाई, हाँ रेडियस कैसे निकाला, root g square plus f square minus c, क्योंकि इसका जी और एफ तो यही सेंटर के होते हैं ना, मैंने देख डायरेक्ट ये यूज कर लिया ये जी और एफ सेंटर है, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, वही जो मैंने ट्रिक बताई थी, इन दोनों का स्क्वायर माइनस सी, इन दोनों का स्क्वायर माइनस सी, सी की वैल्यू thirty six by five. Calculations वगैरह जब करी, सेकेंड circle से रेडियस बड़ी प्यार से निकल आया सी टू से, और सी टू का रेडियस और सी वन का रेडियस बराबर होगा, सी वन का निकाला तो रूट अल्फा आ रहा है, तो रूट अल्फा बराबर वन रख दिया, इजी। हाँ ठीक है, ऐसे। तो पहले कुछ लोग ये कह रहे हैं सर ये क्या हुआ, तो दोबारा समझा देता हूं। मैंने सी टू को पहले फाइव से डिवाइड किया, क्योंकि पांच था ना, यहाँ अभी बताया था coefficient of x square y square one होना चाहिए, तो यहां पे जी एफ आ गए, तुम चाहे पहले जी एफ निकाल लो, बट फायदा नहीं है क्योंकि रेडियस में this square plus this square आता है, तो मैंने डायरेक्ट सिक्स बाय फाइव का स्क्वायर जो निकाला और थर्टीन बाय फाइव का स्क्वायर माइनस सी, सी की जगह थर्टी सिक्स बाय फाइव रख दिया। हाँ समझ गए?
<clears throat> इमेज कैसे निकाला? इमेज के लिए बेटा स्ट्रेट लाइन पढ़ के आ, क्योंकि ये सब चीजें स्ट्रेट लाइन में बताई जाती हैं। इमेज का फॉर्मूला ये स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट है, इसीलिए तो बोल रहे थे circle आप नहीं पढ़ सकते बिना स्ट्रेट लाइन पढ़े। आपको अच्छी तरह circle समझ तभी आएगा जब स्ट्रेट लाइन पढ़ के बैठे हो। Sir why we took six by five, thirteen by five. अच्छा बेटा जी, अभी तक तेरे को क्या बता रहा था, सेंटर में कैसे निकाल, रेडियस कैसे निकालता हूं, दिस का स्क्वायर दिस का स्क्वायर माइनस सी कर देता हूं ना डायरेक्ट, तो वही करा मैंने फिर से, क्योंकि सेंटर तो आ ही चुका है। हर सवाल में देखो मैंने सेंटर ऐसे ही निकाला है, है ना, इन दोनों का स्क्वायर किया और माइनस सी, ऐसे ही निकल जाता है सेंटर फास्ट तरीके से, रेडियस। तो मैंने यहां पे देखा ये सेंटर आ गया, सी डैश के coordinates six by five minus six by five और थर्टीन बाई फाइव आ गया। तो इन दोनों का square minus C, C thirty six by five. ऐसे छोटी छोटी चीजों में क्या है, समय बचता है बेटा एग्जाम में। हाँ चलिए, तो अब ये सवाल आप लोगों ने देख लिया है। अब मैं बिल्कुल एक ऐसा ही तुम्हारे को होमवर्क में दे रहा हूं। इससे पिछले साल तुम देखो जरा, मैं कह रहा था ना कितने सिमिलर क्वेश्चन आया देखो जेई में, बिल्कुल रिपीट मार दिया जेई ने। ये देखिए 2022 का क्वेश्चन है और वो 2023 का जो मैंने अभी करा है, इसीलिए PYQ करने बड़े इंपॉर्टेंट है। जरा एक बार पढ़ के देख ले, बिल्कुल सेम 99% क्वेश्चन ही सेम है। ये देख mirror image of the circle, देख इसमें भी अल्फा घुसाया हुआ है, बिल्कुल same. In the line this line बस चेंज कर दी, डेटा चेंज करके सवाल नया बना दिया। बी दिस, इसमें देख 5 भी चेंज करने की जरूरत नहीं समझी, 5 10 वही रखा, 36 को 38 को 36 कर दिया बस। <laughs> If radius is R then alpha plus six R square की वैल्यू इस बार पूछ ली। <laughs> कर लोगे अब इसको होमवर्क में? हाँ कर लोगे इसे होमवर्क में? बिल्कुल ही सेम सवाल है बेटा। यहां से सेंटर निकालेगा, इसका सेंटर दिख ही रहा है वन कॉमा थ्री, उसकी इमेज निकालेगा तो इसका सेंटर मिलेगा, 5 से डिवाइड करना भूलियो मत इसको, और फिर यहां से रेडियस निकल आएगा, सारा खेल खत्म। बिल्कुल ही 99% सवाल सेम है। हाँ ठीक है ना, इसीलिए बोल रहा हूं PYQs करने बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जेई का ट्रेंड क्या चल रहा है आजकल, वो उसी तरह का कुछ ना कुछ फंस जाएगा तुम्हारे में, इसीलिए बोल रहा हूं कोई भी चैप्टर छोड़ो मत, उसका एटलीस्ट One Shot तो लगा लो, manzil में देख लो, क्या पता सिमिलर सा कोई क्वेश्चन फंस जाए तुम्हारे एग्जाम में। चलिए तो इसको कर लीजिएगा। ये तो सेम है सर, हाँ बट डेटा चेंज कर दिया, ये देखिए यहाँ 36 की जगह 38 कर दिया, और यहाँ अल्फा उधर था इधर ले आए, बस यही सब कर दिया, लाइन चेंज कर दी बस, और कुछ भी नहीं है। Sir how minus one in image formula, बेटा तुम्हें इमेज आती ही नहीं, इसका मतलब तो मैं समझ गया। पहले लाइन को तमीज से लिखना पड़ता है इमेज लगाने से पहले। Line y equal to two x plus one दिया, ऐसे नहीं लगाते इमेज, इमेज लगाते हैं जनरल फॉर्म में लिख के, a x plus b y plus c लिखकर। ये देख, तो मैंने क्या किया, y उधर ले गया पहले, ताकि इसमें लगाया इमेज, y का कोफिशिएंट माइनस वन है, इसलिए यहां बेटा माइनस वन लिखा है मैंने, समझा? हाँ ठीक है, आप समझ गया? सर मिरर का इमेज फॉर्मूला लिख दीजिए। अच्छा तू बेटा सिर्फ और सिर्फ तूने हलवा खाना है, ये ले। अगर एक पॉइंट है ए कॉमा बी, इसकी इमेज अगर एक्स कॉमा वाई लिखनी है और ये मिरर, अच्छा ए नहीं लेते, ए बी तो लाइन में होता है, ए बी तो तुम्हारा लाइन में होता है, एक्स वन वाई वन ले लेते हैं। एक्स वन वाई वन की इमेज अगर एक्स वाई है और line A X plus B Y plus C है, ठीक है भाई साहब, ये लाइन है अगर, तो जो इमेज का फॉर्मूला बनता है x minus x one upon two A y minus y one upon two B is minus a x one plus b y one plus c upon a square plus b square बनता है इमेज का फॉर्मूला। यहां से एक्स वाई की जो वैल्यू आती है वो इमेज दे देती है, इमेज का फॉर्मूला। ठीक है बेटा, अब फिर कहेगा अगली बार जब लगेगा सर बता दो इमेज ऑफ अ पॉइंट ऐसे निकाली जाती है। हम्म, ठीक है, अब ठीक है, चल कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक छोटी सी बात के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं, पॉइंट circle. किसी ने चैट पे थोड़ी देर पहले मैंने देखा कि लिखा था कि <clears throat> कि सर रेडियस जीरो हो सकता है क्या circle का? देखो आज तुमने देखा रेडियस का फॉर्मूला होता है root g square plus f square minus c, है ना भाई, ये होता है। हाँ सर, तो अब इसके अंदर रूट आ गया और रूट के अंदर की जो क्वांटिटी है भाई वो अगर गड़बड़ कर दे तो क्या होगा सर? यही हमें देखना है कि अगर तो g square plus f square minus c कोई डिस्क्रिमिनेंट जैसे क्वाड्रेटिक की तरह तीन केसेस बन जाएंगे, g square plus f square minus c negative या जीरो ले ले पहले, और अगर ये नेगेटिव हो जाए तो इन तीनों केसेस को जरा स्टडी कर लेते हैं बेटा कि अंदर जो रूट के अंदर है क्या वो पॉजिटिव है, क्या वो नेगेटिव है, क्या वो जीरो है, तो क्या होगा। तो देखिए अगर तो ये होगा तो फिर रियल एंड रियल circle, ये तो बढ़िया सा circle है with non zero radius, with non zero radius, कुछ ना कुछ बढ़िया सा रेडियस आ जाएगा। और इस सिचुएशन में क्योंकि ये चीज जीरो हो रही है यानी रेडियस ही जीरो आ जाएगा। रेडियस जीरो का मतलब पॉइंट circle होता है। वो पॉइंट circle क्या बला है सर? भाई देखो circle को अगर तुम, ये circle है, इसका रेडियस छोटा करते जाओ, छोटा करते जाओ, छोटा करते जाओ, एंड में जाके इसका रेडियस जीरो कर दो तो क्या बन जाएगा सर? बिंदु बन जाएगी, है ना। <laughs> बिंदु मतलब डॉट, डॉट बन जाएगा। और डॉट भी क्या होता है, अगर तुम ध्यान से कभी डॉट बनाओ तमीज से अच्छी तरह, तो डॉट भी एक circle है, डॉट भी एक circle है, पॉइंट जिसे तुम बोलते हो, तो ये पॉइंट circle बन जाएगा ऐसा। Point circle is nothing but a circle with zero radius is called point circle. ठीक है, हाँ ऐसे। और सिमिलरली अगर ये नेगेटिव हो जाए फिर तो कहानी खत्म हो जाएगी सर, रेडियस इमेजिनरी रेडियस बन जाएगा।
इमेजिनरी रेडियस बन जाएगा। तो रियल circle होने के लिए g square plus f square minus c greater than equal to zero होना चाहिए। हाँ सर, 2022 वाले सवाल का आंसर 22 आएगा, 12 आएगा, 12 बोला इसने, सॉरी 12, हाँ बिल्कुल सही बेटा, 12 आ भी गया तेरा, शाबाश, निकाल लिया। देखो इसने, ये ऐसे होते हैं चैंपियन लोग, तुरंत वहीं का वहीं निपटा देते हैं क्वेश्चन। वेरी गुड। चलिए, तो ये एक छोटी सी बात हो गई, पॉइंट circle का मतलब क्या होता है उसको मैंने आपको समझा दिया। अब आ जाते हैं बेटा थर्ड फॉर्म ऑफ circle पे। तो देखो circle की दो फॉर्म्स हो गई हैं, तुमने स्ट्रेट लाइन की भर भर के खूब सारी फॉर्म्स करी हैं, general form, slope point form, y slope intercept form, x y intercept form, parametric form, normal form, दुनिया भर की स्ट्रेट लाइन की फॉर्म्स करी होंगी, है ना भाई, पिछले लेक्चर में। बट circles की तीन ही फॉर्म होती है। बड़ा प्यारा है circle, तीन ही फॉर्म। एक हो गई सेंटर रेडियस जो आज बताई थी, सबसे पहली बताई थी सेंटर रेडियस फॉर्म। हाँ सर, सेंटर रेडियस फॉर्म जल्दी से दिखा देता हूं एक बार, सारी की सारी रिकैप हो जाएगा। ये हो गई सेंटर रेडियस फॉर्म, राइट। उसके बाद हो गई जनरल फॉर्म, ये वाली जनरल फॉर्म हो गई। और अब लास्ट फॉर्म आ रही है, हाँ लास्ट फॉर्म होती है बेटा डायमेट्रिक फॉर्म, जो कि जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट फॉर्म है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है। तो अब diametric form, as the name says, इसमें आपको क्या दिया होगा, एक डायमीटर के एंड पॉइंट्स दिए होंगे। ध्यान से सुनना भाई, क्या दिया है इस बार, एक डायमीटर के एंड पॉइंट्स। मान लीजिए ये A x one y one और B x two y two, एक डायमीटर के एंड पॉइंट्स हैं। तो अब जिन लोगों को ये कॉन्सेप्ट नहीं आता वो क्या करते हैं, लॉन्ग अप्रोच में चले जाते हैं। इसलिए बेटा ध्यान से सुन लेना। वो कहेंगे सर इसमें क्या है, ये दोनों दिए हैं, रेडियस भी आ जाएगा, सेंटर भी आ जाएगा, है ना। सेंटर निकाल लूंगा सर इनके मिड पॉइंट से, सेंटर निकाल लूंगा मिड पॉइंट से। समझ गया ना क्या कह रहा हूं। मान ले एक डायमीटर दिया है, ये दिया है वन कॉमा सेवन और ये दिया है थ्री कॉमा माइनस वन। तो कह रहा है सर इसमें क्या है, सेंटर निकालूंगा पहले मिड पॉइंट से और इनके बीच का डिस्टेंस आधा कर दूंगा, रेडियस भी आ गया, सेंटर रेडियस आ गए, सेंटर रेडियस फॉर्म लगा दूंगा पहली वाली। कोई बुराई नहीं है इसमें, बट इससे बहुत छोटा तरीका, क्विक तरीका वो मैं बताऊंगा तुम्हें जो डायमेट्रिक फॉर्म है, ठीक है। जिनको नहीं आती वो सुन लें, जिन्हें आती है बहुत अच्छी बात है, रिवीजन हो जाएगा। तो ये नहीं करना है आपको, जब भी डायमीटर के एंड दिए तुमने सेंटर और रेडियस नहीं निकालना, तुमने सीधे डायमेट्रिक फॉर्म लगानी है, ठीक है। सर पैरामेट्रिक फॉर्म, हाँ वो भी है, वो भी कर लेंगे पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट, बट मेन तो यही तीन है। चल तो मैं क्या कह रहा हूं, अब इसको थोड़ा डिफरेंट तरीके से अप्रोच करेंगे। कैसे अप्रोच करेंगे, सेंटर रेडियस से नहीं जाएंगे। मैं कह रहा हूं कोई भी एक वेरिएबल पॉइंट पी ले लो, एक्स वाई ले लो, एच के ले लो, एक ही बात है।
circle की सरकमफ्रेंस पे कोई भी एक पॉइंट ले लिया, और अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि कोई भी पॉइंट ले लें तो डायमीटर की एक प्रॉपर्टी पढ़ी है तुमने, angle in semi circle 90, tenth class से पढ़ते आ रहे हो कि sir angle in semi circle 90 होगा, मतलब अगर मैं कोई भी पॉइंट पी ले लूँ तो ये सारे के सारे सरकम, अ, डायमीटर पे 90 डिग्री बनाते हैं, है ना, सब 90 बनाते हैं, चाहे इधर ले लो, सारे के सारे 90 बनाते हैं, डायमीटर पे सारे के सारे 90 सबटेंड करते हैं। तो अब इस चीज का इस्तेमाल करके मैं खट से डायमेट्रिक फॉर्म निकाल दूँगा कि भाई 90 का मतलब इनकी slopes, slope M of P A, M P A मतलब slope of line P A into slope of line P B, जो कि product of slopes minus one होता है, M one M two minus one होता है बेटा अगर पा-, अ, परपेंडिकुलर लाइंस हो, और स्लोप बड़ी इजीली लिख लेगा, देख y minus y one upon x minus x one, P A की स्लोप हो गई, पी बी की लिख ले टू पॉइंट फॉर्म से y minus y two, denominators को उधर ले जाइए, x minus x one, x minus x two, और सब कुछ उठा के लेफ्ट में ले आइए, तो ये माइनस हट के प्लस हो जाएगा, इधर आएगा, so x minus x one into x minus x two plus y minus y one into y minus y two बराबर zero. This is called diametric form. यही लिखी हुई है देखो यहाँ कि सीधे सीधे डायमेट्रिक फॉर्म लगाओगे, बहुत easy, x minus x one into x minus x two plus y minus y one into y minus y two को डायमेट्रिक फॉर्म ऑफ circle कहते हैं। लगाएँगे कैसे, वही जैसे अभी एक एग्जांपल दिया था, मान लो ये सेवन कॉमा थ्री दे दिया, ये टू कॉमा माइनस वन दे दिया, सपोज डायमीटर के एंड पॉइंट्स दे दिए। हाँ, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, सीधे सीधे इसकी इक्वेशन लिख सकता हूँ circle की इस फॉर्मूले के हिसाब से। एक्स वन क्या है, कोई सा भी ले ले, तो x minus seven, x one ले लिया, एक्स टू है two, x minus two plus y minus y one into y minus minus one y plus one. इसको सिंप्लीफाई करके जो आएगा वो circle की इक्वेशन बेटा आ जाएगी। हाँ राइट सर, इमेजिनरी रेडियस में circle का क्या होगा बेटा, circle क्वाड्रेटिक का क्या होता है जब डी नेगेटिव आ जाता है, रूट्स नहीं आती उसकी, रियल रूट्स नहीं होती, ठीक है ना, आयोटा के टर्म में होती है सर। हाँ तो बट वैसा circle में अपने को नहीं, रियल, हमें रियल circle ही पढ़ना है, क्योंकि फिगर ही नहीं बनेगी तो circle कहाँ आएगा, circle की फिगर ही नहीं बन पाएगी, इमेजिनरी रेडियस का मतलब तो उसे बना ही नहीं पाएगा। हाँ समझ गए, डायमेट्रिक फॉर्म ऑफ circle इस तरह से हम लगाएँगे। जब भी एक डायमीटर के एंड पॉइंट्स दिए जाएँगे तुम सीधे डायमेट्रिक फॉर्म लगाओगे, सेंटर रेडियस के चक्कर में नहीं पड़ोगे, ठीक है। चलिए देखते हैं अब इस पे भी सवाल जेई का लगाते हैं। पुराना सवाल है, बहुत एंशियंट टाइम का, ये समझ ले I think 2009 का सवाल है ये, नौ या 11 का, I don't know, but इससे कितना सिमिलर क्वेश्चन अभी जेई ने लास्ट ईयर पूछा है, देखेंगे, देख 23 में, अप्रैल में, बिल्कुल लेटेस्ट। पहले इसको समझो, इसीलिए पुराने जो कॉन्सेप्चुअल सवाल होते हैं उन्हें करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। जेई कहाँ से बनाता है क्वेश्चंस, वही सब कॉन्सेप्ट घुमा फिरा के बनाता है, राइट। चलो इधर देखते हैं, tangents drawn from the point. अभी टेंजेंट, अब कुछ लोग टेंजेंट देखते रोएँगे, सर टेंजेंट तो हट गया। अब देखिए टेंजेंट का सवाल है, बोल किसको जाके रोएगा, अगले साल भी आ सकता है, इसमें टेंजेंट का कुछ काम ही नहीं है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का लगेगा बस। चलिए देखते हैं फिगर क्या बनेगी। Tangents drawn from one eight to the circle touch the circle at A and B. तो एक बाहर के पॉइंट से दो टेंजेंट बनती हैं, ए और बी पे टच कर रहा है circle को। वन कॉमा एट से दो टेंजेंट्स बनी। Find the equation of circumcircle of triangle PAB. PAB triangle जो बनेगा उसका सरकम circle. हाँ sir, while using this formula why perpendicular, बेटा जी दसवीं क्लास में बताया जाता है डायमीटर होता है तो angle in semi circle 90 degree बनता है। कोई भी डायमीटर होता है, ये बचपन में पढ़ा है कि नहीं कि ये सारे एंगल 90 होते हैं। डायमीटर 90 डिग्री सबटेंड करता है सरकमफ्रेंस पे, वही तो है ये। कैसी बातें कर रहा है बेटा, <clears throat> लग रहा है तू नाइन्थ वाला है। <laughs> हाँ चलो इधर देखो, तो क्वेश्चन ये है कि भाई पीएबी का जो सरकम circle बनेगा, पीएबी का जो सरकम circle बनेगा मतलब जो circle तीनों से पास करेगा पी, ए और बी से, उसका बेसिकली आपको इक्वेशन सफेद वाले circle की बतानी है। पी, ए और बी से जो circle पास करेगा उसकी इक्वेशन बतानी है। अब यहां आता है बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट कि अगर मैं एक काम करता हूं, तुमने देखो एक ये बात शायद सीखी हो, नहीं पता तो अब सीख लो। सेंटर से अगर मैं सीखी होगी, फिजिक्स में भी लगाते हो, टेंजेंट और रेडियस हमेशा परपेंडिकुलर होते हैं। तो अगर मैं इस ए पॉइंट से एक रेडियस बना दूं तो मैं ये बोल रहा हूं कि जो सेंटर होगा वो भी इस circle से पास करेगा। Centre of the, of the red circle, Lal circle का जो सेंटर होगा वो सफेद circle की बाउंड्री पर लाए करेगा, सरकमफ्रेंस पर लाए करेगा। ऐसा क्यों सर? तो मैं क्या इनडायरेक्टली ये बोलना चाह रहा हूं कि पीएसीबी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा। Quadrilateral PACB is cyclic, cyclic quadrilateral होगा भाई साहब। पीएसीबी जो है वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनेगा। क्यों? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? बेसिकली जिस एक क्वाड्रिलेटरल को साइक्लिक कहते हैं अगर उसके चारों वर्टेक्स एक circle पर ही लाए करें, राइट। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मतलब चारों vertices will lie on a circle. और इसकी प्रॉपर्टी होती है कि ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 होता है, है ना। तो क्या ऑपोजिट एंगल का सम 180 हो रहा है? देख के देखो, इधर देखो, क्या अगर आप देखो एंगल ए और एंगल बी, ये देखो ऑपोजिट एंगल तो यही दोनों हुए, ये भी 90 ये भी 90, ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 हो रहा है, यानी ये क्वाड्रिलेटरल साइक्लिक होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, जब भी एक पॉइंट से दो टेंजेंट बने तो ये जो क्वाड्रिलेटरल बनता है बेटा, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन जाता है क्योंकि ऑपोजिट एंगल्स का sum 180, very very important quadrilateral. Tangents में, circles में ये क्वाड्रिलेटरल बहुत इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यानी कि पहली बात ये हो गई कि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा, यानी कि circum circle of triangle PAB will pass through, will also pass through C. यही तो बात हुई कि PAB का जो सरकम circle है वो C से भी पास करेगा, क्योंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब यही होता है। फर्दर एक और मजेदार बात कि ये जो सफेद circle है इसका जो डायमीटर होगा वो PC लाइन होगी। Further PC is diameter of circle. ये जो सफेद circle जो निकालना है इसका डायमीटर भी पीसी होगा। ऐसा क्यों, सोच के देख, 90 बन रहा है ना यार, वही वाला concept, angle in semi circle 90, क्योंकि ये लाइन 90 बना रही है सरकमफ्रेंस पर, सो लाइन पीसी क्या हो जाएगी, line PC will be diameter. तो PC will be diameter because angle in semi circle 90। तो बस अब डायमेट्रिक फॉर्म लगाना है, तूने P one comma eight है, सी तो तुम्हारे पास है ही circle का centre three comma two, diametric form लगा दो और बात बन गई, खत्म। ठीक है भाई, diameter, so circle with PC as diameter, ये आपको लिख देना है, यानी x minus x one, x one की जगह वन, एक्स टू की जगह three, y minus y one, y minus y two बराबर जीरो। इसको ओपन करके लिख दीजिए, इसको ओपन करके जब लिख दोगे हो गया बस इक्वेशन ऑफ circle. तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, टेंथ में पढ़ा था सर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, हाँ टेंथ में पढ़े हो गए प्रॉपर्टी की ऑपोजिट एंगल्स का सम क्योंकि 180 आ रहा है इसलिए ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन गया है। ये प्रॉपर्टी बहुत जबरदस्त है। तो कॉन्सेप्चुअल सवाल है कि भाई दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, जो भी हमेशा ये क्वाड्रिलेटरल साइक्लिक बनेगा, जब भी circle बन रहा है, टेंजेंट्स बन रही हैं, तो ये जो पीएसीबी है ये साइक्लिक, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वाड्रिलेटरल है, ये साइक्लिक बनता है, मतलब जो circle है इन तीनों की जगह चारों से ही पास करेगा। फर्दर उसका पीसी डायमीटर भी होगा क्योंकि 90 degree angle in semi circle 90 लग गया ऐसे, और डायमेट्रिक फॉर्म लगा दी। ठीक है, अब चलो ये वाला देखते हैं 2023 का कितना सिमिलर क्वेश्चन जेई ने पूछा है। सर सी से कैसे पास करेगा, क्योंकि बेटा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब क्या होता है, अभी तुझे समझाया था, टेंथ में भी समझाते हैं कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल साइक्लिक है तो तुमने बस ये लर्न किया हुआ है सर ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 है, वो तो है ही, उसके अलावा साइक्लिक, साइक्लिक वर्ड का मतलब होता है कि उसके जो वर्टेक्स हैं वो चारों एक ही circle पर लाए करेंगे। ठीक है, ये होता है, that is how what cyclic quadrilateral is, definition है साइक्लिक की, इस चारों वर्टेक्स एक ही circle के ऊपर लाए करते हैं, इसलिए लाए कर रहे हैं, कुछ लोगों को ये याद ही नहीं रहता। चलिए इधर देखेंगे, इधर देखेंगे अब, हाँ सेंटर से इसलिए पास किया क्योंकि वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। चलो O be the origin, OP and OQ be tangents to this circle. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन कि ओपी एंड OQ, अभी टेंजेंट शुरू नहीं किया हमने, कहीं ये सोचो सर टेंजेंट शुरू हो गया, नहीं, डायमेट्रिक फॉर्म में थोड़ा बहुत टेंजेंट बता रहा हूं, हल्का फुल्का, अभी टेंजेंट डिटेल में आएगा। ओपी एंड OQ दो टेंजेंट्स दी गई हैं इस circle को, ओ ओरिजिन है, ठीक है। Circum circle of triangle OPQ, देख इतनी चीज पढ़ते ही मेरे दिमाग में आ गया वही फंडा भाई, वही वही अपना रटा रटाया आ गया ऐसे। Circum circle of triangle OPQ मतलब ये वाला जो circle है बेटा, इस circle की बात हो रही है, circum circle of triangle OPQ। तो सर ये तो हमें पता है कि ये circle सेंटर से भी पास करता है, बस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है और ओसी इसका डायमीटर होता है। बिल्कुल रटी रटाई चीज, खट से लगा के आंसर निकाल ले। सेंटर क्या है circle का, देख थ्री कॉमा, इसका सेंटर बेटा दिख रहा है थ्री कॉमा माइनस टू, सही बोल रहा हूं ना भाई, थ्री कॉमा माइनस टू। आधा किया कोफिशिएंट ऑफ एक्स, माइनस लगाया तीन, आधा किया और माइनस लगाया माइनस दो, तो डायमेट्रिक फॉर्म लगा दीजिए, खेल खत्म। तो इक्वेशन ऑफ ग्रीन circle हो जाएगी x minus x one, x minus x two, y minus y one, y minus y two बराबर जीरो। तो ये हो जाएगा x square minus three x plus y square plus two y बराबर zero, x square plus y square minus three x plus two y बराबर जीरो। ये आ गया भाई हरे वाले circle की इक्वेशन। हम्म, अब देख क्या पूछा है आगे, पासेस थ्रू अल्फा हाफ, तो अल्फा हाफ इसमें सेटिस्फाई करा दे, इसमें बेटा अल्फा कॉमा हाफ सेटिस्फाई करा देते हैं, अल्फा निकालना होगा आई थिंक, हाँ जल्दी से डाल देते हैं। So alpha square plus one by four minus three alpha, तो alpha square minus three alpha one five by four, LCM four alpha square minus twelve alpha plus five बराबर जीरो। अल्फा में बेटा क्वाड्रेटिक जो है उसको कर ले सॉल्व, उसको कर लेते हैं सॉल्व। देखिए जल्दी से, स्प्लिटिंग द मिडिल करो इसका, पांच दूनी फाइव फोर द ट्वेंटी, बारह लाना है, बारह बीस की मदद से दस और दो, ठीक है भाई साहब। तो ये हो गया two alpha minus one into two alpha minus five बराबर जीरो, तो अल्फा की वैल्यू हाफ और फाइव बाय टू, हाफ और फाइव बाय टू दो आ गए। कुछ रिजेक्ट करने को दिया है कहीं, कुछ दिया नहीं है, अल्फा नेगेटिव पॉजिटिव वन से बड़ा कुछ नहीं दिया हुआ। अ वैल्यू ऑफ अल्फा पूछी है, मतलब समझ गए, उसने बोला है कोई भी अल्फा की एक वैल्यू बता दे, तो हाफ तो है ही नहीं वैसे भी ऑप्शन में, तो five by two C option हो गया।
देख रहा है, ऐसे आती है नोट्स की चीजें, इसलिए बोला जाता है बेटा नोट ढंग से पढ़ के जाना है, समझे ना। इसलिए आपको एक एक कॉन्सेप्ट नोट्स का बार बार रिवाइज करना है बेटा, क्योंकि जो टीचर्स कराते हैं ना नोट्स में, वो स्पेसिफिकली वही चीजें कराते हैं जिन्हें पता है कि भैया इसमें बढ़िया कॉन्सेप्ट है, इसमें आराम से फिर से क्वेश्चन बन सकता है, एक और सवाल इसके ऊपर जेई पूछ सकता है एप्लीकेशन बना के, तो आपको वही करना होता है। हम क्या करते हैं, शॉर्ट नोट्स के चक्कर में सिर्फ फॉर्मुले फॉर्मुले रट जा। अभी फॉर्मुला थोड़ी पूछेगा जेई, circle में फॉर्मुले कितने हैं, चार फॉर्मुले हैं, उसको शॉर्ट नोट बना के खुश होगा तू। <clears throat> एप्लीकेशन, जेई की maths मतलब एप्लीकेशन, कॉन्सेप्ट्स के एप्लीकेशन, वो तुम क्वेश्चन से ही समझ सकते हो। अगर तुम ये सोच रहे हो सर थ्योरी बता दो, क्वेश्चन छोड़ो थ्योरी ज्यादा बताओ, अबे थ्योरी नहीं होती maths में, maths थ्योरेटिकल सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है ना। maths में फॉर्मूले तो दो ही हैं, क्वाड्रेटिक हमने करी थी, दो फॉर्मूले थे, बाकी सब एप्लीकेशन था बेटा। तो तुम्हें एप्लीकेशन ड्रिवन जितना बनोगे ना maths में तभी स्कोर पर, कर पाओगे। रट्टाफिकेशन मोड में रहोगे कि बस शॉर्ट नोट रख लूं बट फॉर्मूले रट लूं और फिर जेई दे दूं, उससे नहीं होगा। हाँ <clears throat> सर बैकलॉग कैसे कंप्लीट करें, तो शुरू कर पढ़ना, ऐसे कंप्लीट होगा बैकलॉग, कंप्लीट नहीं होगा ऐसे शुरू होगा कंप्लीट होना। तुझे ये लग रहा है लास्ट स्टेप पे कब पहुंचूँगा मैं, पढ़ना पड़ेगा बेटा, और कोई तरीका नहीं है। <clears throat> आगे बढ़िए सर। जी बेटा जी बढ़ रहे हैं, चल बेटा आगे बढ़ेंगे। सी ऑप्शन इसका आ गया है। अब डायमेट्रिक फॉर्म में एक बड़ी मजेदार बात बता रहा हूं, थोड़ा सा क्वाड्रेटिक घुसाते हैं। देखो डायमेट्रिक फॉर्म में, क्वाड्रेटिक डायमेट्रिक फॉर्म में, हाँ बिल्कुल, देखो उस पर जेई भी क्वेश्चन पूछ चुका है, इसीलिए बता रहा हूं, बढ़िया सी कॉन्सेप्चुअल चीज। तुमने अभी देखा बेटा डायमेट्रिक फॉर्म इस तरह की नजर आती है। ध्यान से सुनना, बड़ी प्यारी बात बताने वाला हूं, हो सकता है शायद तुमने बात नहीं पढ़ी हो, हो सकता है, ध्यान से सुन लो। <clears throat> तो जो डायमेट्रिक फॉर्म है ना, उसको जरा फिर से अच्छी तरह लिखता हूं। ऐसा था डायमेट्रिक फॉर्म। अब अगर तू इसमें थोड़ा ध्यान से क्वाड्रेटिक घुसाए, क्वाड्रेटिक घुसाए बेटा, तो ये क्या लिखा हुआ है, एक क्वाड्रेटिक ही तो लिखी है एक्स में, एक्स में क्वाड्रेटिक ही तो है, सोच, x minus x one into x minus x two, x में एक क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स x one x two हैं। तो ये क्या है बेटा जी, ये वाली और सिमिलरली एक क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स y one y two है। So this is a quadratic with roots, क्योंकि फैक्टर बने हुए हैं ना x one and x two, alpha beta की जगह एक्स वन और एक्स टू है। This is a quadratic with roots y1 and y2। तो अगर मैं इन दोनों क्वाड्रेटिक को जोड़ दूँ तो भी डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाती है। देख ये क्वाड्रेटिक प्लस ये क्वाड्रेटिक इक्वल टू जीरो करके भी डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाती है। इसका काम क्या है, ध्यान से सुनना। देखो <clears throat> अगर x1 x2 y1 y2 दिए फिर तो क्या ही दिक्कत है, तुम लगाओ डायमेट्रिक फॉर्म। बट कई बार ऐसा होता है तुम्हें x1 x2 दिए ही नहीं है। देख ऐसे तुम्हें बोलते हैं x1 and x2 are roots of x square minus five x plus one बराबर जीरो। गंदी सी क्वाड्रेटिक दे दी, ठीक है, गंदी सी क्वाड्रेटिक दे दी। x1 x2 इसके रूट्स हैं, y1 and y2 are roots of two y square plus seven y plus three बराबर प्लस टू लिख ले, चल कुछ भी लिख ले, गंदी सी क्वाड्रेटिक बना दी, ये भी इसके भी फैक्टर गंदे हो गए। <clears throat> तो अब मैं तुमसे बोलूं फाइंड, मैंने एक सवाल बना दिया यहां पे, find the equation of circle with x1 y1 and x2 y2 as diameter. ठीक है भाई, तो देखो आज पीपीटी में मैं टाइप नहीं कर पाया सारी चीजें जो मुझे बतानी थी <clears throat> क्योंकि तबीयत ठीक नहीं थी मेरी, बट हाँ सारे कॉन्सेप्ट्स फिर भी मैं कवर कर रहा हूँ लिख लिख के, जो भी बतानी 99% चीजें बना दी है मैंने पीपीटी में, बट 1-2% जो एक्स्ट्रा बतानी होती है वो मैं तुम्हें लिख के बता दूंगा। तो x1 x2 are roots of this equation, y1 y2 इसके रूट्स हैं। तो फिर कह रहे हैं भैया सीधे circle बताओ जिसका डायमीटर ये दोनों होंगे। अब जिसको ये कॉन्सेप्ट ही नहीं पता वो क्या करेगा, पहले x1 x2 यहां से निकालेगा, फिर y1 y2 यहां से निकालेगा, और फिर कहेगा कि भैया ये तो बड़े खराब आ रहे हैं सर, छोड़ देता हूं सवाल, गंदे गंदी वैल्यूज आ रही हैं, रूट वूट आ रहा है। बट जिसे ये कॉन्सेप्ट पता है वो ये कहेगा भैया डायमेट्रिक फॉर्म तो सीधे ही ऐड करने पे मिल जाती है, क्वाड्रेटिक को ऐड करना है और कुछ नहीं करना हमें। Diametric form can be obtained by <clears throat> हाँ कि भाई डायमेट्रिक फॉर्म, बस इतना सा कॉन्सेप्ट समझो कि डायमेट्रिक फॉर्म को हम प्राप्त कर सकते हैं बाय एडिंग अ क्वाड्रेटिक जिसके रूट्स x1 x2 हैं एंड जिसके रूट्स y1 y2, सीधे उनको ऐड करके ही डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाती है। ठीक है, बट छोटी सी प्रॉब्लम है, देखिए यहाँ जो यही होता है कहीं ना कहीं तो घुसाता है ना, तो इसमें क्या दिया है, जान के 2 दिया है। अब अगर जो लोग सीधा सीधा ऐड कर देंगे वो गलत हो जाएंगे, क्यों? क्योंकि circle तो बनेगा ही नहीं, एक्स स्क्वायर और टू वाई स्क्वायर। तो या तो फर्स्ट इक्वेशन को पहले 2 से मल्टीप्लाई कर लो या सेकंड को 2 से पहले डिवाइड कर लो, ताकि ये दोनों टर्म्स एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट सेम बन जाए, तभी तो circle बनेगा। तो मैं क्या कह रहा हूं, फर्स्ट को 2 से मल्टीप्लाई कर लो और फिर इसके साथ ऐड कर दो। इसको तुम 2 से डिवाइड भी कर सकते थे, एक ही बात है। ये जो भी मिलेगा ये तुम्हारा खट से आंसर हो गया बेटा। ये कॉन्सेप्ट है जबरदस्त। हाँ समझा? अब दिखा रहा हूं तेरे को, देख कैसा जेई ने इस पे पूछा है सवाल। अब कई लोग बोलते हैं ना सर लंबे पेपर आते हैं जेई में, बड़ा लंबा आ रहा है maths, तुम्हें ट्रिक्स ही नहीं पता तो लंबा तो लगेगा ही एग्जाम में। अब ये ट्रिक जिसे पता है उसने खट से अगला सवाल कर दिया। ये देखिए जेई ने पूछा है अभी 2022 में। हाँ चल जल्दी से देख, abscissa of two points P and Q be roots of this. Abscissa मतलब x coordinate, x1 x2 इसके रूट्स हैं, ऑर्डिनेट्स मतलब वाई कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट इसके रूट्स हैं, ठीक है। इसमें तो देख जेई ने एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का टर्म भी वन दिया है। P Q is diameter of the circle this, तो समझ आ गया कि नहीं भाई, समझ आ गया कि नहीं? सीधे क्या करना है, क्वाड्रेटिक को ऐड करना है, इन दोनों को बेटा लेके ऐड कर देना है। X square plus y square minus four x plus two y minus सात माइनस छह हो गया माइनस तेरह, ये तुम्हारा circle हो गया, ये हो गया circle. कंपेयर कर दे बस, एबीसी निकला है खट से, देख जल्दी से। ए क्या हो गया, टू ए की वैल्यू है माइनस फोर, कंपेयर कर रहा हूं, टू ए है एक्स का, यहां माइनस फोर है, टू बी है वो टू आया है, और सी आया है माइनस तेरह, तो ए बराबर माइनस टू, बी बराबर वन, सी बराबर माइनस तेरह, इन तीनों को उठा के A plus B minus C में डाल देते हैं। ए है minus two plus one minus of minus तेरह प्लस तेरह, तो ये कितना हो गया, तेरह चौदह में से दो गया बारह। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन आ गया, आया ना मजा? ऐसे डायमेट्रिक फॉर्म का इस्तेमाल। तो डायमेट्रिक फॉर्म को तुम जैसे तुमने याद किया हुआ ऐसे तो करोगे ही, उसके अलावा भी एक तरीके से याद रखोगे कि दो क्वाड्रेटिक को जोड़ के भी डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाती है, समझे? I hope ये बात क्लियर है भाई, क्लियर हो गई है ये बात। आगे बढ़े। बड़ा हलवा सवाल था भाई, बेटा हलवा तो तुझे तभी लग रहा है ना जब तेरा पेट सही है <laughs> वरना तो तेरे को बड़ा बड़ा दिक्कत होगी इससे। जिसको नहीं आता है कॉन्सेप्ट उसे बड़ा टफ लगेगा, वो कहेगा अरे सर रूट्स निकालनी पड़ेंगी, गंदी गंदी क्वाड्रेटिक कैसे सॉल्व करूंगा, ठीक है ना। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा <clears throat> आगे बढ़ते हैं। सर पानी पी लीजिए, चल पानी पी लेता हूं मैं, वैसे गर्म पानी लाया हूं आज ताकि गला थोड़ा सा सही रहे, गरम गरम पानी पिया जाए। देख लो भाई क्या हो गया यार, चलो कोई बात नहीं। <clears throat> सर कोफिशिएंट सेम करना है, बिल्कुल बेटा सेम करना था, बट यहाँ दिया ही सेम था, वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का सेम दिया था, इसलिए मैंने कोई परेशानी नहीं उठाई। इसमें सेम नहीं दिया था, सेम बना के ऐड किया, सेम नहीं दिया था तो सेम बना के ऐड किया। सर कोफिशिएंट वन करें या सेम, बात एक ही है यार। जैसे मैंने यहाँ टू कर दिया था, अब तू लास्ट में टू से डिवाइड करके वन बना ले, कोई गलत थोड़ी हो जाएगा वो। सेम कर ले बस, चाहे वन बना ले, अच्छी बात है। सेम कर ले तो भी सही है, वन कर ले तो भी सही है, गलत नहीं है। हम्म सर ये तो बवाल कॉन्सेप्ट निकला। हाँ बेटा इधर देख अब तू एक और बढ़िया ऐसा ही सवाल, थोड़ा सा पैराबोला घुसा दिया मैंने, डरना नहीं है, कुछ नहीं है पैराबोला का। Parabola y square equal to four x, ये y square equal to four x होता है, और y equal to m x plus c, y square equal to four a x और y equal to m x plus c कह रहे हैं, दो जगह मिलते हैं भाई साहब, ए और बी पे, ठीक है। Find the equation of circle with A B as diameter. आपको ये वाले circle की इक्वेशन बतानी है भाई साहब, ये वाले की, जो ए बी एस डायमीटर मान के बन रहा है। समझ गया दोस्त? ऐसे इस वाले लाल circle की इक्वेशन निकाल कर बेटा हमें बतानी है। <clears throat> चल अब कैसे निकलेगा, बिल्कुल यही फंडा देख कि मेरे पास ए और बी तो है नहीं, बट क्या मेरे पास दो क्वाड्रेटिक आ सकती हैं एक्स और वाई में, सोच के देख, क्योंकि उन्हें जोड़ के मेरे को डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाएगी। So can I get a quadratic, क्योंकि x one y one x two y two तो है नहीं मेरे पास, ये जो पॉइंट्स हैं ये नहीं है, बट क्या मेरे पास दो क्वाड्रेटिक आ सकती हैं जिसके roots x one x two and y one y two हैं, तो उनको जोड़ के खट से आंसर निकाल दूँगा। हाँ हम्म जल्दी बताइए कैसे मिलेगी दो क्वाड्रेटिक, कैसे मिलेगी? दोनों को सॉल्व ही तो करना है। ये इंटरसेक्शन पॉइंट है किस किस के, पैराबोला और लाइन के। तो इंटरसेक्शन पॉइंट कैसे मिलते हैं? सॉल्व करके सर कि y equal to m x plus c parabola में डाल दो, तो y equal to m x plus c line को पैराबोला के साथ सॉल्व कर दीजिए तो क्या होगा, x में क्वाड्रेटिक मिल जाएगी। हाँ x में क्वाड्रेटिक मिल जाएगी, और बिल्कुल ऐसे ही y में भी मिल जाएगी जब x को एलिमिनेट कर दोगे, x की वैल्यू भी डाल दोगे। समझ गया? तो पहले मैंने x में क्वाड्रेटिक बना ली, ये हो गई x में क्वाड्रेटिक, ये हो गई बेटा x में क्वाड्रेटिक, और ऐसे ही अब y में बना लेता हूं। Y में कैसे, x की वैल्यू यहां से क्या आएगी, y minus c upon m, इसको उठा के यहां डाल देता हूं, तो y square equal to four a y minus c upon m, तो m y square minus four a y plus four a c बराबर जीरो। ये बन गई बेटा तुम्हारी y में क्वाड्रेटिक।
हाँ अब क्या होगा, अब बेटा बस दोनों को ऐड करना है, बट ऐड करने से पहले सर थोड़ा सा झोल हो रखा है, यहाँ पे एम स्क्वायर है और यहाँ पे एम है, तो या तो इसे भी एम से मल्टीप्लाई कर लो और फिर ऐड कर लेना, डायमेट्रिक फॉर्म मिल जाएगी तुम्हें। ठीक है, ऐसे करना होता है। कुछ भी दे सकते हैं, अब यहाँ मैंने पैराबोला और लाइन दे दी, इलिप्स और लाइन दे दें, circle और लाइन, कुछ भी कुछ दे दें, ये कॉन्सेप्ट हर जगह लग जाएगा। हाइपरबोला दे दें, लाइन दे दें, कुछ भी दे दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्लियर हो गई है ये बात, समझ आ गया सर? ठीक है, वेरी नाइस। तो क्योंकि साइमल्टेनियसली सॉल्व करके मिलेगा क्या, क्योंकि लाइन को और पैराबोला को सॉल्व किया है, यानी जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स हैं उन्हीं के एक्स कोऑर्डिनेट में क्वाड्रेटिक मिली होगी, उन्हीं के वाई कोऑर्डिनेट में क्वाड्रेटिक मिली होगी, क्योंकि साइमल्टेनियसली सॉल्व करे, दो लाइंस को सॉल्व करता है क्या मिलता है, इंटरसेक्शन मिलता है ना। ऐसी पैराबोला लाइन को सॉल्व करूँगा तब भी इंटरसेक्शन ही मिलेगा। ऐसे चलो आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं। तो बेसिक्स अपने circle के हो गए हैं, बेसिक इक्वेशंस ये समझ लो, तीन फॉर्म्स मैंने तुम्हें बता दिए हैं। अब हम आएँगे बेटा इंटरसेप्ट, circle के intercepts, very very interesting concept. देखो लाइंस में तुमने इंटरसेप्ट पढ़ा है, अगर स्ट्रेट लाइन के इंटरसेप्ट की बात करूँ तो ये एक्स इंटरसेप्ट होता है ना, एक्स इंटरसेप्ट ये होता है, ये वाई इंटरसेप्ट होता है। इनफैक्ट अगर ऐसे आ जाए तो ये एक्स इंटरसेप्ट नेगेटिव हो जाता है, वाई पॉजिटिव ही रहता है, वाई इंटरसेप्ट पॉजिटिव रहता है। ये लाइंस के इंटरसेप्ट हैं, circles के भी सिमिलर चलेंगे, हल्का फुल्का सा चेंज होगा। Sir why you have written M x, अबे एम एक्स नहीं है वो, एम से मल्टीप्लाई किया था मैंने पूरी इक्वेशन को, ये लिखा है मैंने मल्टीप्लाई विद एम पूरी इक्वेशन को, ताकि दोनों दोनों सेम बन जाए। यार कमाल कर दिया यार। <laughs> हाँ <clears throat> ठीक है भाई, आगे बढ़े। ऐड करने से पहले coefficient of x square y square same बनाने होते हैं। सो गया था क्या बेटा, नींद लग गई थी क्या तेरी थोड़ी देर पहले? अभी तो कराया है सब, ये देख। चल intercepts made by a circle पर आते हैं। तो लाइन के इंटरसेप्ट हमें पता है, circle के इंटरसेप्ट्स की बातें करेंगे। पहली बात तो ये कि circle के इंटरसेप्ट्स नेगेटिव नहीं होते कभी भी। लाइन के नेगेटिव हो गए थे, मैंने अभी दिखाया था कि अगर लाइन तुम ऐसे बना दो तो इसमें एक्स भी नेगेटिव है, वाई भी नेगेटिव इंटरसेप्ट है, क्योंकि नीचे कट कर रहा है, इधर लेफ्ट में कट कर रहा है। बट circles के इंटरसेप्ट कभी भी नेगेटिव नहीं होते, पहली बात। पहली बात कि circle के इंटरसेप्ट्स चाहे एक्स इंटरसेप्ट हो वाई इंटरसेप्ट हो नेगेटिव नहीं होते। तो डिफाइंड कैसे होते हैं? डिफाइंड होते हैं कि अगर मैं जहाँ circle एक्स एक्सिस को कट कर रहा है दो जगह, ये देख circle एक्स एक्सिस को मान ले दो जगह कट कर रहा है, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस होता है एक्स इंटरसेप्ट। तो डिस्टेंस है, नेगेटिव हो ही नहीं सकता। circle उठा के इधर भी कर दे तब भी, क्योंकि डिस्टेंस है इन दोनों पॉइंट्स के बीच का, तो वो नेगेटिव नहीं होगा, राइट। सिमिलरली वाई इंटरसेप्ट भी क्या होगा, इन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा बेटा। अगर circle कट ही नहीं किया सर दो जगह भी सब पढ़ेंगे। अभी मैंने एक जनरल बना लिया कि मान लेते हैं एक्स एक्सिस को भी दो जगह कट कर रहा है, वाई एक्सिस को भी दो जगह, तो इंटरसेप्ट्स किस तरह से डिफाइंड होते हैं। तो ए बी एक्स इंटरसेप्ट है और सपोज इसको पी क्यू कह देता हूं, ये हमारा वाई इंटरसेप्ट है। हाँ, अब जल्दी से इसका हम निकालते हैं, इसका हम निकालेंगे फॉर्मूला। तो circle वही है अपने पास, हमारा देसी circle, जनरल circle. अब देखो स्ट्रेट लाइन में क्या करते थे, एक्स इंटरसेप्ट निकालने को सर वाई जीरो डाल देते थे, है ना। तो यहां भी वही करेंगे, क्योंकि एक्स एक्सिस को जहां कट कर रहा है मतलब वाई जीरो डालूंगा। एक्स इंटरसेप्ट के लिए वाई जीरो डाल दिया, वाई जीरो ये गया ये गया, so x square plus two g x plus c बराबर जीरो, ये क्वाड्रेटिक आ गई जिसके दो रूट्स हैं बेटा एक्स वन एक्स टू, तो ये एक्स वन जीरो हो गया, ये एक्स टू जीरो हो गया, वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो ही है, एक्स एक्सिस पर है, तो एक्स में क्वाड्रेटिक आ गई जिसके रूट्स एक्स वन एक्स टू हैं। और अब बेटा ये लेंथ कितनी हो गई sir, x two minus x one का मॉड हो गया, difference between x one x two ही एक्स इंटरसेप्ट है, तो एक्स इंटरसेप्ट हो गया mod x two minus x one, difference of roots. हाँ, डिफरेंस ऑफ द रूट्स याद आया, क्वाड्रेटिक का फंडा फिर से देख, ये एक क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स एक्स वन एक्स टू है, हमें difference of the roots root d by a होता था sir, difference of the roots का formula root d by a होता था, याद करो याद करो, बताया था ना circles में, <clears throat> सॉरी क्वाड्रेटिक में बताया था root d by a. Discriminant निकाल ले, b square minus four, a की जगह तो वन है, तो ये हो गया root four g square minus four c, four में से टू बाहर, two root g square minus c. तो एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला आपसे आप याद रखेंगे two root g square minus c. याद आया? ऐसे डिराइव होता है, तुम्हें डेरिवेशन छोड़ो, इंपॉर्टेंट नहीं है उतना, फॉर्मूला याद रखेंगे कि एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला है टू बाहर root g square minus c. अब जो समझदार व्यक्ति हैं वो समझ गए कि सर वाई इंटरसेप्ट में बिल्कुल सेम कहानी हो जाएगी, वाई इंटरसेप्ट में एक्स जीरो डालूंगा, एक्स जीरो डालूंगा, for y intercept x zero डालूंगा तो वाई में क्वाड्रेटिक बनेगी, फिर से इसके रूट्स y1 y2 होंगे और y1 माइनस वाई टू इस बार y इंटरसेप्ट हो जाएगा, वो two root f square minus c आ जाएगा। समझ गया ना? बिल्कुल सेम, बिल्कुल same. Two root f square minus c y intercept का फॉर्मूला होता है ये वाला, और ये two root g square minus c होता है। हम्म सर एक दो प्रॉब्लम एडवांस की भी कराओगे क्या? बीच में भी आएँगे बेटा खूब सारी, एक दो क्यों, 2023 का भी कराऊँगा तुम्हें जो इस बार आया है एडवांस में सवाल, तुम कहोगे सर इजी था। 22 का भी, 21 का भी, 19 का भी, चार पाँच छह सवाल करेंगे एडवांस के भी, हम्म, करेंगे, डोंट वरी। इधर देखिए, राइट, तो अब मैं क्या कह रहा हूँ, जब भी तुम्हारे पास circle हो, मान लो कोई भी circle दे दिया मैंने, x square plus y square plus two x plus eight y plus three बराबर जीरो, ऐसे ही दे दिया यार, जो मन करा लिख दिया। ये मैंने एक circle लिख दिया, ठीक है। जरा अब इसका एक्स वाई इंटरसेप्ट निकालता हूँ, तो g हो गया वन क्योंकि टू जी टू है, एफ हो गया फोर, टू एफ एट है, सी हो गया थ्री। सो एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला लगाएँ, two root g square minus c, तो two root one square minus three. Sir ये क्या कबाड़ा मच गया, वन माइनस थ्री, रूट के अंदर माइनस टू आ गया, ये क्या हो गया सर? अभी बताऊँगा क्या हुआ। इधर देख, अभी देख, वाई इंटरसेप्ट निकालते हैं पहले, two root f square minus c, सोलह माइनस तीन तेरह, ये तो अच्छा सा आ गया कुछ। अब एक्स इंटरसेप्ट तो सर नॉन रियल आ गया, ये तो नॉन रियल आ गया, अब इसका क्या मतलब है? नॉन रियल एक्स इंटरसेप्ट का क्या मतलब है बता। सेंटर भी निकाल लिया, हाँ sir minus g minus f से सेंटर तुम्हारा माइनस वन माइनस फोर हो गया। तो अब इसका मतलब ये है बेटा कि एक्स इंटरसेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, मतलब एक्स इंटरसेप्ट नॉन रियल का मतलब क्या है? याद करो मैंने यहां एक अजम्पशन लिया था कि एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर ही रहा है, भाई जरूरी थोड़ी है एक्स एक्सिस के ऊपर से निकल जाए, कट ही नहीं करेगा, रूट्स ही नहीं आएँगी क्वाड्रेटिक की। जैसे क्वाड्रेटिक में होता था यार कि अगर एक्स एक्सिस के बिल्कुल ऊपर से पैराबोला निकल गया ग्राफ तो रूट्स ही नहीं है उसकी, डी नेगेटिव है। तो अगर अब मैं इस circle की फिगर देखना चाहूँ तो बेसिकली ऐसा कुछ है कि सेंटर जो है थर्ड क्वाड्रेंट में है और वाई इंटरसेप्ट तो आ गया, तो ऐसा कुछ हो गया कि वाई इंटरसेप्ट तो रियल आ रहा है but x intercept, x axis को वो कट ही नहीं कर रहा, एक्स एक्सिस के बिल्कुल नीचे से निकल जा रहा है। सेंटर तो थर्ड क्वाड्रेंट में, दोनों नेगेटिव माइनस वन माइनस फोर, और वाई इंटरसेप्ट कुछ ना कुछ आ गया, ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ बेटा टू रूट थर्टीन आ गई, बट एक्स इंटरसेप्ट है ही नहीं, नॉन रियल है, मतलब एक्स एक्सिस को वो कट ही नहीं कर रहा, बिल्कुल नीचे से निकल जा रहा है। It does not intersect the x axis. X intercept non real होने का मतलब ये हो जाएगा।
समझ गए? तो अब I think तुम लोग ये समझ गए हो कि क्योंकि रूट के अंदर की टर्म आ रही है, देख जब भी रूट में कुछ आ जाता है तो तीन केसेस आ जाते हैं वहाँ, है ना, वो पॉजिटिव, जीरो और नेगेटिव। तो बिल्कुल सेम मैं तीन केसेस बना सकता हूँ, बिल्कुल सेम तीन केसेस बना सकता हूँ। अगर g square minus c positive है, अगर g square minus c zero है, अगर f square g square minus c negative है, समझ गए? तो क्या होगा, अगर पॉजिटिव है मतलब एक्स एक्सिस को दो बार कट कर रहा है, जीरो का मतलब एक्स एक्सिस को टच कर जा रहा है क्योंकि एक्स इंटरसेप्ट की बात हो रही है अभी, और नेगेटिव का मतलब या तो बिल्कुल ही एक्स एक्सिस के ऊपर से या बिल्कुल ही एक्स एक्सिस के नीचे से निकल जा रहा है। ये कंडीशन हो जाएँगी जी स्क्वायर माइनस सी की, and similarly f square minus c की भी हो जाएँगी। तुम समझ गए? F square minus c positive का मतलब वाई एक्सिस को दो जगह कट बढ़िया तरीके से किया। F square minus c zero का मतलब वाई एक्सिस को टच करते हुए निकल गया, इधर भी हो सकता है, बस वाई एक्सिस को टच कर जाएगा। And f square minus c negative का मतलब वाई एक्सिस को दूर से ही टाटा बाय बाय, इधर लेफ्ट से बिल्कुल या राइट से निकल जाएगा, ऐसे। जस्ट लाइक डिस्क्रिमिनेंट, बिल्कुल सही बात, डिस्क्रिमिनेंट जैसी कहानी यहाँ पर भी हो गई है। तो सवाल कैसा बन जाएगा, मान लो एक फिगर दे दी है ना भाई, तुम्हें दे दिया कि भाई एक circle है इस तरह का, मल्टीपल करेक्ट बना दिया, बताइए कौन कौन से सही हैं, which of the following are correct. तो करेक्ट छोड़ तू बता दे क्या क्या बता सकता है, जो जो कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो बताइए क्या क्या कर सकते हैं हम इस क्वेश्चन में जीएफसी के बारे में। इक्वल टू जीरो का मतलब टच करेगा, ये देखिए एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, टेंजेंट हो जाएगी। और f square minus c zero का मतलब वो वाई एक्सिस को टच करेगा। चलिए तो क्वेश्चन ये है कि एक circle दिया है और अब आपको बताना है क्या क्या आप कंक्लूड कर सकते हैं। सबसे पहली बात जो हम कंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि एक्स इंटरसेप्ट कुछ ना कुछ बढ़िया सा आ रहा है तो जी स्क्वायर माइनस सी तो पॉजिटिव हो गया, हाँ, <clears throat> और वाई एक्सिस से दूर से बाय बाय हो रही है, यानी f square minus c negative हो रहा होगा क्योंकि वाई इंटरसेप्ट नॉन रियल आ रहा होगा। और कुछ <clears throat> और कुछ जल्दी बताइए। हाँ, वाई इंटरसेप्ट जीरो नहीं है बेटा, वाई इंटरसेप्ट नॉन रियल है। वाई इंटरसेप्ट जीरो तब होता है जब टच करके जाए ऐसे। हाँ सर, क्या आपको फीवर है? थोड़ा थोड़ा हल्का फुल्का होगा, पता नहीं लग रहा अभी।
फर्क नहीं पड़ता बेटा, पढ़ाई करते हैं, चलो। हाँ वापस आते हैं। तो सेंटर, एक और चीज कंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि सेंटर बेटा माइनस जी माइनस एफ होता है, और ये तो इंटरसेप्ट की बात हो गई, बट सेंटर तुम्हें सेकंड क्वाड्रेंट में दिया है, राइट। सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स तो पॉजिटिव नेगेटिव होता है, मतलब जो तीसरा कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो कि माइनस जी नेगेटिव होना चाहिए, क्योंकि सेंटर किसमें है, सेकंड में, एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव होता है, माइनस एफ जो है वो पॉजिटिव होना चाहिए, यानी जी पॉजिटिव होगा, माइनस उड़ा दिया, और माइनस एफ पॉजिटिव मतलब एफ नेगेटिव हो गया, ऐसा कुछ समझ गया ऐसे। सर क्या दोनों नेगेटिव हो सकते हैं? हाँ बिल्कुल, एफ स्क्वायर माइनस सी वो कह रहा है ऐसे आ जाए circle, या इधर आ जाए, या ऐसे आ जाए, ना एक्स एक्सिस को कट कर रहा है ना वाई एक्सिस को, तो इस तरह के circles में एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों में ही नॉन रियल इंटरसेप्ट्स हैं, यानी जी स्क्वायर माइनस सी भी negative, F square minus C भी नेगेटिव। ऐसे सर नीचे भी टच, हाँ जहाँ मर्जी करे भाई, वो तो ऐसे भी हो सकता है, तब भी एक्स इंटरसेप्ट जीरो हो जाता, नीचे से टच कर जाए कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ बना ले, ये नीचे से ऐसे टच कर गया, ये लेफ्ट से निकल गया, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> चल अभी देखेंगे एडवांस का एक सवाल इस पर आया हुआ है, इन कॉन्सेप्ट पर ही ध्यान से, जो फिगर बनी है ना, जो लोग सोचते हैं ना सर ये क्यों बता रहे हो सर थियोरेटिकल बातें, सीधे फॉर्म क्वेश्चन कराओ, अभी देख इस पे कैसे एडवांस ने क्वेश्चन पूछा था, आएँगे अभी वहाँ, बट पहले पहले एक मेंस का सवाल उठा लेते हैं 2022 का, जल्दी से देखते हैं। हाँ, circle this passes through six comma one and its centre lies on the line this. तो पहली बात, एक circle दिया है जिसका सेंटर किसी लाइन पर लाई कर रहा है। सेंटर है क्या? सेंटर है जी कॉमा माइनस थ्री, दिख रहा है तुम्हें? कोफिशिएंट ऑफ एक्स का आधा करके माइनस चिपकाया, जी का आधा करके माइनस चिपकाया, तो जी कॉमा माइनस थ्री इसका सेंटर हो गया। और circle सिक्स कॉमा वन से पास कर रहा है, समझ गए? सिक्स कॉमा वन तो सर इसमें डाल दो, सिक्स कॉमा वन इसमें डाल दो, तो छत्तीस plus one minus twelve g plus six minus nineteen c बराबर जीरो। कितना हो गया भाई? छत्तीस, forty three equal to twelve g plus nineteen c. हम्म, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ। एक इक्वेशन तो बन गई भाई, हाँ सर एक तो बन गई। दूसरी बनाने के लिए क्या दिया है? Centre lies on this line, तो सेंटर को सिक्स कॉमा वन को इसमें डाल दो, सॉरी सेंटर तो जी माइनस थ्री था, इसमें डाल देता हूं, तो जी कॉमा माइनस थ्री जो सेंटर है बेटा इसको इसमें सेटिस्फाई करा देता हूं, तो जी प्लस सिक्स सी बराबर एट। दो इक्वेशन दो अननोन बन गई, देखो दो इक्वेशंस दो अननोन लीनियर इक्वेशंस बन गई, जी और सी में सॉल्व कर लोगे। हाँ जी और सी में दो इक्वेशंस बन गई ना बेटा, आप सॉल्व कर लोगे। देखो फिर वही हिट एंड ट्रायल लगाता हूँ, लग रहा है कि यार ये वन और टू रख के जी टू और सी वन से ये छः और दो आठ हो जाएगा ना, ऐसे सोच रहा हूँ, नहीं तो कर लेंगे सॉल्व, क्या दिक्कत है। जी टू और सी वन दूसरी को कर रहा है, क्या इसमें भी करेगा? Forty three equal to twelve into two plus उन्नीस, चौबीस प्लस उन्नीस, मजा ही आ गया सर, 43 होता है, वेरी गुड, तो सेटिस्फाई कर गया। ऐसे कई बार ऑब्जेक्टिव में ट्रिक्स लग जाती हैं, क्योंकि देख एग्जामिनर पे ट्रस्ट करो, उसने क्वेश्चन दिया है, कुछ अच्छा डेटा क्या पता आ रहा हो, नहीं आए भाई, नहीं सेटिस्फाई करे, कर लियो सॉल्व आराम से बैठ के दोनों लाइंस, बट एक बार ट्राई तो कर ले, दस सेकंड में हो गया देख सॉल्व, नहीं तो बैठ के दो लाइंस को सॉल्व करता, एक मिनट बर्बाद करता है ना भाई, ऐसे। तो क्लियरली टू और वन इसको सेटिस्फाई दोनों इक्वेशंस को कर रहा है। जी टू आ गया, सी वन आ गया, वापस डाल देते हैं length of intercept made by circle on X axis, X intercept पूछा गया है। और अब बेटा आप गलती देखो क्या होती है, हमें तो आदत है हम फॉर्मूला रट के गए हैं two root g square minus c, है ना भाई, और सी को लगता है अरे सर सी तो वन आ गया, नहीं भाई यहाँ उन्नीस सी दिया है, ध्यान से, सी की जगह गड़बड़ करी हुई है उसने, एग्जामिनर ने, समझा क्या कह रहा हूं, हमारा सी होता है यहाँ माइनस नाइनटीन सी दिया है, तो पहले इन दोनों को उठा के circle में डालो, circle बन गया minus four x plus six y minus nineteen बराबर जीरो। और अब एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला लगाएंगे, two root g square minus c minus of minus nineteen, तो टू रूट ट्वेंटी थ्री ऐसा आ रहा है भाई, टू रूट ट्वेंटी थ्री आ रहा है मेरा तो एक्स इंटरसेप्ट। डी ऑप्शन आ रहा है, चेक कर लेते हैं डी ऑप्शन क्या ये सही है, बिल्कुल बढ़िया, समझा, ऐसे एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला लगा के क्वेश्चन बना दिया। चलिए, तो ये मैंने समरी लिखी हुई है इंटरसेप्ट्स के बारे में, आपको ये याद रखना है कि circle के इंटरसेप्ट्स इस तरह के दिखते हैं और नॉन रियल भी हो सकते हैं वो, मतलब ऊपर नीचे से निकल सकता है circle, और नेगेटिव नहीं होते बट कभी भी, क्योंकि डिस्टेंस होता है बेटा। अब हमने, तुमने नोटिस किया हमने छह केसेस पढ़े यहाँ पे, है ना, छह केसेस पढ़े ना circle के, ऐसा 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 तीन और तीन छह, जस्ट लाइक क्वाड्रेटिक। तो अब इसमें भी बेटा ये वाले दो केसेस जहां एक्स एक्सिस को या वाई एक्सिस को टच कर रहा है, ये जरा डिटेल में समझ लेते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। हम्म सर जो आपने सबसे पहले अल्फा वाला क्वेश्चन कराया था उसमें सीधे इक्वेशन में जीएफ का वैल्यू क्यों नहीं निकाला? क्योंकि बेटा पूछा ही नहीं था ना, जीएफ कहीं उसने पूछा ही नहीं, इसलिए मैंने निकाला नहीं, जो पूछेगा वही तो निकालूंगा। ये देख ये कह रहे हैं सर इस वाले क्वेश्चन में आपने आपने क्या किया हुआ है, आपने आर निकाल लिया, अल्फा निकाल लिया, जीएफ क्यों नहीं निकाल लिया? अरे जीएफ कहाँ पूछा कहाँ है उसने, निकाल लेंगे वो भी चाहिएगा, बट अल्फा प्लस आर पूछा था ना, तो उसकी खोज में निकले हम। हम क्यों जाएँ जो पूछा ही नहीं, निकाल सकते हैं बट वो भी। चलिए वापस आएँगे। हम्म, तो मैं तुम्हें बता रहा था जब circle एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस को टच करता है वो केसेस बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होते हैं। Circle टचेस एक्स एक्सिस, ध्यान से सुनना भाई, अगर एक्स एक्सिस को टच करता है, अभी वाई की बात नहीं हो रही, एक्स की बात हो रही है, तो ऐसा क्या स्पेशल है इसमें? इसमें बड़ा स्पेशल है, देख क्या, अगर एक्स एक्सिस को टच करेगा तो जो रेडियस है, नोटिस करो, वो होता है G square plus F square minus C. ध्यान से सुनना भाई, बट क्योंकि एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, जी स्क्वायर बराबर सी है, यानी ये दोनों कट जाएँगे, जी स्क्वायर बराबर सी है तो, है ना। और रेडियस क्या आ गया, रूट एफ स्क्वायर आ गया सर। रूट एफ स्क्वायर होता है मॉड एफ। तो वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि अगर कभी भी, अगर कभी भी circle जो है एक्स एक्सिस को टच कर रहा है तो रेडियस जो होगा, देखिए यहाँ फिगर से भी दिख रहा है, ये रेडियस है, हाँ सर, और यही मॉड एफ तो है, वाई कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर यही तो है, मॉड एफ मतलब ordinate of centre, Y coordinate या ऑर्डिनेट ऑफ सेंटर। फिगर में देख लो, जो रेडियस है वही वाई कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर भी है। सिमिलरली अगर circle वाई एक्सिस को टच करता है बेटा, इधर भी हो सकता है, G square plus F square minus C, इस बार एफ स्क्वायर और सी कट जाएँगे तो रेडियस जो है मॉड जी बन जाएगा, ये रेडियस और मॉड जी यानी mod of abscissa of centre, G क्या होता है, एब्सिसा ऑफ सेंटर का मॉड। हम्म, और अब अगर दोनों को टच कर जाए, अगर circle ऐसा हो कि जो दोनों को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, इस पे देखना लास्ट में PYQ दिखेंगे जेई के इस साल, हाँ ध्यान से सुन लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, जेई बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, जब circle दोनों एक्सिस को टच कर जाए तो मतलब दोनों इक्वल हो जाएँगे ना, तो मॉड एफ बराबर मॉड जी हो जाएगा, जो रेडियस है वो ये भी होगा और ये भी होगा, ये दोनों ही रेडियस होंगे और यही मॉड एफ यही मॉड जी। यानी कि बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि अगर circle दोनों एक्सिस को टच करता है तो मॉड ऑफ एफ और मॉड ऑफ जी, मतलब जो सेंटर के कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनके दोनों के मैग्नीट्यूड सेम होते हैं। ये देख mod G mod F same, मतलब ऐसा कभी नहीं हो सकता सेंटर, ऐसा कभी नहीं हो सकता टू कॉमा फाइव और एक दोनों एक्सिस को टच कर जाए, नहीं, सेंटर के जो एब्सिसा और ऑर्डिनेट्स हैं ये टू कॉमा टू ही हो पाएंगे, या टू कॉमा माइनस टू हो जाए, नीचे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट इनके जो मैग्नीट्यूड्स हैं एक्स और वाई के, X Y coordinates of centre, वो सेम होने चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर कभी भी circle कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहा है तो अब से तुम्हारे लिए प्यारी सी बात यह हो गई कि अगर circle इस तरह से प्लेस्ड है चार, तो इसका सेंटर होगा आर आर, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आर आर। दोनों एक्सिस को टच कर रहे हैं अगर circles, तो उसका सेंटर आर कॉमा आर होगा या माइनस आर आर होगा, या ये माइनस आर माइनस आर हो जाएगा थर्ड में, या आर माइनस आर इस तरह। So plus minus R plus minus R type के सेंटर्स होंगे बेटा चारों क्वाड्रेंट में, बहुत इंपॉर्टेंट। इस पे सवाल देखना आज बनेगा, आगे चल के बहुत क्वेश्चंस इस पर तुम्हें दिखेंगे PYQs जब लास्ट में हम पहुंचेंगे। X equal to Y line पर होंगे, हाँ x इक्वल टू वाई या x equal to minus Y, दोनों में से किसी पर भी हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इतनी बात हमने कर ली है, इतनी बात हमने कर ली है। अब एक सवाल जरा jee का लगा लेते हैं इस पे, फिर हम एडवांस वाले सवाल पर आते हैं। Question says circle touches x axis at three zero, x axis को टच कर रहा है थ्री जीरो से, ठीक है भाई, and intercept of eight on y axis, three comma zero पे circle एक्स एक्सिस को टच कर रहा है और वाई इंटरसेप्ट आठ बना रहा है, ठीक है, और किस पॉइंट से पास करेगा, मतलब circle की इक्वेशन बतानी है। circle की इक्वेशन निकाल ली तो सारा खेल सॉल्व हो जाएगा। Sir G square equal to C कैसे? अबे एक्स एक्सिस को टच कर रहा है तो उसकी कंडीशन होती है भाई, एक्स एक्सिस को टच करने की कंडीशन अभी तो सीखी है, G square equal to C क्या हो गया भाई तुम्हें, ये कैसे बेहुदा सवाल है, तो गए थे क्या लग रहा है। इधर देखो तो थ्री कॉमा जीरो ये है और ये एट है, तो पहला फॉर्मूला तो ये कि sir x Y G square बराबर सी होगा। पहला मेथड कर रहा हूं जो बिल्कुल बिना दिमाग लगाए ज्यादा नहीं, सिंपल इक्वेशंस बना बना के सॉल्व कर देंगे। G square equal to C क्योंकि एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, क्या लिखा है, टचिंग एक्स एक्सिस, और two root F square minus C, Y intercept जो है आठ हो जाएगा, राइट? हाँ सर हो जाएगा, ठीक है। बट तीन इक्वेशन चाहिए ना, क्योंकि जी एफ सी है, तीन अननोन है। circle का अगर इक्वेशन निकालना है तो X square plus Y square plus two G X plus two F Y plus C बराबर जीरो में जी एफ सी तीन अननोन्स हैं तो तीन इक्वेशन चाहिए बेटा, एक हो गई, यहां से दूसरी आ जाएगी, और तीसरी के लिए अब ये पॉइंट यूज होगा, थ्री कॉमा जीरो circle का पॉइंट है, so three comma zero satisfies, three comma zero डाल देते हैं।
तो c plus six G plus nine बराबर जीरो, ये हो गई तीसरी इक्वेशन। एक दो तीन नंबर सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये मेथड मैं पूरा नहीं कर रहा हूं, तुम्हें घर पे करना है, मैं तुम्हें एक शॉर्टकट बता रहा हूं इसका। ये वो मेथड है भाई फर्स्ट वाला जो <clears throat> एग्जाम में बैठ के आप सबको क्लिक करना चाहिए, बट जो लोग थोड़ा सा स्मार्ट मेथड करना चाहते हैं, जल्दी बढ़िया फास्ट तरीके से, वो जरा सुन लें अगला वाला मेथड। मेथड वन समझ गए? जीएफसी में तीन इक्वेशंस तैयार करी। <laughs> एक लिख रहा है कि सर आप आईआईटीएन हो फिर भी इतनी मेहनत क्यों करते हो? <laughs> बेटा इतनी मेहनत करता हूं इसीलिए आईआईटीएन हूं, तेरी बात का जवाब ये है। <laughs> समझा? अब तू समझ गया होगा, लाइफ भर के लिए एक लेसन मिल गया ना तुझे कि बेटा कुछ भी काम अगर कर रहा है मेहनत किए बिना कुछ नहीं होता, और मेहनत करते रहनी पड़ती है। कि मेहनत वन टाइम वो नहीं है कि बस एक टाइम कर ली और वह लाइफ भर अब तो ऐश करूंगा मैं। <laughs> हैबिट। चल बेटा आगे बढ़े। हाँ एक कह रहा है सर लगता है आपको आता नहीं, पूरा नहीं कर रहे आप। <laughs> चल बेटा तू ऐसा ही समझ ले, ऐसा ही समझ ले। ठीक है, अब शॉर्टकट मेथड बता रहा हूं, जरा उससे करेंगे पूरा question. Hmm, what a line sir. <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ तो मैं अब आपको इसका एक शॉर्टकट मेथड बता रहा था बेटा। एक तरीका तो हमने कर लिया, जीएफसी तीन इक्वेशंस बना ली और इससे अब हम जीएफसी तीनों सॉल्व कर लेंगे, हमारा circle आ जाएगा। circle आ गया फिर पॉइंट डाल के देख लेंगे, बट अब मैं तुम्हें एक शॉर्टकट बता रहा हूं इसका। हम्म, चलो इधर देखेंगे तो शॉर्टकट ये है कि भाई सेंटर, थोड़ा सेंटर वेंटर बढ़ाते हैं भाई, जब circle में हमारे पास जो चीज है उसका इस्तेमाल करते हैं भाई। हाँ सर बिल्कुल करेंगे। ये देख, ये तो अभी हमने सीखा, अगर ये सेंटर है बेटा, ठीक है सर ये सेंटर है, और अगर ये तीन है, मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, कॉर्ड है ना, क्योंकि इधर ध्यान से देखना आप, ये ए बी ले लेता हूं, ए बी जो है कॉर्ड है, सब लोग फिगर में देखेंगे ध्यान से वरना समझ नहीं आएगा। हाँ सर ब्रेक दे दो, बहुत भूख लगी है, थोड़ी देर भूख कंट्रोल नहीं कर सकता है? <laughs> अपने फ्यूचर के लिए थोड़ी देर भूख नहीं कंट्रोल कर सकता, क्या हो जाएगा थोड़ी देर भूखा रह लेगा तो, कुछ नहीं होने वाला। बहुत एक्सेस स्टोरेज होता है बॉडी में, एफर्ट कर। हाँ आठ बजे ब्रेक लेंगे अपन लोग, आठ बजे तुम लोग मम्मी को बोल दो कि मम्मी मैं खाना खा लूंगा, उससे पहले बेटा बिल्कुल नहीं उठना है, मेहनत करनी है पूरी, ठीक है। और पंद्रह मिनट का ब्रेक खा के बिल्कुल रेडी। चलिए, तो मैं क्या बता रहा था भाई कि अगर मैंने इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, अब तुम्हें पता है कॉर्ड बाइसेक्ट होती है, तो अगर ये पॉइंट P है तो इतना चार हो जाएगा, समझा? आठ था ना टोटल, कॉर्ड तो बाइसेक्ट होती है परपेंडिकुलर से, तो ये चार हो गया। अच्छा, अगर ये तीन है तो भाई ये भी तीन हो जाएगा। पीसी दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? क्योंकि सर वो रेक्टेंगल जैसा दिख रहा है, नाइंटी है, ये नाइंटी वैसे ही है, ये भी नाइंटी है, तो ये जो फिगर बन रहा है, ओ जो भी नाम दे दे इसका, क्यू बोल दे, ओ क्यू सी पी एक रेक्टेंगल बन जाएगा, समझा? क्योंकि ये नाइंटी है, ये नाइंटी है, ये तो वैसे ही नाइंटी होता है, तीन नाइंटी, चारों नाइंटी, और नाइंटी मतलब रेक्टेंगल यानी ऑपोजिट साइड्स बराबर, यानी अगर ये तीन है तो ये भी तीन है, समझा कैसे ज्योमेट्री से कर रहे हैं? हम्म, अब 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 बेटा जरा ध्यान से देखो, मैं इस पॉइंट को जरा ज्वाइन कर देता हूं। In triangle BCP, BCP triangle को जरा ध्यान से देखो, ये तीन, ये चार, तो ये पांच, बीसी जो है फाइव हो जाएगा। आया ना मजा? यानी रेडियस ही पांच निकल कर आ गया circle का, circle का रेडियस बेटा पांच निकल कर आ गया, और रेडियस पांच है तो ये भी पांच हो गया, ये पांच है और ये दोनों तो बराबर है ना, तो ये भी सी क्यू भी तुम्हारा पांच ही हो गया, सी क्यू भी क्या हो गया, फाइव हो गया। आया ना मजा? तो सेंटर निकल आया, देख सेंटर निकल आया, एक्स कोऑर्डिनेट कितना था तीन, वाई एक्सिस से डिस्टेंस तीन था इसका, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस पांच है, तो थ्री कॉमा फाइव सेंटर हो गया। तो मैंने क्या निकाल दिया, सेंटर और रेडियस दोनों निकाल दिए, सेंटर और रेडियस बेटा दोनों निकाल दिए। हम्म, अब देख, तो इसका मतलब, अच्छा आप कुछ लोग कहते हैं समझ गए सेंटर और रेडियस निकाल लिया, इस बार मैंने जनरल फॉर्म से गया, इस मेथड टू से मैंने सेंटर रेडियस निकाले। और अब कुछ लोग कहते हैं सर circle लेफ्ट में भी तो हो सकता था, ऐसे भी तो हो सकता था, बिल्कुल हो सकता था, क्योंकि ये थोड़ी लिखा है कि पॉजिटिव, अच्छा नहीं थ्री कॉमा जीरो पे है ना, तो एक ही है, ठीक है फिर तो एक ही है, तो बस सेंटर ही आ गया, रेडियस ही आ गया, सेंटर रेडियस फॉर्म लगा ले, हो गया सवाल। देख x minus x one whole square y minus y one whole square equal to five square, समझा ऐसे। और अब बस पॉइंट डाल डाल के देख लेना, जो आंसर आएगा सेटिस्फाई कर रहा है वो आंसर। हम्म, कर लोगे अब? सर फाइव कैसे आया बेटा? पाइथागोरस लगा के देख, ये थ्री है, ये चार है, तो ये पाइथागोरस से फाइव हो जाएगा ना, पाइथागोरस थ्योरम लगा के, इसलिए बीसी की वैल्यू मैंने फाइव लिख दी। ट्राइंगल, इस वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाई है, इस वाले ट्राइंगल में, ये लाल वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाई है। हम्म, हाँ नीचे हो सकता है, बिल्कुल ठीक बात कह रहे हो कि सर नीचे भी हो सकता था, तो कोई दिक्कत नहीं है। सेंटर तूने निकाल ही लिया एक थ्री फाइव, दूसरा क्या हो जाता, दूसरा हो जाता भाई देख वाई कोऑर्डिनेट वन माइनस हो जाता, थ्री माइनस फाइव हो जाता, खत्म। तो नीचे वाला circle थ्री माइनस फाइव हो जाता, दूसरा भी circle आ सकता था एक। हम्म, समझ गए, समझ गए, दो circles पॉसिबल हैं, बिल्कुल सही बात है, इसलिए मैंने एक दूसरा सेंटर भी लेके दूसरा circle भी लिख सकते हो। चलो तो ये बढ़िया क्वेश्चन था, ऐसा सिमिलर क्वेश्चन Advanced में आ चुका है, सिमिलर, हाँ इसलिए बोल रहा हूं ये वाले कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट है, मेंस में भी Advanced में भी पूछे जा चुके हैं। चलो एक Advanced का करते हैं अब, जब बात हो गई है Advanced की, वो वाला नहीं, सेम वाला नहीं दे रहा, दूसरा दे रहा हूं। हाँ sir please solve method one. अबे वो तो तू करेगा <laughs> वो तो तू करेगा, मेथड वन कंप्लीट। मेथड टू बढ़िया वाला था, मैंने बता दिया है। मेथड टू से भी दो आएंगे क्योंकि क्वाड्रेटिक सी बनेगी, अपने आप दो circle आ जाएंगे तुम्हारे। जीएफसी की वैल्यू निकाल लेना, पूरा हो जाएगा, कुछ भी नहीं है उसमें, तीन इक्वेशन बना तो दी मैंने, इतना तो खुद करेगा बेटा कि नहीं करेगा। हाँ Advanced का सवाल उठाते हैं कि ये, चलिए क्वेश्चन क्या है, how many values of P the circle this and the coordinate axis, A X E S है मतलब प्लूरल है, मतलब दोनों एक्सिस की बात हो रही है, हैव एग्जैक्टली थ्री कॉमन पॉइंट्स। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इंटीजर टाइप 2017 में पूछा गया है कि बोल रहे हैं पी की ऐसी कितनी वैल्यूज हैं कि ये circle, ये circle और कोऑर्डिनेट एक्सिस के बीच में तीन पॉइंट्स कॉमन हो। पहली बात तो सेंटर दिख रहा है, माइनस वन माइनस टू इसका सेंटर दिख रहा है, मतलब यहां कहीं है सर circle. तो अब तीन कॉमन पॉइंट्स कब आएंगे? एक तो सर इस सिचुएशन में आ जाएगा, ओहो हो, एक तो बेटा इस सिचुएशन में आ जाएगा कि जब वाई एक्सिस को टच, एक्स एक्सिस को कट, केस वन। ठीक है भाई साहब, एक circle ऐसा बन जाए कि वो थर्ड क्वाड्रेंट में देखो सेंटर है और एक्स एक्सिस को कट करा, दो पॉइंट ये हो गए, वाई एक्सिस को टच किया तो तीन कॉमन पॉइंट्स हो गए। केस टू तुम समझ गए भाई साहब, इसका उल्टा, इसका जस्ट ऑपोजिट कि एक्स एक्सिस को टच, एक्स एक्सिस को टच, वाई एक्सिस को कट, तब भी तीन पॉइंट्स आ जाएंगे भाई, एक, दो और तीन, है ना भाई साहब? हाँ अब जल्दी से थर्ड केस, एक और केस होगा, चलो वो बताओ कौन सा होगा। कई लोग इसी में फंस जाते हैं, बस ये दो केस बना के खुश हो जाते हैं कि सर तीन ही तो चाहिए थे पॉइंट्स, हो गए सर, और कब तीन होंगे। और भी एक और सिचुएशन में तीन हो सकते हैं, सोच के बताइए। एक और सिचुएशन में बेटा तीन पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ सकते हैं, कब बता। हम्म, ओरिजिन से पास होगा, शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। किसी ने बिल्कुल सही बात लिखी कि सर ये भी तो हो सकता है ऐसा कि दोनों को ही टच ना करे, दोनों के ही एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट आ जाए, बट ये वाला पॉइंट कॉमन हो जाए, ओरिजिन हो जाए, ये एक्स इंटरसेप्ट ये वाई इंटरसेप्ट हो जाए। अभी भी तीन पॉइंट्स आए, देख अभी भी तीन पॉइंट्स आए, आया ना मजा। अब इस एक एक करके हम तीनों को सॉल्व करते हैं जरा। केस वन, केस वन में हमें क्या होगा, केस वन में हमें क्या मिलेगा? केस वन में सर हम क्या चाहते हैं कि हमारा एफ स्क्वायर बराबर सी हो जाए और g square greater than c हो जाए। यही तो चाहते हो, क्योंकि एक्स इंटरसेप्ट कुछ आ जाए, वाई इंटरसेप्ट जीरो हो जाए, मतलब एफ स्क्वायर बराबर c, g square minus c positive. चलिए यहां जी एफ सी भी लिख लेता हूं। जी है वन, एफ है टू, सी की वैल्यू है माइनस पी। ठीक है, तो अब वैल्यूज निकालता हूं कि ऐसी पी की वैल्यू निकालनी है दोनों सेटिस्फाई हो जाएं। तो एफ स्क्वायर बराबर सी, इससे आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर बराबर माइनस पी, तो पी की वैल्यू माइनस चार आ गई। बट खुश मत हो जाना, इसमें भी तो पुट करके देखना है क्या ये वैलिड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्या g square greater than c आ रहा है। तो चेक करेंगे जी स्क्वायर, जी स्क्वायर का मतलब हो गया वन, सी का मतलब हो गया माइनस पी, माइनस पी का मतलब हो गया चार, समझे? तो क्या जी स्क्वायर सी से बड़ा आ रहा है वन, जी स्क्वायर आ रहा है वन, सी आ रहा है चार, तो clearly wrong, one greater than four आ रहा है, विच इज ऑब्वियसली रॉन्ग, यानी ये वाला केस बेटा रिजेक्ट होगा। समझा? होता क्या है, हम लोग बस पहली इक्वेशन देख के खुश हो जाते हैं और फिर दूसरी को इग्नोर मार देते हैं, पी तो मिल ही गया। नहीं, ये एंड ये दोनों होनी चाहिए ना, इंटरसेक्शन लेना है, मतलब ये जो यहां से मिला उसको इसमें भी डाल के देखना है। हाँ समझा? एडवांस का एक क्वेश्चन कर रहे हैं, कुछ लोगों के हाथ पैर फूल रहे होंगे बट ध्यान दे लो। अगले वाले में बिल्कुल ऐसे ही जी स्क्वायर बराबर सी और F square minus c positive, तो इस बार जी स्क्वायर बराबर सी यानी कि वन का स्क्वायर बराबर माइनस पी, यानी पी की value minus one. F square greater than c लाना है बेसिकली, है ना? तो एफ स्क्वायर कितना है? एफ स्क्वायर तो चार है, एफ स्क्वायर चार है और सी कितना है? सी था माइनस पी, तो वन हो गया, क्लियरली इससे बड़ा आ गया, फोर ग्रेटर देन वन आ गया, ट्रू हो गया।
यानी कि यानी कि बेटा ये वाली वैल्यू माइनस वन एक्सेप्ट की जाएगी, p equal to minus one accept करेंगे। ये वाली हमने रिजेक्ट करी थी, क्यों? क्योंकि सेकंड इनइक्वालिटीज के लिए वैलिड ही नहीं हो रही है, बट जैसे ही p minus one आ रहा है सेकंड इनइक्वालिटी भी वैलिड हो गई। समझा? हाँ सर, दोनों सिर्फ टच करें तो मेरे भाई दोनों से टच करेंगे तो तीन पॉइंट का आएँगे, दो ही तो आएँगे, एक ये और एक ये। हमें कह रहा है तीन पॉइंट कॉमन होने चाहिए कोऑर्डिनेट एक्सिस और circle के बीच में, इसमें तो दो ही हो जाएँगे, हमें तीन चाहिए। तो केस वन रिजेक्टेड, केस टू से एक वैल्यू आ गई p minus one. Let's come to case three. Origin से पास करना है तो जीरो जीरो सेटिस्फाई, पहली क्वेश्चन तो जीरो जीरो सेटिस्फाई, दूसरी g square greater than c, तीसरी f square greater than c, क्योंकि दोनों इंटरसेप्ट कुछ ना कुछ आने चाहिए। जीरो जीरो सेटिस्फाई करो circle में तो माइनस पी बराबर जीरो, यानी पी की वैल्यू जीरो, और जी स्क्वायर कितना हो जाएगा, जी स्क्वायर हो जाएगा वन, एफ स्क्वायर हो जाएगा फोर, और सी तो तुम्हारा जीरो हो जाएगा। तो क्लियरली जी स्क्वायर जो है सी से बड़ा गया, एफ स्क्वायर भी सी से बड़ा गया, यानी एक्सेप्ट कर लेंगे ये वैल्यू भी, ये वैल्यू भी बेटा एक्सेप्ट कर लेंगे, यानी p equal to p equal to zero भी एक्सेप्ट कर लेंगे। तो अब क्या हो गया, एक ये वैल्यू, एक ये वैल्यू, दो एक्सेप्ट हो गई है तो reject. So number of values पूछा है तो वो दो हो जाएँगी। देख नंबर ऑफ वैल्यूज पूछा है ना, how many values of p, तो दो वैल्यूज ऑफ p हो गई ऐसे। सर कॉमन पॉइंट्स मतलब, अरे यार कॉमन रूट्स कॉमन पॉइंट भूल गया, जैसे दो लाइन है इनका एक ही कॉमन पॉइंट हुआ ना, ये जो दोनों में आ रहा है, कॉमन मतलब दोनों पे आ जाए। तो वो कह रहे हैं तीन कॉमन पॉइंट किस किस के होने चाहिए, कोऑर्डिनेट एक्सिस एंड circle के, मतलब circle और कोऑर्डिनेट एक्सिस के ऊपर जो दोनों पर लाई कर रहे हैं वो तीन पॉइंट होने चाहिए। देख इस पे ये तीन हो गए, हाईलाइट करके दिखा देता हूं, एक दो और तीन, ये दोनों, ये जो तीनों पॉइंट्स हैं ये circle पर भी है और कोऑर्डिनेट एक्सिस पर भी है। इसमें भी तीन हो गए, एक दो और तीन, इसमें भी तीन हो गए, एक ओरिजिन और एक एक यहां पे, और कोई केस हो ही नहीं सकता। हम्म हम्म चल बेटा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम आएँगे तो हमने इंटरसेप्ट्स की बातें कर ली हैं। किसी ने पूछा सर पिछले वाले में रेडियस तो फाइव आ गया बट सेंटर फाइव कैसे आया, क्योंकि यही सेंटर होता है ना, ये भी रेडियस ही है फाइव, और यही सेंटर का ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है सेंटर का, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस, वाई कोऑर्डिनेट यही तो होगा सेंटर का, सोच फाइव आ गया वो, और एक्स कोऑर्डिनेट तीन है, तीन फाइव हो गया, ये देख तीन ये फाइव, ज्योमेट्री से हमने कर दिया। चलिए अब आएँगे हम पॉइंट एंड अ circle पर।
चलिए अब आ जाते हैं वापस कॉन्सेप्चुअल नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो हम करने वाले हैं, पॉइंट एंड अ circle. तो अब होता क्या है, सबसे पहले हम एक चीज पढ़ेंगे पावर ऑफ अ पॉइंट, जिसको हम बोलते हैं S1। ध्यान से सुनेंगे, देखो circle की इक्वेशन को ना हम S से रिप्रेजेंट करते हैं, जनरल ले लो, जो भी ले लो, जनरल ले लिया तो S इक्वल टू जीरो तुम्हारा circle होता है। इस चीज को S बोलते हैं, बार बार इतना बड़ा ना लिखना पड़े। C क्यों नहीं बोलते sir, circle C for circle होता है। C यार जनरली हम इसके लिए यूज कर लेते हैं ना, यहां C आ जाता है, कंफ्यूजन होती है। तो S is generally used for circle. तो S1 जो होती है, S1 is nothing but एक कोई भी पॉइंट है, power of a point, point के कोऑर्डिनेट मान ले x1 y1 है, तो x1 y1 को circle में डाल दें, x1 y1 को circle में डाल दें, क्या मिलेगा? ये मिलेगा सर। ये जो क्वांटिटी है इसको बोला जाता है power of a point, point की शक्ति है ना। कोई भी पॉइंट को circle में डालो, जो मिलेगा वो पावर ऑफ द पॉइंट होगी। ये चीज कहलाई जाती है power of point. Power of point मतलब अगर मान ले x1 y1 कुछ भी ले ले, मान ले वन कॉमा वन की power with respect to x square plus y square plus two x plus three y minus one मान लेते हैं, तो वन कॉमा वन को इसमें डालोगे बेटा तो क्या मिलेगा, one plus one plus two plus three minus one, ये एस वन हो जाएगी, छह हो गया। तो power of the point one comma one with respect to this circle is six, ये इसका मतलब है। अब इसका काम क्या है पावर ऑफ पॉइंट का, वो समझते हैं। तो इस क्वांटिटी को, पॉइंट को circle में डाल दो, जो मिलेगा वो पावर है। अब ऑब्वियसली अगर तो एस वन जीरो आ जाए, अगर तो एस वन मान लो जीरो आ जाती, मान लो हम पॉइंट डालते और जीरो बन जाता, इसका क्या मतलब होता कि वो पॉइंट circle के ऊपर लाया करेगा, क्योंकि अगर किसी पॉइंट की पावर ही जीरो आ गई यानी वो पॉइंट जो है circle के ऊपर लाए करेगा, यहां पर होगा। तो if S one is zero implies P x one y one lies on the circle, circle के ऊपर, क्योंकि पावर जीरो मतलब सेटिस्फाई कर रहा है एक तरह से पॉइंट circle को। और सिमिलरली अगर पावर पॉजिटिव आ गई, देख तीन ही चीजें हो सकती हैं, या तो S1 पॉजिटिव या S1 नेगेटिव या S1 जीरो। अगर S1 पॉजिटिव आ गई, जैसे यहां आई थी सिक्स, कोई भी पॉजिटिव वैल्यू आ गई, तो P जो होगा वो लाई करेगा आउटसाइड, उस circle के बाहर लाई करता है। सर ऐसा क्यों, याद रख ले, इजी सी चीज है। और सिमिलरली अगर नेगेटिव पावर आई तो वो इनसाइड लाई करेगा। तो बहुत ही सिंपल तरीका है पता लगाने का कि कोई पॉइंट circle के अंदर है या बाहर। जैसे ये पॉइंट वन कॉमा वन इस circle के बाहर है क्योंकि इसकी पावर पॉजिटिव आई, इतना सिंपल, राइट। कोई मर्जी पॉइंट हो, जैसा मर्जी circle हो। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो x square plus y square equal to four, पावर ऑफ टू कॉमा या वन कॉमा वन ले लेते, चल जीरो कॉमा वन ले लेते हैं ना। तो जीरो कॉमा वन की पावर क्या आएगी जरा देखते हैं कि लेफ्ट में पहले तो फोर को लेफ्ट में करना, circle जो एस है उसे अच्छी तरह लिखोगे, सब कुछ लेफ्ट में ले जाके देखो राइट में जीरो रखना होता है एस में, और अब इसमें जीरो कॉमा वन डालो तो एस वन इस पॉइंट की पावर हो जाएगी zero square plus one square minus four, negative three आई। Negative क्या इंप्लाई कर रहा है कि पावर नेगेटिव मतलब इनसाइड, तो जीरो कॉमा वन इस circle के अंदर लाई कर रहा होगा। यही एस वन जीरो आ जाती तो मतलब वो circle के ऊपर है, पॉजिटिव आ जाती तो बाहर। इतना सिंपल है यार, इससे आसान कुछ होगा? सिंपलेस्ट थिंग। कभी भी तुम्हें चेक करना है कि जैसे मान लो एक circle दे दिया, जैसे मान लो यही दे दिया, ओरिजिन पता लगाओ भाई circle के अंदर है कि बाहर, इसके ओरिजिन, तो जीरो जीरो डाला, खट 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 माइनस वन आया, नेगेटिव आ गया, मतलब ओरिजिन circle के अंदर होगा इस वाले के। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, बहुत जगह क्वेश्चंस में यूज होता है। हाँ ठीक है, power of a point and its position with respect to circle, इसको हम बोलते हैं power of point and its position with respect to circle. ये वाला कॉन्सेप्ट कि वो कहां लाई करेगा circle के रिस्पेक्ट में। हम्म, अब इसी के साथ एक कॉन्सेप्ट और होता है लेंथ ऑफ टेंजेंट। मान लीजिए अभी थोड़ी देर पहले हमने एक टेंजेंट बनाई थी कि बाहर के पॉइंट से, तुम्हें पता है कि दो टेंजेंट बन जाती हैं, बाहर के पॉइंट से दो टेंजेंट बन जाती हैं, हाँ सर दो बन जाती हैं। और टेंथ में शायद तुमने पढ़ा होगा कि ये दोनों टेंजेंट की लेंथ circle के लिए बेटा बराबर होती हैं, पीए और पीबी की लेंथ, लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर होती हैं, ठीक है। तो ये दोनों लेंथ ऑफ टेंजेंट जो बराबर होती हैं, इनका फॉर्मूला भी बड़ा प्यारा होता है बेटा। ये एल जो है ये भी एल है और ये भी एल है, दोनों का फॉर्मूला बड़ा सिंपल सा है कि आपको क्या करना है, इस पॉइंट की पावर निकाल लेनी है। पॉइंट की पावर तो निकाल लोगे ना, circle में डाल देना है पॉइंट और रूट ले लेना, बस खत्म। Root S one, root S one, simple. कि पॉइंट को अभी इसका प्रूफ बता रहा हूं, बहुत सिंपल है। सो फॉर एग्जांपल मान लो कोई आपसे बोले एक circle है ये, ठीक है, और ओरिजिन से टेंजेंट्स बनी, फाइंड लेंथ ऑफ टेंजेंट।
ओरिजिन से दो टेंजेंट बनी, फाइंड लेंथ ऑफ टेंजेंट। तो तुम्हें कुछ नहीं करना, ओरिजिन को circle में डालना है। क्या मिला? पांच, तो एस वन हो गई पांच, यानी length of tangent root S one यानी रूट पांच, खत्म। ऑब्जेक्टिव ट्रिक इतनी बढ़िया, circle के लिए वैलिड है, पैराबोला एलिप्स में नहीं है भाई, ठीक है। circle के लिए ये ट्रिक वैलिड है। अब कैसे आई जल्दी से प्रूफ बता देता हूं, दो लाइन का प्रूफ है, कोई ज्यादा कुछ नहीं है इसमें। तो वही वाला अपना देखो भाई, circle में सेंटर ये 90 होता है, ये रेडियस है, हाँ सर। तो हम एक काम करते हैं बेटा, इसको जनरल circle लेके शुरू हो जाते हैं। तो सेंटर हो गया माइनस जी माइनस एफ, और इस ट्राइंगल में पाइथागोरस लगा देते हैं। तो ध्यान से देखो कैसे लेंथ प्रूव कर रहा हूं मैं, ये आएगी देखो ए सी स्क्वायर तो तुम्हें पता है, A C square is nothing but radius का square, G square plus F square minus C होता है वो। पी सी स्क्वायर बेटा डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स लगा देते हैं, X one plus G whole square Y one plus F whole square, distance formula. और अब इस ट्राइंगल में पाइथागोरस लगा दो, तो एल स्क्वायर बराबर PC square minus R square हो गया, एल स्क्वायर हो गया PC square minus R square. PC square और आर स्क्वायर की वैल्यू डाल दे और रेडियस स्क्वायर की ये वैल्यू डाल दीजिए। जरा ये होल स्क्वायर्स खोलिए, Y one square plus F square plus two F Y one minus G square minus F square plus C, G square F square cut गए और देखो क्या बचा, क्या बचा, X one square plus Y one square plus two G X one plus two F Y one plus C, यानी कि L square is nothing but power of point बन गई, एस वन बन गया, राइट, यानी कि एल की वैल्यू रूट एस वन। तो ये याद रखेंगे, length of tangent root S one proof के साथ मैंने आपको पूरा ही बता दिया है कॉन्सेप्ट, काम आएगा भी आगे देखेंगे लेंथ ऑफ टेंजेंट। चलिए तो अब हम आ जाते हैं <clears throat> इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पे, लाइन एंड circle. तो देखो अगर एक circle है और लाइन है तो लाइन और circle की पोजीशन तीन तरह से हो सकती है। जैसे पॉइंट और circle था, पॉइंट या तो बाहर था या circle के ऊपर या अंदर, हमने देख लिया कैसे स्टडी करना है। ऐसे ही लाइन भी बेटा तीन तरह से हो सकती है, या तो लाइन circle के अंदर से निकल जाए, सीकेंट जिसे कहते हैं, या टेंजेंशियल चली जाए ऐसे, या बिल्कुल ही बाहर से चली जाए ऐसे, है ना भाई। तो इन तीनों ही सिचुएशन में, इन तीनों ही सिचुएशन में हमें फिर से स्टडी करना है। हम क्या करेंगे, अब सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं।
तीनों सिचुएशन में क्या किया, सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर लिया। तो for case number one, two and three CP distance जो होगा for first CP distance radius से कम होगा, for second CP distance exact radius के बराबर होगा, है ना भाई, सीपी डिस्टेंस एग्जैक्ट रेडियस के बराबर होगा, और थर्ड में सीपी ग्रेटर देन आर होने वाला है, इस तरह से। हाँ, किसी ने बहुत अच्छी बात बोली, सर पिछला वाला कॉन्सेप्ट में रूट आ रहा है तो वो तो तभी डिफाइंड है जब एस वन पॉजिटिव है, बिल्कुल तभी टेंजेंट बन सकती है। तुम्हें पता है बाहर के पॉइंट से ही टेंजेंट बनती है बेटा, अगर पॉइंट circle के अंदर चले गया तो वहां से टेंजेंट कभी नहीं बनती, इसलिए एक्सटीरियर पॉइंट से ही टेंजेंट बनती है और तभी रूट एस वन डिफाइंड है। <clears throat> हम्म, एक कह रहा है सर एस वन वन है, एस वन नहीं है। बेटा कोई एस वन ही है, 99% किताबों में एस वन ही लिखा हुआ है, तो मैंने भी तुम्हें वही बता दिया है, ठीक है। एस फॉर circle यूज कर रहे हैं हम, एस वन फॉर पावर। अब कोई teacher S one for circle, S one one for power बोल दे तो नाम है बेटा, नाम में क्या रखा है, काम से इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो अब इसमें जो है बेटा टेंजेंशियल वाला फंडा बड़ा इंपॉर्टेंट है, सीपी बराबर आर। हाँ <clears throat> ध्यान से सुनेंगे कि टेंजेंट वाला केस में क्या हो रहा है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बराबर रेडियस हो रहा है, है ना। अब जरा इसकी एनालिसिस कर लेते हैं, जरा एक circle ले लेते हैं, स्टैंडर्ड वाला ले लेता हूं इस बार, जनरल भी ले सकते हो, जनरल को बेटा क्वेश्चन में करा दूंगा, है ना, अभी पहले स्टैंडर्ड वाला ले रहा हूं। X square plus Y square बराबर आर स्क्वायर, तो सेंटर तो ओरिजिन हो गया, सेंटर तो बेटा ओरिजिन हो गया। हाँ सर, सर कुछ भी समझ नहीं आया बेटा, इसमें समझाया क्या है मैंने तो तुझे बस इतना बोला अभी कि टेंजेंट होगी तो ये डिस्टेंस एक रेडियस के बराबर है, और ऊपर सीकेंट निकल रही है तो ये डिस्टेंस रेडियस से थोड़ा सा कम दिख रहा है, ये तो कॉमन सेंस है। और अगर बाहर से निकल रही है तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस सीपी है वो रेडियस से बड़ा दिख रहा है, बस इतना ही बताया मैंने तो अभी। हाँ चल अब ध्यान से देखेंगे तो भाई हम क्या कह रहे हैं कि अगर टेंजेंशियल की बात की जाए, लाइन को भी कुछ ले लेते हैं y equal to M X plus C, क्योंकि तीनों में सबसे इंपॉर्टेंट केस टेंजेंट का है, तो मैं फॉर टेंजेंट करके स्टडी कर रहा हूं। फॉर टेंजेंट सीपी बराबर आर रखना है। अब ओरिजिन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस लाइन से distance of point from a line, straight line वाला, तो जीरो जीरो डालेंगे, सीपी हो जाएगा जीरो जीरो लाइन में डाल दे C upon root A square plus B square. <clears throat> याद आया? कम और distance of point from a line, straight lines वाला, तो सीपी बराबर ये आ गया और ये रेडियस के बराबर, और हटेगा तो प्लस माइनस आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो सी की value plus minus R under root one plus M square हो गई बेटा। ये बोली जाती है condition for tangency, condition for tangency, tangency की condition c equal to plus minus R under root one plus M square. इस अगर ये हो जाए तो टेंजेंट होगी। क्यों? क्योंकि हमने टेंजेंट की कंडीशन लगाई है। तो ये आपको याद रखना है कि टेंजेंट के लिए कॉन्सेप्ट भी याद रखना है, फॉर्मूला तो है ही, कॉन्सेप्ट भी याद रखना है कि सीपी बराबर आर रख के ये आता है c equal to plus minus R under root one plus M square. और अब अगर ये सी की वैल्यू बेटा उठा के यहां डाल दे लाइन में, तो y equal to m x plus c जो था वो y equal to m x plus minus r under root one plus m square बन जाएगा। ये अपनी टेंजेंट की इक्वेशन बन जाएगी, टेंजेंट की इक्वेशन बन जाएगी। क्यों? क्योंकि c की जगह मैंने टेंजेंट की कंडीशन डाल दी है, तो ये लाइन जो बनेगी उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, हमेशा टेंजेंट फॉर ऑल m। ये अपना बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको बोलते हैं हम slope. So is tangent to, is tangent to x square plus y square बराबर r square for m, for all m। Her m के लिए ये इस लाइन इसे हमेशा टच करेगी। हम्म सर सेंटर से जाए तो, तो भाई जीरो ही हो जाएगा, रेडियस डिस्टेंस सीपी तो जीरो हो जाए तो डायमीटर फिर तो बात ही बेकार हो जाएगी। हम टेंजेंट के लिए पढ़ रहे हैं कि भाई बराबर टू रेडियस हो जाएगी। तो अब हम इस circle की वेरियस फॉर्म्स ऑफ टेंजेंट पढ़ लेते हैं। X square plus y square बराबर आर स्क्वायर की वेरियस फॉर्म्स ऑफ टेंजेंट्स। पहली तो बता दी मैंने, देख स्लोप फॉर्म अभी डिराइव करी है। स्लोप फॉर्म ऑफ टेंजेंट मतलब एम के टर्म्स में, देखो यही तो आई थी, ये रही y equal to m x plus minus r under root one plus m square. याद करने हैं, और ये भी याद रखना कि ये जो फॉर्मूले हैं ये इसी circle के हैं अभी, जिसका सेंटर ओरिजिन है। प्लीज नोट, कई बच्चे क्या करते हैं, लर्न तो कर लेते हैं फॉर्मूला, ये भूल जाते हैं कि डेरिवेशन में सेंटर ओरिजिन लिया हुआ है भाई मैंने, नहीं हुआ सर तो, तो जो भी सेंटर होगा वो लेके सेम फंडा लगा दूंगा। कॉन्सेप्ट समझो बेटा, फॉर्मूला याद करने के साथ इसका प्रूफ भी बताया है, रीजन है, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है किसी भी circle के लिए लग जाएगा।
चलिए, तो ये बात हो गई। और फिर आती है कार्टेशियन फॉर्म ऑफ टेंजेंट। देखो कार्टेशियन फॉर्म जहाँ भी आ जाए, ये पहली बार नहीं आ रही है, ये तुम्हारी कम से कम अब circle में, पैराबोला, एलिप्स सब में आएगी। कार्टेशियन फॉर्म का मतलब होता है पॉइंट ऑफ टेंजेंसी गिवन है। देखो फर्स्ट फॉर्म में क्या गिवन था, स्लोप, स्लोप के टर्म्स में हमने लाइन लिखी हुई है। कार्टेशियन फॉर्म जब भी वर्ड आ जाए तो तुम्हें वहाँ पे point of tangency x one y one दिया होता है। हाँ ठीक है भाई, एक्स वन वाई वन दिया होता है पॉइंट ऑफ टेंजेंसी। तो इस लाइन की जो इक्वेशन टेंजेंट की बनती है वो बनती है x x one plus y y one बराबर आर स्क्वायर। कैसे आती है, देख बड़ा इजी है, इसको ज्वाइन कर दे, ये परपेंडिकुलर है, तो ओपी लाइन की स्लोप, स्लोप ऑफ ओपी क्या हो गई, y one by x one line की, इसकी तो minus x one by y one हो गई, तो स्लोप हो गई minus x one by y one, और पॉइंट है ही तो स्लोप पॉइंट फॉर्म लगा दे, एम इसमें डाल देंगे तो तुम्हारा ये डिराइव हो जाता है। डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रख लीजिए कार्टेशियन फॉर्म ऐसी दिखती है बेटा, कार्टेशियन फॉर्म ऑफ टेंजेंट ऐसे दिखती है। हम्म, अगला parametric form, very very important, x cos theta plus y sine theta बराबर आर। देखो पैरामेट्रिक का मतलब होता है कि जो पॉइंट है एक्स वन वाई वन वो circle पर पैरामेट्रिकली ले लीजिए। तो ये बात मैंने आई थिंक पहले भी यूज करी थी, ट्रिग्नोमेट्री में भी यूज करी थी कि इस circle पर एक point r cos theta r sine theta लिया जा सकता है। circle का पॉइंट बेटा r cos theta r sine theta, देखो इसको हमेशा सेटिस्फाई कर रहा है, थीटा की कोई भी वैल्यू हो r cos theta r sine theta circle को सेटिस्फाई कर रहा है। तो आप एक्स वन वाई वन की जगह ये डाल दो पिछले फॉर्मूले में, बस एक्स वन और वाई वन क्या था, एक जनरल पॉइंट, उसकी जगह बस थीटा के टर्म्स में पॉइंट डाल दो, r cos theta r sine theta parametric coordinates होते हैं। तो x into r cos theta plus y into r sine theta बराबर आर स्क्वायर, आर आर कट गया, तो x cos theta plus y sine theta बराबर आर। ठीक है, x cos theta plus y sine theta बराबर आर। तीसरी फॉर्म हमारी डिराइव हो गई है। सर <clears throat> कार्टेशियन वाला दोबारा बता दीजिए बेटा, कार्टेशियन में x one y one point of tangency है। अब इसका मैंने तुझे जल्दी से प्रूफ बता दिया जो तू खुद से कर लेगा कि टेंजेंट परपेंडिकुलर होती है रेडियस के, पॉइंट तो है ही, इस लाइन की स्लोप मिल जाएगी टू पॉइंट फॉर्म से y one by x one, तो इस लाइन की स्लोप भी मिल गई m one m two minus one से minus x one by y one, slope point form लगा देंगे तो ये प्रूव हो जाता है। ये मैंने प्रूफ बताया है, तुम्हें जरूरत नहीं है उसकी।
हाँ, तो अभी मैंने जो तीनों फॉर्म बताई हैं, बस ये ध्यान रख लो, ये x square plus y square बराबर आर स्क्वायर के लिए है जब सेंटर ओरिजिन है। जनरल circle के लिए बाद में बताऊंगा, अभी हम बस सेंटर ओरिजिन वाले के लिए समझ रहे हैं ये कॉन्सेप्ट। चलो एक क्वेश्चन करते हैं इसका, locus based. Tangent to the circle intersects coordinate axis at distinct points P and Q. Locus of mid point. जब, जब भी लोकस का क्वेश्चन आए तो भाई 100% टेंजेंट टू पैरामेट्रिक ले ले, क्योंकि थीटा एलिमिनेट करना होगा फिर। क्या बोला मैंने, ये circle है, देखो स्टैंडर्ड circle है, तो मैं अपने फॉर्मूले इस्तेमाल कर सकता हूं जो तीन फॉर्मूले पढ़े। इस टेंजेंट को x cos theta plus y sin theta बराबर आर ले लेता हूं। थीटा फॉर्म लेंगे, पैरामेट्रिक फॉर्म, और रेडियस तो वन है, रेडियस तो वन दिया हुआ है, तो x cos theta plus y sin theta बराबर वन ले लिया। पैरामेट्रिक फॉर्म क्यों ली sir? Slope form, Cartesian form ना ले लूं, ले ले, लेंदी पड़ेगा, उससे थीटा एलिमिनेशन इजी रहेगी, वेरिएबल एलिमिनेट करना होता है लोकस में। अब ये देखो, ये P पे मिल रहा है और ये Q पे मिल रहा है, और इसका जो मिड पॉइंट होगा कहीं h कॉमा k मान लो, जरूरी नहीं है ये पॉइंट हो मिड पॉइंट, कहीं भी हो सकता है वो मिड पॉइंट, h कॉमा k मान लिया। तो क्या P के कोऑर्डिनेट्स निकल जाएंगे? y जीरो डाल दे, लाइन में y जीरो डाल दूंगा तो y जीरो डालो, देखो क्या मिलेगा, sec theta comma zero, x की वैल्यू sec थीटा आ जाएगी, y की वैल्यू जीरो हो जाएगी तब। हाँ, और सिमिलरली q के कोऑर्डिनेट्स के लिए x जीरो डालूंगा, जीरो कॉमा कोसेक थीटा। अब बेटा सेक्शन से मिड पॉइंट लगा लेते हैं, तो h की वैल्यू हो गई sec theta plus zero by two, k की वैल्यू हो गई cosec theta plus zero by two. ऐसा दोनों इक्वेशन में से थीटा एलिमिनेट कर देना है, इजी सा बन गया लोकस का सवाल। तो कॉस थीटा हो गया, कॉस थीटा कितना हो गया देखो वन बाय टू एच है ना भाई, और साइन थीटा यहां से हो गया one by two K, square and add कर देता हूं, sine square plus cos square को वन कर दिया, तो one by h square plus one by k square बराबर फोर, एच के को एक्स वाई से रिप्लेस, तुम्हारे पास बढ़िया सा लोकस आ गया। लोकस के स्टेप्स इस तरह से होते हैं भाई, one by x square plus one by y square बराबर फोर, ऐसा लोकस आ रहा है। देख लो कौन सा ऑप्शन है, C, I think C option आ गया। हम्म, तो लोकस मिक्स हो रहा है। देखो अब यहां लोकस तुमने स्ट्रेट लाइंस में पढ़ा होगा, बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ लोकस वहां पढ़े होंगे तुमने। चलिए एक और उठाते हैं ऐसा ही सवाल।
एक और उठाएँगे टेंजेंट के ऊपर। Let the centre of a circle and its radius, ठीक है, सेंटर अल्फा बीटा है, रेडियस 8 से कम है। 2023 का सवाल है, ध्यान से देखेंगे, बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो मैंने तुम्हें एक ही बात बताई, अगर टेंजेंट में तुम्हें कुछ याद रहे ना रहे, सिर्फ इतना सा याद रख लो कि भाई सेंटर का डिस्टेंस रेडियस के बराबर होता है। इसकी दो टेंजेंट दिए हैं, दो टेंजेंट दिए कोई ये ऐसे, तो अल्फा कॉमा बीटा क्योंकि सेंटर है तो अल्फा बीटा का दोनों से डिस्टेंस रेडियस के बराबर होगा। तो तुम क्या करोगे, वही लगा दोगे। देखो जो कॉन्सेप्ट मैंने सिखाया है कि सीपी बराबर आर करना होता है, देखो टेंजेंट के लिए सेंटर का डिस्टेंस रेडियस के बराबर, यही इस्तेमाल कर रहा हूं कॉन्सेप्चुअली। ये दो लाइन है, three x plus four y minus twenty four और three x minus four y minus thirty two, दोनों का सेंटर का डिस्टेंस बराबर कर देता हूं रेडियस के। तो alpha beta three alpha plus four beta minus चौबीस अपॉन फाइव का mod, distance of point from a line, ये बराबर इसके three alpha minus four beta minus बत्तीस अपॉन पांच का मॉड, पांच पांच कट गया, ये दोनों रेडियस के बराबर होंगे। हम्म, ध्यान से देख, अभी सब क्लियर हो जाएगा इस टॉपिक में। रेडियस सेंटर, जब भी टेंजेंट का सवाल है, distance of point from a line बराबर रेडियस कर दो उसको, सेंटर का डिस्टेंस रेडियस के। अब three alpha plus four beta minus twenty four का mod is three alpha minus four beta minus thirty two का मॉड। ठीक है सर, इतनी बात तो समझ गए। और आगे क्या दिया है, and this be a normal to circle. देख नॉर्मल ऑफ अ circle क्या होता है, फिजिक्स में तुमने बहुत देखा होगा, circle का नॉर्मल, नॉर्मल रिएक्शन जब सर्कुलर मोशन में देखते हो तो नॉर्मल कहां से पास करता है, सेंटर से पास करता है। तो circle का नॉर्मल बहुत सिंपल चीज है, any line passing through centre. Normal कहां से पास करेगा, सेंटर से। तो नॉर्मल बोल दें या डायमीटर, एक ही बात होती है। तो normal is nothing but diameter. तो ये लाइन नॉर्मल दी है कौन सी, four x plus three y बराबर वन, यानी अल्फा बीटा इससे सेटिस्फाई करेगा, सिंपल सी बात है। तो four alpha plus three beta बराबर वन हो जाएगा। एक रिलेशन ये आ गया अल्फा बीटा में, एक यहां से मिल रहा है। मॉड खोलते हैं सर प्लस माइनस से, पहले प्लस से खोल लेता हूं, थ्री अल्फा थ्री अल्फा कट गया तो एट बीटा बराबर ट्वेंटी फोर उधर गया माइनस एट, तो बीटा बराबर माइनस वन आ गया। और, और प्लस की जगह बेटा अगर अब माइनस से खोलूँगा, हाँ माइनस से अगर खोलूँगा तो three alpha plus four beta minus चौबीस, एक जगह माइनस से खोल दे, राइट में मैंने माइनस से खोल दी टर्म्स, तो फोर बीटा फोर बीटा कटेगा, सिक्स अल्फा बराबर थर्टी फिफ्टी फिफ्टी सिक्स, तो अल्फा हो गया अट्ठाईस बटे तीन। और है, प्लीज नोट, और है, मतलब या तो ये होगा या फिर ये, आइदर दिस और दिस। दूसरी इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे अब बीटा निकालने के लिए। हाँ समझा? तो दूसरा बेसिकली क्या था, टेंजेंट थी दो और एक नॉर्मल दिया था, तो टेंजेंट के लिए मैंने डिस्टेंस बराबर कर दिया रेडियस के, और नॉर्मल तो सेंटर से सेटिस्फाई करा दिया। अब दो केसेस बन गए, बीटा माइनस वन और अल्फा की वैल्यू अट्ठाईस बटे तीन, यही तो दो चीजें आई हैं हमारे पास। हाँ अब four alpha plus three beta one है, four alpha plus three beta बराबर वन है, इसका इस्तेमाल करके बीटा माइनस वन डालो, अल्फा वन आ गया, तो वन कॉमा माइनस वन एक सेंटर हो गया अल्फा बीटा की वैल्यू, और दूसरी यहां से भी आएगी, हाँ ठीक है, दूसरी यहां से भी आएगी। क्वेश्चन वैसे सॉल्व हो गया हमें तो, क्योंकि मेंस का सवाल है, रेडियस भी तो चाहिए, अल्फा बीटा आ गया, रेडियस, रेडियस तो यही चीज है बेटा, यही तो रेडियस था ना, क्योंकि ये दोनों चीजें रेडियस के ही बराबर थी, distance of point from a line radius के ही बराबर था। तो मैं रेडियस की वैल्यू भी लिख लेता हूं, mod three alpha plus four beta minus twenty four upon five, alpha beta की ये डालो जरा, अभी वो रह गया है, बाद में बात करते हैं उसकी। तो ट्वेंटी फाइव बाय फाइव यानी कि फाइव बन गया, रेडियस का वैल्यू फाइव आ गया। So alpha one beta minus one और रेडियस फाइव, ये एक पॉसिबिलिटी हो गई है, अल्फा वन बीटा माइनस वन और फाइव। अब दूसरा केस क्यों नहीं सॉल्व कर रहे सर? देख मुझे दिख रहा है वैसे तो एक आंसर आ गया इंटीजर टाइप, बट क्योंकि अब जब दूसरा सॉल्व करोगे, जब अल्फा ये रख के बीटा निकालोगे यहां से इस इक्वेशन में और रेडियस निकालोगे, तो रेडियस जो है आठ से बड़ा आ रहा होगा, क्योंकि उन्होंने देखिए यहां दिया है रेडियस आठ से कम है, तो वो एक इसीलिए दिया है ताकि तुम रिजेक्ट कर पाओ। एक ये वाला रेडियस चेक कर लेना तुम, रेडियस आठ से बड़ा आ रहा होगा यहां पे, इसलिए रिजेक्ट कर देंगे हम। ये वाला पूरा निकाल लेना, बट एग्जाम में एक निकल गया, सिंगल करेक्ट में हो गया काम। वन माइनस वन और फाइव, वैल्यू जरा डाली जाए, वन माइनस वन और फाइव, सात हो गया।
सात। क्या आंसर आ गया है? बिल्कुल बढ़िया आ गया है। तो एग्जाम में भी तुम्हें दूसरा रिमूव कर देना है भाई, एक सिंगल करेक्ट में है ना, मल्टीपल करेक्ट होता, एडवांस का क्वेश्चन होता तब तो हम दोनों करेंगे, बट जब एक बढ़िया सा आ गया है तो दूसरा क्यों करें, रिजेक्ट हो ही रहा होगा, अज्यूम कर लो। हाँ सर दूसरी क्वेश्चन बता दीजिए कहां से आई। बेटा नॉर्मल, ये लाइन नॉर्मल है, नॉर्मल मतलब सेंटर से पास, बस इतना याद कर ले, कोई भी लाइन नॉर्मल है मतलब वो सेंटर से पास यानी डायमीटर होती है, डायमीटर मतलब सेंटर को सेटिस्फाई करेगी, तो अल्फा बीटा इसको सेटिस्फाई करा दे, तो फोर अल्फा प्लस थ्री बीटा बराबर वन हो गया। सर पांच कैसे आया? रेडियस निकाला ना, ये वाली चीज तो रेडियस है, इसमें अल्फा बीटा डाल दिया वापस। रेडियस यही तो होता है, सेंटर का परपेंडिकुलर डिस्टेंस टेंजेंट से रेडियस होता है, तो रेडियस निकल जाएगा जब इसको डालूंगा वापस से, रेडियस निकल कर आ गया फाइव। हम्म, समझ गए? इस तरह से रेडियस निकाला गया इस क्वेश्चन के अंदर। तो एक अच्छा क्वेश्चन है ये पूरे कॉन्सेप्ट टेंजेंट के समझने के लिए कि क्या एप्लीकेशंस हैं टेंजेंट के क्वेश्चंस की। कुछ नहीं है, एक ही चीज है टेंजेंट का, सेंटर का डिस्टेंस रेडियस के बराबर रख दो, वहीं से डिराइव हुआ फॉर्मूला भी और वहीं से बेटा ये क्वेश्चन भी सॉल्व हुआ। चल एक और करते हैं, एक और कर लेते हैं, चलो तुम्हें और अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा। एक और सवाल टेंजेंट का करा देते हैं। क्वेश्चन क्या है? Circle C of radius five lies below the x axis. देख इस बार उन्होंने रिजेक्ट करने को दिया, बिलो द एक्स एक्सिस है। L one passes through centre, बिल्कुल पहले जैसा। हम्म, अब थोड़ी अच्छा फिगर बनानी पड़ेगी इसमें ध्यान से। Circle of radius five lies below the x axis, ठीक है भाई, कहीं लाई कर रहा है वो एक्स एक्सिस के नीचे, बाद में बना लेंगे एक्स एक्सिस। और उसके बाद कह रहा है L one line passes through centre of the circle. एक लाइन एल वन है जो बेसिकली डायमीटर बोल लो, नॉर्मल बोल लो, जो भी बोल लो, सेंटर से पास कर रही है। Centre P of the circle C, ये पी है और circle का नाम सी दिया है। ध्यान से, लैंग्वेज बड़ी इंटरेस्टिंग है। एंड इंटरसेक्ट्स एल टू, एक दूसरी लाइन को ये लाइन इंटरसेक्ट कर रही है at Q. L two touches C at Q. समझा आप क्या मतलब हुआ? ध्यान से समझ, क्वेश्चन पढ़, हाँ ध्यान से पढ़, क्वेश्चन का मतलब क्या है, दोबारा पढ़ रहा हूं। एल वन एक लाइन थी जो डायमीटर है, वो एक दूसरी लाइन एल टू को क्यू पे मिल रही है और बोल ये रहे हैं कि एल टू जो है टच भी कर रही है क्यू पर ही, मतलब एल टू लाइन बेटा इस तरह की है, ये है क्यू, समझा? एल टू लाइन इस तरह की है और परपेंडिकुलर है ही, देख लो, नोटिस कर लो, minus four by three, three by four, slopes भी परपेंडिकुलर है, वो तो होता ही है, टेंजेंट और डायमीटर परपेंडिकुलर होते हैं ऐसे।
सर फाइव से डिवाइड क्यों किया? वाह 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 मेरे दोस्त, स्ट्रेट लाइन पढ़ ले थोड़ा सा। रेडियस में root A square plus B square भी आता है ना distance of point from a line में, इसलिए फाइव से डिवाइड किया भाई। कैसी, चल क्या ही बोलूं बेटा, चल छोड़। हम्म <laughs> वापस आते हैं क्वेश्चन में, इधर आते हैं वापस। फिगर समझ गए कि इसका रेडियस पांच है और ये एक्स एक्सिस के नीचे है, इस लाइन ये उसका डायमीटर है और क्यू पर वो टच कट कर रहा है, टच कर रहा है, circle सी को लाइन एल टू टच कर रही है एट क्यू। ठीक है, अब ये पॉइंट दिया है, देखिए तो निकल जाएगा इंटरसेक्शन से। अगर तुम इन दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन सॉल्व करो, सॉल्व करो भाई इंटरसेक्शन, या तो भाई बैठ के मेहनत करके निकालूं या वही अपनी टेक्निक लगाता हूं, थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल मार के कुछ एग्जामिनर पे ट्रस्ट करते हैं कि भाई क्या कुछ अच्छा सा पॉइंट तूने दिया है कि नहीं, हमें बर्बाद कर रहा है। देख भाई क्या करूं मैं, आठ तीन ग्यारह होता है, है ना, तो मेरे दिमाग में देख कैसे दिमाग में आती है खुरापातें। एक्स को अगर वन डालूं और वाई को माइनस टू डालूं तो चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह तो बन जाएगा। अब क्या ये इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है? वन माइनस टू तो four minus six plus two, मजा आ गया सर, कर गया, यानी वन माइनस टू दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है। ऐसे देख लेता हूं मैं। सर कुछ समझ नहीं आ रहा बेटा, एक नेक्स्ट लेवल की बात बता रहा हूं तेरे को, बिलो एवरेज वाली नहीं, अबव एवरेज वाली बात बता रहा हूं, ठीक है, इसलिए तेरे दिमाग में शायद घुसा नहीं, ध्यान से सुन ले। तू दोनों लाइंस को बैठ के आराम से सॉल्व कर ले, जैसे बचपन में सिखाते थे ना, इसको चार से कर, इसको तीन से कर, सब्ट्रैक्ट कर, ऐड कर, जो भी कर, तेरा पॉइंट यही आएगा वन कॉमा माइनस टू। मैंने हिट एंड ट्रायल से निकाल दिया वन कॉमा माइनस टू। हाँ चलो अब आगे बढ़ते हैं। Distance of P from the line, मतलब पी निकालना है, बेसिकली सेंटर निकालना है। सेंटर कैसे निकाला जाए? अब देखिए क्वेश्चन circle का है ही नहीं <laughs> ये क्वेश्चन circle का है ही नहीं, मुखौटा पहनाया हुआ है circle का, स्ट्रेट लाइन का क्वेश्चन है। तुम्हें ये रेडियस फाइव दिया है, है ना भाई, तो पांच डिस्टेंस ऊपर पैरामेट्रिक लगा दे क्यू से <laughs> हो गया क्वेश्चन, समझ गया कि नहीं? पांच डिस्टेंस ऊपर पैरामेट्रिक लगा देते हैं। याद करो parametric coordinates, x equal to x one plus minus r cos theta, y equal to y one plus minus r sine theta. याद आ रहा है ये वाली चीज स्ट्रेट लाइन में बताई होगी। तो एक्स वन की जगह वन, रेडियस की जगह फाइव, वाई वन की जगह minus two, five sine theta. ये बेटा बन गया हमारा पी के कोऑर्डिनेट्स। हम्म, चलिए अब कुछ लोग कह रहे हैं सर कंडीशन ऑफ टेंजेंसी लगा रहा हूं मैं, इसमें मत लगा क्योंकि सेंटर ओरिजिन नहीं है, वो मत लगा बेटा, गलत हो जाएगा। मैंने तुझे पहले भी बताया था कि ये फॉर्मूले का इस्तेमाल मत कर हर जगह, ये सिर्फ फॉर्मूला तभी वैलिड है जब सेंटर ओरिजिन है, बट ऐसा कहीं दिया ही नहीं ना क्वेश्चन में, सेंटर ओरिजिन थोड़ी दिया हुआ है तेरे को, इसलिए बोल रहा हूं फॉर्मूले पे मत जा ज्यादा, circles में कॉन्सेप्ट पे जाओ। हम्म, चल बेटा अब देख स्ट्रेट लाइन का फंडा, थीटा क्या होगा, इस लाइन की स्लोप, इस लाइन की स्लोप देखो याद करो, एल वन की लाइन की स्लोप क्या है, माइनस फोर बाय थ्री, तो टैन थीटा, अब ये उन्हीं को समझ आएगा जिन्होंने स्ट्रेट लाइन पढ़ा हुआ है, माइनस फोर बाय थ्री है तो ट्राइंगल बना के sine theta four by five cos theta minus three by five हो गया। यहां डाल देते हैं one plus minus five into minus three by five और y की value minus two plus minus five into four by five, five five cut गया तो वन माइनस प्लस थ्री हो गया ये, और y हो गया minus two plus minus four, minus plus क्यों, क्योंकि माइनस की वजह से साइन पलट गए। तो एक बार ऊपर वाले ले लेता हूं, माइनस टू पॉइंट आ गया एक तो माइनस टू ऊपर वाले साइन माइनस टू टू, या फिर प्लस लिया तो फोर और माइनस सिक्स। कौन सा एक्सेप्ट किया जाए? क्वेश्चन में एक बात लिखी थी, lies below the x axis, circle का जो सेंटर है बेटा वो नीचे होना चाहिए एक्स एक्सिस के, एक्स एक्सिस के नीचे का मतलब उसका वाई कोऑर्डिनेट तो नेगेटिव होगा, इसमें तो वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव आ रहा है, ये तो रिजेक्ट होगा, ये वाला बेटा एक्सेप्ट हो जाएगा। तो circle का सेंटर जो फाइनली आएगा फोर कॉमा माइनस सिक्स, ये पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे क्योंकि एक्स एक्सिस के नीचे लाई करना था ऐसे, हाँ इस तरह से बेटा। तो फोर कॉमा माइनस सिक्स हो गया। बस अब क्या करना है, distance of P, distance of point from a line निकाल दे। तो डिस्टेंस डी इधर लिख देता हूं, डिस्टेंस डी हो गया फाइव इंटू फोर, चल अलग कर लेते हैं, चल यहीं कर देंगे, five into four minus twelve into minus six plus fifty one upon root A square plus B square, thirteen दिख रहा है, mod twenty plus seventy two plus fifty one upon thirteen, सात सात चौदह, one forty three by thirteen, eleven हो गया। वाह बढ़िया बढ़िया कट गया, one forty three by thirteen eleven होता है, इलेवन हो गया भाई। देख इतना बढ़िया कट कट आ गया, आंसर तो सही होना चाहिए, आंसर इलेवन आ गया हमारा। बढ़िया क्वेश्चन था ये, टेंजेंशियल की कंडीशन लग गई यहाँ पे, और ज्यादा circle तो लगा ही नहीं इसमें, स्ट्रेट लाइन के पहले इंटरसेक्शन पॉइंट निकाला, फिर पांच डिस्टेंस पे पैरामेट्रिक लगा दिया, स्ट्रेट लाइन का क्वेश्चन था ये नाइंटी परसेंट।
हम्म, फुट ऑफ परपेंडिकुलर से नहीं कर सकते क्योंकि मतलब ये फिर तुझे अल्फा बीटा मान के फिर फुट का ये दिया हुआ है फुट एक तरह से, उसको यूज करके कर सकता है करने को तो, बट ये ज्यादा बढ़िया मेथड है पैरामेट्रिक का इस्तेमाल। चलो आगे बढ़ेंगे बेटा, आगे बढ़ेंगे। अब हम टेंजेंट ऑफ जनरल circle पर आते हैं। हाँ sir, y sine plus cos minus, ये सब बेटा स्ट्रेट लाइन की बातें हैं, तेरे को पता ही नहीं है कि साइन ही प्लस क्यों लेते हैं पैरामेट्रिक में, कॉस ही माइनस क्यों लेते हैं, क्योंकि जो थीटा होता है स्लोप एंगल की रेंज वो जीरो से पाई होती है, जीरो से पाई में साइन हमेशा पॉजिटिव रहता है। ये सब तो बेटा स्ट्रेट लाइन की चीजें हैं, अगर तुझे पता ही नहीं मतलब स्ट्रेट लाइन में तूने पढ़ाई नहीं करी। पहले स्ट्रेट लाइन बिल्कुल करना चाहिए, बिना स्ट्रेट लाइन के circle कर रहे हो, फिर बिना circle के पैराबोला करोगे। लाइन से चलना है बेटा, ज्योमेट्री के सारे चैप्टर लाइन से होते हैं, आप जंप नहीं मार सकते एक दूसरे को। हम्म, चल बेटा अगले पर आएँगे, Cartesian form of general circle. अभी तक तुमने नोटिस करा जो भी फॉर्मूले मैंने बताए थे वो स्टैंडर्ड circle के लिए बताए थे। स्टैंडर्ड मतलब जो तीनों फॉर्म्स हमने पढ़ी थी, ये देख, ये तीनों किसकी थी, x square plus y square बराबर आर स्क्वायर। अब इसमें से दो फॉर्म्स स्लोप और कार्टेशियन हमें जनरल की भी पढ़नी है, स्लोप और, आ, हाँ कार्टेशियन। तो पहले कार्टेशियन पढ़ रहे हैं, पहले हम कार्टेशियन फॉर्म मतलब वही एक्स वन वाई वन के टर्म्स में हमें लिखना है। बहुत इजी तरीके से डिराइव कर रहा हूं, फिर तेरे को ट्रिक भी बता दूंगा लर्न करने की। सबसे पहले वही सर यहां से स्लोप लिखेंगे, ये माइनस जी माइनस एफ है क्योंकि जनरल circle है, इसको पी बोल देते हैं, ये टेंजेंट टी है, तो slope of PC y one plus F upon x one plus g हो गई। टू पॉइंट फॉर्म से इस लाइन की स्लोप लिख दी, तो टेंजेंट की स्लोप क्या हो गई, m one m two minus one की मदद से, पहले भी किया था ऐसे ही, ये हो गई ऐसे। हाँ सर चार ऑर्डर्ड पेयर बनेगा ना एक्स वाई का। अरे भाई साहब तुम्हारे स्ट्रेट लाइन के फंडे बहुत वीक हैं भाई साहब, अगर तुम ये पूछ रहे हो कि सर यहाँ दो ही पॉइंट क्यों लिखे, चार क्यों नहीं लिखे, क्योंकि या तो दोनों में ही ऊपर वाला लेते हैं प्लस प्लस आर लेते हैं, दोनों में ही माइनस लेते हैं, चार नहीं बनते पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट, दो ही बनते हैं। या तो दोनों में ऊपर वाला साइन लिया होगा, दोनों में माइनस आर लिया होगा, एक में प्लस आर ले लेगा, एक में माइनस आर, एक्स में प्लस आर उसमें माइनस आर, ऐसे नहीं होता। हाँ स्ट्रेट लाइन के भाई पैरामेट्रिक जाके पढ़ो तब ये सब चीजें क्लियर होंगी। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी, देखो स्लोप ये आ गई और पॉइंट ये रहा x one y one, so y minus y one अभी तक जितने भी चैप्टर चल रहे थे क्या थे, वो इंडिपेंडेंट थे, सब अलग अलग थे, अपना तुमने कोई पढ़ा कोई छोड़ा, कोई दिक्कत नहीं हुई। अब अगर तुम One Shot भी करना चाह रहे हो, उसके प्री रिक्वायर्ड चैप्टर भी नहीं पढ़ोगे तो काम नहीं चलेगा भाई साहब। अब पैराबोला आगे जब करेंगे, इलिप्स हाइपरबोला करेंगे, अगर तुम ये पढ़ के नहीं बैठे हो कुछ नहीं समझ आएगा वहां तुम्हें। तो इसलिए अब थोड़ा सीरियस होने का टाइम आ गया है, इसलिए तुम देख रहे हो बच्चे भी थोड़े कम हो गए हैं। क्यों? क्योंकि जो नॉन सीरियस थे वो निकल लिए, खिसक लिए, क्योंकि उन्हें पता है कि भाई हम नहीं कर पाएंगे इस तरह से। आपको One Shot में अगर पढ़ना है तो आपको पुराने चैप्टर पढ़ के बैठने पड़ेंगे, जो उसकी प्री रिक्वायरमेंट है पढ़नी पड़ेगी, ठीक है ना। अभी तो कैलकुलस होगा, आगे के तुम इंटीग्रेशन पढ़ोगे और पता चला बेसिक फंक्शन और ये सब तुम्हें आता नहीं, ऐसे थोड़ी काम चलेगा। चलो इधर देखिए, तो बस अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। हाँ, अब बेटा क्या होगा कि इसको हम एक्सपैंड कर लेंगे, कार्टेशियन टेंजेंट आ जाएगी। अब इसको लर्न करने का एक बढ़िया तरीका बता रहा हूं, जो आएगी वो क्या आएगी वो बता देता हूं। आएगी जो, इसको सिंप्लीफाई करके आ जाएगी x x one plus y y one plus g times x plus x one. अब करो मत, उसका कोई काम नहीं है। F times y plus y one plus c बराबर जीरो, ऐसे मिलती है कार्टेशियन फॉर्म ऑफ टेंजेंट। अब सर इतना बड़ा कैसे लर्न करूं? इसका ट्रिक है, देख लर्न करने का एक बहुत प्यारा ट्रिक है कार्टेशियन फॉर्म को। एक्स एक्स वन, पहली टर्म क्या है एक्स एक्स वन, इसके नीचे circle की इक्वेशन लिख दे। अगर तुम circle की इक्वेशन को ध्यान से देखो उसमें क्या क्या चेंजेस हुए हैं। एक्स स्क्वायर चेंज हो गया एक्स एक्स वन, एक्स स्क्वायर किसमें चेंज हो गया बेटा एक्स एक्स वन में, तो x square replaced with x x one. Y square किसमें चेंज हो गया वाई वाई वन में, तो वाई स्क्वायर को रिप्लेस कर दोगे। तुम्हें फॉर्मूला नहीं लर्न करना, मैंने फॉर्मूला नहीं लर्न करा हुआ, मैंने क्या लर्न करा हुआ है, क्या रिप्लेस करना है, एक्स को किससे रिप्लेस करना है। देख टू एक्स की जगह एक्स प्लस एक्स वन आ गया, तो एक्स को रिप्लेस करना होता है x plus x one by two. Similarly देखो वाई को किससे रिप्लेस करा हुआ है, y plus y one by two से, और सी तो सी है, बिल्कुल सेम है, कुछ भी नहीं है। तो अगर तुम ये सब्सटीट्यूशंस लर्न कर लो, ये सब्सटीट्यूशंस लर्न कर लो, ये वाली, ये देखो, तो तुम्हें कार्टेशियन टेंजेंट मिल जाती है circle की। तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, ध्यान से देखेंगे, मान लो circle है x square plus y square plus three x minus four y plus seven equal to zero, कुछ भी लिख दिया यार, ठीक है। अब देख इसकी कार्टेशियन टेंजेंट लिखनी है तो एक्स स्क्वायर को करना है x x one, y square को वाई वाई वन, X को करना है x plus x one by two से, y को करना है y plus y one by two से रिप्लेस, और सेवन को सेवन छोड़ देना। ये जो भी मिलेगा ये कार्टेशियन फॉर्म ऑफ टेंजेंट मिल जाएगी। टी, टी बोलते हैं बेटा इसको हम, right, t equal to zero, very very important. तो ऐसे लर्न क्यों करना है सर? क्योंकि बेटा Cartesian form parabola ellipse hyperbola की भी ऐसे ही मिलेगी। क्या मतलब सर? देख थोड़ा सा बता देता हूं, बाकी तो डिटेल में आगे करेंगे। मान लो तुम्हें पता है ये इलिप्स होता है, ठीक है, ये इलिप्स होता है, इसकी कार्टेशियन टेंजेंट अगर लिखनी है तो यही सब्स्टिट्यूशंस काम करेंगी सब में। एक्स स्क्वायर को किससे रिप्लेस करना होता है? एक्स एक्स वन, तो तुम्हें क्या करना है एक्स एक्स वन, नीचे ए स्क्वायर ऐसे ही, वाई स्क्वायर को किससे करना होता है वाई वाई वन, नीचे बी स्क्वायर ऐसे इक्वल टू वन। तो सबकी ये कार्टेशियन टेंजेंट इलिप्स की हो जाएगी। ऐसे ही पैराबोला हाइपरबोला सबकी, अगर तुमने बस इतना सा लर्न कर लिया तो हर एक कर्व की कार्टेशियन टेंजेंट तुम्हें ऐसे ही मिलती है। पैराबोला की बता दो सर, देख y square equal to four a x की भी कर लेते हैं। वाई स्क्वायर को किससे replace, y y one, x को किससे replace, x plus x one by two, two से टू काट दे, so y y one equal to two a times x plus x one. ये क्या बन गई, पैराबोला की कार्टेशियन टेंजेंट होती है। डिटेल में हम पूरे इंडिविजुअल चैप्टर में करेंगे, अभी हल्का फुल्का आइडिया दे दिया है कि क्या इसका फायदा है इसे लर्न करने का। इस सब्स्टिट्यूशन को लर्न करोगे तो ना तो सिर्फ circle, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला में भी फायदा हो जाएगा। हाँ, क्या ये बात क्लियर है? हम्म, तो एक circle के बारे में डिस्कशन चल रहा है अभी, टेंजेंट्स की बातें कर रहे हैं हम लोग। अब एक सवाल इस पर होमवर्क में लगा लेना, इजी सा है, 2023 का डायमेट्रिक फॉर्म, हाँ टेंजेंट एस लाइज ऑन, हाँ ये हो जाएगा होमवर्क में, इसको लगा लेना। टेंजेंट के ऊपर ही एक सवाल तुम्हें होमवर्क में दे दिया है मैंने, बाकी टेंजेंट में और आएंगे, अभी लास्ट में मिक्स करके करूंगा। हाँ, अब कार्टेशियन फॉर्म बता दी मैंने, स्लोप फॉर्म देख बड़ी आसान होती है इसकी। स्लोप फॉर्म फॉर जनरल, मतलब पहले तो उसको इस तरह के मैं लगा रहा हूं, देखो इस वाले में स्लोप फॉर्म लगा रहा हूं, कुछ भी नहीं करना। देखो जो पहले स्लोप फॉर्म थी, एक तरह से शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन का इस्तेमाल कर लो। पहले जो स्लोप फॉर्म थी ये वाली थी ना, ये थी, हाँ सर ये थी, बस अब इसमें क्या कर, y की जगह y माइनस बी कर दे, m टाइम्स x की जगह x माइनस ए, एक तरह से शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन कर दी, plus minus r under root one plus m square. ये आपकी स्लोप फॉर्म हो जाएगी जब आपका सेंटर बेसिकली ओरिजिन ना हो, तो सेंटर पहले होल स्क्वायर फॉर्म में चेंज करना उसे और फिर ये लगा देना, खट से तुम्हारे को मिल जाएगा। सो फॉर एग्जाम्पल अगर x minus two whole square, या ऐसे लिख ले x square plus y square minus four x plus six y plus one बराबर जीरो, मान लो circle है, ठीक है। इसको पहले कंप्लीट स्क्वायर करो, तो ये कितना हो गया? X minus two whole square y plus three whole square बराबर बारह हो गया देखो। और अब यही फॉर्मूला चिपका दे, y की जगह y plus three equal to m x, x की जगह x minus two plus minus r की जगह root twelve r under root one plus m square. ये अपनी slope form of tangent. Basically हमने कुछ नहीं किया, वही वाला फॉर्म यूज करके शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन लगा दिया, क्योंकि शिफ्टिंग में स्लोप तो चेंज होती नहीं है, हमने शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन का इस्तेमाल कर दिया। हाँ चलो बेटा आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। एक सवाल मैंने तुम्हें होमवर्क में दे दिया है। अब एक डायरेक्टर circle जैसी छोटी सी चीज होती है, उसको बता देता हूं। डायरेक्टर circle, तो देखो कोई भी अगर circle है, कोई भी circle है, इसका एक डायरेक्टर circle होता है, ठीक है, इसका एक डायरेक्टर circle होता है, एलिप्स में भी आएगा इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लो। डायरेक्टर circle की डेफिनेशन ये होती है कि अगर आपने परपेंडिकुलर टेंजेंट्स बनाई, दो टेंजेंट्स ऐसे बनाई कि वो परपेंडिकुलर है, ठीक है सर, परपेंडिकुलर टेंजेंट्स बना दी, सर ब्रेक, बस थोड़ी सी देर और, अभी ब्रेक मिल जाएगा। <clears throat> डायरेक्टर circle का कॉन्सेप्ट पढ़ लें, फिर कॉर्ड शुरू करने से पहले ब्रेक कर लेंगे, ठीक है। हम्म, कॉर्ड शुरू करने से पहले ब्रेक कर लेंगे, ध्यान से सुन ले, अब होने वाला है बस ब्रेक। हाँ तो ध्यान से सुनेंगे क्या है। Director circle is locus of point of intersection of perpendicular tangent, मतलब ये जो परपेंडिकुलर टेंजेंट है इन्हें घुमा दे, वेरी करा दे। तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का लोकस आएगा इस पॉइंट का, सोच ये माचिस की तिल्लियां हैं परपेंडिकुलर, इसको पकड़ के घुमा देगा तो इस तरह से कुछ, इस तरह से ये कुछ पॉइंट दिख रहा है कॉन्सेंट्रिक circle पर घूमेगा। तो इस पॉइंट के लोकस को, पी पॉइंट के लोकस को हम बोलेंगे director circle of the given circle. Circle आएगा ये, सर ऐसे कैसे मान लूं circle आएगा, अभी देखना, ये होगा director circle, locus of P, P का जो लोकस आएगा वो डायरेक्टर circle आएगा। तो locus of point of intersection of, hmm, locus of point of intersection of perpendicular tangents को डायरेक्टर circle बोलते हैं। तो अब इसका एच के लेके लोकस निकाल देता हूं, बस इसको circle मान ले, बढ़िया सा मान लेते हैं, x square plus y square बराबर आर स्क्वायर।
X square plus Y square बराबर आर स्क्वायर. ठीक है भाई, तो अब देख जब भी टेंजेंट बन जाए ना circle में, समझ जा यही वाली फिगर कंप्लीट करनी है। सेंटर ओरिजिन है इसका, वही वाला क्वाड्रिलेटरल, ये 90 होता है, ये 90, ये वैसी 90 है, तो चारों 90, मतलब ये फिगर और ये दोनों बराबर भी होते हैं रेडियस। तो figure O A, O A P B एक स्क्वायर बन गई, मानते हो? क्योंकि भाई चारों एंगल तो 90 आ गए और दो साइड बराबर, तो यानी स्क्वायर बन गई, स्क्वायर बन गई। तो यानी कि अगर ये रेडियस are था तो ये भी आर होगा, यानी आर रूट टू हो गया, ये रूट टू आर हो गया। PO distance, PO distance root two R हो गया। पीओ में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दिया तो H square plus K square बराबर टू आर स्क्वायर। एच के को बेटा एक्स वाई से रिप्लेस, तो X square plus Y square बराबर टू आर स्क्वायर हो गया। क्लियरली लोकस एक circle आ गया है ना, कॉन्सेंट्रिक circle आ गया, देख रहे हो सेंटर सेम आया, जो circle लिया था उसी के जैसा सेंटर आया, तो कॉन्सेंट्रिक आया, और रेडियस जो है रूट टू टाइम्स रेडियस आ गया, capital R. The radius of director circle is, उल्टा लिख दिया मैंने, root two times the radius of given circle. तो डायरेक्टर circle को लर्न करेंगे। हम्म, डायरेक्टर circle को बेटा आप ऐसे लर्न करोगे कि डायरेक्टर circle जो है उसका सेंटर तो सेम रहता है और रेडियस रूट टू से मल्टीप्लाई हो जाता है, बस। कोई भी circle का आप डायरेक्टर circle निकाल सकते हो, चाहे वो जनरल circle ही क्यों ना हो। देखो जैसे यही लिखी हुई है लाइन, मान लीजिए अब इस circle का तुमसे कोई कहता है भाई डायरेक्टर circle निकालो, तो इसका सेंटर क्या है, वन कॉमा माइनस टू। रेडियस निकाल लेते हैं एक बार, चार चार आठ एक नौ तीन हो गया रेडियस इसका। बट अब डायरेक्टर circle का, फॉर डायरेक्टर circle सेंटर तो सेम रहेगा वन माइनस टू, और रेडियस थ्री रूट टू हो जाएगा भाई, बस रेडियस क्या हो जाएगा, थ्री रूट टू हो जाएगा, बस सेंटर रेडियस लगा दे। ये अपना डायरेक्टर circle जनरल circle का भी इसी तरह से निकाल सकते हो तुम, कॉन्सेप्ट सेम रखते हुए ऐसे ही निकाल सकते हो, राइट। कि सेंटर सेम और रेडियस को रूट थ्री था तो रूट टू से मल्टीप्लाई करके थ्री रूट टू आ गया। ऐसे बेटा ये करना है, समझ गए हो, समझ गए हो कि नहीं? चलिए अब बारी है कॉर्ड्स ऑफ अ circle की।
जल्दी से बताइए क्या ब्रेक कर लिया जाए अभी या फिर आधे घंटे बाद ब्रेक किया जाए? कॉर्ड्स खत्म करके देखते हैं चैट पे क्या लिखते हैं आप लोग, जो ज्यादा लोग लिखेंगे वो मान लिया जाएगा। हाँ yes sir, break break break. Mostly लोग ब्रेक लिख रहे हैं। तीन घंटे में बेटा आत्मा सूख गई है काफी लोगों की <laughs> पढ़ पढ़ कर, कोई दिक्कत नहीं है। काफी सारे अब आए हैं योद्धा हमारे पढ़ने वाले जो बेचारे लिखने में बिजी थे। No break sir, no break. अरे भाई ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, बीच में फंस गए हैं हम कहीं। हम्म, कॉर्ड्स पढ़ेंगे अभी तो काफी रह गया भाई, अभी तो कॉर्ड्स पे आएँगे हम। कॉर्ड्स आएगा, उसके बाद टू circles आएगा, कॉमन टेंजेंट्स आएँगी, रेडिकल एक्सिस, डायमीटर, बहुत सारी चीजें आएँगी, अभी तो मजा आने वाला है। हाँ no break sir, no break. ओहो काफी सारे लोग लिख रहे हैं अब नो ब्रेक। नो ब्रेक वाले I think जीत गए हैं <laughs> ऐसा लग रहा है मुझे। चलिए तो कंटिन्यू रखते हैं, कंटिन्यू रखते हैं। कॉर्ड्स के बाद बेटा ब्रेक ले लेंगे, ज्यादा लंबा नहीं है पार्ट, छोटा सा ही पार्ट है। I think पंद्रह बीस पच्चीस मिनट में मैक्सिमम हो जाएगा। <laughs> सर पंद्रह बीस या पच्चीस, चल यार पंद्रह मिनट में निपटाते हैं, हो जाएगा, हो जाएगा बढ़िया से, पंद्रह मिनट में हो जाएगा। ध्यान से देखना भाई, छोटे छोटे टॉपिक्स हैं क्योंकि कॉर्ड के अंदर। देखो सबसे पहले हमें पढ़ना है अब कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। ध्यान से सुनना, पहली जो है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है, होती क्या है देखो, टेंजेंट से ही रिलेटेड है एक्चुअली, इसलिए बोल रहा हूं, पहले पढ़ लेते हैं ब्रेक से। अभी तुमने एक बात देखी थी कि जब हम एक एक्सटीरियर पॉइंट से दो टेंजेंट बनाते हैं, मान लो ये एक्स वन वाई वन है, ये बढ़िया वाला circle है, इससे जब हम दो टेंजेंट बनाते हैं, पी बोल देता हूं, मान लो ए और बी पे जाके वो टच करती है, तो ये जो ए बी कॉर्ड होती है, ए बी कॉर्ड जो होती है, इसको बोलते हैं बेटा कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, इसको बोलते हैं कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। चलिए तो ये वाली बात मैं तुम्हें बता रहा था कि कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट ए बी को बोला जाता है। So A B is called chord of contact with respect to point P.
पी पॉइंट से जब दो टेंजेंट बनती हैं तो जो chord of chord formed by joining point of contact, ये जो दोनों पॉइंट ऑफ टेंजेंसी थे इनको ज्वाइन करके जो कॉर्ड मिलती है वो बेटा पॉइंट वो होती है chord of contact, right. P point की, इस पॉइंट की कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट ये होती है। अब मजेदार बात बताता हूं एक तुम्हें कि जो इसकी इक्वेशन होती है, इक्वेशन ऑफ ए बी, वो भी बिल्कुल टेंजेंट जैसी दिखती है, x x one Cartesian tangent याद करो ऐसी दिखती थी, हाँ सर ऐसी दिखती थी। यही तुम्हारी कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट ए बी की भी इक्वेशन रिप्रेजेंट करती है। अब यहां पे कुछ लोगों को लगता है सर ये क्या हो गया, सेम लाइन टेंजेंट थी, सेम ही कॉर्ड है सर, ये खिचड़ी मच रही है। नहीं, ध्यान से देख, जो टेंजेंट थी बेटा उसमें जो एक्स वन वाई वन था उसको ध्यान से देखो कौन सा पॉइंट था, ये था वो पॉइंट ऑफ टेंजेंसी था वहां एक्स वन वाई वन। यहां पे मैंने तुम्हें ये नहीं बोला है कि x one y one point of tangency है, एक्स वन वाई वन, तो here x one y one is exterior point, ये वाला पॉइंट है, ये नहीं है, पहले ये था, जब ये था तो टेंजेंट मिल जाती है, और जब ये ले लो तो कॉर्ड मिल जाती है। X one y one is exterior point, जहां टेंजेंट मिल रही है, ये वो वाला पॉइंट है, ठीक है। तो फॉर्मूला देखने में सेम है भाई, ये फॉर्मूला सेम है, but x one y one तो अलग डलेगा ना, ये वाला डलेगा यहाँ पे तो कॉर्ड बन जाएगी, ये वाला डलेगा तो तुम्हें टेंजेंट मिल जाएगी। That is the concept of chord of contact. अब ये फॉर्मूला कहां से आया वो जरूरत नहीं है, छोड़ दे। जनरल circle के लिए क्या होगा, COC for general circle. Question आया इस बार जेई में, ध्यान से देखना भाई, कि अगर अब मैं तुम्हें एक circle दे दूं x square plus y square plus two g x plus two f y plus c, और ये एक्सटीरियर पॉइंट दे दूं एक्स वन वाई वन, तो अब इस लाइन ए बी की इक्वेशन क्या होगी इस बार? तो भाई देखो ये टेंजेंट जैसी दिखती है, हाँ सर, तो ये भी टेंजेंट जैसी दिखेगी। इसकी टेंजेंट याद करो क्या होती थी, इसकी टेंजेंट होती थी एक्स स्क्वायर को x x one, y square को y y one, g times x plus x one, याद आ रहा है Cartesian tangent, f times y plus y one, और सी तो सी होता है, तो यही तुम्हारी basically chord of contact A B की इक्वेशन बन जाती है। Again I am saying chord of contact और टेंजेंट को सेम मत समझ लेना, फॉर्मूला सेम है, बस पॉइंट अलग एक्स वन वाई वन, तो फाइनल आउटकम अलग आएगा जब पॉइंट ये वाला डाला जाएगा तो ए बी की इक्वेशन मिल जाती है। हाँ, तो सारे circle के लिए हो गया। अब ये देख, स्टैंडर्ड के लिए ये हो गया छोटा सा, और जनरल के लिए ये वाला कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट हो गया। So chord of contact very very important chord for circles. Proof proof सब है इनके, बट जरूरत नहीं है उसमें जाने की, कोई काम नहीं आना प्रूफ। तो यही बात मैंने आपको बताई है, समरी दे दी है इस पेज पे कि कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट जो होती है सेम एज कार्टेशियन टेंजेंट जैसी दिखती है, ठीक है, बस यहां point of intersection of tangent होता है वो एक्स वन वाई वन होता है बाहर का पॉइंट, और जनरल circle के लिए भी वो बिल्कुल टी वाले एक्सप्रेशन जैसे दिख जाती है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। ये बात हमने पढ़ी है अभी तक कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में।
ठीक है, हाँ, तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट कुछ भी नहीं है, सेम टेंजेंट जैसी दिखेगी, बस इतनी सी बात तुम्हें याद रखनी है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में। चलो एक सवाल लगाते हैं इस पे। क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Chord of contact of tangents drawn from a point on the circle this, एक पॉइंट है इस circle पर, to the circle this touches the circle this. तो तीन circle अगर आप ध्यान से देखें तीनों सेंटर ओरिजिन वाले हैं, है कि नहीं? देख लो तीनों का सेंटर ओरिजिन है, रेडियस एबीसी है, ए सबसे बड़ा है। तो तीन सर, कॉन्सेंट्रिक circle जरा बना लेता हूं, तीन जरा कॉन्सेंट्रिक circles बना लिए जाएं, दो और ये हो गया तीसरा, सबसे बड़ा है ए वाला, तो x square plus y square बराबर ए स्क्वायर सबसे बड़ा है। बनाने की कोशिश करो खुद से फिगर। अब ध्यान से फिगर बनाएंगे, देखो क्या कह रहे हैं, chord of contact of tangents drawn from a point on this, मतलब बाहर वाले पर एक पॉइंट ले लो और उसकी टेंजेंट बना लो। जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनेगी टचेस द circle दिस, मतलब जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बन रही है भाई साहब वो सबसे छोटे वाले को टच कर रही है, ऐसी कुछ फिगर हो गई। हाँ समझ गए कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल इस तरह से देखो फिगर, दोबारा समझा रहा हूं कि किसी भी point on the circle this, एक पॉइंट लिया x one y one on the circle this, सबसे बड़ा वाला क्योंकि रेडियस सबसे बड़ा है, उसकी जब टेंजेंट्स बनाई, ठीक है, तो जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है ये बनी, वो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट टच कर रही है इस circle को, तो इसकी टेंजेंट हो गई, वो इसकी टेंजेंट हो गई, हम्म, है ना भाई, इसकी टेंजेंट हो गई, इस तरह की फिगर बन गई। चलिए तो अब मुझे तुम ये बताओ इक्वेशन ऑफ एबी क्या होगी, और आपको क्वेश्चन में क्या बोला है, शो दैट एबीसी जीपी में। खतरनाक सवाल कि भाई अगर ऐसे कुछ हो गया तो एबीसी जीपी में आएंगे, प्रूव करके दिखाओ। हम्म, हाँ पंद्रह मिनट में दे देंगे ब्रेक सब लोग, प्लीज अगले पंद्रह मिनट बेटा प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है सबसे, फुल एफर्ट से फुल जोश के साथ पढ़ाई करो, बिल्कुल भी चैट में मत एंगेज हो जाओ फालतू की बातें करने से। आप लोग मेहनत करो, एफर्ट मारो, देखो सम, कोशिश करो समझने की, मजा आएगा तुम्हें, अच्छे कॉन्सेप्ट्स हैं। और आज अगर circle में तुम्हें कोई चीज नहीं समझ आई तो घबराओ मत, पैराबोला एलिप्स में सब सेम आने वाला है, कि टेंजेंट कॉर्ड्स नॉर्मल सब आने वाले हैं वहां भी। तो फिर धीरे धीरे तुम्हें बहुत क्लियर होने वाली हैं सारी चीजें। अगर तुम पहली बार पढ़ रहे हो, हो सकता है तुम्हें इतना बड़ा चैप्टर है पहली बार में सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट चीजें समझ आए, तो घबराना नहीं है। पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला सब में आना है, सब में रिपीट होना है। हम्म, हाँ चलिए, तो अब जरा मैं आपसे ही पूछ रहा हूं, इक्वेशन ऑफ ए बी बताइए क्या आएगी। सर सेम एज टेंजेंट होती है, बट इस circle के लिए लगाना है, क्योंकि किसकी कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है ए बी, सेकंड वाले की। बस अब गलती यहां पे ही हो जाती है कि भाई एक्स वन वाई वन जो पॉइंट है वो तो पहले पर है, तो x one square plus y one square तो ए स्क्वायर होगा, क्योंकि सेटिस्फाई करेगा पहले circle को। बट जब कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट निकालेंगे तो दूसरे circle की कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है वो बी वाले की, तो x x one plus y y one बराबर बी स्क्वायर होगा। ये गलती हो जाती है यहां पे कि हम यहां पे ए स्क्वायर लिख देते हैं। हाँ <laughs> एक कह रहा है कि सर आपने दस मिनट पहले कहा था कि पंद्रह मिनट में दे दोगे, आपकी पंद्रह अभी भी पंद्रह ही मिनट कह रहे हो, आपकी घड़ी रुक गई क्या? <laughs> हाँ ऐसे ही समझ ले बेटा, x x one plus y y one बराबर बी स्क्वायर, ये हो गया। हाँ सर हो गया। क्यों? क्योंकि दूसरे circle बीच वाले की कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है। अब ये इसे टच कर रही है, टचिंग का मतलब तो एक ही समझ आता है हमें कि सेंटर का डिस्टेंस रेडियस सी के बराबर, तो जीरो जीरो का distance b square upon root x one square plus y one square, distance of point from a line बराबर रेडियस सी के बराबर। ये डिस्टेंस जो है सी के बराबर रख दिया। देख टेंजेंट का जब भी क्वेश्चन आएगा तो देख लेना, मैं 99% ऑफ द टाइम यही फंडा लगाऊंगा कि सेंटर का डिस्टेंस बराबर रेडियस। आज जितने भी सवाल कराए सब में यही लगाया टेंजेंट का, अगर ध्यान से सोचो। देखो दिखा देता हूं तुम्हें, विश्वास ना हो तो। ये देख, इसमें भी यही लगाया था कि पॉइंट ऑफ टेंजेंसी का इससे डिस्टेंस रेडियस फाइव के बराबर, पैरामेट्रिक लिख दिया था। इससे ऊपर वाले में भी यही लगाया था कि ये दोनों डिस्टेंस रेडियस के बराबर हैं, फाइव जो भी आया था रेडियस। और अब इसके अंदर भी यही लगा रहा हूं मैं, टेंजेंट का डिस्टेंस बराबर radius, but x one square plus y one square तो ए स्क्वायर है, इसको उठा के यहां डाल दे, तो बी स्क्वायर अपॉन ए का मॉड बराबर c, but A B C positive दिए हैं, यानी मॉड वॉड का कोई खेल नहीं है, छोड़ दो उसको। तो बी स्क्वायर बराबर ए सी हो गया, बी स्क्वायर बराबर A C, condition for GP आ गई। हम्म, समझे कि नहीं समझे? इस तरह से बेटा ये प्रूव हो गया है कि जीपी में रेडियस होंगे तीनों circles के। अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअली देखा जाए तो देखने में डरावना था, बट करने गए तो क्या निकला, तीन लाइन में क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हम्म, सर अगेन समझा दो। देखो बेटा, जो बच्चे स्ट्रेट लाइन पढ़ के नहीं बैठे उन्हें दिक्कत आएगी आज के सेशन में, है ना, क्योंकि स्ट्रेट लाइन यूज हो रहा है। अब इसमें भी सब कुछ स्ट्रेट लाइन का यूज हो रहा है, distance of point from a line. तुझे नहीं समझ आ रहा है, इसका मतलब तूने स्ट्रेट लाइन नहीं पढ़ रखा है बेटा। अब मैं उसमें क्या समझाऊं, स्ट्रेट लाइन के फंडे पे थोड़ी जाऊंगा पूरा फॉर्मूला कि भाई एक पॉइंट होता है उसका लाइन से डिस्टेंस निकालना सीखा है तुमने। अब ऐसे तो तुम कितनी मर्जी बार सीखते रहो, ये इनफाइनाइट लूप बन जाएगा तुम्हारा कि A X plus B Y plus C का परपेंडिकुलर डिस्टेंस वो लगा रहा हूं बस मैं, ये वाली चीज लगा रहा हूं बार बार टेंजेंट में, इसलिए तुम्हें दिक्कत हो रही है क्योंकि स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट आ गया है, तुमने पढ़ा नहीं है ढंग से। चलो एक और लगाएंगे, एक और सवाल लगाते हैं जेई का इस साल का। हम्म सर डायरेक्टर circle से हो जाएगा पिछला वाला? नहीं बेटा, परपेंडिकुलर टेंजेंट नहीं है ना, ये 90 जब तक नहीं दिया होगा डायरेक्टर circle से तभी लगेगा जब यहाँ एंगल बिटवीन टेंजेंट कुछ दिया हो। Circle with centre 2 3 and radius 4, ठीक है, एक circle है जिसका सेंटर 2 3 है और रेडियस 4 है, क्वेश्चन आ जाएगी, मतलब इस लाइन को वो कह रहे हैं दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रहा है पी एंड क्यू पे, ठीक है, कौन सी लाइन, एक्स प्लस वाई बराबर 3, okay. Now if tangents at P and Q intersect at S, अब कह रहे हैं पी एंड क्यू पे टेंजेंट बना दो, tangent at P and Q intersect at S alpha beta, तो alpha four alpha minus seven beta की वैल्यू मतलब अल्फा बीटा निकालने हैं, समझ गए बिल्कुल। तुम्हें रेडिकल एक्स सॉरी तुम्हें कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की सिचुएशन दिख गई कि एस के लिए पी क्यू जो है वो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है बेटा, एस के लिए P Q chord of contact है। सो इक्वेशन ऑफ circle लिखते हैं पहले, x minus two whole square plus y minus three whole square बराबर फोर स्क्वायर। circle थोड़ा अच्छी तरह कर लो, तो x square plus y square minus four x minus six y, नौ और चार तेरह माइनस तीन बराबर जीरो। देख लीजिए जरा circle मैंने सही लिखा है, circle मैंने बेटा सही लिखा है, एक बार चेक कर लेना जरा। हम्म, देख लीजिए जरा। हम्म, अब क्या करेंगे बेटा, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट इस बार दी गई है तुम्हें, तो कंपेयर कर दो, मतलब तुम अल्फा बीटा छोड़ो, एक्स वन वाई वन मान लो, क्योंकि हमें आदत उसकी है एक्स वन वाई वन की, हम एक्स वन वाई वन मान लेते हैं। और अब chord of contact equation of P Q लिख लो, Equation of PQ हो जाएगी x x one plus y y one minus two times x plus x one minus three times y plus y one minus three बराबर ज़ीरो। ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन हो जाएगी। अभी हमने फॉर्मूला पढ़ा कि भाई अगर ये एक्स वन वाई वन है तो इस लाइन की इक्वेशन सेम एज टेंजेंट जैसी दिखने लग जाती है। हाँ ठीक है ना। तो अब इसको जरा इसके साथ कंपेयर करना है, तो पहले अच्छी तरह लिख लेता हूं। एक्स की टर्म्स इकट्ठी, x one minus two into x, y one minus three into y, minus two x one minus three y one minus three. उस सबको उधर ले जाइए तो x one minus two into x, y one minus three into y is two x one plus three y one plus three. और बेटा ये अब क्या हो गई, ये पी क्यू की इक्वेशन है, बट पी क्यू की तो दी एक्स प्लस वाई बराबर थ्री, एक्स प्लस वाई बराबर थ्री दी हुई है। तो फर्स्ट और सेकंड को सेम लाइंस रिप्रेजेंट कर रही हैं। फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं, सेम लाइंस कर रही हैं, यानी हम इन्हें कंपेयर कर देते हैं। स्ट्रेट लाइन में तुमने बात सीखी होगी, कोइंसिडेंट लाइंस बन गई, मतलब A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो हमारे पास जो कंडीशन बन जाएगी, ऊपर लिख देता हूं, x one minus two upon one, ये रेशियो सेम करने हैं बस इनके, equal to y one minus three upon one is equal to two x one plus three y one plus three upon three, ऐसे। हम्म, एक पूछ रहा है सर इक्वेशन ऑफ circle कैसे निकाली। <laughs> बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश। circle की इक्वेशन निकाली सेंटर रेडियस फॉर्म लगा के, शुरुआत में पहली स्लाइड देख ले जाके। हाँ <laughs> चलो तो अब हम क्या करेंगे, बस कंपेयर करके यहां से x one y one solve कर लेंगे। एक्स वन वाई वन मतलब अल्फा बीटा सॉल्व हो जाएगा। चलो इसको तुम लोग अब कर लो, आंसर मैं दिखा देता हूं। आंसर बेटा मैं दिखा देता हूं इस चीज का क्या आएगा। अल्फा बीटा की जगह मैंने एक्स वन वाई वन ले लिया है, यहां से इक्वेशंस बना लो ना, एक इक्वेशन एक्स वन वाई वन में ये बन गई, एक यहां से बना लो, देखो इससे तो थ्री वाई वन से वाई वन कटी जाएगा, सीधे सीधे दिख रहा है, एक्स वन सॉल्व हो जाएगा। चलिए तो ब्रेक दे देते हैं, आप लोग इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लीजिए, फिर हम कॉर्ड का नेक्स्ट सेगमेंट स्टार्ट करेंगे। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट हमने कर लिया, नेक्स्ट टाइप ऑफ कॉर्ड फिर आपको मैं बताऊंगा, राइट। हाँ तो ब्रेक ले लेते हैं। काफी लोग उतावले हो रहे हैं ब्रेक के लिए कि sir break sir break sir break, तो ब्रेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
कहाँ गई हमारी स्टॉप वॉच? ये रही भाई। 20 मिनट का ब्रेक, ठीक है भाई। चलिए स्टार्ट हो गया है टाइमर, और सभी लोग अपना ब्रेक ले लें, लंच वगैरह कर लें, सॉरी डिनर कर लें, फिर हम मिलेंगे, कंटिन्यू करेंगे बेटा। अब second half of the session ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। जो बच्चे पढ़ के बैठे हैं या जो थोड़ा जिन्हें लग रहा है कि सर ये तो बहुत ऑब्वियस चीज़ें हैं, सेकेंड हाफ में ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। चलिए तो और इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लीजिए जिन्हें ब्रेक नहीं चाहिए, फिर ब्रेक के बाद हम लोग मिलते हैं। चलो टाइमर पे ध्यान रखना, टाइम से वापस आ जाना।
<clears throat> चलिए तो वापस आ गए हैं हम, और आई होप आप लोग भी वापस आ गए हैं। हम्म। <clears throat> हो सक हो, होपफुली सब लोगों ने डिनर कर लिया है बेटा। और अब वापस कंटिन्यू करेंगे अपना मैराथन सेशन जहां पे हम लोग circles पढ़ रहे थे और काफ़ी बढ़िया इंटरेस्टिंग मोड पे हैं हम लोग। जल्दी से एक बार बता दो, क्या मेरी आवाज़ तुम लोगों तक पहुंच रही है? हाय सर, हेलो हेलो। <clears throat> हाँ मैं भी आ गई। अच्छा बेटा, वेरी गुड, आ गई तो। हाँ। हम्म, लेट ओपी बेटा, तू अपनी बात नहीं तो नहीं कर रहा कहीं? <laughs> हाँ चलिए तो अब वापस आते हैं बेटा। circles पढ़ रहे थे हम और एक ये सवाल दिया था मैंने आपको, जल्दी से इसे खत्म करते हैं। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का क्वेश्चन, आई होप आंसर निकाल लिया है तुम लोगों ने। हम्म, एक लिख रहा है सर नो साउंड। भाई म्यूट करके बैठोगे तो साउंड कैसे आएगा? अनम्यूट करो।
एक पूछ रहा है sir how to remain motivated. पहली बात तो मोटिवेशन के लिए बेटा बाहर झांकना बंद कर, दुनिया में वीडियोस, यूट्यूब, इन सब में तो मोटिवेशन टेम्परेरी है। अंदर झांक, अंदर से देख क्या मोटिवेशन है, क्यों ड्राइव, क्या ड्राइव करता है तुझे, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, क्यों करना चाहता है जो भी लाइफ में करना है। मोटिवेशन हमेशा अंदर से आता है, एक्सटीरियर वर्ड से नहीं। मैं तुझे बता दूंगा दो बातें, दो दिन तेरे अंदर जोश भर जाएगा, तीसरे दिन फिर वापस उस। <laughs> तो इसलिए मोटिवेशन अपने अंदर से देखो, कुछ भी हो सकता है वो। सबसे अच्छा मोटिवेशन है तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारी स्टेट करंट जिसको तुम इंप्रूव करना चाहो, अगर ऐसी स्टेटस हो, फाइनेंशियल हो या जो भी आपकी लाइफ हो, अगर उसे इंप्रूव करना, इससे बढ़िया मोटिवेशन नहीं हो सकता। हाँ चलो बेटा स्टार्ट करेंगे हम लोग, स्टार्ट करेंगे जल्दी से इस क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। सो सबसे पहले तो पहली क्वेश्चन यहां से बन जा रही है, दिख रहा है हमें कि x one, x one equal to y one minus one हो गया है ना भाई, टू टू कट गया इससे। और दूसरी यहां से बन जा रही है, जैसे ही मैं थ्री को क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा, three y one minus nine equal to two x one plus three y one plus three, three y one three y one cut गया, तो ये बन गया minus nine two x one plus बारह बराबर जीरो, तो एक्स वन बराबर माइनस छः आ गया। एक्स वन को माइनस छः यहां डाल देते हैं, तो माइनस छः is y one minus one, तो वाई वन बन गया माइनस पाँच, मतलब ये अल्फा हो गया और ये बीटा हो गया एक तरह से देखा जाए तो। ठीक है, बस अब तो क्या आंसर निकालना है, फोर अल्फा, फोर अल्फा हो गया माइनस चौबीस प्लस सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो ग्यारह बच गया भाई साहब, ग्यारह बच गया आंसर। आंसर तो ग्यारह ही था, वेरी नाइस। सर बीस मिनट पूरे हो गए क्या? <laughs> हाँ हो गए बेटा, स्टॉप वॉच थोड़ी ना झूठ बोलती है, इसलिए स्टॉप वॉच लगा के गया था मैं। चलो आगे बढ़ेंगे वापस। अब हम कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट पढ़ रहे थे, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट पर एक और सवाल करा देता हूं, एक और सवाल। तो देखो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में एक फॉर्मूला होता है वैसे कि अगर आपको the length of chord of contact, length of chord of contact का, कि अगर आपको कभी भी कोई एक पॉइंट है एक्स वन वाई वन, उससे इस कॉर्ड की लेंथ निकालनी हो ए बी की, सीधे सीधे लेंथ निकल आएगी इस फॉर्मूले की मदद से। Two R root S one upon R क्या है रेडियस, एस वन तो तुम्हें पता है पावर होती है, S one is power of the point, तो इससे लेंथ निकल जाती है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, मतलब ए बी की लेंथ एल जो है वो इस फॉर्मूले से निकल जाती है। एरिया, कई बार इसका एरिया भी पूछ लेते हैं, देखो इस ट्राइंगल का पी ए बी का, तो वो भी हम एक क्वेश्चन में देख लेते हैं, एक सवाल में एरिया का भी देख लेते हैं।
हाँ सर कोफिशिएंट इक्वल क्यों नहीं कर दिए बेटा? देख जब भी दो लाइन सेम होती है ना तो जरूरी नहीं है कोफिशिएंट सेम हो, क्यों x प्लस वाई थ्री है तो हो सकता है two x plus two y equal to six हो जाए। कोफिशिएंट इक्वल नहीं, सेम रेशियो में होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर x plus y equal to three है तो line two x plus two y equal to six भी तो हो सकती है, three x plus three y equal to nine भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है वो मल्टीपल, इसलिए कभी कोफिशिएंट सेम नहीं रखते, उनका रेशियो सेम रखते हैं। चलो एक ये क्वेश्चन मैं तुम्हें दिखा रहा था 2022 का, और एक बिल्कुल ही ऐसा देखो सिमिलर सा 2023 में भी है, दोनों करेंगे। चलो let the tangents at points A and B meet at origin. तो दो टेंजेंट्स बनी है, ओरिजिन पर मिल रही हैं, ठीक है। The area of triangle OAB, मजेदार सवाल, OAB triangle, सीधे सीधे इस ट्राइंगल का एरिया पूछ लिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बहुत बार आता है जेई में। हाँ ओरिजिन से टेंजेंट बनी, ठीक है, एरिया ऑफ ट्राइंगल OAB। सबसे पहले तो सर ऐसी ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, पहले तो ओरिजिन की पावर देखो, ओरिजिन डाल रहा हूं, थ्री आ रहा है तो रूट थ्री लेंथ हो गई, ये वाली लेंथ भी रूट थ्री हो गई, ये दोनों लेंथ तो रूट थ्री हो गई, ठीक है भाई, इतनी बात ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, जरा इस फॉर्मूले से ए बी की लेंथ भी निकाल लेता हूं, ए बी की लेंथ भी मैं इस फॉर्मूले से निकाल लेता हूं। Formula says two R root S one, two R root S one upon upon root R square plus S one, root R square plus S one. तो एस वन तो ओरिजिन की पावर तो तीन थी, एस वन तो तीन है, रेडियस जरा जल्दी से निकाल लो, टू स्क्वायर और जी एफ स्क्वायर तो जीरो है, माइनस थ्री, तो रेडियस हो गया वन, रेडियस हो गया वन, उसे यहां डाल दो वन प्लस थ्री, तो two root three upon two, two two cut गया, रूट थ्री आ गई। ए बी की लेंथ भी बेटा रूट थ्री आ गई, देख पा रहे हो तुम, ये भी लेंथ रूट थ्री आ गई है। तो बहुत ही प्यारी बात हो गई, ट्राइंगल जो है बेटा इक्विलैटरल बन गया, खत्म। अब तो एरिया ऑफ इक्विलैटरल ट्राइंगल लगा दे, area of triangle O A B root three by four into side square, तो three root three by four आ गया, three root three by four B option आ गया। देख रहे हो कितना बढ़िया क्वेश्चन बन गया इस फॉर्मूले से, खट से हमने एरिया ऑफ इक्विलैटरल ट्राइंगल लगा दिया। इक्विलैटरल नहीं आता तो हिरोन्स फॉर्मूला भी लगा सकता था, है ना। एक और मेथड बताता हूं, चल अगर हिरोन्स नहीं लगाना, शॉर्टकट से करना है। अगर मान लो इक्विलैटरल नहीं आता, ये तो इक्विलैटरल आ गया, बड़ी इजीली एरिया निकल गया, what if equilateral नहीं आता, तो देखो एरिया ऑफ ट्राइंगल का एक और तरीका होता है। कोई भी ट्राइंगल का अगर एरिया लिखना चाहते हो, किसी भी ट्राइंगल का बेटा अगर एरिया लिखना चाहते हो ना, तो अगर दो साइड्स हैं, ये है अगर एक्स और ये वाई है और ये थीटा है, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल का एक और बहुत अच्छा फॉर्मूला होता है half X Y sine theta. दो साइड्स का प्रोडक्ट और बीच के एंगल का साइन थीटा ले लिया करो, बहुत प्यारा फॉर्मूला है। कैसे आया सर ये? बड़ा इजी है देख, क्योंकि अगर तुम ध्यान से देखो वाई साइन थीटा तो हाइट हो जाएगी, हाइट जो है वाई साइन थीटा हो जाएगी प्रोजेक्शन से, और एरिया होता है half base into height, base तो एक्स है और हाइट की जगह वाई साइन थीटा डाल दो तो half x y sine theta बन गया। तो दो साइड्स का प्रोडक्ट इनटू साइन ऑफ बीच का एंगल, ऐसे याद रखते हैं इसे। Area of triangle is half any two sides का प्रोडक्ट इनटू बीच के एंगल का साइन थीटा। इसकी मदद से भी मैं इसको कर सकता हूं इस तरह के क्वेश्चन को। देखते हैं, देखते हैं। <clears throat> देखो जरा, हाँ क्रॉस प्रोडक्ट से भी कह सकते हो, वो आता है, बिल्कुल ठीक बात है। अब इसको जरा देखते हैं, क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर है, देखो 2023 का, tangents at the points P and Q meet at R. दो पॉइंट्स हैं पी एंड क्यू, उनकी टेंजेंट्स आर पे मिलती हैं, आर के coordinates nine by four comma two हैं। Area of triangle P Q R, फिर से बिल्कुल सेम सवाल, इस ट्राइंगल का बेटा एरिया निकालना है। अब एक तरीका तो वही है, पहले वाला कर ले, इसकी लेंथ निकाल ले, इसकी लेंथ, इसकी लेंथ, वो एक अप्रोच सिखा दिया मैंने तुम्हें, ठीक है। अब दूसरा अप्रोच सिखा रहा हूं, जरा पहले पी आर की लेंथ तो लिख ही लेते हैं, रूट एस वन करके, S one power nine by four comma two इसमें डालो, फाइव को लेफ्ट में ले आए, सिंप्लीफाई करते हैं। So nine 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 by four इन दोनों में से कॉमन भी ले लेता हूं, nine by four, nine by four minus two और ये चार दो छः माइनस पाँच प्लस वन, तो nine by four into one by four plus one, तो nine by sixteen plus one, तो nine plus sixteen by sixteen, बढ़िया सा आ गया ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन, ये एस वन आ गया। तो length of tangent root S one होती है, तो फाइव बाई फोर हो गई ये वाली लेंथ तुम्हारी बेटा, फाइव बाई फोर निकल आई, ये भी फाइव बाई फोर हो गई, सही है, हाँ ये भी फाइव बाई फोर निकल आई, तो लेंथ निकल आई। अब मैं क्या कह रहा हूं, अब जल्दी से जरा देखो मैं क्या ट्राई कर रहा हूं, इस एंगल को निकाल लूं, क्योंकि अगर इस एंगल को निकाल लूं तो half this into this into sine theta लगा दूंगा, समझ गए, वही जो अभी फॉर्मूला सिखाया है। तो मैं इस एंगल की तरफ बढ़ रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं ये एंगल निकालने की। उसके लिए क्या करता हूं, ये 90 है, ये थीटा बाई टू ले लेता हूं, ये आधा हो गया उस एंगल का क्योंकि कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स हैं। रेडियस कितना है देखो, रेडियस भी मिल जाएगा root g square plus F square और minus minus five plus five, ठीक है भाई। कैलकुलेशन करते हैं, six plus one by four का root twenty five by four का रूट फाइव बाई टू, तो रेडियस आ गया फाइव बाई टू। और अब बेटा थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री लगाता हूं इस ट्राइंगल पी सी आर के अंदर, in triangle P C R, Sine theta by two, sorry tan theta by two हो जाएगा, tan थीटा बाई टू हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो five by two upon five by four, तो tan थीटा बाई टू हो गया, फाइव फाइव कट गया two, tan theta by two बेटा टू निकल कर आ गया। और अब मुझे एरिया निकालना है, area of triangle P Q R, अभी वाला फॉर्मूला जो मैंने सिखाया तुम्हें, ये वाला फंडा लगा देता हूं, half product of two sides, तो area of triangle P Q R हो जाएगा half product of two sides five by four into five by four into ये पूरा एंगल तो थीटा हो जाएगा, साइन थीटा, क्योंकि वो थीटा बाई टू है, ये भी थीटा बाई टू, दोनों मिला के थीटा हो गए। सो साइन थीटा निकालना है अब, tan थीटा बाई टू से साइन थीटा निकाल लोगे ना, थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री की याद आ गई। साइन थीटा होता है two tan theta by two upon one plus tan square theta by two, तो फोर बाय फाइव, इसको उठा के यहां रख दे, साइन थीटा आ गया फोर बाय फाइव। देख एरिया ऑफ, इस बार इक्विलेटरल नहीं बना ना, ये इक्विलेटरल नहीं बन रहा, इसलिए मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ रही है। ये सब कट गए तो फाइव बाय एट बन गया area, five by eight C option बन रहा है। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूं यही एक तरीका है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं यार। ये दो मैंने निकाल लिए, तुम ये लेंथ ऑफ कॉर्ड निकाल लो, फॉर्मूला बताया, और हिरोन्स फॉर्मूला लगा लो, root S, S minus S minus B, S minus C वाला, उससे भी आ जाएगा एरिया। ये भी एक बढ़िया मेथड है, half product of two sides into sine theta, right. इससे हम बहुत इजीली एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। तो पिछले सवाल में क्योंकि इक्विलेटरल बन गया था, ज्यादा इजी था वो, इसमें इक्विलेटरल नहीं बना, तो आंसर मैच कर लेते हैं एक बार, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आ गया है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, देखो दो साल से सवाल आ रहा है इस पर, हो सकता है फिर से आ जाए आपके सेट के अंदर। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट और टेंजेंट से जो ट्राइंगल बनता है इसका एरिया circles के लिए। चलो नेक्स्ट कॉर्ड्स पर आते हैं। अब chord with a given mid point, chords की हम बात कर रहे थे, एक हमने पढ़ा कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट क्या था कि जब एक्सटीरियर पॉइंट से टेंजेंट्स बनती हैं तो ये वाली कॉर्ड को कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बोलते हैं इस पॉइंट की। अब बिल्कुल ऐसे ही chord with a given mid point, नाम से समझ आ रहा है भाई, एक कॉर्ड है जिसका मिड पॉइंट हमें पता है। मिड पॉइंट क्या है, कुछ भी है X one Y one. Chord with a given mid point.
हम्म, ध्यान से देखेंगे बेटा, तो एक ऐसी कॉर्ड की इक्वेशन लिखना चाह रहे हैं हम जिसका मिड पॉइंट नोन है हमें। तो फिर से वही फंडा देख, अगर मैं सेंटर ले लूं minus G minus F, general circle ले लिया, तो क्यों मैं एक बात पता है कि अगर मैं इसको मिड पॉइंट को ज्वाइन करता हूं, टेंथ में बात बताते हैं कि कॉर्ड का मिड पॉइंट सेंटर से ज्वाइन होता है तो वो परपेंडिकुलर होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पे पीसी जो है परपेंडिकुलर होगा एबी के। तो इस बात को जरा इस्तेमाल किया जाए। हाँ, इस बात का इस्तेमाल करके मैं निकाल रहा हूं इक्वेशन, फिर से वही slope of PC y one plus F upon x one plus G, तो स्लोप ऑफ ए बी हो जाएगी minus x one plus G upon y one plus F. तो इक्वेशन ऑफ ए बी निकाली जा सकती है बहुत आसानी से, y माइनस वाई वन, क्योंकि पॉइंट तो है, स्लोप मैंने निकाल ली, स्लोप पॉइंट फॉर्म लगा के प्रूफ है ये, जरूरत नहीं है प्रूफ की, बट हल्का फुल्का सा बता दिया। और अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो जो फॉर्म आएगी बेटा वो आती है t equal to S one. Sir ये क्या है t और एस वन? एस वन तो देख तुझे पता है पावर होती है, है ना, t क्या है, टेंजेंट का एक्सप्रेशन। तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं तो ये इक्वेशन इस तरह की दिखेगी, t होती है x x one plus y y one, याद करो g times x plus x one आज बताया था, t f times y plus y one plus c, और एस वन होती है power of the point, x one square plus y one square plus two g x one plus two f y one plus c. तो अगर तुम ऊपर वाली इक्वेशन को सिंप्लीफाई करोगे ऐसी ही दिखेगी, सी सी काट लो कोई दिक्कत नहीं है, फाइनली यही आएगा। तो t equal to S one से chord with a given mid point मिल जाती है, t और एस वन को बराबर करने से इस कॉर्ड की इक्वेशन मिल जाती है। अब हम सर इस फॉर्म में क्यों लर्न कर रहे हैं, हम ऐसे ही क्यों नहीं कर लेते? क्योंकि बेटा जनरलाइज हो जाएगा इससे ना, पैराबोला में भी ऐसे ही होगा, इलिप्स में भी ऐसे ही होगा, chord with a given mid point बार बार आएगी, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बार बार आएगी, ठीक है। तो अगर आप जैसे मान लीजिए मैं आपको दे दूं कि यार ये circle है x square plus y square बराबर आर स्क्वायर, ये कॉर्ड है जिसका मिड पॉइंट है, कोई भी ले लो, चलो आर स्क्वायर की जगह अच्छा सा ले लो, x square plus y square equal to twenty five है। ये कॉर्ड है जिसका मिड पॉइंट है वन कॉमा टू। इस कॉर्ड की इक्वेशन लिखकर बताइए। ये मैं तुम्हें एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूं कि कैसे t equal to S one का इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले तो t होता है x x one plus y y one minus पच्चीस, ये t हो गया, और एस वन होता है x one square plus y one square minus पच्चीस। तो equation of chord A B According to our formula T equal to S one से मिलती है। बिल्कुल याद कर लो, जैसे कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट कैसे मिलती है, टी जीरो से, कि भैया सेम एज टेंजेंट और जीरो रख दो, बट टी और एस वन को बराबर रख दोगे तो कॉर्ड मिड पॉइंट वाली मिल जाती है। तो x x one plus y y one minus twenty five is x one square plus y one square minus twenty five. Twenty five twenty five काट दो और एक्स वन वाई वन की जगह वन टू रख दो, क्योंकि एक्स वन वाई वन क्या था बेटा यहां, x one y one was mid point of the chord, तो एक्स वन वाई वन की जगह वन टू डाल दो। ये इस फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, तो x प्लस टू वाई बराबर फाइव हो जाएगा। x प्लस टू वाई बराबर फाइव इस कॉर्ड ए बी की इक्वेशन आ जाएगी। ऐसे रख करना है अपने को याद। तो इनफैक्ट अब ये फॉर्मूला हर एक के लिए वैलिड है बेटा, हर एक के लिए। मान ले अगर हल्का सा एग्जांपल दे रहा हूं, मान लो इलिप्स दे दिया मैंने, ये इलिप्स है, ठीक है, तो इसके लिए भी chord with a given mid point, chord with mid point x one y one बिल्कुल ऐसे ही हो जाएगा कि टी लिखेंगे पहले, टी होता है x x one, y square को वाई वाई वन और माइनस वन लेफ्ट में ये टी हो गया, और एस वन को बराबर रख दो, टी और एस वन को जिस किसी भी कर्व के लिए बराबर रख दें, चाहे circle, parabola, ellipse, hyperbola, chord with a given mid point मिल जाएगी। डिटेल में देख करेंगे ही, इलिप्स में, इलिप्स सब रिस्पेक्टिव चैप्टर्स में करेंगे। वन वन कट गया, तो ये जो बचेगा ये कॉर्ड बन जाएगी जिसका मिड पॉइंट, इलिप्स की कॉर्ड बन जाएगी जिसका mid point x one y one होगा। बाकी डिटेल में देख वहीं डिस्कशन करेंगे। हाँ ठीक है भाई, हाँ हाँ <clears throat> chord with a given mid point होता है t equal to S one से। बट circle में देखो क्या होता है, हम ना इसका इस्तेमाल कम करते हैं। Chord with a given mid point का हम circles में कम इस्तेमाल करते हैं, करने को कर लो कोई गलत नहीं है, कोनिक्स में ज्यादा करेंगे, मतलब पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला में इसका ज्यादा इस्तेमाल होगा। circle में क्या करेंगे, क्योंकि बेटा circle में एक प्रॉपर्टी है ना कि कॉर्ड का जो मिड पॉइंट है, अभी जहां से प्रूव किया था मैंने, सेंटर से ज्वाइन करके वो ए बी के परपेंडिकुलर हो जाता है। तो क्योंकि ये लाइन ए बी के परपेंडिकुलर, इसी को इस्तेमाल करके 90% सवाल तुम्हारे हो जाएंगे। पीसी परपेंडिकुलर टू ए बी, इसका भी इस्तेमाल करना सवालों में भूलना नहीं है हमें। Chord with a given mid point के circle के क्वेश्चंस में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी T equal to S one तो है ही। तो दो चीजें हो गई circles में इस्तेमाल करने को। चलो कैसे करेंगे सर इस्तेमाल, एक क्वेश्चन में करके बता दीजिए। हाँ <clears throat> चलिए इधर देखते हैं, इधर देखते हैं बेटा, equation of locus of mid point of chord. Carefully देखो, लैंग्वेज समझनी है आपको, लैंग्वेज को केयरफुली समझना है। इक्वेशन ऑफ लोकस ऑफ, देख यहां से मुझे समझ आया locus of mid point of chord, तो समझ आ गया मिड पॉइंट ऑफ कॉर्ड की बात हो रही है, यानी कि इसी कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है। मिड पॉइंट का लोकस यानी मिड पॉइंट को एच के मान ले भाई। लोकस की सवालों में ये सब करते हो, तुम्हें पता है स्ट्रेट लाइन में पड़ा है। circle जो दिया है वो थोड़ा सा बेटा उसमें खेल किया हुआ है, तुम्हें दिख गया होगा, फोर मल्टीप्लाइड है, फोर मल्टीप्लाइड है, तो पहले तो उसको फोर से डिवाइड कर लीजिए। ऐसे लिख लिया circle को अच्छी तरह, ठीक है। Which subtend an angle 120 at centre, तो मतलब ये कॉर्ड जो है सेंटर पर, सेंटर पर बेटा 120 डिग्री सबटेंड कर रही है। क्वेश्चन ये है कि ये कॉर्ड चेंज हुए जा रही है भी, बट सेंटर पे एंगल हमेशा 120 है। हाँ बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये वाला, 96 का जेई का सवाल है, बट इस पर भी सिमिलर सवाल अभी बनाया जेई ने पिछले साल ही, दिखाऊंगा तुम्हें, होमवर्क में दूंगा, ध्यान से कर लो ये वाला। तो सेंटर तो क्या है, सेंटर है इसका three by two minus half, three by two minus half, ऐसे बेटा सेंटर आ गया। हाँ सभी लोग बेटा पढ़ने में दिमाग लगाएं थोड़ा सा, <clears throat> चैट वगैरह करने से कुछ नहीं हासिल होने वाला, कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ो तब जाके चीजें समझ आएंगी। तुम चाहते हो ऊपर ऊपर से हम बस पढ़ लें सर, है ना, और उसके बाद भी हमें सब समझ आ जाए और सवाल भी लग जाए और हमारा जेई भी क्लियर हो जाए, ऐसे नहीं होगा। कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए। जो बच्चे इस समय चैटिंग पे कर रहे हैं, सिर्फ चैटिंग करे जा रहे हैं बिना मत, मतलब की, उनका कुछ नहीं होने वाला, कड़वा सच है। बुरी लग गई ना बात, तो बस अब समझ ले। अगर पढ़, जो पढ़ने वाले हैं ना एक्चुअली, वो चुपचाप बैठ के पेन पेंसिल लेके दिमाग लगा रहे हैं जो मैं बोल रहा हूं उसमें, वो चैटिंग में नहीं लगे हुए हैं। वो सिर्फ चैट पे तब लिखते हैं जब मैं कोई क्वेश्चन पूछता हूं या उन्हें कोई डाउट आता है। तुम जो लगे पड़े हो, हाँ <laughs> ऐसे नहीं होगा बेटा। एक तो वैसे ही तू इतना लेट है, One Shot में लास्ट में आके तू पढ़ रहा है अब एक एक चैप्टर, और उसके बाद भी अब तुझे उसमें भी चैटिंग करनी है, कैसे काम चलेगा बता। अब तो सीरियस हो जा। ये देखो आशिकी चल रही है यहाँ, एक भाई हमारे वो I love you लिख रहे हैं किसी को। <laughs> कुछ नहीं होगा बेटा तेरा, ना तो पढ़ाई में ना वैसे। <laughs> तुझे क्या लग रहा है चैट में कोई लिखने से कुछ होने वाला है? चल आजा पढ़ लेते हैं थोड़ी देर, शायद पढ़ लेगा, पढ़ लिख के कुछ बन जाए तो फिर भी हो जाए कुछ तेरा। हाँ हाँ।
चलो बेटा वापस आएँगे, वापस आएँगे सवाल में। तो chord with a given mid point, और कॉर्ड ऐसी है जो सेंटर पे 120 कर रही है। तो अब एक तरीका तो है T equal to S one जबरदस्ती ले लेके घूमो और लंबा मेथड लगाओ, और शॉर्टकट मेथड मैंने तुम्हें आज बताया कि हमेशा इस बात का ध्यान रखो कि सेंटर से अगर मैं पी को ज्वाइन करूँगा तो ये लाइन परपेंडिकुलर होगी बेटा। बेस्ट मेथड है circle में जब भी chord with a given mid point दिख जाए ये लगाओ। <clears throat> हाँ। <laughs> एक कह रहा सर अब बस चैटिंग बंद सर, अब नहीं करूँगा। <laughs> चलो बेटा ध्यान देंगे। तो मैंने बोला था ये परपेंडिकुलर है, हाँ सर आपने बोला, बिल्कुल हमने सुना। और 120 की जगह आप सोन ये दोनों आधे आधे हो जाएँगे, 60 60 हो जाएँगे। कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल यार, बच्चा बच्चा जानता है दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट बन रहे हैं, इसलिए 60 60 हो गया। दूसरा, अब मुझे एक बात दिख गई, अगर यार एसी की लेंथ तो रेडियस है, रेडियस निकाला जाए root g square plus F square minus C करके, ये कट गया तो थ्री बाई टू आ गया, यानी ये रेडियस थ्री बाई टू आ रहा है सर इसका। और थोड़ा सा फिजिक्स का फंडा लगाऊँ, ये कॉस थीटा ले लूँ, three by two cos sixty, तो पीसी डिस्टेंस हो जाएगा three by two cos sixty, है ना भाई, इसका ऐसे प्रोजेक्शन ले लिया कॉस थीटा, तो थ्री बाई फोर हो गया कॉस थीटा हाफ, तो पीसी डिस्टेंस थ्री बाई फोर हो गया हमेशा। बस क्या है, अब तो सवाल ही सॉल्व हो गया ना बेटा, क्योंकि PC distance three by four, distance formula लगा दे, तो h minus three by two का whole square k plus one by two का होल स्क्वायर बराबर थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर। एच के में रिलेशन आ गया, एच के में रिलेशन आ गया और लोकस आ गया बेटा। एच के में रिलेशन ही तो लोकस होता है, बस इसको सिंप्लीफाई कर दे, ऑप्शन मैच कर ले। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हम्म। <clears throat> Sir how to solve this by mid point of chord, बहुत लंबा मेथड हो जाएगा वो, तुझे फिर वही करना पड़ेगा कि T equal to S one से लिख ले, और ये जो डिस्टेंस मैंने थ्री बाय फोर लिखा है उसको सेंटर का परपेंडिकुलर डिस्टेंस थ्री बाय फोर करता वहाँ से, समझ गया, लाइन की इक्वेशन लिख के distance of point from a line को थ्री बाय फोर करता, बहुत लंबा हो जाता। मैंने सीधे डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के कर दिया, इजीली एक लाइन में आंसर आ गया। ऑप्शन मैच हो गया भाई, क्या ऑप्शन मैच हो चुका है आपका, देख लीजिएगा।
कांस्टेंट टर्म देखनी है बस, ये तो सेम ही आएगा इतना। कांस्टेंट टर्म हो जाएगी nine by four plus one by four minus nine by sixteen, तो ten by four, forty by four minus nine by forty by forty minus nine, thirty one by sixteen, A option. ऐसे फट से ऑप्शन टिक कर दिया मैंने। <laughs> ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ेंगे। तो ये क्वेश्चन एक तुम देख लो अब अच्छी तरह। सेंट्रल एंगल 120 दिया था। अब देख जेई ने कैसे क्वेश्चन को, कैसे पुराने क्वेश्चन पे एक और नया क्वेश्चन फेंका है पिछले साल, नहीं इसी साल 2023। अब बोल रहा है कि भाई सेंट्रल एंगल थीटा वन है, ठीक है। हम्म, चलो करके देखें ये वाला सवाल। Locus of mid point of chords of the circle, एक circle है उसके जो मिड पॉइंट है, सेंटर दिया है फोर फाइव और रेडियस है इसका टू, ठीक है, और subtended angle of theta I at the centre of the circle, मतलब ये थीटा आई है टोटल एंगल, 120 नहीं दिया इस बार, इस बार कह रहा है थीटा आई ले लो, तो थीटा बाई टू ले लो, ये वाला थीटा बाई टू ले लो, तो फिर से ये two cos theta by two हो जाएगा, राइट। तो P C distance, P C distance इस बार two cos theta by two हो जाएगा, समझ गया भाई। पीसी डिस्टेंस क्या हो जाएगा, two cos theta by two हो जाएगा, ठीक है सर, ठीक है, समझ गए। और थीटा की तीन वैल्यू दी है, theta one, theta two and theta three. Circle का रेडियस आर आई है, तो देखिए यही तो रेडियस बन रहा है क्योंकि पीसी डिस्टेंस फिक्स्ड आ गया, पीसी डिस्टेंस फिक्स आ गया, जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में तुमने देखा रेडियस ही तो थ्री बाय फोर हो गया था इस लोकस का, तो इस वाले लोकस का जो रेडियस होगा आर आई वही पीसी होगा, क्योंकि इस फिक्स्ड पॉइंट से एक तरह से डिस्टेंस बराबर है, इस तरह से लोकस घूम रहा होगा। तो आर आई की value two cos theta I by two हो गई, समझा? ऐसे थीटा बाई टू क्यों लिया सर? बेटा क्योंकि complete angle central angle theta था ना, देख with subtend angle at the centre theta I, पूरा थीटा आई था, तो आधा तो जैसे 120 का आधा किया था पिछली बार, पिछली बार बेटा 120 का आधा 60 60 किया था, देखो इस बार उसने थीटा दे दिया तो थीटा का आधा कर दिया, सो आर वन की वैल्यू हो जाएगी थीटा वन डाल दे तो two cos pi by three का आधा pi by six, R two हो जाएगी two cos theta two by two, वो दिया नहीं है मुझे, थीटा टू निकालना है, और आर थ्री हो जाएगी two cos two pi by three का आधा, टू पाई बाई थ्री का आधा पाई बाई थ्री। ये हो गया रूट थ्री, ये तो पता नहीं, और ये हो गया वन। तो आर वन और आर थ्री आ गए, are to निकालना है तो इस रिलेशन से निकाल ले बेटा, ये ले, ये रिलेशन भी दिया है देख इस बार। तो three equal to four cos square theta two by two plus R three square हो गया वन, तो two equal to four cos square theta by two तो cos square theta by two आ गया हाफ, हो गया, हो गया भाई। तो कॉस थीटा बाय टू क्या हो गया, वन बाय रूट टू यानी पैंतालीस, तो थीटा बाय टू हो गया पैंतालीस, यानी थीटा हो गया नाइंटी, नाइंटी हो गया भाई, डी ऑप्शन हो गया। बेसिकली वही सवाल उसी को लेके बस जहां 120 देख रखा था पहले, अब तीन अलग-अलग वैल्यू दे दी और एक रिलेशन दे दिया और थीटा निकलवा लिया। ऐसे ऐसे करना है बेटा। तो काफी बच्चे पूछ रहे हैं सर टेंजेंट मेन, मेन से डिलीटेड है ना बेटा, देख ये सब चीजें पूछ सकता है जेई। शुरुआत में भी मैंने ये बात बोली थी <clears throat> कि जेई का कोई भरोसा नहीं है, स्ट्रेट लाइन के फंडे लग के पूछ रहा है वो। हाँ तो चलिए, तो कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि सर रेडियस कैसे आया ये। देख बेटा ये डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट है, पिछली बार भी तो लोकस का जो रेडियस आया था वो ध्यान से देख तो थ्री बाय फोर ही है, ये सेंटर बन गया एक तरह से, क्योंकि पीसी डिस्टेंस हमेशा फिक्स्ड आ गया ना, तो ये इस तरह से मूव कर रहा है पॉइंट कि भाई इसका सी से डिस्टेंस हमेशा थ्री बाय फोर है, तो ऐसा कुछ एक लोकस बन जाएगा। वैसा ही कुछ हो गया यहाँ कि जो ये आएगा वही रेडियस होता है पीसी, तो वही चीज मैं कह रहा हूँ, जो पीसी आएगा वही रेडियस बनेगा लोकस का। ये पॉइंट कुछ इस तरह से मूव करेगा, इसका सी से डिस्टेंस फिक्स्ड है, इस तरह से लोकस में मूव करेगा। ठीक है, तो बिल्कुल सेम क्वेश्चन नोट्स का आपको देखो, इसीलिए बोला जाता है बेटा नोट्स की चीजें थोड़ा सीरियसली लेनी है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं, पेयर ऑफ टेंजेंट्स पर आते हैं। अब जैसे तुमने मैंने देखा अलग-अलग फॉर्मूले बता रहा हूं मैं तुम्हें, T, T equal to S one chord. अब ऐसे ही कॉर्ड पेयर ऑफ टेंजेंट्स का होता है, सॉरी पेयर ऑफ टेंजेंट की भाई अगर एक्स वन वाई वन ये एक्सटीरियर पॉइंट है और तुम्हें पी ए पी बी की कंबाइंड इक्वेशन लिखनी है, कंबाइंड मतलब पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, तो, तो जो पी ए और पी बी की पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन आती है वो एस एस वन बराबर टी स्क्वायर से आती है। अगेन ये सब फॉर्मूले बेटा सबके लिए वैलिड हैं, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला, circle सब में यही बनेंगे। पेयर ऑफ टेंजेंट मतलब पी ए और पी बी की कंबाइंड इक्वेशन लिखनी है तो एस इंटू एस वन बराबर टी स्क्वायर। एस क्या है, वही circle की इक्वेशन, पैराबोला में पैराबोला की बन जाएगी, इलिप्स में इलिप्स की बन जाएगी, ऐसे। और एस वन क्या है, पावर ऑफ द पॉइंट तुम्हें पता है, और टी वही वाला अपना घिसा पिटा expression, X X one plus Y Y one plus G X plus X one F Y plus Y one plus C. तो ये अगर मैं एस को एस वन से मल्टीप्लाई करके टी स्क्वायर के बराबर रख दूं तो पेयर ऑफ टेंजेंट्स मिल जाती है। सर एग्जाम्पल, चल एग्जाम्पल भी दे देता हूं। मान ले एक circle ले लिया।
कुछ भी लिख दिया मैंने प्यारा सा, ऐसा कुछ, ठीक है भाई। और मैंने बोला कि ओरिजिन से दो टेंजेंट बनाता हूँ, ओरिजिन ले लेता हूँ, इजी पॉइंट है ना इसलिए, बाकी कोई भी एक्सटीरियर पॉइंट ले सकते हो। मैंने ओरिजिन ले लिया। OA और OB की ये जो लाइंस हैं इसकी पेयर ऑफ लाइंस बनानी है, L1 L2 की इक्वेशन, L1 L2 की बेटा इक्वेशन बनानी है। तो उसमें क्या क्या तीन चीजों का इस्तेमाल होता है। S, ये तो S तो है ही, S1, S1 होता है सर ओरिजिन जो है इसकी पावर, x1 y1 देख क्या था, ध्यान से देख, एक्सटीरियर पॉइंट था राइट, इसकी पावर का इस्तेमाल होगा। तो 0 0 से टेंजेंट खींचनी है तो 0 0 की पावर देखो 1 आ रही है, 1 आ रही है सर। और t क्या होता है, x x1 plus y y1 minus two x plus x one by two plus three y plus y one by two और plus c as it is. T का एक्सप्रेशन तो ऐसे ही मिलता है, और x one y one की जगह इसमें क्या रखना है, 0 0 रखना है बेटा, बस एक्स वन वाई वन क्या है, 0 0। तो ये गया, ये गया, और ये तो वैसे ही गया, माइनस एक्स ये गया तो plus three y by two plus one, ये बन गया टी। हम्म, तो t equal to S S S S S S one बराबर टी स्क्वायर से तुम्हें इक्वेशन मिल जाएगी। एस मतलब circle की ले लो, एस वन मतलब बेटा 1 आया एस वन तो, और टी स्क्वायर मतलब इसका होल स्क्वायर कर दो, तो तुम देख सकते हो एक 2 डिग्री सी इक्वेशन बनेगी, कुछ एक 2 डिग्री इक्वेशन बनेगी। वो क्या बनेगी, इन दोनों लाइंस की pair of straight line. Pair of straight line पढ़ा होगा तुमने, अब फिर वही बात है, देखो तुम कहोगे सर समझ नहीं आया, तो भाई पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन पढ़ना पड़ेगा पहले, होता क्या है वो, तूने वो नहीं पढ़ रखा तुझे नहीं समझ आएगा ये टॉपिक, पढ़ रखा है तो आ जाएगा। ठीक है भाई, ऐसे तो कुछ नहीं करना, बस टेंजेंट का एक्सप्रेशन लेना है, एस वन लेनी है और एस लेना है, और एक्स वन वाई वन ये पॉइंट ले लेना है, जो भी एक्सटीरियर पॉइंट दिया इसमें डाल देना है, इस फॉर्मूले में चिपका देना है, S S one equal to T square से combined equation of pair of tangents मिल जाती है। चलो, तो वैसे बहुत ज्यादा काम की चीज नहीं है, बट स्टिल बता दिए मैंने। अब आ जाते हैं बेटा हम दो circles का केस। अब थोड़ी सी सिचुएशन इंटरेस्टिंग होने वाली है। देखो अगर तुम नोटिस करो हमने circles में क्या किया, पहले एक circle देखा बस, circle की इक्वेशन, circle का intercept, x intercept, y intercept, circle x axis को टच कर रहा है नहीं कर रहा। फिर हमने एक circle और पॉइंट देखा, पावर ऑफ पॉइंट, अंदर है पॉइंट, बाहर है, कहां पे है। फिर हमने circle और लाइन देखी, मतलब टेंजेंट देखी। फिर हमने circle और टेंजेंट देखी, लाइन का केस देखा कि लाइन circle के अंदर है बाहर है। जल्दी से एक बार दिखा देता हूं।
ये देखा हमने line and line and circle देखा कि circle किस तरह से प्लेस्ड है। फिर हमने इसकी टेंजेंट्स देखी, टेंजेंट्स की फॉर्म्स देखी, राइट। उसके बाद हमने कॉर्ड्स देखी, कॉर्ड्स देखी, डायरेक्टर circle वगैरह भी बीच में किया। कॉर्ड्स में सबसे पहले करा कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, उससे रिलेटेड बहुत सारी बातें करी। फिर हमने किया chord with a given mid point. तो अब एक circle और एक लाइन के बारे में हमने सारी बातें कर ली हैं। अब हम आ रहे हैं बेटा एक दो circles के ऊपर, ये दो circle ले लेंगे, फिर इनकी कॉमन टेंजेंट, कॉमन कॉर्ड, इन सब की बातें करेंगे। ध्यान से देखिए, <clears throat> ध्यान से देखेंगे भाई, दो circles की बातें। अब सबसे पहले तो देखो दो circles का हम पढ़ने वाले हैं नेचर। नेचर मतलब होता है कि अब दो circle हैं कैसे, क्योंकि देख ये कोई छोटी क्लास की ज्योमेट्री तो है नहीं कि जो फिगर बना के दे दें circle ऐसे हैं वैसे हैं। तुम्हें खुद इक्वेशंस की मदद से पता लगाना पड़ेगा कि circle किस तरह से प्लेस्ड है, क्या वो ऐसे इंटरसेक्ट कर रहे हैं या एक्सटर्नली टच कर रहे हैं या थोड़ा सा और दूर दूर हैं बेटा, ऐसे हैं, ठीक है। सो इनकी कंडीशंस पढ़ेंगे अब हम नेचर ऑफ circle में कि circle किस तरह से प्लेस्ड हैं, कैसे मिले, किस तरह से इंटरैक्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो अगर केस वन क्या है, circles are apart from each other, मतलब ऐसा कुछ दूर दूर हैं, circles कैसे हैं, दूर दूर हैं। तो इसकी कंडीशन क्या है, देख कंडीशन कैसे नापेंगे सर, हमें दो ही चीजें पता होंगी, एक तो इसका सेंटर, तीन चीजें इधर, चार चीजें इधर, एक इसका सेंटर, एक इसका रेडियस पता होगा, एक इसका रेडियस, क्योंकि दो इक्वेशंस दी होंगी हमें circles की, तो ये चार चीजें हम निकाल लेंगे। तो क्लियरली अगर circles अपार्ट हैं तो जो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स है, ये देखिए जो डिस्टेंस आएगा, अगर वो रेडियस के सम से बड़ा आ गया तो इसका मतलब अपार्ट होंगे। समझ गए कंडीशन क्या बन गई? तो condition for two circles to be placed like this, दूर दूर, क्या बन जाएगी कि distance between centres greater than R one plus R two. समझ गए ना, कॉमन सेंस। देखो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ज्यादा है, ये आर वन है ये are to है, तो clearly distance between centre sum of radius से बड़ा दिख रहा है। वेयर एज एक्सटर्नली टचिंग के लिए, अब एक्सटर्नली टचिंग अगर circle हो गए, दूर दूर थे अभी, अब कह रहे हैं नहीं भाई ऐसे एक्सटर्नली टचिंग हो जाए तो कंडीशन समझ गए, एग्जैक्टली जो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स है वो R one plus R two के बराबर हो जाएगा। डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स जो है R one plus R two के बराबर हो जाएगा। हाँ, और इसी तरह से अब थर्ड केस देख लेते हैं। दोनों circles इंटरसेक्टिंग है, मतलब अब थोड़े और पास आ गए, अभी तक तो यहां थे एक्सटर्नली टचिंग थे, अब उसने कहा भाई थोड़ा सा ओवरलैप कर ले, ऐसा, इस तरह से इंटरसेक्टिंग circles बन गए। तो इनकी कंडीशन क्या है, इनकी कंडीशन है जो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स है वो less than R one plus R two हो जाए। और एक इस चीज से बड़ा भी है, वो क्यों है अभी थोड़ी देर में समझाऊँगा कि डिफरेंस ऑफ रेडियस से बड़ा, ये कम क्यों है तो समझ गए, क्योंकि वही वाली चीज रेडियस के सम से तो कम ही होगा डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स, क्योंकि यहाँ पे बराबर था वो, तो और पास आ गए तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स थोड़ा सा कम हो जाएगा R one plus R two के। इससे क्यों बड़ा होगा ये समझ लेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। R one minus R two से बड़ा क्यों है अभी लास्ट केस में समझ जाओगे। अगला case, circles are internally touching. ये देख ऐसे दो circles हो जाएँ, circles जो हैं इस तरह से प्लेस हो जाएँ इंटरनली टचिंग। अब इसकी कंडीशन सोच पा रहे हो, ये है सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस C one C two, और ये आर वन टोटल है और ये are to है, तो clearly C one C two R one minus R two के बराबर हो जाएगा। R one minus R two, क्योंकि ये आर वन है इतना are to, तो distance between centre difference of radius. और मॉड क्यों लगाया है पता नहीं सर कौन सा बड़ा है, are to भी तो बड़ा हो सकता है, इसलिए हमने मॉड लगा दिया, पता नहीं आर वन वाला बड़ा है are to, but जो भी है डिफरेंस के मॉड के बराबर आएगा डिस्टेंस बिटवीन सेंटर। और लास्ट वाला, when one circle completely lies inside the other। अब इसको देखना जरा ध्यान से, मान लीजिए एक circle ये है और एक इस तरह से है, एक के अंदर दूसरा समाया हुआ है। कॉन्सेंट्रिक इसी का स्पेशल केस हो जाएगा, so don't worry about concentric, इसी का स्पेशल केस है। मैंने इसी का एक थोड़ा सा कोने वाला केस उठा लिया कि one lying inside the other. अब जरा इसकी कंडीशन ध्यान से देखेंगे, डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स, देखो ये सी वन सी टू है, सी वन सी टू और ये है मान लो आर वन, आर वन ये है, ठीक है, ये है are to और ये एक्स। चलो कोई नई फिगर बना देता हूं, थोड़ा सा तुम्हें अच्छी तरह से दिख जाएगा। इधर देखो, समझा रहा हूं ये वाला कि भाई अगर मेरे पास एक circle है बड़ा सा, इसी के अंदर एक दूसरा समाया हुआ है ऐसे कुछ करके, तो मैं बस कंडीशन चेक करना चाह रहा हूं। सी वन सी टू ये हो गया, ये are to हो गया, ये कोई डिस्टेंस एक्स मान लेता हूं, ठीक है। तो कैन आई से कि ये वाला जो होगा वो कंप्लीट रेडियस होगा, तो आर वन की value C one C two plus R two plus X हो जाएगी। समझ गए भाई, C one C two plus R two plus X बराबर आर वन हो जाएगा, यानी C one C two plus X बराबर R one minus R two हो गया। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं क्योंकि सी वन सी टू में कुछ एक्स जुड़कर इसके बराबर आ रहा है, तो सी वन सी टू कम हो जाएगा R one minus R two से। समझ गए, क्योंकि C one C two plus something X, कुछ एक्स ये वैल्यू मिला के जोड़ के इसके बराबर हो रहा है, तो ऑब्वियसली सी वन सी टू अपने आप तो इससे कम ही होगा, R one minus R two से कुछ कम हो जाएगा। तो ये कंडीशन हो गई केस नंबर फाइव की कि C one C two less than R one minus R two हो गया, तो circle one inside the other बन जाएगा।
ठीक है, ऐसे। अब देखो एक और बढ़िया बात, अब तुम समझ गए कि सर इसमें ये वाली कंडीशन क्यों थी फिर, क्योंकि आप ये चाह रहे हो कि ये circle इसके पास आता जाए, बट इतना भी पास ना आ जाए कि अंदर ही घुस जाए यहाँ, तो उसको अवॉइड करने के लिए, मतलब लास्ट केस को अवॉइड करने के लिए, लास्ट केस की कंडीशन क्या है कि ये कम हो जाए, इसको अवॉइड करने के लिए ये बड़ा कर दिया मैंने C one C two greater than difference of radius कर दिया, ताकि पास आते गए इंटरसेक्टिंग हुए, वो पता चला इतने हो गए इंटरसेक्टिंग कि भैया हाँ ऐसे ही एक के अंदर एक चले गया तो गड़बड़ हो जाएगी ना, फिर तो दो जगह इंटरसेक्ट नहीं करेगा। So to avoid last case हमने ये वाली साइड भी लगा दी कि डिस्टेंस बिटवीन सेंटर बड़ा हो जाए, क्योंकि इसमें कम होता है। I hope ये बात क्लियर हो गई है। I hope ये बात क्लियर हो गई है कि कैसे दो केसेस, पाँच केसेस बन गए नेचर ऑफ circle के। पहला दोबारा रिपीट कर रहा हूं, दूर दूर तो सेंटर्स के बीच का distance R one plus R two से बड़ा, ये तो बहुत ऑब्वियस है। ये भी बहुत ऑब्वियस है कि distance between centres exactly R one plus R two के बराबर। थर्ड वाला भी मैंने समझा दिया आपको कि इससे कम और इससे ज्यादा होगा डिस्टेंस बिटवीन सेंटर, इसमें distance between centre exactly difference के बराबर, और इसमें distance between centre less than R one minus R two. Logic जाने की वैसे जरूरत नहीं थी, बट मैंने बता दिया है, आप इसको लर्न कर लीजिए। अब इसका काम क्या है सर, क्वेश्चन कैसा बनेगा? तो देख भाई, क्वेश्चन जो बनेगा ना वो बनता है इस पे कॉमन टेंजेंट का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है सवाल इसका तुम्हारे पेपर में तुम्हें दिख सकता है इस बार JEE Main में, कॉमन टेंजेंट्स। तो इस सवाल को समझने के लिए पहले तो कॉमन टेंजेंट का मतलब समझो, ऐसी टेंजेंट जो दोनों को टेंजेंट हो, जो दोनों को टच कर जाए, ठीक है। तो circle की जो कॉमन टेंजेंट होती है दो प्रकार की होती है, एक होती है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट और एक होती है ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। शॉर्ट में इसको हम बोलते हैं डीसीटी, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट को बोलते हैं डीसीटी, ट्रांसवर्स को बोलते हैं टीसीटी। अब दोनों में फर्क क्या होता है देख अभी बताता हूं। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट और ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट में फर्क क्या होता है। हम्म, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कौन सी होती है, देखो फिगर से समझते हैं पहले। Let's come to case number one. Case number one में अगर आप ध्यान से देखो, एक कॉमन टेंजेंट तो ये है, कॉमन टेंजेंट मतलब एक ऐसी लाइन जो दोनों को टच कर जाए, ये कर रही है, ये भी कर रही है, ये वाली है डायरेक्ट, ये दोनों कौन सी हैं, डायरेक्ट हैं। अच्छा, ट्रांसवर्स कौन सी है वो भी दिखा देता हूं। ट्रांसवर्स वाली बेटा ये वाली लाइन है जो इस तरह से टच करेंगी, ये भी तो दोनों की कॉमन टेंजेंट है, मतलब अभी डेफिनेशन बता दूंगा बड़ी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और इधर से भी एक ऐसे आ रही होगी, समथिंग लाइक दिस. तो ये जो पीली वाली दोनों लाइंस हैं ये है ट्रांसवर्स, और ये जो डॉटेड वाली कॉमन टेंजेंट है ये है डायरेक्ट। अब इसमें फर्क क्या है, देख बहुत सिंपल सा फर्क है। अगर डायरेक्ट को देखो, ध्यान से सुनना, डायरेक्ट के लिए सेंटर सेम साइड पर है। देखो इस डायरेक्ट के लिए दोनों सेंटर नीचे हैं, इस डायरेक्ट के लिए दोनों सेंटर ऊपर है। सेंटर्स अगर सेम साइड पर लाई कर रहे हैं किसी कॉमन टेंजेंट में तो वो डीसीटी है। बट ट्रांसवर्स के लिए अगर तुम इस लाइन को ध्यान से देखो, एक सेंटर ऊपर है, एक सेंटर नीचे है, ऐसी कॉमन टेंजेंट को ट्रांसवर्स कहते हैं। इसको भी देख लो, एक इसके इस लाइन के ऊपर है और एक लाइन के नीचे है सेंटर। तो if centres are lying on same side, ऐसी कॉमन टेंजेंट को डीसीटी बोलते हैं, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। लिख लो यहां डेफिनेशन में, centres lie on same side, centres lie on same side of common tangent. इधर centres lie on opposite side, अलग अलग साइड पे अगर सेंटर्स लाई करेंगे तो वो टीसीटी कहलाएगी, सेम साइड पे लाई करेंगे तो डीसीटी कहलाएगी। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का एक और नाम होता है एक्सटर्नल कॉमन टेंजेंट, इसका नाम एक और होता है इंटरनल कॉमन टेंजेंट। डीसीटी को हम एक्सटर्नल भी बोलते हैं और टीसीटी को इंटरनल भी बोलते हैं, नाम है बस ऐसे क्या। हाँ <clears throat> चलो अब जरा गिनते हैं नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट। तो फर्स्ट केस में हमने गिन लिया नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट्स चार होंगे, टू डीसीटी टू टीसीटी, है ना भाई, कि अगर circle दूर दूर होंगे तो दो तो डायरेक्ट हैं ये देखो, और दो ट्रांसफर्स हैं, समझ गए। अगले में देखते हैं, अगले में बेटा डायरेक्ट तो फिर से देखो डॉटेड में डायरेक्ट बना रहा हूं, ये वाली और ये वाली तो डायरेक्ट हो गई, दो तो डायरेक्ट हो गई सर, और ट्रांसवर्स इस बार एक ही है, ये वाली पीली वाली, ध्यान से देख लो भाई फिगर में। हम्म ठीक है भाई, अगर ध्यान से देखें तो इसमें क्या है, दो डायरेक्ट हैं, दो डीसीटी और वन टीसीटी है, तो मतलब टोटल कॉमन टेंजेंट इसकी तीन है, इसकी चार थी, राइट। दो डायरेक्ट दो ट्रांसफर, दो डायरेक्ट एक ट्रांसफर, एक एक करके कम होती जा रही है, ऐसे याद किया हुआ है मैंने भी कि चार हैं, तीन है, अगले में दो आएंगी देखना। तो अगला केस क्या था, इसमें सिर्फ दो डायरेक्ट आएंगी, देखो एक ये और एक ये, कोई टीसीटी नहीं है इसकी, तो टू डीसीटी है बस इसमें। जब circle दोनों दो जगह इंटरसेक्ट करते हैं तो सिर्फ दो डीसीटी आती है, कोई टीसीटी नहीं होता, समझ गए। और इस वाले में अब दो के बाद जाहिर सी बात है एक ही आएगा और एक ये वाली लाइन आएगी, एक लाइन कॉमन टेंजेंट है जो दोनों को टच कर रही है इस पॉइंट पर, और ये कैसी है, डी या टी, जल्दी बताओ, डायरेक्ट है या ट्रांसवर्स है अब ये वाली?
कोई डेफिनेशन, सेंटर देख कहां लाई कर रहे हैं, इस लाइन के ऊपर एक ही साइड लाई कर रहे हैं, यानी कि ये कैसी कॉमन टेंजेंट हो गई, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हो गई। तो इस बार एक है डीसीटी है, इस बार एक डीसीटी, <clears throat> एक है डीसीटी। और इसके अंदर जो अगला केस है बेटा, इसमें कोई कॉमन टेंजेंट नहीं है, जीरो कॉमन टेंजेंट। ठीक है भाई साहब, क्योंकि कोई लाइन ऐसी है ही नहीं जो दोनों को टच कर जाए, क्योंकि circle ही एक अंदर घुस गया। तो एक एक करके तुमने देखा पांचों केसेस में एक एक करके कम होते गए। सबसे पहले चार, तीन, दो, एक और जीरो। तो पांच नेचर ऑफ circles पॉसिबल हैं और इनमें नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट गिनना सीख गए अब से हम कि कितने नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट्स आएंगे। समझ गए भाई, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट्स कितने आएंगे, ऐसे आएंगे बेटा। चलिए तो अब इस पे सवाल कैसा बनेगा, सवाल दिखा देता हूं एक जेई का तुम्हें। ठीक है, इधर देखो एक क्वेश्चन करते हैं हम। तो सबसे पहले दो circle जब भी दे दें, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट पूछ ली, सीधे सीधे मतलब पूछ लेते हैं ऐसे बहुत बार, एक बार नहीं दस बार पूछ चुके हैं जेई में कम से कम ये इस तरह का क्वेश्चन। कोई दो circle दे देंगे तो सबसे पहले तुम्हें कुछ नहीं करना, इनका नेचर पता लगाना है, पांचों में से कहां फिट हो रहे हैं। नेचर कैसे पता लगता है, सेंटर निकालो भाई। सेंटर वन है nine comma fifteen by two, देख सही है ना सेंटर वन, हाँ सर। सेंटर टू है थ्री कॉमा थ्री, ठीक है सर। और आर वन निकालिए पहले, आर वन निकाल लेते हैं, root g square plus f square minus one thirty one, ठीक है सर। Are to निकाल लो यहां पे, root g square plus f square minus of minus seven plus seven, अट्ठारह और सात का रूट फाइव हो गया भाई, are to तो फाइव निकल कर आ गया। हम्म, आर वन निकालते हैं देखो यहां से, तो आर वन होल स्क्वायर हो जाएगा eighty one plus two twenty five by four minus one thirty one. R one square क्यों, फिर आर वन होगा। चलो जल्दी से निकालो, कैलकुलेशन करो। 81 और 131 माइनस करते हैं, 130 में से 80 गया, 50 बच गया, 50 बच गया सर, बहुत बढ़िया। 50 इंटू चार दो सौ, दो सौ पच्चीस में से 200 गया, पच्चीस बाय चार यानी फाइव बाई टू हो गया बेटा। आर वन की वैल्यू फाइव बाई टू आ गई है। बस तुझे क्या करना है, तीन चीजें निकालनी है, आर वन, are to और डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स, क्योंकि नेचर पता करने के लिए यही तीन चीजें चाहिए होती हैं। शाबाश। अब सी वन सी टू का पता लगाओ भाई, नाइन माइनस थ्री सिक्स का square plus fifteen by two minus three का स्क्वायर, तो सिक्स का स्क्वायर पंद्रह माइनस छः नौ बाई टू का स्क्वायर। थोड़ी सी कॉमन वॉमन खेलते हैं, तीन कॉमन आ रहा है भाई बाहर, तो two square plus three square by two square ऐसा, तो three root four plus nine by four, सोलह और नौ पच्चीस, थ्री रूट पच्चीस बाई फोर यानी three into five by two, पंद्रह बटे दो, तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स आ रहा है फिफ्टीन अपॉन टू। आया ना मजा? सी वन सी टू की वैल्यू आई fifteen upon two. R one plus R two देखो ये भी वही आ रहा है। अगर तुम R one plus R two देखो, आर वन था तुम्हारा five by two, R two था फाइव, तो ये भी फिफ्टीन अपॉन टू है। यानी कौन सा नेचर बन गया, सोच कौन सा बन गया कि R one plus R two बराबर आ गया डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स के, R one plus R two बराबर आ गया डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स के, मतलब ये वाला कुछ बन गया बेटा सी वन सी टू बराबर R one plus R two, मतलब एक्सटर्नली टचिंग circle हो गए, तीन कॉमन टेंजेंट हो गई, बस सवाल खत्म। तीन common tangents, answer A option. तो कुछ भी नहीं है इन सब क्वेश्चन में, सीधे सेंटर रेडियस निकालना है बस, और कुछ नहीं है। एक्सटर्नली टचिंग, गुड, बिल्कुल बढ़िया। ऐसे सीधे सीधे सवाल बन जाते हैं बेटा, इट्स वेरी वेरी स्कोरिंग। जो बच्चे सोच रहे हैं ना कि भाई अभी तक पढ़ने का क्या फायदा हुआ, तो यही होता है जब आप जेई की तैयारी करते हो, शुरुआत करते हो, बहुत टफ लगता है, बहुत टफ, बस उसको खत्म करो, धीरे धीरे करते जाओगे चीजें बड़ी आसान निकल के आएँगी आगे। बस खत्म ही तो नहीं कर पाते लोग, शुरू तो कर देते हैं। चलिए अगले पर आएँगे, नेचर ऑफ circle पे। अब ऐसे बहुत सवाल हैं, मतलब एक नहीं बहुत हैं ऐसे, अब मैं सारे नहीं दे रहा तुम्हें, बहुत तुम्हें PYQ या डीपीपी में डाल देंगे, वहां देख लेना जहां तुम्हें करना हो, सेम तरीके से बाकी नेचर भी बन जाएँगे। चलो अब हमने क्या सीख लिया अभी, दो circle कैसे कैसे प्लेस हो सकते हैं, nature of two circles, right. अब हम करेंगे दो circle की कॉमन टेंजेंट बेटा कैसी कैसी दिख सकती हैं, कॉमन टेंजेंट कैसी कैसी, नंबर तो गिन लिया हमने, अब उनकी लेंथ निकालेंगे, फिर हम इक्वेशन निकालेंगे, ठीक है, ध्यान से समझना। लेंथ ऑफ डीसीटी और टीसीटी, अगला टॉपिक हम क्या पढ़ रहे हैं, डीसीटी और टीसीटी की लेंथ, फिर इक्वेशन देखेंगे, सारा कुछ करेंगे एक एक करके कॉमन टेंजेंट की। तो मान लीजिए दो circle हैं, सर दूर दूर होंगे क्या जरूरी है? नहीं, जैसे मर्जी हो। लेंथ ऑफ डीसीटी मतलब इतनी लाइन की लेंथ हम निकालना चाहते हैं ए बी, ठीक है भाई। तो जो लेंथ ऑफ डीसीटी है कैपिटल एल से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, कैपिटल एल का जो फॉर्मूला है वो ये है, एक लाइन का प्रूफ है, बता दे रहा हूं, ठीक है। डी क्या है? वही डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स है। D, D is nothing but C one C two, वही बात है। R one R two radius है। सिमिलरली टीसीटी की लेंथ जरूरी नहीं है भाई, फिर से बोल रहा हूं, दूर दूर प्लेस्ड हो, हो सकता है वो टच कर जाए इंटरनली, जैसे भी हो, प्रूफ में मैं कहीं यूज नहीं करूंगा। तो टीसीटी की जो लेंथ है वो ये है स्मॉल एल, इसका जो फॉर्मूला है बेटा वो ये है, बस फर्क क्या है यहां R two minus R one था, यहां प्लस है, बस दैट्स इट, और कोई फर्क नहीं है दोनों फॉर्मूलाज में। हम्म, प्रूफ करके दिखा दूं, एक कर देता हूं कोई सा भी प्रूफ, ठीक है, छोटा सा प्रूफ है। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, सेंटर्स को ज्वाइन किया, इनको ज्वाइन कर लिया, ये रेडियस है, ये भी ज्वाइन कर लिया भाई, ये 90 है, ये भी 90 है, इसको CD बोल देता हूं। अब इसमें जो प्रूफ के लिए ट्रिक यूज होती है वो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए प्रूफ बता रहा हूं। तुम्हें क्या करना है, इसके सेंटर से इसके रेडियस पे जरा परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो। समझे क्या किया, इसके सेंटर से इसके रेडियस पर ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। हम्म, इसके सेंटर से इसके रेडियस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया। और अब अगर तुम देखो ये जो एम पे मिल रहा है मान लो, तो क्या मैं बोल सकता हूं, देखो ओरली कर देता हूं, क्या ये फिगर एक रेक्टेंगल है? ए बी डी एम एक रेक्टेंगल है, हाँ, एक एंगल 90, दूसरा 90, तीसरा 90, तो चौथा भी 90 है, चारों एंगल 90 रेक्टेंगल है, यानी ये एल है तो ये भी एल है। अगर ये आर टू है तो ये भी आर टू है, तो सी एम जो हो जाएगी बेटा R one minus R two हो जाएगी, क्योंकि ये पूरी आर वन थी, आर टू गया तो सी एम हो गया R one minus R two. और सी डी तो तुमने डी माना ही हुआ है, सी डी तो तुमने डी माना ही हुआ है, और डी एम तुमने बोल दिया बाय रेक्टेंगल प्रॉपर्टी, वो भी एल हो गई। पाइथागोरस लगा दे ट्राइंगल सी डी एम में, खत्म। In triangle C D M applying Pythagoras theorem, तो डी स्क्वायर बराबर L square plus R one minus R two square, यहां से एल स्क्वायर की value D square minus R one minus R two whole square बन जाएगी। हाँ क्लियर है? ऐसे इस तरह से बेटा बन जाएगी। डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स को मैंने डी लिया हुआ है, और बिल्कुल ऐसे ही अब स्मॉल एल यानी कि टीसीटी की लेंथ भी डिराइव हो जाएगी। अब तुम्हें करना हो कर लेना, ऐसा कुछ खास नहीं है। फिर से यही वाले ट्राइंगल बनाएंगे पहले, ठीक है भाई, और फिर से पहले वाला फंडा यूज करेंगे कि एक के सेंटर से दूसरे के रेडियस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप थोड़ा एक्सटेंड करके मिलेगा वो। पहले तो परपेंडिकुलर अंदर ही मिल गया था, इस बार ये परपेंडिकुलर बाहर जाके मिलेगा बेटा।
समझ गए? कर लेना आप बिल्कुल ऐसे ही पाइथागोरस से, मन हो तो कर लेना, नहीं तो छोड़ दीजिए, बस यहाँ प्लस आ जाएगा। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे क्वेश्चन बन सकता है भाई, लेंथ ऑफ डीसीटी बताओ, टीसीटी बताओ। और दूसरी चीज क्या बन सकती है, नोटिस करो कैपिटल एल हमेशा बड़ा आएगा स्मॉल एल से, मतलब लेंथ ऑफ डीसीटी हमेशा बड़ी आएगी लेंथ ऑफ टीसीटी से, हमेशा ये वाली बड़ी होगी इससे। दिख पा रहा है तुझे? ये देख डी स्क्वायर में से जो माइनस हो रहा है ये ज्यादा चीज माइनस हो जा रही है, क्योंकि यहाँ R one plus R two है, यहाँ R one minus R two है, तो कम चीज सब्ट्रैक्ट हो रही है। देखिए एल डी में से छोटी चीज सब्ट्रैक्ट हो रही है, छोटी सब्ट्रैक्ट हो रही है मतलब ये बड़ा रहेगा, डी स्क्वायर में से बड़ी चीज सब्ट्रैक्ट हो रही है छोटा हो जाएगा, ऐसे। ठीक है भाई। हम्म, तो ये हो गया length of DCT and TCT का फॉर्मूला। बाकी सवाल कैसा बनेगा सर? बिल्कुल सेम सवाल जे-, जैसे दे दिया, sum of, find the sum of length of all common tangents. तो पहले का सेंटर निकालेंगे सी वन, वही C one R one C two R two करना है अपने को, माइनस सेवन टू, सी टू हो गया सेवन माइनस टू, तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स हो गया सात प्लस सात चौदह का square, two plus two four का स्क्वायर, है ना भाई। हाँ, तो डी स्क्वायर की वैल्यू आ गई fourteen square plus four square, अभी सिंप्लीफाई कर लेंगे। डी स्क्वायर आ गया डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स। अब आर वन और are to और निकाल लो। आर वन है root seven square plus four minus अट्ठाईस, कितना हो गया भाई साहब? हम्म, कितना हो गया? फोर्टी नाइन माइनस चौबीस, पच्चीस, पांच हो गया सर ये तो। Are to निकाल लो ऐसे ही, root seven square plus two square plus अट्ठाईस, तो फोर्टी नाइन प्लस थर्टी टू हो गया, एट्टी वन मतलब नौ हो गया। आर वन are to बड़े प्यारे आ गए भाई। तो पहले तो ये समझो, क्योंकि सम ऑफ लेंथ्स निकालनी है तो तुम्हें पहले समझना है कितनी कॉमन टेंजेंट्स है, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट तो गिन लो। सो क्लियरली आप देख सकते हो, क्या देख सकते हो, distance between cent R one plus R two जो आ रहा है चौदह आ रहा है, हाँ सर चौदह आ रहा है, नौ और पांच, और ये तो चौदह से बड़ा ही है डी, तो क्लियरली डी ग्रेटर देन चौदह है, यानी D greater than R one plus R two हो गया। तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स बड़ा है R one plus R two से, तो यानी कि कैसे circle है भाई, दूर दूर प्लेस्ड है, यानी दो तो डीसीटी होंगी और दो तुम्हारी टीसीटी होंगी। दोनों डीसीटी की लेंथ आपस में बराबर होती है भाई, ये और ये बराबर ही हैं। तो लेंथ ऑफ डीसीटी का फॉर्मूला लगाते हैं, एल स्क्वायर बराबर D square minus R one minus R two whole square, ऐसा कुछ होता है। हम्म, तो डी स्क्वायर की वैल्यू देखिए थी 14 square plus 4 square, R one minus R two कितना हो जाएगा, नौ माइनस पांच चार का स्क्वायर हो जाएगा ये। ये कट कटा के बहुत प्यार से कैपिटल एल तो 14 आ गया। कैपिटल एल मतलब ये जो डीसीटी की लेंथ है ये 14, तो ये भी 14। अब आ जा बेटा टीसीटी पर, टीसीटी भी आपस में बराबर होंगी और उनकी लेंथ के लिए फॉर्मूला लगा देता हूं। टीसीटी का होता है D square minus R one plus R two whole square, 14 square plus 4 square, R one plus R two है नौ पांच चौदह। ये देख कितनी प्यारी कैलकुलेशंस। तो यानी एल की वैल्यू आ गई 4, स्मॉल एल आ गया 4, आया ना मजा। तो यानी टीसीटी की जो दोनों लेंथ्स होंगी वो 4 और 4 होंगी। अब जरा चा-, सबका सम निकाल ले कितना हो गया, सबका सम निकाल लो। टोटल सम ऑफ लेंथ पूछा है ना, sum of length of all common tangent. तो 14 दो बार आएगा, 4 दो बार आएगा, तो कितना हो गया भाई, 36 हो गया। 14 प्लस 4 दो बार आ गया, two into eighteen, thirty six answer हो गया। 18 मत बोल देना, 36 हो गया आंसर, राइट। क्यों? क्योंकि दो बार आएंगी दोनों चीजें। बढ़िया क्वेश्चन देख, इसमें क्या है, नेचर भी मिक्स हो गया, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट भी गिननी पड़ी और लेंथ का भी क्वेश्चन बन गया। ऐसे हो जाएगा बेटा, इस तरह से हो जाएगा, समझ गए? हम्म, so sum of common tangent, sum of lengths of all common tangent इस तरह से निकल जाएगा। तो बहुत प्यारा फॉर्मूला है ऑब्जेक्टिव के लिए, खट से आप लगा सकते हो, जिसमें मर्जी लगाओ, जरूरी नहीं है। मैं बार बार बोल रहा हूं कि भाई मैंने डिराइव करते वक्त फिगर जरूर बना ली थी, दूर दूर हैं, बट कहीं यूज नहीं किया है, वो दूर हैं, तो हर केस के लिए वैलिड है, चाहे एक्सटर्नली टच हो जाए तब भी तुम ये फॉर्मूला लगा सकते हो। टीसीटी की तो जीरो ही आ जाएगी उसमें, क्योंकि टीसीटी बेचारी एक्सटर्नली टचिंग के लिए एक ही जगह टच करती है, तो लेंथ तो जीरो है, बट डीसीटी की फिर भी आएगी, सेम फॉर्मूले से मिलेंगी। तो जब भी डिफाइंड होंगी डीसीटी टीसीटी की लेंथ, तुम्हें इन फॉर्मूले से वो मिल, मिल जाएंगी। हम्म, I hope ये बात क्लियर है, लेंथ ऑफ डीसीटी और टीसीटी निकालना। अब जल्दी से आ जाते हैं इक्वेशन निकालना। लेंथ निकालना तो सीख गए, अब निकालेंगे बेटा इक्वेशन। ठीक है, एक सवाल में इक्वेशन निकालते हैं, क्योंकि इक्वेशन का फंडा बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब इसमें एक एडवांस्ड का क्वेश्चन भी आने वाला है, मेंस का भी आएगा, एडवांस का भी आ सकता है। देखो अब इक्वेशन निकालने में कुछ नया नहीं है, कुछ भी नया नहीं है, एक कॉन्सेप्ट है, बस क्वेश्चन के थ्रू समझा देता हूं तुम्हें।
देखो डिटरमाइन पूरा नहीं करूँगा, सिर्फ तुम्हें हिंट दूँगा कैसे निकालते हैं इक्वेशन, बट जो कॉन्सेप्ट है वो सिखाना चाह रहा हूँ। Equation of common tangents to the circle this and this. पहले तो वही भाई, पहले नेचर पता कराओ कितनी टेंजेंट निकालनी है, क्या करना है, है ना। पहले तो सबसे पहला काम, जब भी दो circle दिख जाए नेचर तो निकालो। C one one comma three, C two minus three comma one, R one one आ गया radius, R two, R two तुम्हारा तीन आ गया। तो क्लियरली जो सम ऑफ रेडियस है R one plus R two आ गए चार, एक और तीन का सम। डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स निकाल लेता हूं, four square plus two square, चार से तो बड़ा ही है यार, फोर स्क्वायर में टू ऐड हो गया, टू का स्क्वायर ऐड हो गया। So clearly distance between centres R one plus R two से बड़ा हो गया, यानी फिर दूर दूर हो गए, फिर दूर दूर हो गए। <clears throat> हम्म, मतलब क्या है कि भाई पहला जो circle है उसका रेडियस है वन, दूसरा है रेडियस है तीन, और दूर दूर circle इस तरह से पड़े हैं, तो दो तो डीसीटी आएँगी और दो तुम्हारी टीसीटी आएँगी बेटा। अभी हमने क्या निकाला था, इनकी लेंथ निकाली थी, अब इनकी इक्वेशन निकालना सीख रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है, जरा ध्यान से देख लेना कैसे निकालते हैं सर लेंथ। देखो सबसे पहला काम क्या करते हैं, लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स को एक्सटेंड करो, कॉमन टेंजेंट को एक्सटेंड करो, वो जहाँ पे जाके मिलेंगी वो पॉइंट निकालो पहले तो। बहुत मजेदार बात बोल रहा हूँ, क्या बोला कि जो कॉमन टेंजेंट्स हैं उन्हें एक्सटेंड करो, लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स को एक्सटेंड करो। मान लो ये सी था, ये सी टू था, सी वन सी टू ले ले, ये ए बी ले लिया, और सपोज ये लाइन एक्सटेंड करके मिल रही है पी पॉइंट पर, पी पॉइंट पर मिल रही है, ठीक है। हाँ, अब ये क्या होगा, अब ध्यान से सुनना, इसके बाद आएगा ये, ये भी इसी पे मिलेगी, थोड़ा दिख नहीं रहा, वो एक ही स्ट्रेट लाइन होगी, ऐसे ही वो पी पर मिलेगी सिमेट्री से। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, अब ध्यान से सुनेंगे भाई, हमें इस लाइन की इक्वेशन निकालनी है इस बार। कॉमन टेंजेंट की इक्वेशन कैसे निकालते हैं देखो ध्यान से। सबसे पहले तो sir get P, get coordinates of P. Sir ऐसे कैसे निकाल लूँगा? हाँ, हमेशा तुझे ध्यान रखना है, जब भी लाइन ज्वाइनिंग सेंटर को कॉमन टेंजेंट के साथ देखेंगे, इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालेंगे बेटा। हाँ, कैसे निकालेंगे देखो, सिमिलैरिटी यूज करके। Triangle P A C one is similar to triangle P B C two. ये जो पी ए सी वन है और पी बी सी टू है, क्या सिमिलर बन गए? क्या सिमिलर बन गए जल्दी बताओ।
हम्म, क्या ये सिमिलर बन गए? क्योंकि एक एंगल तो 90 है, देख ये 90 और ये 90, और ये कॉमन एंगल है, ये वाला एंगल तो दोनों ट्रायंगल में, तो ए ए सिमिलैरिटी रूल से सिमिलर बन गए। यानी कि P C one upon P C two का जो रेशियो है, रेशियो साइड सेम होगा क्योंकि आर वन है और ये are to है। P C one upon P C two बिल्कुल सेम हो गया, हाँ रेशियो सेम हो गया। पी और आर वन are to तो निकाल चुके हैं, वन और थ्री आया है तो ये वन अपॉन थ्री हो गया, यानी P C one upon P C two का रेशियो मेरे पास वन इज टू थ्री आ गया। तो सेक्शन फॉर्मूला से पी निकल जाएगा कि नहीं, सोचो क्या, क्योंकि सी वन तो है, ये रेशियो वन इज टू थ्री है, तो अब ऐसे सोच ले, इस लाइन को अलग से बना देता हूं, ये पी है, इसको अल्फा बीटा मान लेता हूं। सी वन के कोऑर्डिनेट्स कितने थे, वन थ्री, सी टू के कोऑर्डिनेट्स थे माइनस थ्री वन, तो P C one is to P C two one is to three है, यानी अगर ये वन है तो ये थ्री है, यानी ये वाला टू हो गया, समझा? सेक्शन फॉर्मूला लगा ले, अब पी के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। पी के कोऑर्डिनेट्स बेटा सेक्शन फॉर्मूले से मिल जाएंगे, ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। पी निकाल लेना, देखो <clears throat> निकाल ही लो, चलो पी के कोऑर्डिनेट एक निकाल के बता देता हूं, डीसीटी के लिए बिल्कुल सेम टीसीटी में लग जाएगा। तो पी के कोऑर्डिनेट जल्दी से निकालते हैं। Section two into alpha, two into alpha plus one into minus three upon one plus two three, ये हो गया वन के बराबर। एक्सटर्नल डिवीजन भी लगा सकते थे, एक ही बात है। टू अल्फा इक्वल टू सिक्स, तो अल्फा तुम्हारा थ्री बन गया, अल्फा तुम्हारा थ्री बन गया। थ्री कॉमा फोर, नितिन शर्मा भाई ने हमारे शाउट आउट टू हिम, उन्होंने निकाल भी दिया। थ्री कॉमा फोर आएगा सर, बिल्कुल ठीक है। पी के कोऑर्डिनेट ऐसी वाई निकाल लेना सेक्शन लगा के, तो जो पी के कोऑर्डिनेट्स हैं बेटा ये थ्री कॉमा फोर आ जाएंगे। तो हमें क्या मिल गया, टेंजेंट का एक पॉइंट मिल गया, ठीक है। दोनों डीसीटी जहां मिल रही हैं वो पॉइंट मिल गया हमें, दोनों टेंजेंट्स के ऊपर एक पॉइंट मिल गया। हाँ समझे, ये मिल गया हमें। अब देख स्लोप निकालनी है, पॉइंट रह गया तो बस अब स्लोप तो एम मान लेते हैं। तो let the slope of, let slope of DCT be m, तो इक्वेशन हो जाएगी of DCT y minus four equal to m times x minus three, three comma four था ना, तो y minus y one equal to m times x, तो y equal to m x plus four minus three m, ऐसा कुछ हो जाएगा। अब m निकालना है तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, टेंजेंट है, m निकालना रह गया है।
Sir one is to two कैसे आया? अबे यार ये वन इज टू थ्री है, ये वन और ये थ्री है, तो ये वन और ये टू नहीं हो जाएगा? कैसी बातें कर रहा है? ये टोटल थ्री था ना पी सी टू तक, अगर ये एक्स है तो ये थ्री एक्स था, तो ये टू एक्स नहीं बच गया? रेशियो वन इज टू थ्री था सर जी। अरे मेरे भाई साहब ratio P C one is to P C two था, यही तो समझा रहा हूं तुझे। ये वन और यही थ्री, ये टोटल थ्री था। तो अगर मैंने बेटा यहां टू लिख दिया तो कोई गुनाह कर दिया क्या? ये वन है और ये टू हो गया, वो थ्री है, तो एक्स टू एक्स मिला के थ्री एक्स नहीं बन जाएंगे? हम्म, इसीलिए तो बता रहा हूं। सर शॉर्टकट्स बताओ, तेरे पास है बेटा शॉर्टकट, तू शॉर्टकट मार मार के तो यहां तक पहुंचा है, अब तू और शॉर्टकट मार सीधे। हम्म, चल बेटा आगे बढ़े। अब अब मैं तुम्हें बोल रहा था इस लाइन की स्लोप कैसे निकालूं, तो देख टेंजेंट में मैंने तुझे बताया था एक फंडा हमेशा यूज करना है, सेंटर का डिस्टेंस रेडियस। तो कोई भी एक circle उठा ले, ये वाला ले लेते हैं, चाहे वो ले ले, इसका सेंटर इसका रेडियस ले लेते हैं। इसका सेंटर था वन थ्री, तो वन थ्री से परपेंडिकुलर डिस्टेंस को वन कर देता हूं, इसका रेडियस था वन। तुम चाहे दूसरे का ले लो, सेंटर का परपेंडिकुलर डिस्टेंस रेडियस के बराबर, तो वन कॉमा थ्री का डिस्टेंस निकाल ले बस। अब क्या है, one into m plus four minus three m minus three upon root one plus m square, distance of point from a line लगा के बराबर रेडियस के वन रख दिया, तो one minus two m whole square equal to one plus m square, squaring both sides कर दी, वन वन कट गया बेटा, so three m square minus four m बराबर जीरो, तो m common three m minus four, तो एम की दो वैल्यूज आ गई, वो तो आनी थी, स्लोप की वैल्यूज जीरो और फोर बाई थ्री आ गई, स्लोप आ गया यहां डाल दे, दो आ गई, मतलब इसका इंडिकेशन है ये दोनों कॉमन टेंजेंट मिल गई, दोनों डीसीटी बेटा मिल गई हमको, समझ गया। तो इस मेथड को लर्न करना इंपॉर्टेंट है कि पहले हमने ये पॉइंट निकाला, ये वाला मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको यूज करके निकाला, similarity of triangle and section फॉर्मूले की मदद से निकाला पी, और उसके बाद पॉइंट मान के स्लोप निकाल ली, वही distance of point from line कर लिया, स्लोप की दो वैल्यू आ गई, दोनों डीसीटी एक साथ मिल गई। सेम प्रोसेस बिल्कुल टीसीटी के लिए तुम होमवर्क में लगाओगे, सेम प्रोसेस टीसीटी के लिए लगाओगे। क्या करोगे अब कि भाई ये जो दो हैं, इस बार तुम्हें सीधे सीधे ये वाला पॉइंट, अब कोई लाइन एक्सटेंड करने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे ये वाला पॉइंट क्यू मिल जाएगा तुम्हें सेक्शन का इस्तेमाल करके। फिर से this is to this R one is to R two ratio हो जाएगा, तो ये वाला पॉइंट सीधे सीधे internal division one is to three से मिल जाएगा। और फिर एम मान लेना स्लोप, ऐसे ही करके टीसीटी अब तुम होमवर्क में वर्क, वर्कआउट कर लोगे। प्रोसेस बिल्कुल सेम जैसे डीसीटी निकाली, पहले ये पॉइंट निकाला मैंने पी, एक्सटर्नली आया था वो, इस बार इंटरनली आ जाएगा क्यू, फिर उसकी स्लोप एम मान लेना, distance of centre equal to radius कर लेना। हम्म, डिस्टेंस ऑफ सेंटर बराबर ये स्ट्रेट लाइन का फॉर्मूला लगाया है, इसमें दिक्कत है तो स्ट्रेट लाइन पढ़ो पहले, ठीक है। तो आंसर सारे दिखा रहा हूं मैं, चारों आंसर्स आप मैच कर लेना, दो डीसीटी के, टीसीटी के। और यहां पे पहले एक बात पहले ही बता रहा हूं, इस पर्टिकुलर सवाल में डीसीटी टीसीटी परपेंडिकुलर आ जाएंगी तुम्हारी, पर वो हर बार नहीं आएगी, वो एक स्पेशल केस है, इस बार बन गई, हर बार नहीं होगा, ये मत सोचना ये जो स्लोप आई है इसके हमेशा परपेंडिकुलर आएगी, नहीं, कभी-कभी किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में ही आ सकती है। हम्म, चलिए आगे बढ़ेंगे। circles में हमने ट्रांसवर्स और डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की बातें कर ली हैं। चलो अब एक सवाल जरा jee advanced का लगवा देता हूं तुम्हें इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर जो अभी समझाया है, जरा देखना कैसे ब्यूटीफुली ये कॉन्सेप्ट यूज होगा, देखते हैं। Let the point B be reflection of point A. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कोई खास मुश्किल नहीं है, एडवांस का देख के डरना नहीं है, सिर्फ फिगर बनानी है पहले अपने को। Let the point B be the reflection of point A with respect to the line this. समझ गए, मतलब एक ही इमेज इसके में निकाल लेंगे, अभी निकालने मत बैठ जाओ एकदम निकाल लूं, पहले सवाल बना लो। Let tau A and tau B be circles of radius 2 and 1 with centre A and B. अच्छा, पहले वाले का सेंटर है टू कॉमा थ्री और इसका रेडियस है 2, अगले वाले का है 1, समझ गया। 2 3 ए और इसका है बी, इसका रेडियस 2, इसका 1, got it. Centres A and B, let T be, ये है ए और ये टाउ बी, नाम है circles के, ऐसी फालतू के। T be a common tangent to the circles, दोनों की क्या दी है इस बार, कॉमन टेंजेंट दी है, such that both the circles are on same side. मतलब कौन सी कॉमन टेंजेंट की बात कर रहा है, डीसीटी की, क्योंकि दोनों circles कह रहे हैं सेम साइड पर है भाई, तो इस वाली कॉमन टेंजेंट की बात चल रही है। उधर वाली ले ले, बात वही है, बट डीसीटी लेना, ठीक है। C is the point of intersection of T and the line passing through A and B. देख रहा है अब क्या बेटा बात हुई कि कॉमन टेंजेंट की लाइन ज्वाइनिंग सेंटर से जहां इंटरसेक्शन हो रही है बेटा, उस पॉइंट की बात करने को कह रहा है। ये यहां पे कहीं मिल रहा होगा, समझ गया। T is the, C is the point of intersection, ये सी है। थोड़ी सी फिगर ऊपर कर लें क्या, ताकि दिख जाए तुम्हें, थोड़ी सी फिगर चलो ऊपर कर देते हैं।
ओह सॉरी, हम्म, तो ऐसा कुछ हो गया कि ये जो दो circles हैं इनकी कॉमन टेंजेंट्स जहाँ मिल रही है लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स को, ऐसे। अब हो गई सही, ये बी हो गया और ये सी हो गया। बी अभी निकाल लेंगे, इमेज से पता है हमें निकल जाएगा, अभी रुक जाओ, जल्दबाजी ना करो। हाँ ठीक है भाई, ये दोनों कॉमन टेंजेंट जो टी है लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स को मिल रही है सी पे, देख वही वाला पॉइंट आ गया, ये वही। हम्म, length of line segment AC. अब देख जरा मजेदार बात, पहले सिमिलैरिटी यूज करूँगा क्योंकि मुझे पता है सर ये वाले दोनों सिमिलर हैं, तो क्लियरली, और ये रेडियस वन है, ये टू है, तो यानी कि बेटा C B is to C A का रेशियो वन इज टू टू है, तो सी बी बराबर सी ए बाई टू हो गया, सी बी बराबर सी ए बाई टू हो गया। हाँ सर, हमें क्या निकालना है, देख C B, C A equal to two C B हो गया बेसिकली। तो हम एक काम करते हैं, सी बी को मान लेते हैं एक्स, एक्स मान लेते हैं, हाँ, तो सी ए जो है ट्वाइस ऑफ एक्स हो गया, मतलब ये बेटा डबल ऑफ एक्स हो गया। इधर वाली बात देखो जरा, ये डबल ऑफ एक्स हो गया। अब ध्यान से सुनना, बड़ा मजा आने वाला है। टू एक्स निकालना है, अब हमें क्या निकालना है, लेंथ ऑफ ए सी यानी सी ए, यही वाली लेंथ टू एक्स निकालनी है। अब सर इसमें क्या है, ये तो सेंटर निकाल लेता हूं, इसकी भी जरूरत नहीं है देख इमेज निकालने की, क्यों, क्योंकि देख ए जो था टू कॉमा थ्री, उसकी जो इमेज थी वो बी थी किस लाइन में, eight x minus six y minus twenty three में। अब ध्यान से सुनेंगे, ए बी के बीच का डिस्टेंस भी तो एक्स ही हो गया, क्योंकि भाई अगर ये एक्स है और ये टू एक्स है तो ये भी एक्स हो गया, है ना, ये भी एक्स हो गया, यानी कि अब ध्यान से सुन, ये इमेज के बीच में तो ये दोनों तो बराबर होते हैं, यानी ये एक्स बाई टू हो गया। समझा कि अगर ये डिस्टेंस एक्स है और ये टू एक्स है तो ये भी एक्स है, पहली बात तो, और अगर ये एक्स है, इमेज पॉइंट और इमेज के बीच का डिस्टेंस तो आधा आधा होता है, एक्स बाई टू तो निकल ही जाएगा distance of point from a line से, एक्स बाई टू तो निकल गया। देख स्ट्रेट लाइन का सीधा एनसीईआरटी का फॉर्मूला बन गया कि एक्स बाई टू बराबर इस टू थ्री का इस लाइन से डिस्टेंस, तो एक्स बाई टू बराबर सोलह, मॉड भी है भाई, तेईस और दो पच्चीस अपॉन आठ स्क्वायर प्लस छह स्क्वायर दस, तो ये हो गया एक्स की वैल्यू हो गई बेटा फाइव, एक्स की वैल्यू निकल आई फाइव, हो गया ना। देख कितनी इजीली क्वेश्चन हो गया, हमें टू एक्स निकालना है, यानी कि टेन हो गया आंसर, टेन हो गया आंसर।
तो अब तुम देख रहे हो जो तुम कह रहे थे लेंदी है सर, सर बहुत टफ है ये तो इतना लेंदी थोड़ी आएगा, उसका कॉन्सेप्ट कैसे यूज किया जाए नहीं, ये सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल बस इतना सा इस्तेमाल कर लिया, जो हमने पूरा कॉन्सेप्ट समझा उसमें से बेटा सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल का इस्तेमाल कर लिया। ये देखो कहां गया, ये पढ़ा था ना आज हमने, ये सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल से ये वाला पॉइंट हमने निकाले थे, उसने सिर्फ उसका रेशियो यूज कर लिया और भी कम। चलिए तो इसी चीज को अब इस्तेमाल करके अब तुम एक ये सवाल होमवर्क में करोगे, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सेम फंडा यूज होगा सिमिलैरिटी, ठीक है, टेंथ क्लास के बच्चे भी कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट वही लगने हैं सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल के। क्वेश्चन क्या है, बड़ा प्यारा है कि पांच circle हैं जो ऐसे प्लेस्ड हैं, ध्यान से सुनना, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पांच circle ऐसे प्लेस्ड हैं, एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, दो उनकी कॉमन टेंजेंट है, पांचों की, पांचों की कॉमन टेंजेंट है, ये लाइन स्ट्रेट लाइंस हैं, ठीक है, और आपको प्रूव करना है कि इनके सारे पांचों के रेडियस जीपी में आएंगे। खतरनाक सवाल, समझा कि पांचों के रेडियस जीपी में आ जाएंगे। अगर ये R one, R two, R three, R four, R five है तो पांचों जीपी में होंगे। इतना बढ़िया देख क्वेश्चन बन सकता है इस पे। कैसे, कोई दो रेडियस दे दें, बाकी सारे पूछ लें रेडियस, जीपी की दो टर्म्स दे दी, बाकी सारी टर्म पूछ ली जीपी की, है ना। तो ऐसे सवाल इस पे बन सकता है बहुत प्यार से। ऑब्जेक्टिव मैंने तुम्हें हिंट दे दी है, प्रूव करना है, बस प्रूविंग का दे दिया है ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। हिंट नहीं दे रहा हूं, करना घर पे ट्राई, बता दिया मैंने, सिमिलैरिटी लगेगी, कुछ खास नहीं लगना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। एडवांस का सवाल भी निपटा दिया है, एक ये भी तुम कर सकते हो मेंस का, इसी तरह का है, कॉमन टेंजेंट पे सेम फंडा। अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करिएगा इसको भी होमवर्क में। चलो भाई आ जाते हैं अब फैमिली ऑफ circles पर। अब क्योंकि फैमिली डिलीट हो गया है, बट हल्का फुल्का सा बता देता हूं ताकि तुम्हें पता रहे। हम्म, हाँ अच्छा लग रहा है सर अब। हाँ बेटा अच्छा तो लगेगा ही, बस लास्ट तक टिके रहे, एक ही तो चीज होती है, हर चैप्टर के लास्ट तक जो बच्चे टिके रहते हैं उन्हीं का होना है सिलेक्शन, पहले ही बता रहा हूं। जो बीच में से आते हैं भाग जाते हैं, चैट में उल्टी सीधी चीजें लिखते रहते हैं, उनका नहीं होना, होना तुम्हारा ही है, ठीक है। तो मेहनत करते रहो, एफर्ट करते रहो, लास्ट तक टिके रहो, समझे? <clears throat> हाँ sir how much chapter is remaining, ज्यादा नहीं रह गया यार, अगर साथ दोगे तुम तो थ्योरी एक घंटे में निपटा देंगे बची हुई, और फिर हम PYQs और आधे घंटे में निपटा देंगे, तो डेढ़ घंटे का काम रह गया है, ये समझ ले, ज़्यादा नहीं, डेढ़ घंटे में निपट जाना चाहिए अपना। लास्ट का तो बस ये है, एक तरह से बोनस है, आधे घंटे हम PYQs लगाएंगे जनरल मिक्स करके, बट थ्योरी वाला पार्ट अब ज़्यादा नहीं रह गया, थोड़ा सा फैमिली circle रह गया है, radical axis, radical centre, orthogonal circle, चार चीजें बची हैं देख।
चल बेटा ध्यान से देखेंगे, फैमिली ऑफ circle. अब जैसे तुमने फैमिली ऑफ लाइंस पढ़ा होगा कि दो लाइन के इंटरसेक्शन से हजारों लाखों लाइन मिल जाती हैं, L one plus lambda L two से, है ना, L one plus lambda L two से सारी लाइंस मिल जाती हैं। हाँ, L one plus lambda L two से लिखी होगी ना फैमिली, बिल्कुल ऐसे ही अब दो लाइंस की जगह दो circles हो गए, S one plus lambda S two equal to zero से हमें क्या मिल जाएगी, फैमिली ऑफ circles मिल जाएगी बेटा, कि जो दो circle के इंटरसेक्शन पॉइंट्स हैं, ये देख, ये जो दो पॉइंट्स होंगे, मान ले circle दो जगह इंटरसेक्ट कर रहे हैं, अब ये नहीं कि सर करेंगे ही नहीं तो, तो भाई फैमिली बनेगी नहीं, सिंपल। फैमिली बनने के लिए इंटरसेक्शन पॉइंट जरूरी है। अब इन दो पॉइंट से इनफाइनाइट circles बन सकते हैं, देख कितने मर्जी circles बनाते जाओ इन दो पॉइंट से, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इनकी फैमिली का पार्ट हो जाएंगे। जैसे पहले L one plus lambda L two था, इस साइड भी बना सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, इधर ले ले, तो ये सब क्या है, family of circles. S one plus lambda S two बराबर zero, S one plus lambda S two बराबर जीरो। हाँ समझ गए, S one plus lambda S two बराबर जीरो, पहला circle plus lambda times the दूसरा circle. हम्म, चलो भाई ये बात हो गई। और ऐसे ही अब circle की फैमिली जरूरी नहीं है दो circle ही चाहिए, एक circle और अगर एक लाइन मिलेगा उससे भी बेटा हम फैमिली लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एक circle और एक लाइन भी सोचो जहां से पास कर रहा है वहां से फिर से हजारों लाखों करोड़ों circles पास कर सकते हैं, वहां से फिर से बहुत सारे circles पास कर सकते हैं बेटा, इधर से भी कर सकते हैं। तो circle और लाइन की भी फैमिली होती है S प्लस लैम्डा एल बराबर जीरो, जैसे S प्लस लैम्डा एस था, यहाँ S प्लस लैम्डा एल हो जाएगा। ठीक है भाई, चाहे अब एक circle हो एक लाइन हो, एक circle circle हो, उसकी फैमिली आप ऐसे लिख सकते हैं। बाकी लैम्डा निकालना है उसके लिए तो कुछ ना कुछ डेटा दिया होगा, लैम्डा निकालेंगे जैसे लाइंस में करते थे बेटा, बिल्कुल वैसे ही फैमिली ऑफ circles हो जाएगा। चलो देखते हैं एक सवाल, equation of circle through point of intersection of this and this, जहां इतनी बात लिख दें समझ जा फैमिली का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन है वो। हम्म। तो S one plus lambda S two कर देते हैं, इसको एस वन ले ले, उसको एस टू, जो मन करे ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। X square plus y square minus one plus lambda times ऐसे एक मैंने circle लिख दिया, और थोड़ा सा अब इसको एक्स स्क्वायर की टर्म इकट्ठी करता हूं, minus two lambda x minus four lambda y plus lambda minus one बराबर जीरो, इस तरह से कुछ लिख लिया मैंने। और circle में coefficient of x square y square one बनाने लीजिए, तो वन प्लस लैम्डा से डिवाइड कर देता हूं।
मैंने क्या किया, circle को अच्छी तरह लिख लिया, फैमिली को लैम्डा प्लस वन से डिवाइड कर दिया। हाँ, अब देख जरा ध्यान से, सेंटर क्या है। अब क्या करना है हमें, लैम्डा निकालने के लिए दिया है कि ये circle टच कर रहा है इस लाइन को। टच करने का मतलब तो हम समझ गए सर, सेंटर का डिस्टेंस बराबर रेडियस कर देंगे। तो सेंटर क्या है इसका, सेंटर है lambda upon lambda plus one comma two lambda upon lambda plus one, और रेडियस क्या है, root this square plus this square minus this, G square plus F square minus C. थोड़ा सा जरा बेटा कैलकुलेशन बन गई है जरूर, बट कर लेते हैं, ठीक है। Five lambda square minus lambda minus one lambda plus one lambda square minus one upon lambda plus one का होल स्क्वायर। तो ये हो गया बेटा four lambda square plus one upon lambda plus one, root को भी ऊपर अलग कर देता हूं, नीचे से स्क्वायर हटा दिया, ये रेडियस आ गया। रेडियस क्यों निकाला है सर? क्योंकि बेटा टेंजेंट बनानी है ना। टेंजेंट का मतलब distance of centre from this line, ये लाइन है x प्लस टू वाई बराबर जीरो, इसका सेंटर से डिस्टेंस बराबर रेडियस कर देंगे। बस अब क्या है, लिख कर दे, लैम्डा निकल आएगा बेटा। सेंटर है इसका, इस लाइन से डिस्टेंस इसके बराबर, तो lambda upon lambda plus one plus double of two lambda upon lambda plus one x plus two y upon four plus one root five बराबर रेडियस। रेडियस कितना निकाल के बैठे हैं हम, four lambda square plus one का root upon lambda plus one, ये लैम्डा प्लस वन एलसीएम लेके कट जाएगा, तो five lambda upon root five का mod is four lambda square plus one का रूट, तो रूट फाइव लैम्डा, तो लैम्डा स्क्वायर बराबर वन, लैम्डा की वैल्यू प्लस माइनस वन, लैम्डा की वैल्यू बेटा प्लस, अब देखो एक बड़ी मजेदार बात बताता हूं, लैम्डा की वैल्यू ना माइनस वन नहीं हो सकती कभी भी, देख वरना circle ही नहीं रह जाएगा ना, लैम्डा माइनस वन हो गया तो ये टर्म बेटा जीरो बन जाएगी, x square y square coefficient zero बन जाएगा। तो ये बात ध्यान रखना कि इस केस में लिख लीजिए लैम्डा हर रियल नंबर हो सकता है अदर देन माइनस वन, क्योंकि माइनस वन लेते ही एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों में से कट जाएंगे, इसलिए बेटा लैम्डा कभी भी माइनस वन नहीं होगा, लैम्डा कभी भी माइनस वन नहीं होगा।
सर jee main में क्वेश्चन आ सकता है कि आप देखो उसने हटा दिया है तो अब मैं क्या बोलूं, आ सकता है, थोड़ा सा मुश्किल है, डायरेक्ट तो पूछेगा नहीं क्योंकि बिल्कुल ही अलग कॉन्सेप्ट है ना ये, तो मुझे लगता नहीं है कि jee main में इसमें देना चाहिए, बट एडवांस में तो दे ही सकता है। So lambda minus one reject, lambda one accept, और बेटा अब लेकर लैम्डा को वन वापस circle में डाल दे, इसमें आंसर निकल आएगा। लैम्डा वन डालो देखो, तो x square plus y square two by two minus x, four by two minus two y plus zero, x square plus y square minus x minus two y, C option बन गया, सी ऑप्शन बन गया। ठीक है, ऐसे फैमिली ऑफ circles. तो ज्यादा फैमिली ऑफ circles में अब मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया है, बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जा रहे हैं क्योंकि हटा दिया है सिलेबस से। चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे बेटा। अब आते हैं रेडिकल एक्सिस पर। हम्म, रेडिकल एक्सिस पर, तो रेडिकल एक्सिस अब देखो क्या होती है। अभी नोटिस करो, मैंने तुम्हें एक बात बताई थी कि लैम्डा माइनस वन नहीं हो सकता, है ना, लैम्डा माइनस वन नहीं हो सकता क्योंकि लैम्डा माइनस वन पे circle रह ही नहीं जाता। तो जो लाइन बनती है वही रेडिकल एक्सिस है एक्चुअली। लैम्डा माइनस वन पे क्या होता है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की टर्म कट जाती है, लाइन बन जाती है, circle बनता ही नहीं है ये, तो फैमिली ऑफ circle का पार्ट नहीं होता। इनफैक्ट रेडिकल एक्सिस बन जाती है। Let's see what is radical axis. होती क्या है, होती क्या है रेडिकल एक्सिस सर? ओह एक सेकेंड, वापस आ जाते हैं रेडिकल एक्सिस पर। तो radical axis as the name says बेटा ये एक लाइन है। एक्सिस वर्ड किसके लिए यूज होता है? लाइन के लिए। हाँ, किसी ने एक बढ़िया डाउट पूछा, sir L plus lambda S नहीं लिख सकता क्या? टेक्निकली लिख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, बट फिर लैम्डा जीरो दिक्कत करने लगेगा ना, क्योंकि लैम्डा जीरो पे वो circle ही नहीं बनेगा, इसलिए हम एस प्लस लैम्डा एल लिखते हैं ताकि कोई परेशानी ना आए। Okay sir, now PYQs, बस जरा सी थ्योरी, थ्योरी और बची है, इसको खत्म कर लेते हैं रेडिकल एक्सिस पे, क्योंकि इस बार एडवांस में सवाल आया है इसीलिए तुम्हें ये करवा रहा हूं डिटेल में, फिर एडवांस का 2023 का सवाल करेंगे। इसको देखो जरा carefully. Locus of a point which moves in such a way that its power with respect to two given circles is same. क्या मतलब सर? कुछ भी नहीं है यार, बड़ी सिंपल सी बात है। दो circle दे दिए और एक पॉइंट इस तरह से मूव कर रहा है कि दोनों की पावर सेम हो जाए। एक काम करते हैं, circle को ले लेते हैं G one F one C one, इसको G two F two C two, समझ गया ना? मतलब इसकी जनरल इक्वेशन में G one F one C one आ रहे हैं, इसमें G two F two C two. तो पावर सेम मतलब H square plus K square plus two G one H plus two F one K plus C one, ये तो पावर हो गई पहले circle की, एच के की। इसको बराबर करना है दूसरे circle की पावर।
H square K square cut गए, सब कुछ लेफ्ट में ले आओ तो two G one minus G two H, two F one minus F two K plus C one minus C two बराबर जीरो। एच के को बेटा एक्स वाई से रिप्लेस कर दे तो two G one minus G two X, two F one minus F two Y plus C one minus C two. ये एक स्ट्रेट लाइन आ गया लोकस, आप देख सकते हो। ये इसको हम बोलते हैं रेडिकल एक्सिस। रेडिकल एक्सिस इसको बोला जाता है बेटा। ये होती है रेडिकल एक्सिस। एक लाइन आई, एक्सिस है देख, स्ट्रेट लाइन आई, और अगर तू ध्यान से सोचे तो कुछ भी नहीं किया हुआ, दोनों circle को सब्ट्रैक्ट किया हुआ है। S one minus S two equal to zero किया हुआ है। दोनों circle को सब्ट्रैक्ट करूंगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कट जाएंगे, यही चीज बचेगी। तो रेडिकल एक्सिस निकालना बहुत आसान चीज है, दोनों circles की इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर डालो बेटा, रेडिकल एक्सिस मिल जाती है। हाँ sir, radical axis JEE main में है क्या? बिल्कुल है बेटा, क्योंकि बड़ी आसान लाइन है, दोनों लाइंस को सब्ट्रैक्ट करके मिल जाती है दो circle को। अब ये लाइन है कैसी सर? देख, ये स्ट्रेट लाइन इस तरह की कुछ है और अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। ये लाइन रेडिकल एक्सिस है, रेडिकल एक्सिस ये वाली लाइन है। क्या प्रॉपर्टी होती है सर इसकी? देख, इसकी प्रॉपर्टी होती है सबसे पहली तो क्योंकि इससे दोनों की पावर सेम है, यानी इसके किसी भी पॉइंट से लेंथ ऑफ टेंजेंट भी सेम आएगी। क्या मैं बोल सकता हूं कि अगर इसका कोई भी पॉइंट उठा लूं, मान ले पी पॉइंट यहां उठा लिया, तो ये दोनों आपस में सेम होंगी लेंथ ऑफ टेंजेंट, क्योंकि रूट एस वन होता है ना, लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या होता है? Root S one. मैंने पावर्स इक्वल करी हुई हैं, यानी लेंथ ऑफ टेंजेंट भी इक्वल होंगी। सो फर्स्ट प्रॉपर्टी बन गई कि length of tangents, properties of radical axis ध्यान से देखेंगे। हम्म, ज्योमेट्रिकल मीनिंग यही है इसका कि किसी भी पॉइंट से लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर होती है। फर्स्ट प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी, इसी प्रॉपर्टी में सवाल आया इस बार, अभी देखना ध्यान से। लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स हमेशा परपेंडिकुलर होती है रेडिकल एक्सिस के। क्या बोला जा रहा है कि अगर आप सेंटर्स को जोड़ दो सी वन सी टू को, तो रेडिकल एक्सिस के हमेशा परपेंडिकुलर आएगी। बाइसेक्टर नहीं बोल रहा मैं, ये नहीं कह रहा बीच से निकलेगी, बट मैं ये कह रहा हूं परपेंडिकुलर हमेशा आएगी। कैसे? इजी है, देख इस लाइन की स्लोप देख, slope of radical axis minus A by B करेंगे, और सेंटर तुम्हें पता ही है, ये है minus G one minus F one, ये है minus G two minus F two. Line joining centres की स्लोप निकालो सी वन सी टू की। क्लियरली अगर आप देखो बेटा तो G F one minus F two upon G one minus G two हो गई। टू पॉइंट फॉर्म से इस लाइन की स्लोप, और दोनों का प्रोडक्ट देखोगे माइनस वन आ जाएगा, M one M two minus one मतलब परपेंडिकुलर होगी, राइट। तो यानी कि लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स हमेशा परपेंडिकुलर होती है इसके रेडिकल एक्सिस के बेटा, हमेशा परपेंडिकुलर होती है। हाँ, अब circle इंटरसेक्ट करें तो, अरे रुक तो जा बेटा, सारे केसेस आएँगे अभी, सारे आएँगे, ठीक है। तो सेकंड प्रॉपर्टी हो गई कि हमेशा लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स परपेंडिकुलर होगी। अब बात कर लेते हैं अगर circle एक्सटर्नली टच कर जाएँ, तुमने देखा था भाई दूर दूर से निकल गए तो, तो बीच में कहीं ना कहीं आ जाएगी, बस परपेंडिकुलर होगी। बट मान लीजिए circles ऐसे टच कर जाएँ तो जो डीसीटी होती है, टीसीटी होती है, ये यही रेडिकल एक्सिस है, यही रेडिकल एक्सिस बन जाती है। बहुत मजेदार बात, दोनों circle को सब्ट्रैक्ट करके यही लाइन मिलेगी तुम्हें, ठीक है। TCT is same as radical axis. अगर circles इंटरसेक्ट कर जाएँ, इंटरनली टच है, चलो पहले कर लेते हैं, इंटरनली टच कर जाएँ तो यही वाली लाइन रेडिकल एक्सिस बन जाती है डीसीटी के बराबर। रेडिकल एक्सिस और डीसीटी सेम होती है, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं। और उसके बाद अगर इंटरसेक्टिंग circles हैं, एक ऐसा और एक ऐसा है, तो जो कॉमन कॉर्ड वाली लाइन है ये, यही रेडिकल एक्सिस होगी। क्योंकि रेडिकल एक्सिस है क्या, सब्ट्रैक्ट करके मिल रहा है, तो दोनों circle पे लाई कर रहा हुआ पार्ट है, बस सिंपल। दोनों circle पे लाई कौन सी करेगी, ये दोनों, क्योंकि एक तरह से हमने सॉल्व भी तो किया है simultaneously, S one minus S two कर दिया, रेडिकल एक्सिस निकाल ली दोनों को घटा के, तो भाई वो इंटरसेक्शन से पास करेगी, सिंपल इंटरसेक्शन से पास कर रही है, हर बार इंटरसेक्शन से पास कर रही है। कॉन्सेंट्रिक circles में प्लीज नोट, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ one lying inside the other, उसमें होगी डिफाइंड, बट अगर कॉन्सेंट्रिक हो गया मतलब सेंटर सेम हो गया, तब रेडिकल एक्सिस डिफाइंड ही नहीं होगी। सोच के देख ले क्यों, क्यों होगी, क्यों नहीं होगी, जल्दी बता क्यों नहीं होगी। हम्म, रेडिकल एक्सिस डिफाइंड ही नहीं होगी कॉन्सेंट्रिक circles के लिए। कॉन्सेंट्रिक circle में क्या फर्क होता है सर? बस कांस्टेंट का है ना भाई। अगर एक circle है x square plus y square plus three x plus four y plus one, तो अगले वाले में क्या हो जाएगा, x square plus y square plus three x और फोर वाई का पार्ट तो सेम रहेगा और प्लस मान लें यहाँ टू हो गया। अब जैसे ही दोनों को सब्ट्रैक्ट करेगा सारा कवाड़ा मच जाएगा कि नहीं, पावर सेम आई नहीं पाएगी, क्योंकि पावर सेम कैसे आएगी जब कांस्टेंट का ही फर्क है, तो बाकी सारा सेम सम, इसमें वन ऐड हो रहा है, बाकी सारा सेम टू ऐड, तो x प्लस वन है वो x प्लस टू है, तो पावर सेम किसी पॉइंट के लिए बन ही नहीं सकती, यानी रेडिकल एक्सिस डिफाइंड ही नहीं हो सकती। समझ गए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कभी भी अगर कॉन्सेंट्रिक circle हो, प्लीज नोट मैं बार बार बोल रहा हूं, अगर ऐसे होंगे तो डिफाइन होगी, बट अगर ये उठ के बीच में ही चले जाएगा तब डिफाइंड नहीं होगी। सर ऐसे में कहां होगी वो, तो जहां मर्जी हो सकती है, बस जहां भी होगी बस होगी वो कहीं ना कहीं प्रेजेंट।
आई होप ये बात समझ गए हो तुम। हम्म, कॉमन पॉइंट नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं, तब भी रेडिकल एक्सिस आती है भाई। जैसे मैंने तुम्हें यहां दिखाया कि अगर एक दूर दूर circle है तब भी वो बाहर से निकल जाती है, वो इंटरसेक्ट कर ही नहीं रहे, इमेजिनरी इनके सोल्यूशन है, तब भी रेडिकल एक्सिस आती है, कहीं ना कहीं बाहर से वो निकल जाती है, ठीक है। तब इंटरसेक्शन की बात नहीं करेंगे क्योंकि इंटरसेक्ट कर ही नहीं रहे। इंटरसेक्शन की बात सिर्फ हम इस वाले केस में और इस वाले केस में और इस वाले केस में करेंगे जहां करते हैं इंटरसेक्ट। हम्म, चलिए, radical axis bisects DCT and TCT, जो सेवेंथ प्रॉपर्टी है, इसी पे बेटा इस बार एडवांस में सवाल आया, अभी दिखाऊंगा तुम्हें। क्या प्रॉपर्टी कह रही है कि कोई भी रेडिकल एक्सिस हो, कैसी भी डीसीटी टीसीटी हो, उसे बाइसेक्ट करेगी। देखो इधर देखो, दूर दूर बना दिए मैंने, डीसीटी बना दी एक, और मैं कह रहा हूं जो रेडिकल एक्सिस निकलेगी ना वो इन्हें बाइसेक्ट करेगी। डीसीटी को भी टीसीटी को भी रेडिकल एक्सिस बाइसेक्ट करेगी। बहुत ऑब्वियस प्रॉपर्टी है। देखो ये रेडिकल एक्सिस हमेशा जैसा मर्जी केस बना ले यार, मैंने दूर दूर बना दिए, तुम एक्सटर्नली टचिंग बना लो, तब भी रेडिकल एक्सिस डीसीटी टीसीटी जो भी आएगी उसे बाइसेक्ट करेगी। हम्म, रेडिकल एक्सिस क्यों करेगी सर बाइसेक्ट? देख बहुत सिंपल है, प्रूव क्या करना है, टू प्रूव ये करना है कि पीए और पीबी बराबर है। देखना मजा आएगा अभी, जो टू प्रूव करना है वही गिवन है, ध्यान से देख, मुझे प्रूव करना है कि ये दोनों बराबर है तभी तो मिड पॉइंट आएगा। और रेडिकल एक्सिस की डेफिनेशन क्या होती है सर? रेडिकल एक्सिस का मतलब होता है वहां से टेंजेंट बराबर है, तो पी से इसकी टेंजेंट और इसकी टेंजेंट तो बराबर है। तो by definition, by definition of radical axis ये तो बराबर ही होंगे भाई, क्योंकि पावर सेम मतलब लेंथ ऑफ टेंजेंट सेम। आज फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या बताई थी कि किसी भी पॉइंट से भाई, किसी भी पॉइंट से जब लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर होती है, फर्स्ट प्रॉपर्टी देख क्या है, किसी भी पॉइंट से लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर होती है, ये दोनों बराबर है। तो भाई डीसीटी के लिए लाइन स्ट्रेट बन जाएगी ना, ऐसी हो जाएगी ये स्ट्रेट, तब भी तो ये दोनों बराबर ही रहेंगे ना भाई। <laughs> समझ गया? हाँ, ऐसे डीसीटी और टीसीटी को वो हमेशा बाइसेक्ट करती है रेडिकल एक्सिस। डीसीटी और टीसीटी को रेडिकल एक्सिस बाइसेक्ट करेगी। ये मैंने डीसीटी बना दी है, टीसीटी भी बना लो, उसको भी ये बाइसेक्ट करेगी बेटा। ये दो तीन आपस में इक्वल होंगे।
समझा? अब देख इसको कैसे एडवांस ने यूज किया था सवाल के अंदर, वो भी देख लेते हैं। पहले एक चलो एक नॉर्मल सवाल करवा देता हूं, एक नॉर्मल सा सवाल करा देता हूं रेडिकल एक्सिस पर। Two circles pass through A comma B, दो circles हैं भाई जो ए कॉमा बी से पास कर रहे हैं और touching both the coordinate axis, और ए बी दोनों पॉजिटिव दिए हैं। आज याद आया ऐसा कुछ कराया था कि दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करेगा तो circle ऐसा कुछ होगा, और दोनों circles ही कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहे हैं, बट आपस में टच कर रहे हैं ऐसा कहीं नहीं दिया, तो हमने इन्हें इंटरसेक्टिंग बना लिया। ये point, point A comma B मान लिया है बेटा। ये नहीं, इसमें गलती क्या कर लेते हैं लोग, आपस में भी टच करा देते हैं, कोऑर्डिनेट एक्सिस को कर ही रहे हैं, आपस में भी कर रहे होंगे। नहीं भाई, क्यों, किसने बोला, कहां लिखा है ऐसा? जनरल बना लिया मैंने कोई भी ए कॉमा बी पे, और हमें क्या बताना है, रेडिकल एक्सिस बेटा निकालनी है। ये लाइन बेसिकली कॉमन कॉर्ड है ना, ये वाली लाइन अपने को निकालनी है, ये लाइन अपने को निकालनी है, और रेडियस इसका आर कॉमा आर होगा। वेरी गुड वेरी गुड, बस यही समझदार लोग में फर्क है बेटा। उन्होंने बोल दिया सर पहले का जो रेडियस है सी वन वो R one comma R one होगा, सी टू को R two comma R two ले लो, ठीक है। यानी slope of C one C two अगर ध्यान से देख, slope of C one C two R two minus R one upon R two minus R one, one हो गई, यानी इस लाइन की स्लोप बेटा वन हो गई, लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स की तुम्हारी स्लोप जो है वन हो गई। Y equal to x line पर लाई कर रहा है ना ये ऐसे। और आज पढ़ा था रेडिकल एक्सिस हमेशा क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। प्रॉपर्टी टू याद कर, radical axis is always perpendicular to line joining centres, यानी कि स्लोप ऑफ रेडिकल एक्सिस क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी। याद आ गया? इसीलिए तो प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है। देखो property two, line joining centres is always perpendicular to rad, कैसी मर्जी रेडिकल एक्सिस हो इनके हमेशा परपेंडिकुलर ही आती है, कैसी मर्जी बना लीजिए, लाइन ज्वाइनिंग सेंटर्स के परपेंडिकुलर आएगी हमेशा वो, हमेशा। बस खेल खत्म हो गया अब तो, आई थिंक स्लोप आ गई, पॉइंट पहले ही पता था ए कॉमा बी। जल्दी से देख लो आंसर आ गया क्या, स्लोप हो गई माइनस वन, पॉइंट हो गया ए कॉमा बी, तो y minus b equal to, तो x plus y equal to a plus b हो गया बेटा, x plus y equal to a plus b, A option. ठीक है भाई साहब, चलो एक और देखते हैं, जेई का क्वेश्चन है पुराना, बट इस तरह का फिर से बन सकता है। हम्म, सर मेंस के लिए कहां तक पढ़ें? देख बेटा सारा थ्योरी आती है मेंस में जो जो कराई है मैंने, अब जो हट गया है उनमें से बस टेंजेंट तो पढ़ना है, ये मत सोच टेंजेंट हट गया है, टेंजेंट तो पूछेगा कहीं ना कहीं घुसा के वो, और जो हट गया फैमिली ऑफ circle एक मान ले कि हट गया, बाकी मेंस में सब आएगा। <clears throat> सभी कॉन्सेप्ट पे तुझे मेंस के भी दिखा रहा हूँ, एडवांस के भी, कॉमन टेंजेंट तक पे मेंस पे भी सवाल है, ठीक है ना। ये देख रेडिकल एक्सिस पे मेंस का सवाल है। Circle this intersects this such that common chord has maximum length. अब ये बहुत प्यारी चीज है, कॉमन कॉर्ड मैक्सिमम लेंथ की है। सोचो कॉमन कॉर्ड मैक्सिमम कितनी हो सकती है, डायमीटर हो सकती है सर छोटे वाले का, सोच के देख, क्योंकि इसका रेडियस है चार, इसका रेडियस दिया है पांच, तो कॉमन कॉर्ड ज्यादा से ज्यादा लेंथ की है, इसका मतलब कॉमन कॉर्ड क्या है, डायमीटर है बेटा। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि maximum chord of length diameter ही होता है, छोटे वाले का डायमीटर ले लिया, ठीक है। और डायमीटर है मतलब ये इसका सेंटर जो है ओरिजिन वो इसी पर है, ठीक है, और ये चार हो गई, ठीक है sir. Centre of omega two, ये ओमेगा टू है, ये ओमेगा वन है, इसका सेंटर पूछा जा रहा है, सेंटर बेटा इसका पूछा जा रहा है, समझ गए। स्लोप थ्री बाय फोर, इसकी स्लोप तुझे थ्री बाय फोर भी दी हुई है कॉमन कॉर्ड की, तो अब बताओ कैसे निकलेगा। देखो ये वाला डिस्टेंस तो पांच है रेडियस, ये चार है, तो ये तीन हो जाएगा। ओसी, ओसी डिस्टेंस बेटा थ्री हो गया। अब निकाल लेगा, सोचो कैसे निकालोगे। ओसी डिस्टेंस बेटा थ्री हो जाएगा, ओसी डिस्टेंस जो है थ्री हो जाएगा। ओसी डिस्टेंस थ्री के क्या फायदा हुआ सर? परपेंडिकुलर है यार, सोच ओरिजिन से पैरामेट्रिक लिख दे बस, तीन डिस्टेंस इधर, क्वेश्चन खत्म <laughs> हो गया। कितना शॉर्टकट देख, समझा क्या किया मैंने भाई। कॉमन कॉर्ड मैक्सिमम लेंथ की मतलब ये चार, ये पांच तो दिया ही था, तो ये तीन हो गया, ओसी तीन आ गया, ओरिजिन से पैरामेट्रिक लिख दे, तीन डिस्टेंस इधर। स्लोप क्या होगी, क्योंकि इसकी थ्री बाय फोर है बेटा, इस लाइन की स्लोप थ्री बाय फोर है, तो इस वाली ओसी की slope of OC minus four by three, वही tan theta four by three, तो साइन थीटा हो गया four by five, cos theta minus three by five. Cos negative होता है, आज पहले भी किया था ये पैरामेट्रिक में। तो तीन डिस्टेंस की दूरी पे पैरामेट्रिक खत्म। पंद्रह सेकंड का सवाल जिनको पैरामेट्रिक का कॉन्सेप्ट आता है। तो zero plus minus three cos theta और zero plus minus three sine theta, C के कोऑर्डिनेट्स बन गए। तो plus minus three into minus three by five cos theta और plus minus three into four by five. तो एक बार ऊपर ऊपर वाला साइन ले लेता हूं, plus three into minus three minus nine by five और प्लस ट्वेल्व बाय फाइव, एक सेंटर ये हो गया, या फिर माइनस माइनस नाइन बाय फाइव और नीचे वाला minus minus twelve by five. Question खत्म हो गया बेटा, देख ले।
Minus nine by five twelve by five, A option, खट से ऑप्शन ए आ गया। ऐसे ऐसे करते हैं बेटा applications of coordinate geometry. Straight line का पैरामेट्रिक इतनी ब्यूटीफुल यूजफुल चीज है कि जहां वो लग जाएगा वहां तुम्हारा आंसर यूं ही तीस सेकंड में आएगा। हम्म, चलिए अब आ जाते हैं इस साल का जो एडवांस्ड का मैं तुम्हें क्वेश्चन कह रहा था उस पर भी बेटा आ जाते हैं एक बार। ठीक है, सब लोग रेडी हैं भाई इस साल का एडवांस का क्वेश्चन करने के लिए? सब करेंगे, ये नहीं कि सर मैं तो मेंस के लिए कर रहा हूं, मेरे लिए मैं क्या करूंगा सर, नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेगा तू, ईजी है ज्योमेट्री, एडवांस में भी ऐसे ऐसे ही आते हैं। C one be circle of radius one with centre at origin, ठीक है, मतलब सी वन की इक्वेशन तो समझ आ गई, x square plus y square बराबर one. C two is circle with radius, circle of radius with centre at A, अच्छा रेडियस आर होगा, रेडियस आर क्योंकि आर दिया हुआ है ना, हाँ, एंड सेंटर ये रहा, तो सी टू की इक्वेशन हो गई x minus four whole square y minus one whole square बराबर आर स्क्वायर। ठीक है, ध्यान से जैसे जैसे डेटा समझ आता जा रहा है लिखते जा रहे हैं। हाँ, रेडियस की वैल्यू वन और थ्री के बीच में है, ठीक है, समझ गए, समझ गए सर। और डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स भी दिख-, निकाल लेता हूं, सी वन सी टू के बीच में डिस्टेंस है root four square plus one square, यानी रूट सत्रह है, समझ गए। और ये क्लियरली बड़ा है, देख उसका रेडियस वन है और इसका मैक्सिमम तीन भी चले जाए तब भी चार आएगा, यानी सी वन सी टू जो है clearly R one plus R two से बड़ा है। समझ आया मैंने कैसे देखा? मैं कह रहा हूं अगर are to ज्यादा से ज्यादा भी ले लूं तीन, तब भी जाके तीन और एक मिला के चार होगा, और जबकि ये तो रूट सत्रह है, चार से बड़ा ही है, यानी डिस्टेंस बिटवीन सेंटर हमेशा बड़ा ही रहना है R one plus R two से, यानी दूर दूर है। मुझे एक बात समझ आ गई है, circles जो है दूर दूर हैं। टू डिस्टिंक्ट कॉमन टेंजेंट्स, देख कॉमन टेंजेंट का क्वेश्चन है, P Q and S T are drawn, tangent PQ touches C one at P and C two at Q, tangent S T, ठीक है। अब कौन सी कॉमन टेंजेंट है बताया नहीं है, तो टू डिस्टिंक्ट है, कोई भी बना लेते हैं, चल डीसीटी बना लेते हैं, कोई भी बना लेते हैं बेटा, दूर दूर circles हैं और डीसीटी बना लेता हूं। सर टीसीटी क्यों नहीं, टीसीटी बना ले, जो भी अब कुछ दिया नहीं है तो हमने कोई भी दो बना ली। और क्या बोल रहे हैं, ये थी common tangents PQ and ST, PQ and ST है, ठीक है। C one at P and C two at Q, ये वाला सी वन है तेरा और ये सी टू है। और दूसरी वाली कह रहे हैं C two tangent S T touches C one at S, सही बनाइए figure. Mid point of the line segments P Q and S T, mid points, आया ना मजा बेटा, इनके दोनों के जो मिड पॉइंट्स हैं वो कह रहे हैं वो क्या है, to form a line which meets X X. तो ये जो लाइन है ये कौन सी लाइन है, जल्दी बता बेटा। मिड पॉइंट को जब ज्वाइन करूंगा तो ये कौन सी लाइन बन रही होगी, मिड पॉइंट्स कहां से पास करते हैं? मिड पॉइंट कहां से पास करते हैं? डीसीटी और टीसीटी कौन बाइसेक्ट करता है इनको? सर रेडिकल एक्सिस करती है, तो ये लाइन रेडिकल एक्सिस है, समझा बेटा? हाँ, रेडिकल एक्सिस हो गई ये वाली डॉटेड लाइन, क्योंकि मिड पॉइंट्स को ज्वाइन किया है हमने। ठीक है, समझ गया। वो एक्स एक्सिस को बी पे मिलता है, एक्स एक्सिस को बी पे मिलता है, मतलब अल्फा कॉमा जीरो ले लेता हूं बी। ठीक है, ए बी डिस्टेंस, ए दिया है फोर कॉमा वन, ए तो ये था फोर कॉमा वन। ठीक है sir, hmm, A B distance four, A root five दिया हुआ है, तो इससे अल्फा निकल आएगा ना, क्योंकि बी पॉइंट था एक्स एक्सिस का, तो मैंने वाई जीरो ले लिया। तो अब ए बी डिस्टेंस को रूट फाइव ले लेता हूं, उससे क्या होगा बेटा, निकल आएगा ये अल्फा माइनस फोर का whole square beta sorry zero minus one का whole square equal to five. तो अल्फा माइनस फोर बराबर प्लस माइनस टू, अल्फा की value four plus minus two, alpha या तो छः आ गया या दो आ गया। अभी अल्फा की दो वैल्यूज आ गई हैं भाई। हम्म, अब क्या करें, अल्फा तो आ गया, देख मेरे पास ये पॉइंट आ, मैं अभी तुम्हारे साथ कर रहा हूं, मैंने किया नहीं है क्वेश्चन। अब क्या निकालना है, वैल्यू ऑफ आर स्क्वायर। अच्छा, तो अब ये लाइन तो वो भी है, क्या है, रेडिकल एक्सिस भी है सर, ये लाइन, ये लाइन तो रेडिकल एक्सिस भी है। हाँ, तो रेडिकल एक्सिस कैसे मिलती है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके। तो इक्वेशन ऑफ आर ए, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सोच इसको खोलूंगा, x square minus y square तो कट जाएगा, तो sixteen minus eight x plus one minus two y equal to r square minus one. देख लो सही लिखा है मैंने। बेसिकली सेकंड को फर्स्ट से माइनस कर दिया क्योंकि रेडिकल एक्सिस, अब मैं इस लाइन की इक्वेशन निकालने की कोशिश कर रहा हूं, राइट। वो कैसे मिलती है, circle को सब्ट्रैक्ट करके। तो सेकंड माइनस फर्स्ट कर दिया, एक ही बात है। ये कितना हो गया, अट्ठारह, हम्म, सोलह सत्रह अट्ठारह equal to eight x plus two y plus r square. ये कौन सी लाइन आ गई, रेडिकल एक्सिस। रेडिकल एक्सिस आ गई। और रेडिकल एक्सिस किससे पास करानी है, रेडिकल एक्सिस आपको पास करानी है अल्फा कॉमा जीरो से। अल्फा की दो वैल्यू है, अल्फा कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई करा दे। देखो तो 18 equal to eight alpha plus r square. अब नोटिस करो, अगर मैं अल्फा की वैल्यू बेटा, अल्फा की जो दो वैल्यू आई थी, अगर अल्फा 6 डाल दूंगा तो यहां कबाड़ा मच जाएगा। 6 डालते ही आर स्क्वायर नेगेटिव आ जाएगा, यानी समझ आ गया अल्फा 6 रिजेक्ट होगा, अल्फा 6 रिजेक्ट होगा। सो अल्फा सिर्फ 2 ही डाल सकता हूं ताकि यहां पे आर स्क्वायर बन जाए पॉजिटिव क्वांटिटी।
अट्ठारह माइनस सोलह, दो बन गया आर स्क्वायर का वैल्यू। टफ था, बता, कोई टफ क्वेश्चन तो मैं नहीं बोल सकता यार इसको। अगर तुमने एक बार circle पढ़ा है और रिवीजन कर रहे हो तो डेफिनेटली तुम्हें इजी लगा होगा, बट पहली बार पढ़ रहे हो तो डेफिनेटली टफ थोड़ा लग सकता है, बट अदरवाइज तो इजी कहोगे यार इसे एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम्म, तो दोबारा रिपीट कर रहा हूं एक बार देखो। सबसे पहले मैंने देखा कि भाई ये जो सवाल है उसमें जो फिगर दी थी वो ऐसी कुछ है, टीसीटी नहीं दी थी, मैंने मान ली टीसीटी भी कर ले, फर्क नहीं पड़ता उसमें, ठीक है। तो उन्होंने सबसे पहले जो डेटा दिया उस हिसाब से दूर दूर है, दूर दूर का भी कोई काम नहीं आया। फिर मैंने कहा यार मिड पॉइंट्स को जब ज्वाइन किया है तो वो तो रेडिकल एक्सिस है, रेडिकल एक्सिस का एक पॉइंट दिया है alpha comma zero x axis का बी, और A B distance root five, देख लास्ट में जाके देते हैं वो डेटा हमेशा। ए बी रूट फाइव की मदद से मैंने अल्फा निकाल लिया है, देख ए बी जो रूट फाइव है इससे अल्फा की दो वैल्यू आ गई, रेडिकल एक्सिस का एक पॉइंट आ गया। रेडिकल एक्सिस का पॉइंट मतलब कि सर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, जो रेडिकल एक्सिस आएगी ये लाइन आ गई, उसमें अल्फा जीरो सेटिस्फाई करा दो क्योंकि वो लाइन रेडिकल किस पर बेस्ड है, रेडिकल एक्सिस बाइसेक्ट करती है डीसीटी टीसीटी प्रॉपर्टी सेवन पर। बेटा ये क्वेश्चन पूरा का पूरा आधारित था इस प्रॉपर्टी पर, ये वाली जो मैंने तुम्हें बताई थी कि ये जो बाइसेक्ट करती है रेडिकल एक्सिस होती है, यही बस यूज हुई है, राइट। हाँ ना, बढ़िया बता रहा हूं मैं तुम्हें, ज्योमेट्री एंड तक पढ़ोगे तुम्हें एडवांस के क्वेश्चन इजी ही लगने हैं, सिर्फ फंसते वो हैं इसमें जो छोड़ देते हैं बीच में। चलो रेडिकल सेंटर की अब बात कर ली जाए। रेडिकल सेंटर कुछ नहीं होता, बस एक छोटा सा फंडा है, इस पे कभी सवाल आया नहीं है जेई में, बट थोड़ा बता देता हूं। मान लो तीन रेडिकल एक्सिस, तीन circles हैं, अभी तक दो circle चल रहे थे, अब तीन हैं, मान लेते हैं तीनों की रेडिकल एक्सिस लिखता हूं एक एक करके, इस दो की लिख लिए, इन दो की, क्योंकि रेडिकल एक्सिस तो दो दो की होती है। जो तीनों रेडिकल एक्सिस होती हैं वो एक ही पॉइंट पर जाके मिलती हैं बेटा, जिसको हम बोलते हैं रेडिकल सेंटर। अब सर क्यों मिलती हैं? अब देख जैसे ट्रायंगल में होता है ना, ऑल्टीट्यूड एक ही जगह जाके मिलते हैं, होता है तो होता है, ऑर्थो सेंटर बोलते हैं उसे, होता है तो होता है भाई। वैसा ही कुछ कि यहां भी तीनों रेडिकल एक्सिस एक ही जगह जाके मिलती हैं, और जो वो पॉइंट होता है इस पॉइंट को बोला जाता है radical centre of three circles, radical centre of three circles, तीन circles का रेडिकल सेंटर बोला जाता है। और इसकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी हो जाएगी कि यहां से, क्योंकि इस पे और इस पे लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर है, इस पे इस पे भी बराबर है, तो तीनों की लेंथ ऑफ टेंजेंट इस पॉइंट से बराबर आएंगी, क्योंकि इस लाइन का मतलब ये दोनों बराबर, इस लाइन का मतलब ये दोनों बराबर, इस लाइन का मतलब ये दोनों की टेंजेंट बराबर। तो क्योंकि ये पॉइंट तीनों पर कॉमन है, तो रेडिकल सेंटर से तीनों पे लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर बनती है। ठीक है भाई, ये तीनों लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर बनती हैं।
ऐसे। सर क्लास कितनी देर चलेगी? बेटा अब ज्यादा देर की नहीं रह गई है, घंटा भर समझ ले। और हम्म हाँ, point of intersection of R A, तो कोई भी, जैसे तुम ऑल्टीट्यूड का इंटरसेक्शन निकाल के निकाल लेते हो ना, कोई भी दो ऑल्टीट्यूड का इंटरसेक्शन निकाला ऑर्थो आ गया, ऐसी कोई भी दो आर ए का रेडिकल एक्सिस का इंटरसेक्शन निकाल के ऑर्थो सेंटर निकाल सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऑर्थो सेंटर में, इसमें देखो रेडिकल सेंटर में करने को भी एक घंटा और पढ़ सकते हैं, बट उतनी डेप्थ में कोई जाने की जरूरत है नहीं बेटा, क्योंकि क्वेश्चन कभी आया नहीं है इसमें, ना मेंस में ना एडवांस में, कोई फायदा नहीं है उतनी डेप्थ में जाने का। चलो आगे बढ़ेंगे। ऑर्थोगोनल circles, अब थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से बेटा ये लास्ट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। रेडिकल एक्सिस हमने पढ़ लिया है, ऑर्थोगोनल circle बचा है लास्ट टॉपिक। फिर हम आ जाएंगे अब PYQs पर। PYQ शुरू होने वाले हैं और इसके ऊपर दो तीन सवाल करा के PYQ करेंगे। तो ऑर्थोगोनल circles होते क्या हैं? एक ऑर्थोगोनल वर्ड जहां भी आ जाए, ऑर्थोगोनल का मतलब होता है परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर ट्वेल्थ में पढ़ोगे ऑर्थोगोनल वेक्टर्स, मतलब perpendicular vectors, angle between them is 90। तो circles के बीच में एंगल 90 कैसे होता है? देखो पहली बात तो circles के बीच में एंगल डिफाइंड कैसे होता है? ये लाइंस के बीच में तो एंगल बड़ी आसानी से डिफाइंड है ये, बट कोई भी कर्व्स के बीच में एंगल डिफाइंड होता है उनकी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर जो टेंजेंट्स होती हैं, जैसे ये वाले पॉइंट पे जो टेंजेंट्स हैं, इनके बीच का angle is called angle between circles. और ये 90 दिया है इस बार क्योंकि ऑर्थोगोनल circles हैं। तो ऑर्थोगोनल circles का मतलब है angle between tangents at their point of intersection is 90। Similarly नीचे भी 90 होगा, हाँ बिल्कुल, यहां पे भी ऐसे ही बिल्कुल 90 बनेगा, ये दोनों जगह 90 बनाएगा सिमेट्री से। हम्म, अब सब लोग एक घंटे कंसंट्रेट करें भाई, क्योंकि बहुत मजा आने वाला है अगले कुछ टाइम में, क्योंकि जैसे ही थ्योरी खत्म होगी फिर मिक्स PYQs करेंगे, फिर तुम देखना कितने तुम भी कर पा रहे हो, और कुछ सवाल फिर होमवर्क में दूंगा इसी के। चलिए तो अब क्या बोल रहा हूं तो ऑर्थोगोनल इसका मतलब है टेंजेंट्स के बीच में एंगल 90। अब ध्यान से सुनना, क्योंकि इनके बीच में एंगल 90 है, बट एंगल तो 90 टेंजेंट और रेडियस के बीच में होता है, है ना भाई। तुझे पता है एक बात कि अगर ये टेंजेंट है, इसके परपेंडिकुलर लाइन तो सेंटर से पास करेगी, यानी अगर ये टेंजेंट है बेटा तो जो इसके परपेंडिकुलर लाइन है वो इसके सेंटर से पास करेगी। बड़ा प्यारा फंडा लग गया कि एंगल बिटवीन टेंजेंट 90 है, तो मतलब अगर ये टेंजेंट है तो ये रेडियस हो गया। सिमिलरली ये इसकी टेंजेंट है तो ये इसका रेडियस, यानी एक दूसरे के सेंटर से पास करेगा कौन, टेंजेंट्स। या ऐसे बोल सकते हो उसका टेंजेंट उसका नॉर्मल बन जाएगा। टेंजेंट इसका जो था वो इसका नॉर्मल हो गया और इसका टेंजेंट उसका नॉर्मल सेंटर से पास। और अब इस ट्राइंगल में जरा पाइथागोरस लगा देता हूं, इसको ले ले minus G one minus F one minus G two minus F two, और ये तो रेडियस वन है ही, और ये रेडियस टू है ही, और ये डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स हो गया बेटा। तो जो एक कंडीशन बन गई ऑर्थोगोनल circle की वो बन गई डी स्क्वायर बराबर R one square plus R two square. ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हो तुम, पाइथागोरस लग गई ना, डी स्क्वायर बराबर R one square plus R two square. हम्म, इधर देख, तो अब एक कंडीशन तो ये भी याद रखनी है ऑर्थोगोनल circles के लिए, डी स्क्वायर बराबर R one square plus R two square होता है। अब थोड़ा सा G one F one C one में खेलते हैं भाई, इन दोनों में जल्दी से डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे तो G one minus G two whole square plus F one, coordinate geometry ला रहा हूं, और आर वन स्क्वायर क्या होता है, G one square plus F one square minus C one, G two square plus F two square minus C two. इसको जरा ओपन कर दे, G one square plus G two square minus two G one G two plus F one square plus F two square minus two F one F two, और राइट साइड में तो यही है, तो G one square G two square ये देखो कट गए, F one square F two square भी बेटा कट गए, क्या क्या बच गया, लेफ्ट में बच गया minus two G one G two minus two F one F two, और राइट में बच गया minus C one minus C two, minus भी उड़ा दो तो two G one G two plus two F one F two equals to C one plus C two. इसको बोला जाता है कंडीशन फॉर ऑर्थोगोनैलिटी, बस बहुत इंपॉर्टेंट, इसको याद रख लो, कंडीशन फॉर ऑर्थोगोनैलिटी। अगर कभी भी दो circle ऑर्थोगोनल बोल दें तो तुझे या तो ये इस्तेमाल करना है अगर जनरल circle दिए, या ये इस्तेमाल करना है, दोनों में से कुछ एक लगा के क्वेश्चन तेरा हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। करके देखें, चलो लगाते हैं ऑर्थोगोनल circle पे कंडीशन फॉर ऑर्थोगोनैलिटी लगाते हैं। चलो एक सवाल ये देखते हैं, फिर एक जेई का सीधे क्वेश्चन करा दूंगा तुम्हें। Equation of circle which passes through origin, बहुत प्यारी बात है, अगर ओरिजिन से पास कर रहा है तो circle हो गया X square plus Y square plus two G X plus two F Y, C तो जीरो ही हो जाएगा क्योंकि ओरिजिन से पास करना है। And centre lies on the line, centre होता है माइनस जी माइनस एफ, तो वो इसको सेटिस्फाई करा दे। देख कितना आसान सा सवाल हो गया, यानी जी प्लस एफ बराबर माइनस चार। दो इक्वेशन चाहिए क्योंकि जी और एफ चाहिए, और cuts the circle orthogonally, so orthogonality की कंडीशन होती है two G one G two plus two F one F two is C one plus C two, right. G two, G one कितना है, ध्यान से देखना, G one, two G one minus four है, तो जी वन माइनस टू है। अब यहां गलती हो जाती है, जी टू, सॉरी जी वन तो जी है, जी वन जी टू तो माइनस टू है, एफ टू भी बेटा वन है। सेंटर मत निकाल देना, कई लोग यहां सेंटर निकाल देते हैं फिर गलती हो जाती है। सेंटर नहीं चाहिए मुझे, जी वन जी टू चाहिए। सेंटर तो माइनस जी वन होता है, माइनस जी टू होता है, राइट। तो जी टू की वैल्यू माइनस टू है, एफ टू की वैल्यू वन है और सी टू की वैल्यू चार है। सी वन तो जीरो ही है भाई, क्योंकि इसका सेंटर तो जीरो है, और कांस्टेंट टू, जी वन की जगह जी, जी टू की जगह minus two, condition for orthogonality लगा रहा हूं, एफ वन की जगह एफ, एफ टू की जगह वन और जीरो प्लस फोर ऐसा। तो minus four G plus two F बराबर फोर, तो एफ माइनस टू जी बराबर टू। ये बन गई बेटा दूसरी इक्वेशन ऑर्थोगोनैलिटी से। हाँ ठीक है, अब तो दो इक्वेशन दो अननोन सॉल्व कर लियो बेटा, जी और एफ, जी और एफ सॉल्व हो जाएंगे, अब तो इसमें कुछ नहीं रह गया। इजी क्वेश्चन है और बिलीव मी एडवांस में आते हैं ये। अभी दिखाऊं तुझे, देख दिखा देता हूं। ऑर्थोगोनैलिटी पे क्वेश्चन बहुत बार आ चुके हैं एडवांस्ड में, 2014 में आया है अभी, और भी रिसेंटली भी आया है, एक मेरे पास ये था मैंने दे दिया। Circle passes through zero comma one and is orthogonal to circle this and this, समझ गया? तो circle जो है जीरो कॉमा वन से पास कर रहा है, तो circle की इक्वेशन मान लेते हैं X square plus Y square plus two G one X two G X plus two F Y plus C बराबर जीरो, जीरो कॉमा वन डाल दे, तो two F plus C plus one बराबर जीरो। एक इक्वेशन तो ये बन गई जी एफ सी में, बस तीन इक्वेशन बनानी है। हम्म सर प्लस टू होगा ना, बस यही तो तुम समझे नहीं बेटा, सेंटर थोड़ी ना निकालना है, सेंटर नहीं निकालना है भाई जो तुम प्लस टू सोच रहे हो, जी टू निकालना है बस। टू जी माइनस फोर है तो जी टू माइनस टू हो गया, सेंटर मत निकाल, ये गलती हो जाती है इसमें, सेंटर नहीं निकालना है। अब देख इसको ऑर्थोगोनली कट करना है, इसको पहले अच्छी तरह तमीज से लिख लेते हैं। X square plus Y square minus two X minus fifteen equal to zero. तो यानी इसका देख जी वन क्या है माइनस वन, इसका एफ वन क्या है जीरो और इसका सी वन है माइनस पंद्रह। तो जल्दी से इसके साथ ऑर्थोगोनल करता हूं, two G one G two, तो two G G one two F F one equal to C one plus C two. तो यहां से क्या आ गया, ये तो जीरो हो गया, minus two G equal to C minus पंद्रह।
तो c plus two g equal to पंद्रह हो गया। सेकेंड इक्वेशन आ गई भाई साहब, सेकेंड इक्वेशन आ गई। और तीसरी कैसे आएगी, इसके भी ऑर्थोगोनल है, इसके भी ऑर्थोगोनल है भाई साहब, तो लगा दीजिए x square plus y square minus one बराबर जीरो, इसका जी टू है जीरो, एफ टू है जीरो, सी टू है माइनस वन, तो two g g two, two f f two equals to zero zero, C की वैल्यू तो बेटा वन हो गई। बहुत ही प्यार से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हाँ, बहुत ही प्यार से क्वेश्चन सॉल्व हो गया बेटा। सी की वैल्यू देख वन हो गई, सी की वैल्यू वन यहां पे पुट कर दे तो two f plus one plus one plus two बराबर जीरो, यानी एफ तो माइनस वन आ गया, और बेटा सी को वन यहां पुट कर दे तो टू जी बराबर चौदह, तो जी बराबर सात आ गया। जी एफ सी सब निकल गया, जी एफ सी सब तीन इक्वेशन बना ली, तीन अननोन्स थे। हाँ जल्दी बता बेटा, जी एफ सी निकल गया, हो गया ना क्वेश्चन। अब क्या निकालना है हमें, सेंटर बताना है, तो centre minus g minus f होता है, तो सेंटर आ गया माइनस सेवन वन, बहुत बढ़िया, minus seven one, multiple correct है। रेडियस भी निकालेंगे, रेडियस भी निकाल दो फॉर्मूला लगा के। रेडियस होता है root g square plus f square minus c, c था वन, रेडियस सात आ गया भाई, रेडियस सात आ गया। B and C options correct हो गए, बहुत बढ़िया, शाबाश, काफी लोगों ने आंसर निकाल दिया है, very nice. <clears throat> B and C multiple correct question हो गया सॉल्व, ठीक है भाई। चलो तो ऑर्थोगोनल circles की बातें हमने कर ली हैं, अब आ जाती है बारी PYQs की। थोड़े से PYQ करेंगे, ज्यादा नहीं, दस हैं, पांच मैं कराऊंगा, पांच तुम्हें होमवर्क दूंगा, ठीक है, मजा आएगा। देखो रेडी हैं क्या सब लोग? जल्दी बताएं कि सर हम रेडी हैं या नहीं हैं। हाँ हम्म, या ब्रेक चाहिए, जल्दी बोलो। मेरे हिसाब से ब्रेक तो नहीं बनता यार, अब पांच छह क्वेश्चन, हार्डली बीस मिनट, फिर ते दस मिनट का ब्रेक मांगेगा। नो ब्रेक सर। हम्म, क्या करेगा ब्रेक लेके भाई? यही तो तेरी आदत है जो तेरे को सुधारनी है। थोड़ी थोड़ी देर में बेटा जो उछलने लगता है, सीट से नहीं बैठा जाता, कंसंट्रेशन नहीं होता, वो नहीं करना है बेटा अपने को, उसी की हैबिट चेंज करनी है। रेडी सर, शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड।
<clears throat> देखो मेरी आवाज़ भी बेटर हो गई जो लेक्चर स्टार्ट किया था उसके बाद से अभी तक I think बोलते बोलते बेटर हो गया। I don't know how, बस तुम्हारे ही बेटा ऊपर वाला शक्ति देता है, जब तुम लोग इतना एफर्ट और इतना प्यार देते हो तो अच्छा लगता है और अपने आप ही अंदर से एनर्जी आती है। <clears throat> तो जिनको लग रहा है ब्रेक, थोड़ा सा यार एफर्ट मार, कोशिश कर देख, ब्रेक लेगा क्या ही होगा उससे, क्या होगा? ऐसी कोई मुश्किल हो रही है, सांस नहीं आ रही क्या तुझे जो ब्रेक चाहिए? ऐसी तो कोई घटना नहीं हो रही ना कि जो बिल्कुल ही असहनीय है। अगर ऐसा कुछ नहीं हो रहा तो ब्रेक मत ले, अपने आप से वादा कर यार, एफर्ट मारो, ट्रस्ट मी एंड में अच्छा लगेगा कि हाँ यार मैं उठना चाह रहा था बट मैं बैठा रहा और एफर्ट मारे मैंने, उससे you will come out better. ठीक है, हम्म, नो ब्रेक सर, रेडी। चलिए तो स्टार्ट करेंगे अब 2023 के थोड़े मिक्स करके अब PYQs करेंगे। अभी तक मैंने तुम्हें कॉन्सेप्ट, देखो इस circle में चैप्टर ऐसा है, पहले कॉन्सेप्ट सीखने पड़ते हैं, कहाँ पे क्या मिक्स हो जाए। पहले पीएनसी वगैरह क्वाड्रेटिक मैंने तुम्हें इंडिविजुअली साथ साथ बहुत सारे PYQ करा दिए थे, अभी भी कराए हैं बट मेनली अब हम लास्ट में कर रहे हैं। A one A B one A two B two be two distinct points on a circle with centre root two root three. ठीक है, दो पॉइंट्स हैं जी, समझ गए, circle के ऊपर जिसका सेंटर ये है, ओ इज ओरिजिन। अच्छा <clears throat> खेल थोड़ा सा समझ आ रहा है, फिगर बनानी सबसे इंपॉर्टेंट है। सेंटर तो समझ गए भाई, बड़ा अजीबो गरीब है, root two comma root three. अब ओरिजिन कहाँ है? पहला समस्या ये कि ओसी जो है परपेंडिकुलर है सीपी एंड सीक्यू दोनों के। अच्छा समझ पा रहे हो भाई साहब कि सीपी और सीक्यू दोनों के ओसी परपेंडिकुलर है, ये कैसी अनोखी बात है, समझ गया। बेसिकली देख, अगर ओसी कहीं पर भी ले ले, वो बाहर ले ले अंदर ले ले, ओसी फिगर ही तो मेन है यहाँ, फिगर बनाने की कोशिश करो एक बार, मैं तो समझ गया, तुम बनाने की कोशिश करो। हाँ फिगर बनाने की कोशिश कर, दो सेकंड दे रहा हूं कि ओसी लाइन ऐसी है जो दोनों सीपी एंड सीक्यू के परपेंडिकुलर है, और पी एंड क्यू कहां है, सरकमफ्रेंस पे है, तो इस तरह से नहीं हो जाएगा ऐसा कुछ, सोच के देख, इस तरह से कुछ हो जाएगा बेटा, ऐसा कुछ कि भाई ओसी और ओसी जो है वो सीपी और सीक्यू दोनों के परपेंडिकुलर बन गया, देख, क्योंकि सी सेंटर है ना। हाँ diameter, very good, diametric ends हो गए, बहुत प्यारी बात बोली, डायमेट्रिक एंड्स हो गए बेटा। हाँ सर समझ गए। अब इसके कोऑर्डिनेट जो भी हैं ए वन बी वन वो बाद में देखेंगे, A one B one A two B two, ये फिगर का ही क्वेश्चन है मेन, बाकी तो फिर बच्चों वाली मैथ है इसमें। If area of triangle OCP, OCP का एरिया अच्छा इस ट्राइंगल का कह रहा है area half base into height कर दे, हाफ बेस इंटू हाइट कर दे बेटा, हाफ बेस इंटू हाइट कर देते हैं। तो एरिया हो गया, देख ओसी लेंथ तो पता है हमें, ओसी लेंथ हो गई root of two plus three, distance formula लगा दिया तो ओसी तो रूट फाइव आ गई, तो half root five into OP, half base हो गई, सॉरी ओपी नहीं पीसी, बेस हो गई पीसी, हाइट हो गई ओसी, ओसी तो रूट फाइव है, डिस्टेंस फॉर्मूले से मैंने निकाल ली, और ये एरिया दिया है root thirty five by two. वाह वाह वाह, पीसी की वैल्यू रूट सेवन आ गई, पीसी की वैल्यू बेटा रूट सेवन आ गई, ठीक है, ये रूट सेवन आ गई इतनी, ये रूट फाइव थी तो ये सात पांच बारह, ये रूट बारह हो गई, तो ये वाली रूट बारह हो गई बेटा ओपी। हाँ हम्म ठीक है भाई, बस अब क्या है ये देख, इसका डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दे, A one square plus B one square, OP की लेंथ हो गई रूट ट्वेल्व का स्क्वायर ट्वेल्व हो गई, यानी A one square plus B, और सेम लॉजिक से ये भी रूट ट्वेल्व आ जाएगी, तो A two square plus B two square भी ट्वेल्व आ जाएगी। दोनों को बेटा कर दे ऐड, जैसे ही दोनों को ऐड करेगा, ये देख यही तो पूछा है, यही पूछा है, हो गया चौदह, चौबीस हो गया, देख बारह बारह, तो ट्वेंटी फोर इसका आंसर होना चाहिए, ट्वेंटी फोर आंसर होना चाहिए, ट्वेंटी फोर। डायमीटर होना जरूरी कैसे है, क्योंकि दोनों ही सी से ही स्टार्ट, देख सी पॉइंट कॉमन है सबका, ओसी का भी, सीपी का भी, सीक्यू का भी, तो खुद सोच ले, और सी सेंटर है, अब खुद ही सोचना, यही तो समझने वाली बात थी बेटा कि अगर ओसी लाइन परपेंडिकुलर लेनी है दोनों के, तो अगर यहां है तो दूसरा यहीं तो होगा, क्योंकि लीनियर पेयर वन एट्टी बनेगा तो वो फ्लैट लाइन हो जाएगी, डायमीटर बन जाएगा बेटा, समझा। ओरिजिन में लाया आउटसाइड, बाहर ले ले, कोई फर्क थोड़ी पड़ा ओरिजिन अंदर लेने का, फिगर ही तो बनाई है, तू ओरिजिन को बाहर लेके कर ले ले, यहां ले ले, फर्क क्या पड़ रहा है उससे, फर्क पड़ नहीं रहा ना कुछ, पड़ नहीं रहा फर्क, बट क्योंकि वो रूट पांच है इसलिए वो छोटा ही अंदर ही रहेगा रेडियस से, फिगर बनाने में कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है ना। हमने तो क्या ही लिया है, ओरिजिन को अंदर कहीं कंसीडर थोड़ी किया, हमने तो पाइथागोरस लगाई है भाई, पाइथागोरस तो हमेशा ही वैलिड है, चाहे ओरिजिन बाहर हो चाहे अंदर हो, क्या फर्क पड़ता है। हाँ ओरिजिन जहां मर्जी लाए करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो अगले पर आए, अगले पर आए, इंटरेस्टिंग था ना ये वाला क्वेश्चन। चल एक और लेते हैं, एक और दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन लेते हैं, अब तुम करोगे।
हम्म, क्या है इसमें? Two circles in first quadrant of radius R one and R touch coordinate axis. आहा हा, इसको देखते ही तो बेटा खुश हो जाओ कि सर दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहे हैं। आज ऐसा सवाल किया था, याद कर, दोनों ही कोऑर्डिनेट फर्स्ट उसमें कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहे हैं और दोनों ही इंटरसेप्ट टू कट कर रहे हैं ऑन दिस लाइन। अब देख दोनों सब कुछ कर रहे हैं, सभी कुछ सेम दिया है दोनों का, तो मैं दो लूँगा ही नहीं। ये बड़ी प्यारी टेक्निक बता रहा हूं कि मैं क्या कह रहा हूं भाई, अगर दो circle सेम ही चीजें कर रहे हैं तो एक ले ले, अपने आप दो आंसर आ रहे होंगे, समझा। बड़ी प्यारी टेक्निक होती है maths में, ज्योमेट्री में स्पेशली, कि भाई दो circle हैं, हाँ सर दो हैं, जो भी है, तो अब अगर वो दोनों circle क्या कर रहे हैं, दोनों ही कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहे हैं, तो सेंटर आर कॉमा आर ले लेता हूं। अब R one R one R two R two भी ले सकते हो, बट अपने आप आर की दो वैल्यू आएंगी ना, काहे टेंशन लेनी। और दोनों ही x plus y equal to two पर टू यूनिट्स कट कर रहे हैं, ये टू है लेंथ, ठीक है सर समझ गए। तो देख दो आंसर आएंगे, मैं कह रहा हूं अपने आप दोनों हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो कहां गया, ये रहा, सेंटर का परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेजर कर लेता हूं, सीपी, ये वन हो जाएगा और ये आर हो गया, क्योंकि वो टू था, टू यूनिट्स था, तो ये आधा वन हो गया पीए, राइट। हम्म, चल अब जल्दी से देखते हैं, CP perpendicular distance of point, so R plus R minus two upon root two का मॉड, ये हो गया पीसी, तो पीसी हो गया two R minus two by root two का मॉड, तो पीसी हो गया टू कॉमन, तो root two times R minus one, ये पीसी निकल आया बेटा। और फिर पाइथागोरस लगा देते किसमें, ये आर है, ये पीसी निकाल लिया, ये वन है, तो जल्दी से in triangle ACP, in triangle ACP फिर से बेटा पाइथागोरस लगाया जाए। बस खोल दो, अब क्या बचा है यार, क्वेश्चन ही हो गया है तो शुरू होने से पहले। आर में एक क्वाड्रेटिक बन गई, ऑटोमेटिकली दो आएंगी, मैंने बोला ना, क्योंकि सारी प्रॉपर्टी दोनों के लिए थी, मैंने एक के लिए सॉल्व कर दिया, अपने आप दो आंसर्स आएंगे, आर वन आर टू निकल जाएंगे, जल्दी निकालो। तो आर स्क्वायर बराबर one plus two R square plus two minus four R, R square काटो इससे, हम्म, so R square minus four R plus three बराबर zero, so R minus three R minus one, factor भी हो गए भाई, सवाल भी सॉल्व हो गया, वन एंड थ्री दो रेडियस आ गए। हम्म, आर वन और आर टू की वैल्यू रख दें यहाँ, एक आर वन वन ले ले तो one square plus three square minus one into three, और एक दस माइनस तीन सात हो गया बेटा आंसर। सेवन होना चाहिए भाई आंसर, देखें आंसर होना चाहिए सेवन। हम्म, हो गया ना, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। <clears throat> सेवन आपका आंसर आ चुका है। तो ये खुद सवाल देखो यार, ये क्या है, मतलब क्या ये मुश्किल है? नहीं है बेटा, कर सकता है तू। सर इतनी जल्दी फैक्टराइज कैसे? <laughs> अर्जुना वाले समझ जाएँगे कैसे करता हूँ बेटा। क्वाड्रेटिक का इस्तेमाल करता हूँ मैं, पहले हिट एंड ट्रायल मार देता हूँ, प्रोडक्ट ऑफ द रूट तीन, सम ऑफ रूट चार, तीन और एक चार, उल्टा कर देता हूँ मैं सम और प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके। <laughs> हाँ चलो बेटा आगे चलते हैं, अगले सवाल पर आएँगे। अगला सवाल, एक और सवाल देखा जाए क्या है। चल इसी तरह का एक देता हूं इसी कॉन्सेप्ट पर, क्योंकि एक ऑलरेडी अभी हमने किया है टचिंग दी एक्सिस। देखो थोड़ा सा भी ये मजेदार है, circle, क्योंकि इंटीजर टाइप है, देख थोड़ा तो हैवी होगा उससे। Circle passing through alpha beta in first quadrant touches the two coordinate axis at A and B. Figure बनाते हैं, फिर से दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच कर रहा है ए और बी पे, ये ए है और ये बी है, सेंटर उसका आर कॉमा आर होगा, इतनी बात हमें पता है। Point P is above the line A B, ये जो लाइन ए बी है इसके ऊपर है कहीं पी। अच्छा चलो अच्छी बात है, ए के कोऑर्डिनेट्स आर जीरो हो जाएँगे, इसके जीरो आर हो जाएँगे, इतनी बात तो हमें पता लग गई, समझ गए। Point Q on the line segment A B, A B जो लाइन सेगमेंट है इसके ऊपर एक पॉइंट क्यू लेना है, जो क्या है, foot of perpendicular from P on A B. ओ हो हो, मजा आ गया भाई, ऐसे कुछ फुट ऑफ परपेंडिकुलर बन गया। ठीक है sir. If P Q is equal to ग्यारह, अच्छा पी क्यू की वैल्यू ग्यारह दी है, तो अब मुझे एक बात समझ आ रही है यार कि इस लाइन की इक्वेशन लिख लेता हूं एक्स वाई इंटरसेप्ट फॉर्म से। कैसे आई मेरे दिमाग में बात, x plus y equal to r, क्योंकि मुझे ये डिस्टेंस लिखना है इस पॉइंट, अब क्यू के कोऑर्डिनेट तो है नहीं, देखिए डिस्टेंस ग्यारह दिया है, दो तरह से सोच सकता हूं, या तो ये डिस्टेंस फॉर्मूला लगाऊं, उसके लिए पॉइंट नहीं था, मैंने ये सोचा क्विक, फिर मैंने कहा अच्छा डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फॉर्मूला लाइन लगा दूँगा, लाइन की इक्वेशन है, इसलिए मैंने लाइन की इक्वेशन लिख दी। हाँ जल्दी से कर अब, तो अल्फा बीटा का perpendicular distance alpha plus beta minus r upon root two का मॉड, बराबर 11। तो alpha plus beta minus R का मॉड 11 रूट टू हो गया, ये गिवन है मेरे पास, एक इक्वेशन बन गई। ठीक है भाई, क्वेश्चन से थोड़ा डर लग रहा है क्योंकि तीन तीन अननोन है, अल्फा बीटा आर, देखते हैं कैसे इंटीजर टाइप बनेगा, आगे देखते हैं। पॉइंट क्यू ऑन द, ठीक है ठीक है ठीक है, P Q is equal to 11, the value of alpha beta is. अब क्या किया जाए, अब फंस गए यार, क्या करें सोच। अब एक जो मेरे माइंड में थॉट आ रहा है वो ये कि भाई circle की इक्वेशन तो मैं पॉइंट लाई करेगा ना, circle की इक्वेशन हो गई, equation of circle, equation of circle हो गई sir x minus R whole square y minus R whole square equal to R square, क्योंकि सेंटर आर कॉमा आर और रेडियस भी आर। हम्म, हाँ नमस्ते सर, नमस्ते जी, बड़ी जल्दी हो गई आपकी नमस्ते, लेक्चर खत्म होने को आ रहा है अभी, तुम अभी आए होगे, तुम हो सकता है तुम पीछे वाला पार्ट देख रहे हो, कोई बात नहीं, बस पूरा देख लेना। हाँ चल बेटा इधर देखते हैं। अब इसमें मैं कह रहा हूं अल्फा बीटा सेटिस्फाई करा देता हूं क्योंकि circle से पास करेगा, और एक बार इसको खोल के देखते हैं क्या हो रहा है। तो alpha square plus R square minus two alpha R, sir बड़ा खतरनाक सा हो रहा है। हाँ बेटा हो तो रहा है, कोई नहीं, अभी देखते हैं। आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, तो हमारे पास आ गया alpha square plus beta square plus R square minus two alpha R minus two beta R बराबर जीरो। क्या हो गया? मैं देख, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूं कि सबसे छोटा मेथड होगा, जैसे सोच सकते हो तुम एग्जाम में बेटा थॉट प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, शॉर्टेस्ट मेथड इंपॉर्टेंट नहीं होता, क्योंकि भले ही दस लाइन लग जाएं तीन की जगह, बट तेरे को पता तो होना चाहिए ऐसे जाना है, है ना। तो मैं भी बस प्रोसेस लिखे जा रहा हूं जो सब तुम सोच सकते हो, ऐसा कुछ नहीं लिखा मैंने जो तुम ना सोच पाओ। अब मुझे करना क्या है, अल्फा बीटा की वैल्यू निकालनी है। अच्छा अब इस इक्वेशन को देख के मेरे दिमाग में बड़ा प्यारा सा ख्याल आया कि भाई ये A square plus B square plus C square minus two A B minus two B C type की लिखी है, अगर मैं इसको होल स्क्वायर में चेंज कर दूं, alpha plus beta minus R का होल स्क्वायर लिख लेता हूं बेटा, टू अल्फा बीटा मिसिंग थी वो उधर लिख ली। आया कि नहीं आया मजा? मैंने क्या बोला कि भाई देख इसके होल स्क्वायर में ये तीनों आ जाएंगी, minus two alpha beta minus two alpha R आ जाएगी, माइनस टू बीटा आर आ जाएगी, plus two alpha beta missing थी तो वो टू अल्फा बीटा के बराबर कर दी। कैसे आया मेरे माइंड में, इसको इससे लिंक किया, देख ये वाली चीज की वैल्यू इलेवन रूट टू दी है, बस अब यहां पुट कर दे, इलेवन रूट टू का whole square equal to two into alpha beta, यानी one twenty one into two equal to two alpha beta, two two cut गया, सो अल्फा बीटा वन ट्वेंटी वन बन गया, अल्फा बीटा बेटा वन ट्वेंटी वन बन गया। खाना बढ़िया, देख अपने आप लिंक होंगी चीजें, स्टार्ट तो कर, डरना नहीं है क्वेश्चन से।
और भी तरीके बतेरे हो सकते हैं, बट मेरे माइंड में यही थॉट प्रोसेस है भैया कि जब भी circle दोनों एक्सिस को टच करेगा आर आर ले लूंगा और उससे मैंने फिर डिस्टेंस क्रिएट कर दिया और सॉल्व कर दिया। चलिए अगले पर आते हैं, अगले पर आएंगे बेटा। एक और जबरदस्त सवाल उठाते हैं 2023 का। हम्म, A line segment AB of length lambda moves such that the points A and B remain on the periphery of circle of radius lambda. ध्यान से पढ़ो, circle का रेडियस भी लैम्डा है, फिक्स है, ठीक है, और लाइन AB भी की लेंथ भी फिक्स्ड है लैम्डा। तो AB चेंज हो सकती है बार बार, हाँ, क्योंकि लेंथ चेंज हो, लेंथ लैम्डा चेंज, मतलब लेंथ लैम्डा रखते हुए कहीं भी AB की लेंथ बराबर लेंथ की कहीं भी लाइन बना दो ना, ऐसे बन जाएंगी, बहुत सारी बन जाएंगी, ठीक है। Locus of point that divide line segment AB in the ratio two is to three. समझ गए, आहा मजा आ गया। कैसे? देख, सबसे पहले ज्योमेट्री से होगा, ये बात मुझे समझ आ गई क्योंकि ये भी लैम्डा है और ये भी लैम्डा है। अब एक बड़ी प्यारी बात दिमाग में आई कि भाई ये भी लैम्डा है, फिर तो ये तो इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, ये तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बना रहा है। हाँ भाई बना रहा है, बिल्कुल सही बात, बना रहा है। तो यानी कि अगर मैं इसका मिड पॉइंट ज्वाइन करूं ए बी का, तो ये 30 डिग्री हो गया, इक्विलेटरल है ना एबीसी, 30 हो गया। तो लैम्डा इसको पी ले लेता हूं मिड पॉइंट को, तो पीसी तो लैम्डा कॉस 30 हो गया, यानी लैम्डा रूट थ्री बाई टू हो गया पीसी। अच्छा समझ गया, समझ गया। अब हमें कौन सा लोकस निकालना है? Segment AB in the ratio two is to three. तो एक पॉइंट ऐसा कहीं होगा जो टू इज टू थ्री, एक पॉइंट क्यू ले लेता हूं जो A Q is to Q B two is to three कर रहा है। अच्छा, यानी कि ये टू लैम्डा बाय फाइव हो गया। समझ, अगर ये ratio two is to three है तो ये ए क्यू की वैल्यू, क्योंकि टोटल सम तो लैम्डा है, टू लैम्डा बाय फाइव हो गया, और क्यू बी की लेंथ थ्री लैम्डा बाय फाइव हो गया। समझ गए ना, बेसिकली वही फ्रैक्शन यार, टोटल लेंथ लैम्डा है, वो उसको टू के इसको थ्री के ले लिया, सो टू के प्लस फाइव के, टू के प्लस थ्री के इक्वल टू लैम्डा, तो फाइव के इक्वल टू लैम्डा, के की वैल्यू लैम्डा बाय फाइव, यानी टू लैम्डा बाय फाइव ये हो गई और थ्री लैम्डा बाय फाइव ये हो गई, रेशियोज यूज कर लिया। ठीक है, अब देख क्या करूंगा, मतलब जो दिमाग में चलता जा रहा है वो ले रहा हूं। ए क्यू लेंथ मिल गई, अच्छा इसका मतलब, हाँ अब देख दिमाग में क्लिक कर गया कि भाई ये लेंथ निकाल लेता हूं, कैसे निकालोगे? देख पीसी तो है मेरे पास, पीसी स्क्वायर हो गया three lambda square by four. और सोच क्या पीक्यू है? पीक्यू भी बिल्कुल है सर, क्योंकि पीक्यू में ये तो लैम्डा बाय टू था, मिड पॉइंट है, और इसमें two lambda by five minus कर दो, लैम्डा बाय टू में से two lambda by five minus कर देता हूं तो ये निकल आएगा। इससे क्या करूंगा, पाइथागोरस लगा दूंगा इस ट्राइंगल में, समझ गया? इस ट्राइंगल में बेटा पाइथागोरस लगा दूंगा मैं, तो PQ निकल गया, LCM ten, five lambda minus four lambda, lambda by ten हो गया PQ। और अब इस ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम से CQ स्क्वायर बन गया lambda by ten whole square plus PC square which is three lambda square by four. तो ये हो गया लैम्डा स्क्वायर बाय हंड्रेड, इसको भी सौ बना ले, पिछहत्तर, तो seventy six lambda square by hundred. अच्छा, अच्छी बात है भाई, चार कट गया देखो, तो सी क्यू स्क्वायर बन गया नाइनटीन लैम्डा स्क्वायर अपॉन पच्चीस, यानी सी क्यू बन गया बेटा root nineteen lambda by five. C Q distance हमेशा कांस्टेंट आ गया, हो गया ना? देख सी क्यू डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट आ गया, सी तो वैसे ही फिक्स था, तो एक पॉइंट इस तरह से मूव कर रहा है कि सी क्यू डिस्टेंस हमेशा से फिक्स्ड आ गया, इसका डिस्टेंस हमेशा से फिक्स है, तो ये इस तरह से लोकस बनाएगा, इस तरह से लोकस बनाएगा बेटा, यानी सी क्यू डिस्टेंस का रेडियस का circle बना देगा। तो is a circle of radius, बस यही है radius, root nineteen lambda by five. देख रहा है, पाइथागोरस से ही सॉल्व कर दिया मैंने ये क्वेश्चन। अब जो लोग लंबा मेथड लगाएंगे वो फिर क्या करेंगे, circle ले लेंगे x square plus y square बराबर लैम्डा स्क्वायर, और फिर बैठ के बढ़िया मेहनत करेंगे प्रॉपर तरीके के। मैंने सीधे पाइथागोरस दो बार लगा के रेशियो लगा के सॉल्व कर दिया। देख लो जरा एक बार, एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूं क्योंकि मैं कई चीजें समझाने की जगह तुम्हें खुद ही कर रहा था ना, तो वो भी देख लो। सबसे पहले मैंने देखा कि भाई ये लैम्डा की लेंथ है और ये रेशियो टू इज टू थ्री में एक पॉइंट है, तो two lambda by five, three lambda by five ये डिस्टेंसेस हो गए, ठीक है। अब ये टू लैम्डा बाय फाइव है, ये मुझे इक्विलेटरल ट्राइंगल दिखा, तो सीपी तो वैसे ही आ गया था मेरे पास, पीसी तो। फिर मैंने कहा यार पीसी तो आ ही गया, ये पता ही था लैम्डा बाय टू है, ये पता ही है, तो ये बचा हुआ डिफरेंस पीक्यू मेरे पास निकल कर आ गया लैम्डा बाय टेन, पीक्यू आ गया, ये आ गया, तो पाइथागोरस से सीक्यू आ गया, सीक्यू डिस्टेंस ही फिक्स आ गया, यानी वही रेडियस होगा उस लोकस का। हम्म, आना बढ़िया मेथड। इस तरह से बिना कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री लगाए मैंने प्लेन ज्योमेट्री से क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है। आंसर तो मैच कर लें भाई, ज्यादा खुश हो रहे हैं हम। सी ऑप्शन सही आ गया, चलो बढ़िया। चलो भाई एक और करा रहा हूं अब मैं तुम्हें, फिर बचे कुचे तीन चार तुम्हें होमवर्क दे दूंगा, पांच छह क्वेश्चंस हैं वो होमवर्क में करना, सारे हो जाएंगे तुमसे आराम से। हम्म, कौन सा कराऊं, चलो पहले ये कर लेते हैं, पहले ये कर लेते हैं, चलो यही वाला कर लेते हैं, थोड़ा सा टफ है, टफ वाला पहले करते हैं अभी। Sir A Q and B Q का बताओ। अरे भाई ये कैसी बात कर रहा है, A Q is to B Q two is to three है, ठीक है भाई। ये देख एक पॉइंट ऐसे का लोकस निकालना है जो टू इज टू थ्री में डिवाइड करे, टू इज टू थ्री है। बचपन में नहीं पढ़ा तूने ऐसा, ये लेंथ का ratio two is to three है, टोटल लेंथ लैम्डा है, तो लेंथ बताओ। तो भाई टू के और थ्री के मान ली उनकी लेंथ, ए क्यू को मैंने टू के मान ली और बी क्यू को थ्री के, टू के प्लस थ्री के लैम्डा है टोटल, तो के की वैल्यू लैम्डा बाय फाइव, तो यानी ये टू के बाय फाइव, टू के हो गई, यानी टू लैम्डा बाय फाइव और थ्री लैम्डा बाय फाइव। रेशियोज यार, सिंपल रेशियोज यूज करा है। हाँ चलो बेटा अगले पर आएंगे। Circle C one obtained on rolling this upwards four units. अच्छा ध्यान से फिगर बनाएंगे। ये कह रहे हैं कि भाई एक circle है, इसको ऊपर की तरफ चार यूनिट रोल करके एक नया circle बना दो। तो रोल करा है मतलब रेडियस तो सेम रहेगा, बस ये चार यूनिट बेसिकली इसकी डीसीटी चार लेंथ हो गई ऐसे, समझ गया। A circle C one is obtained by rolling this, ये सी वन हो गया, इसको चार यूनिट ऊपर रोल करके सी वन मिल गया। थ्री कॉमा टू पे टेंजेंट बना के उस पर रोल कर दिया हमने, थ्री कॉमा टू से टेंजेंट बनाई, वहां तक गया, वो circle नया आ गया। C two be image of C one in T, ये टी थ्री टेंजेंट, इसी में सी वन की इमेज ले डाली तो ऐसे कुछ आ जाएगा, ऐसी में ले ली तो सी वन सी टू ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है। फिगर बनानी है बस carefully. A and B be centres of C one and C two, ये ए है और ये बी है भाई, ठीक है सर, समझ गए, समझ गए, हम्म समझ गए। M and N be respectively feet of perpendicular from A and B on X. अच्छा अब एक्स एक्सिस की बात हो रही है, वो बाद में करेंगे, पहला पहला काम है ए और बी किसी तरह निकाल लेना, ठीक है। बड़ा मजा आने वाला है, ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अच्छा सबसे पहला काम है ए और बी निकालना। इसका सेंटर तो देख पता है टू थ्री, हाँ सर टू थ्री तो पता है, टू थ्री तो पता है, और इस लाइन की देख स्लोप भी पता लग गई, इस लाइन की स्लोप पता लग गई। इसको क्या नाम दिया था इन्होंने, हम्म नाम क्या दिया था, कुछ भी ले ले, चल पी ले लेते हैं, इसको सी ले लेते हैं, ठीक है। तो पीसी की स्लोप, स्लोप ऑफ पीसी है three minus two upon two minus three, यानी माइनस वन, इस लाइन की माइनस वन है तो इस लाइन की वन हो गई, इस लाइन की पी क्यू बोल देता हूं, स्लोप ऑफ पी क्यू तो वन हो गई भाई, वन हो गई, मजा आ गया, वन हो गई। अब देख पैरामेट्रिक, क्योंकि चार डिस्टेंस दिया है ना, पैरामेट्रिक चार डिस्टेंस दूर पे लिख दूं तो क्यू आ जाएगा, तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे three plus four cos forty five, forty five क्यों? क्योंकि स्लोप बेटा इस लाइन की वन है, मतलब tan थीटा फोर्टी फाइव हो रहा होगा। देख रहा है कैसे सीधा सीधा मैंने क्यू के कोऑर्डिनेट्स लिख दिए, straight line parametric coordinates, x one plus r cos theta, y one plus r sine theta, three plus four cos forty five, two plus four sine forty five. तो क्यू बन गया three plus two root two, cos forty five root two cut गया ना, two plus two root two, Q के कोऑर्डिनेट्स बन गए हैं। ठीक है भाई, अब क्या करना है, अब क्या करना है, बस अब क्या है, इसके भी बिल्कुल ऐसे ही पैरामेट्रिक लिख दे, चार डिस्टेंस, क्योंकि ये भी चार ही होगा भाई, ये भी चार ही होगा, और टू कॉमा थ्री से पैरामेट्रिक लिख देते हैं अब, समझ गए, जैसे थ्री कॉमा टू से लिखा था, अब टू कॉमा थ्री से लिख दे पैरामेट्रिक, लिख देते हैं सर। तो ए हो जाएगा two plus two root two comma three plus two root two. समझ गए ना कैसे डायरेक्ट लिख दिया मैंने, एक्स वन इस बार टू है, वाई वन थ्री है, तो टू और थ्री कर दिया बस, यहां बाकी टू रूट टू तो सेम रहेगा, है ना। और फिर क्या करेंगे, अब देखिए इसकी इमेज थी, अब इमेज चाहे तो इमेज लेके फिर पैरामेट्रिक लिख दे, या सीधे अब ये दोनों लिख दिए तो क्यू मिड पॉइंट होगा इन दोनों का, क्यू बेटा मिड पॉइंट होगा ए बी का, समझ गया ना। तो अगर इसको अल्फा बीटा माना तो अल्फा प्लस इसका x coordinate two plus two root two by two will be equal to x coordinate of Q, that is three plus two root two. तो alpha plus two plus two root two is six plus four root two, ये कट गया, सो अल्फा हो गया four plus two root two, alpha हो गया बेटा four plus two root two, इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकल गया। बस अब होने वाला है क्वेश्चन, ज्यादा काम नहीं रह गया। ऐसे ही बीटा निकाल ले, इन दोनों का मिड पॉइंट क्यू है, तो बीटा प्लस ऊपर ही लिख देता हूं, बीटा प्लस इसका y coordinate three plus two root two, x one plus x two by two, इसका क्यू का y coordinate two plus two root two. तो beta plus three plus two root two is equal to four plus four root two, ये कटेगा तो बीटा आ गया two root two plus one, two root two plus one आ गया। हाँ सही है ना भाई? हम्म सर माइनस नहीं होगा? नहीं होगा, वेरी गुड क्वेश्चन, क्योंकि उसने बोला है रोलिंग अपवर्ड्स, अपवर्ड मतलब ऐड करना है, कुछ ना कुछ हमने ऐड ही करना है क्वाड्रेंट्स में, इसलिए हमने प्लस फोर वाला ही लिया है, माइनस फोर वाला नहीं लिया, क्योंकि उसने क्या लिखा है, रोलिंग अपवर्ड्स। छोटी छोटी बातें का तो इंपॉर्टेंस होता है। तो ए और बी के मेरे कोऑर्डिनेट्स आ गए, एक तरह से ए आ गया था ये और बी आ गया ये, अल्फा बीटा। अब देखते हैं अब क्या कह रहे हैं, एम एन बी रिस्पेक्टिवली। अब देख, अब एक ट्रेपेजियम बनाना है कि भाई जो ए और बी हैं उसका एम एन फीट है परपेंडिकुलर्स का एक्स एक्सिस पर, इस ट्रेपेजियम का एरिया निकालकर बताना है। ए के कोऑर्डिनेट्स क्या थे भाई, जल्दी से लिख लो। ए के कोऑर्डिनेट्स थे बेटा two plus two root two, two plus two root two, three plus two root two, ये ए था। बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, बी के कोऑर्डिनेट्स थे ये वाले alpha beta four plus two root two, one plus two root two, four plus two root two, one plus two root two. और एरिया ऑफ ट्रेपेजियम लिखना है बेटा। इस ट्रेपेजियम का एरिया कैसे निकलेगा? ट्रेपेजियम का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है याद करो, क्या होता है याद करो। ट्रेपेजियम का एरिया होता है sir half sum of parallel sides into height. Height तो ये हो गई, ये देख हाइट तो ये हो गई इसकी, और पैरेलल साइड्स ये दोनों हो गई। तो पैरेलल साइड की लेंथ कितनी है, थ्री प्लस टू रूट टू, और ये वन प्लस टू रूट टू है। तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स हो गई, इन दोनों को ऐड कर फोर प्लस फोर रूट टू, और हाइट कितनी हो गई, एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस इसको और इसको माइनस कर दे तो यही चीज तो रह जाएगी। हाँ तो हाइट हो गई टू, इसका माइनस दिस, देख टू हो गई हाइट, इंटू टू कर दिया, टू से टू कट गया, मजा आ गया। तो एरिया जो है four common one plus root two बन गया। देखें भाई ऐसा कोई ऑप्शन है, four common one plus root two, B option आ रहा है भाई, बी ऑप्शन आ गया, मजा आ गया भाई। <laughs> ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन था ना, देख कहां से कहां पहुंच गया क्वेश्चन। पहले इसमें क्या क्या नहीं लग गया, circle, circle की टेंजेंट, उसके बाद पैरामेट्रिक, पैरामेट्रिक कहीं भी घुस जाता है, ठीक है ना। और फिर हमने मिड पॉइंट वगैरह इस्तेमाल किया, इमेज का फंडा लगा सकते थे, फिर एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का इस्तेमाल किया।
हम्म, जहाँ मुझे एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस दिख जाता है मेरे दिमाग में पैरामेट्रिक का कीड़ा घुस जाता है। तुझे भी यही करना है। देख मुझे कैसे सूझा कि पैरामेट्रिक, ये देख फिक्स डिस्टेंस दिया है इस पॉइंट से, एक फिक्स्ड पॉइंट से फिक्स डिस्टेंस दिया है, खत्म, पैरामेट्रिक हंड्रेड परसेंट लगेगा किसी भी चैप्टर में। जहाँ एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस दिख जाए, आज जितनी बार भी पैरामेट्रिक लगाया है तुम देख लेना एक ही चीज कॉमन है, एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस मुझे पता था। और क्योंकि अब मुझे वो लगाना है तो मैंने कहा पैरामेट्रिक लगाने के लिए स्लोप चाहिए। सबसे पहले मैंने इसकी स्लोप लिख ली, इसकी स्लोप लिखी तो वहाँ से इसकी स्लोप आ गई, खत्म, क्वेश्चन ही पूरा माइंड में फ्रेम हो गया। सर आप जल्दी जल्दी कैसे सोच लेते हो? ऐसे ही तो सोचता हूँ, यही तो बताया भी मैंने तुझे। मैंने देखा यार इस फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस दिया है, मेरे दिमाग में समझ आ गया पैरामेट्रिक लगाना। पैरामेट्रिक लगाने के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए? <laughs> सर आर चाहिए, वो तो दिया है, एक्स वन वाई वन चाहिए वो भी दिया है, थीटा चाहिए बचा, तो मैंने स्लोप का बारे में सोचा, इस लाइन की स्लोप यहाँ से मिली, इसकी मिली। सबसे पहले देख मैंने यही लाइन लिखी थी, इस लाइन की स्लोप लिखी तो इसकी स्लोप वन बन गई, फोर्टी फाइव मतलब थीटा हो गया। ठीक है, ऐसे। चलो अगला करते हैं, तो ये अच्छा क्वेश्चन था। अगला करते हैं, एक दो हज़ार बाईस का उठा लेते हैं, फिर बचे हुए तुम्हें होमवर्क दे दूँगा। One of the diameters of the circle is a chord. आज देख ऐसा कराया था, इसका एक डायमीटर इसका एक कॉर्ड है, याद आ रहा है एक कितना पुराना वो नाइंटी फाइव नाइंटी सिक्स का एक क्वेश्चन तुम्हें जेई का कराया था और बोला था कि बेटा इंपॉर्टेंट है, देख वही पूछ लिया इसने कि उसका डायमीटर उसका कॉर्ड है, किसका उसका सर, अरे कोई भी ले ले यार, ये ले, इसका डायमीटर बना लिया, one of the diameters of this circle इसका, तो ये सी वन वाला है, is a chord of C two. समझ गया ना, ऐसे कुछ circle बड़ा बेकार सा लग रहा है यार ये, ओहो, ये circle को उड़ाओ, कुछ अच्छा सा circle बनाइए। हम्म, कहाँ गया भाई circle, कहाँ छुपे हो, ये रहा, और बड़ा कर देते हैं अब, ठीक है भाई, मजा आ गया अब, ले भाई ऐसा कुछ फिगर बन गया। हाँ चल जल्दी से, अब ये लास्ट क्वेश्चन है, फिर बाकी होमवर्क के हैं। One of the diameters of circle C one is a chord of circle C two. तो जो सी टू है क्लियरली उसका सेंटर है two root two two root two. अच्छा और इसका डायमीटर ये सी वन है, तो इसका डायमीटर वाला इसका सेंटर तो बना ले पहले, root two comma three root two, ये इसका सेंटर हो गया, ठीक है, समझ गया। और लाल वाले circle का सेंटर दिया है कहीं ना कहीं, अब सर अंदर है बाहर जहां मर्जी होने दे यार, ले सी ले लेते हैं उसको, two root two two root two ये भी दिया है, बस फिगर बनाने का खेल है, प्यार से बैठ के पहले फिगर बना ले। इसका सेंटर डी मान लेते हैं, ये रेडियस निकालना है, रेडियस ही तो निकालना है, equal to R square the value of R square. हाँ हो गया, ले सवाल ही हो गया यार, पाइथागोरस से हो गया, ले ये देख इस ट्राइंगल में पाइथागोरस लगा दे, खत्म हो गया। देख जेई पाइथागोरस के ऊपर फैन है बिल्कुल, वही सवाल पूछे जा रहा है। ये वाला तो सीडी तो निकाल लोगे डिस्टेंस फॉर्मूला से, two root two minus root two, root two का square, three root two minus two root two, फिर रूट टू का स्क्वायर, तो सी डी स्क्वायर आ गया, दो प्लस दो चार। और ये वाला तो पहले वाले circle का रेडियस ही है भाई, ये तो आर डैश इसी का रेडियस है ना, तो आर डैश हो गया root two plus three root two का होल स्क्वायर होता है eighteen minus fourteen, root six हो गया, रूट सिक्स हो गया ये वाला, तो आर डैश तुम्हारा रूट सिक्स हो गया। पाइथागोरस लगा दे बेटा, आर स्क्वायर बराबर आर डैश का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर। सी डी कितना आया था, चार आया था, दस आ रहा है भाई मेरा तो, आर स्क्वायर की वैल्यू दस आ रही है। हाँ सर अंदर भी तो हो सकता है, फिर वही बात, पाइथागोरस लगाने के लिए कौन बाहर है कौन अंदर, कोई फर्क पड़ रहा है क्या यार, तू क्यों बच्चों वाली बातें करता है, जहां मर्जी बना ले उस पॉइंट को, पाइथागोरस ही तो लगाई है, दस आ गया। हम्म ठीक है भाई, क्लियर हो गई है बात। चलिए तो अब काफ़ी PYQ कर लिए हैं, अब थोड़े बहुत तुम होमवर्क में कर लेना, ऐसा कोई खास नहीं है। ये वाला तो I think पहले भी दिया था मैंने, डायमेट्रिक फॉर्म वाला, इसको कर लेना, टेंजेंट में भी दिया था, इसको कर लेना, आसान सवाल है, सबके आंसर की हाइड कर देता हूँ, निकालते जा। अच्छा इसका सी, इसका पहले दिया हुआ था मैंने I think answer integer type, पहले पीपीटी में देख लेना, गलत लिख गया यहाँ। हम्म, ये भी कर लोगे तुम। फिर से वही locus of a point which divides in the ratio three is to two, ऐसा आज एक कराया था मैंने। इक्विलेटरल ट्राइंगल दिया है, ortho centre lies on circle, ortho centre का लोकस निकालना है टी एलिमिनेट करके, हो जाएगा, ये इतना मुश्किल नहीं है। ठीक है भाई, अगला देखते हैं।
Point of intersection of the line and the circle solve कर लेंगे। अरे वाह वाह, कितना प्यारा, जीरो दिया है, वाई वन दिया है, कर लेंगे। Image of circle with ABS diameter in the line, हो जाएगा, बड़ा इजी सा दिख रहा है भाई, इजी सा दिख रहा है। आज ऐसे क्वेश्चंस काफी कराए हैं तुम्हें इमेज वाले। अगला, tangent at this and this on the circle, intersect at point C, वही वाली चीज, दोनों पे कार्टेशियन टेंजेंट लिख सकते हैं, कर लोगे अब तुम ये, कोई खास मुश्किल नहीं है, थोड़ी कैलकुलेशन जरूर है इस वाले में, लिख रही है मुझे, हो गए बस। तो पाँच सात PYQ लास्ट के मैंने तुम्हें दे दिए हैं, ठीक है, इनको तुम करना जरूर, तुम लोग कर पाओगे। सर आप इतनी आसानी से क्वेश्चन कर लेते हैं, बेटा थॉट प्रोसेस है, तुमको अपना ना थॉट पे वर्क करना है, तुम्हें कभी ये नहीं सोचना है कि यार मैं थ्योरी, तुम लोग क्या करते हो सिर्फ फॉर्मूले पे जाते हो, सिंपल बात ये है। सर प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है, जो बच्चे ये सवाल पूछते हैं ना वो समझ आता है, वो डेप्थ में पढ़ना ही नहीं चाहते। तो तुम ये सब सवाल नहीं पूछोगे, प्रूफ बिल्कुल तुम्हें करने हैं। maths से जब तुम्हें प्यार होगा ना, जब तुम कॉन्सेप्ट सीखोगे, जब तुम उसके एप्लीकेशन सीखोगे, तब जाके तुम्हारा भी थॉट प्रोसेस बनेगा। हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि टेंथ तक की पढ़ाई बड़ी डिफरेंट होती है maths में, तो क्या होता है सीधे सीधे एप्लीकेशन, सीधे फॉर्मूला, दस सवाल लगा लो सम ऑफ एपी पे, दस सवाल लगा लो क्वाड्रेटिक फॉर्मूले पे, पंद्रह सवाल लगा लो इस पे, उसी में से कुछ ना कुछ फंस जाएगा। बट जेई में ऐसा नहीं होता, एप्लीकेशन पूछी जाती है, ठीक है, तो वो दिमाग चेक करते हैं किसमें कितना है। तो इसीलिए, इसीलिए, इसीलिए बेटा आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है इसमें कि जब एप्लीकेशन वो तो धीरे धीरे डेवलप होती है, देखो ठीक है, तुम चैप्टर एक दिन में सीख सकते हो, बट उसके एप्लीकेशन लगाने में समय लगता है। चलिए, तो I hope आज सब लोगों ने एंजॉय किया। <clears throat> थोड़ी सी मेरी तबीयत आज ठीक नहीं थी, तो हो सकता है थोड़ा सा आपको एनर्जी लेवल डाउन लगाओ मेरा, बट कोशिश अपनी तरफ से पूरी थी मेरी कि आज आपकी क्लास कैंसिल ना हो पाए बेटा। जो आपने टारगेट रखा है अपना, जो manzil आपकी चल रही है, उसका एक भी स्टेप हमें मिस नहीं करना है। एक एक दिन बहुत क्रूशियल है। इसी थॉट के साथ आज का लेक्चर मैंने लिया है। फुल एफर्ट कोशिश करिए अपनी तरफ से। circles चैप्टर ऐसा है, देखो कुछ बच्चों को हो सकता है लग रहा हो सर पहली बार में थोड़ा टफ लगा, तो मैं तुम्हें एक ही बात बोलूंगा, अभी पैराबोला एलिप्स हाइपरबोला आएगा, उसके बाद जाके सोचियो कि ज्योमेट्री कैसी लगी। उससे पहले जज नहीं करना ज्योमेट्री को कि टफ लग रही है छोड़ देता हूँ, ईजी है कर लूंगा, नहीं होगा, कुछ नहीं सोचना, सिर्फ करते जाना है। I promise you जब एलिप्स हाइपरबोला आएगा तुम खुद कहोगे अरे सर ये तो बहुत ईजी है, क्योंकि बार बार वही चीजें रिपीट होने वाली हैं। ठीक है, चलिए, तो बहुत बहुत बढ़िया, जिन भी लोगों ने आज का लेक्चर पूरा कंप्लीट किया, एंड तक जुड़े रहे, बहुत बढ़िया बेटा, वेल डन। आप सभी को मेरी तरफ से शाबाशी और बेस्ट विशेस। बाकी बच्चे जो रिकॉर्डिंग में भी देख रहे हैं बाद में, बेस्ट विशेस, बढ़िया करो लाइफ में, अच्छा करो, इसी तरह से मेहनत करते रहो। और बताना ज़रूर लेक्चर कैसा लगा, कमेंट्स में आंसर बताइएगा, मैं देखूंगा डेफिनेटली आप लोगों ने जो जो क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, कौन सा हुआ कौन सा नहीं हुआ, ठीक है, कर ज़रूर लेना और डीपीपी ज़रूर लगा लेना। और जिसको भी इस क्लास के नोट्स चाहिए तो नोट्स आपके मिलेंगे, वो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं pw की, वहाँ पे आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, डीपीपी भी मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, चलिए।
तो जाने का समय आ गया है बच्चों। I hope तुमने एंजॉय किया आजकल सेशन। अब मिलते हैं हम लोग अगले सेशन में इसी तरह से maths में बच्चों आगे बढ़ेंगे। डीपीपी लगा लेना, मेहनत करते रहो। Take care, good bye, as always, love you all.